इंडियन पिनल कोड अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं बेसिक बातें पहले इस कोड के बारे में समझ लीजिए इस जन्रल क्रिमिनल लौ यह क्रिमिनल लौ है और एक जन्रल लौ है मैं जन्रल लौ इसको क्यों कह रहा हूं इंडियन पिनल कोड को तो यह बात समझ यह हम लोग अब इस बात को थोड़ा समझे ना कि वो specific subject matter में deal करते हैं जैसे dowry prohibition specific subject matter में deal करता है domestic violence specific subject matter में deal करता है COXO Act specific subject matter में deal करता है but IPC is a general law it's a substantive law क्योंकि rights and obligation बताता है that's why it's a substantive law it's not a procedural law IPC is a substantive law इसमें food infiltration related जो चीज़े रहेंगी जो offences रहेंगे वो भी cover होंगे इसमें dowry से related offences भी cover हो जाएंगे इसमें sexual harassment के भी provision है सब कुछ है इसमें that's why it is a general law और इन चीज़ों से रहेंट specific laws भी है specific enactments भी है और हमने यह देखा है कि whenever there is a conflict between any provision of a general law specific law तो जो specific law होता है special law जिसको कहते है तो जो special law है वो हमेशा prevail करता है because it is a general law यह comprehensively हर चीज़ को deal करता है लेकिन वो special law specific subject matter में ही deal करेगा तो देखिए Indian Penal Court जो है यह first law commission के through बना है यह बात ध्यान रखिएगा तो मैं आपको free के साथ-साथ questions आ रहे बता दे शलूंगा कि यह यह बाते है आप प्लीज यह ensure कर लीजिए पहले आपके पास direct IPC का एक highlight नर या pencil कुछ भी underline करने के लिए यह बेरिट में चीज़ है अपार्ट फ्रम दाट विश्ट हावर नोटबूक और पेन क्योंकि इडिशनल इंफरमेशन भी आपको कराते जाओंगा साथ-साथ तो प्लीज इंशर करिए कि वह उसके लिए भी आपके पास कुछ हो तो भी आप साथ-साथ वारी नोटूंट करते जाईएगा तो देखे इंडेन पिनल कोट जो है यह एक्त राफ्ट हुआ था भाई थी फरस्ट लोग कमिशन इंडिया की जो पहली लोग कमिशन थी उसके थुद्रो यह द्राफ्ट हुआ था फरस्ट लो अकमिशन इस law commission के chairman तेस आप सब जानते हैं who drafted this Indian Penal Code और who is known as the father of the Indian Penal Code तो Lord Macaulay that is important Lord Macaulay was the chairperson of this or the presiding officer so Macaulay was the presiding officer इनके अलावा तीन लोग और थे इस में एक थे Anderson, एक थे MacLeod और Millett तो इनके भी नाम आप ध्यान रख सकते हैं Anderson Millett और तीसरे है MacLeod इन तीनों का भी नाम आप ध्यान रखिएगा क्योंकि UP में आप देख रहे हैं पिछले एक कुछ समय से trend अगर prelims का तो आप हर तरीके के question हर स्टेट में पूछे जा रहे हैं 36 गड़ में आप जानते एक दम cutthroat competition है है न जारखन भी आने के पूरे chances है एक्जाम होने के अब recent months में तो काफी in-depth थोड़े detail based question भी होते हैं आपन कोशिश करेंगे एक blend लेके चलें बहुत तेज भी नहीं चलेंगे और बहुत ज़्यादा धीरे भी या बहुत ज़्यादा detail में भी नहीं जाएंगे क्योंकि these classes are pre-oriented पहले हमें ensure करना है कि प्री कि आपकी तयारी हो जाए क्योंकि coming exams lined up है हमारे पास तो Macaulay was the presiding officer उसके अलावा तीन लोग है इसमें ठीक so that is about how Indian Penal Court came into existence किस तरीके से यह बना date of enforcement क्या है Indian Penal Court की तो ध्यान रखिए 1st January 1862 1st January 1862 is the date of implementation of IPC यह ध्यान रखिएगा अब before we come to the barrack उस पे आने के पहले थोड़ी सी basic बाते हैं और समझी है इस act के बारे में क्योंकि वहां से भी case law based question आते हैं तो इसके पहले कि मैं barrack पे move करूं इक करके अपन चीज़ें समझना चालू करें एक बात यह समझी है कि it's a criminal law IPC is a criminal law ठीक है और आपने इस तरे दो टर्म देखे होंगे offense और crime दोनों अपने सुने होंगे what is the difference between crime and offense बहुत ब्रीफ में जाँगो इसमें डीटेल में मैं नहीं जाँगा crime एक broad term है जो generally use किया जाता है किसी भी तरीके के public wrong को बताने के लिए public wrong जो है वो crime की category में आ जाते है offense word IP से ने use किया जब इसको codify किया गया जब criminal law को codify किया गया उसमें word use किया गया offense section 40 IP से define करता और section 40 के साब से offense की जो definition है वो यह है any act which is made punishable by this code IP से जिस भी act को punishable करता है वो एक offense हो गया तो जहां punishment prescribed हो गया वो offense है और crime तो एक broad category है crime also includes offense in itself ची तो अब crime की जो definition है वो देना बहुत संभाव नहीं था jurist के लिए कई सारे लोगों की उस सिर्टेट definition है बट generally problems में पूछा नहीं जाता लेकिन एक basic intro से related जो important question जो बनते हैं वो आपके mensorya से जरूर बनते हैं तो उसके लिए brief में हम लोग देखेंगे elements of crime क्या-क्या element एक crime में होते हैं तो broadly देखा जाए तो there are four elements of a crime कितने elements हैं चार elements है crime के सबसे पहले crime के लिए जरूरी क्या है तो सबसे पहले there should be a human being there should be a human being or person should be there अब यह person word किदर defined है तो section 11 IPC का define करता है person को सबसे पहले required है crime के लिए एक human being या फिर एक person second जो इसका essential है that is mensorya और mensorya का मतलब क्या होता है बदा शकते हैं comments के थूरू mensorya का मतलब what is the meaning of mensorya that's guilty mind guilty mind guilty mind चाहिए offense करने के लिए या crime करने के लिए mind भी guilty होना चाहिए आपका act guilty that is fine but guilty act साथ में mind भी चाहिए so तीसरा जो है essential वो है आपका actus rius और actus rius का मतलब होता है guilty act guilty act से मतलब है इदर human conduct का consequence या result जैसे मैंने किसी वक्ति को गोली मार दी कि मैंने किसी को गोली मार दी अब अगर उस गोली मारने के वज़े से मैंने consequence produce किया है which is prohibited by IPC मैंने किसी के death cause कर दी है तो यह सरफ actus rius death cause कर दी मैंने that is actus rius अब death cause मैंने किस guilty mind के साथ करी है that is also important and that must be there यह होना चाहिए actus rius अपने आप में offense create नहीं करेगा उसके साथ मैंसरिया मेरा mind भी guilty होना चाहिए at that point of time तभी मैं liable हूं otherwise liable नहीं हूं civil में जरूरी नहीं है कि हर जगा मैंसरिया हो बट यहां मैंसरिया required है इसके बाद अगर आप fourth essential की तरफ आएंगे तो it is injury to person चौथा क्या है injury होनी चाहिए चौथा जो essential है वो चाहिए आपको injury यह चार essential crime के होते हैं इसमें जो question बनेंगे आपके exam point of this impact है जिसकी संगिजना है हमें वो है यह मैंसरिया या guilty mind इसके बारे में हमें थोड़ा समझना है अब देखिए मैंसरिया होता क्या है guilty mind जिसा मैंने कहा है state of mind भी चाहिए किस state of mind के साथ आपने वो act commit किया है जैसे मालने जिए आप अपना फोन हाथ में लेके चल रहे हैं मैं आपके पीछे से आया और मैंने ध्यान नहीं दिया गलती से मेरा हाथ आपके हाथ में टकराया और आपका फोन नीचे गिरा और तूट गया अब बताईए कि IPC के अंदर क्या ये act punishable होगा क्या इसके लिए मुझे punish किया जाएगा गलती से हो गया वो हाथ लगा और फोन नीचे गिरा और फोन तूट गया इधर पर civil liability बन सकती है अगर आप civil suit करेंगे तो मुझे compensate करना पड़ सकता है आपको for the damage or loss that I have caused लेकर criminal liability as such नहीं बनेगी क्योंकि ये जो neglig negligence है मेरा state of mind क्या है मैंने जान बूच के नहीं किया मैंने वो काम intentionally नहीं किया that was negligence state of mind मेरा है negligence और IPC में आप देखेंगे negligently कोई भी चीज़ करने के लिए negligence state of mind के साथ काम करने के लिए आप कभी liable होते हैं जब आप किसी वक्ति की death cause कर देते हैं separate offense is death by negligence उसके अलावा यह चो state of mind है आपकी negligence यह किसी दूसरे offense का constituent element आपको नहीं मिलेगा इसलिए अब यह भी चानना जरूरी है किस mensoria में कौन कौन से state of mind है जो IPC cover कर रहा है या जो हमारे लिए important है तो जो general doctrine of mensoria था वो एक अलग चीज़ है और उसके बाद जो ज़रूरी है IPC के लिए समझना इस बाद को IPC is a codified law हर offense को यहां लिख दिया गया है हर offense की specific definition दी है because it's a codified law तो जो specific definition किसी भी offense की दी गई है उसमें state of mind को बताने के लिए state of mind को express करने के लिए या दर्शाने के लिए specific words यूज करे गया है जैसे intentionally, intentionally, dishonestly, fraudulently, voluntarily negligently इस तरीके के malignantly इस तरीके के term बता दी है कि किस offense के लिए कुनसी specific state of mind चाहिए यह आपको बता दिया IPC में इसलिए आपको अपने से दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा कि किस offense में कौनसा state of mind या क्या guilty mind required है क्योंकि जो भी state of mind required है एक particular physical aspect है उस offense का कि किस physical act को वो offense prohibit कर रहा है और वो act आपने किस मनोस्थिती में किया किस state of mind के साथ आपने वो offense किया है is also important और वो expressly वहाँ दिया हुआ है particular offenses में इसलिए ऐसा माना जाता है कि in general जो mensoria की doctrine है वो बहुत हद तक applicable IPC जैसे law पे नहीं होगी because it is codified and codified जब लोग होता है लिखित जो होता है उसमें अपने आप में clarity होती है but इसी से related case laws है जिनसे आपको सवाल पूछे जाते हैं उनको थोड़ा ध्यान रखना है मैं अभी mensoria की state of mind पे भी आऊंगा जो specifically required है IPC पढ़ने के लिए आगे कि offenses की जब अपन बात करेंगे उनको समझने के लिए कुछ specific state of mind के बीच का difference आपको समझ में आना चाहिए जैसे motive और intention में क्या difference है intention और knowledge में क्या difference है कब चीज negligently कही जाएगी और कब वो knowledge के साथ कहा जाएगा इन में थोड़ा थोड़ा basic difference है I'll try to clarify that today उस पे अपन बात करेंगे लेकिन उससे पहले इस mensoria की doctrine की applicability थोड़ा से समझ लीजे इससे related कुछ important cases है उनको समझ लीजे क्योंकि उनसे सीधे सीधे आपको prelims में सवाल आते हैं अब ये जो cases हैं इनके नाम आपने सुने होंगे R versus Prince, R versus Tolson ये सब आपने सुने हैं में George लेकिन इनको किस context में पढ़ना है हमें किस आई के साथ हैं इन cases को देख रहे हैं direction का case है किस आई के साथ देख रहा है ये समझना है और किस case में क्या held हुआ तो आपको याद करने में थोड़ा आसाल हो जाएगा और इनसे specific questions बनते हैं तो देखिए अब सवाल यह आता है कि जैसा मैंने आपको कहा कि जब non-codified है अगर कोई law तब तो आपको ये दिमाग लगाना है सारा कि भाई क्या state of mind इसके लिए जरुरत होगी कौनसा state of mind नहीं है लेकिन जब अपन codified laws की बात करते हैं जब सारी चीज एक offense की definition में लिख के आपको दे दी गई है क्या वहाँ भी आपको ये दिमाग लगाना है क्योंकि भाई देखिए mensria एक essential element है but there are exceptions to mensria as well there are certain offenses in Indian Penal Court जिनके लिए mensria as such required नहीं है कई सारे ऐसे offenses है जिसमें इस intention या फिर इस guilty mind को बताने के लिए कोई terminology used ही नहीं है जैसे आप kidnapping की definition अगर IPC की पढ़ेंगे kidnapping from lawful guardianship तो आपको समझ में आएगा कोई particular state of mind है ही नहीं अब इन cases में यह सवाल आता है कि भाई हम क्या presume करें क्योंकि आप kidnapping की definition IPC में देखेंगे या by game ही आप देखेंगे expressly कोई ऐसा term नहीं है या जो public nuisance वाले offenses आप देखेंगे कई जगे वहां आपको यह चीज मिल जाएगी जो public tranquility से related जो normally होते हैं public safety health से related वहां को specific knowledge and intention required नहीं होता आपने अगर वो specified act कमिट कर दिया चाहे आपने just state of mind में वो act कमिट किया हो वो act अपने आप में offense बन जाता है इसे लिए वो क्या माने जाते हैं exception माने जाते है doctrine of mensorya के की बिना mensorya के भी वो applicable है अभी जिन cases का मैंने आप से जिक्र किया उनके बारे में तुम आपको बताऊँ गए कि वो क्या है और क्या उनमें held हुआ है लेकिन ये जानी है कि किस context में अपनों है पड़ेंगे तो सबसे बड़ा सवाल अभी यहां यह आता है कि जब आप codified law की बात कर रहे हैं जब आपने particular offense की already एक definition दे दिया है आपने लिख के यह बता दिया है कि इस offense को constitute करना के लिए क्या-क्या चीज़ें required है अब मान लेजिए देखेंगे दो तीन condition बनेगी codified law में एक तो वो condition जहां commentary आपको reflect करने के लिए express provision है एक्सप्रेस कोई term यूज किया गया है जैसे आप theft की definition देखेंगे तो dishonestly word इस्तेमाल किया गया है theft की definition में clearly आप murder देखेंगे तो वहाँ intention word यूज है knowledge word यूज है आप mischief देखेंगे तो दोनों है intention भी लिखा है knowledge भी लिखा है कि इस knowledge के साथ आपने ये काम किया या इस intention के साथ आपने ये physical act किया तब वो एक offense constitute होगा तो भाई expressly provision में दिया है तब तो mensorya वहाँ आपर मान our rule applicable होना चाहिए where there is no express word और no specific word to express mensorya कैसा kidnapping का मैंने आपको example दिया kidnapping from lawful guardianship को आप देखेंगे तो वहाँ कोई specific term नहीं उसने बस इतना लिखा है कि कोई भी व्यक्ति एक बच्चे को जो 16 साल तक की का male या फिर 18 साल तक की female या person of unsound mind को उसके lawful guardian के consent के बिना लेके जाता है या इंटाइस करता है तो वो kidnapping from lawful guardianship है अब वो किस intention या किस mental state में ले गया है इसे कोई मतलब नहीं है वहाँ express कोई term नहीं लिखा अब यहाँ सवाल ही आता है कि क्या ऐसे offenses में भी हम यह presume करें कि भाई उसका कुछ ना कुछ guilty mind होना चाहिए तब ही liable है अगर उसने ये प्रूफ कर दिया कि उसने कि उसका कोई आज सच guilty mind नहीं था वो तो ऐसे ही lawful guardianship से किसी बच्चे को ले गया थोड़े समय के लिए तो क्या हम उसको जाने दे हम वहाँ पे यह presume करने कि यार क्योंकि expressly भाले कोई term नहीं है kidnapping की definition में कोई express term नहीं है जो मैंसिरिया क को बताना है लेकिन हमें यह presume करना है कि मैंसरिया तो होना ही चाहिए बिना उसके तो liability नहीं बनेगी क्या यह presumption सही है या फिर इसका contrary opinion है कि यह हो सकता है कि भाया जो लिखा है क्योंकि codified law है तो जैसा लिखा है as it is interpret करिए जब वहाँ कोई specific term है ही नहीं state of mind को बताने के लि और वह जो लिखा है as it is आप मानिये सो दे सेकेंड और दे लेटर व्यूज और वही यूज होता है present times में कि भाया codify का मतलब ही है कि whatever was required वह लिख दिया गया है इसलिए जितना लिखा है आप उतना समझीए बस अगर उसमें कोई specific state of mind नहीं है particular act defined किया है आपने अगर वह कि इस पर आता है इन cases के तो आब एक एक करके इन cases के बारे में brief में बात करते हैं क्योंकि इन पर questions आपको बनेंगे सीधे सीधे objective question आ जाते है कि इन में से कौन सा case में में deal नहीं करता या कौन सा case इन में से में deal करता है तो जैसा मैंने आपको cases के नाम बताए लिखते जाहिए इससे related cases भी आप साथ साथ और वर्सस प्रिंट सबसे पहले इस case में होता क्या है कि यह जो प्रिंट साहाब है यह जो प्रिंट साहाब है यह जो यह प्रिंट साहाब है यह एक female को who was below the age of 16 a girl of below the age of 16 इसको यह lawful guardianship से बाहर ले जाते हैं और बाद में जब इनको abduction के लिए prosecute किया जाता है तो यह defense लेते हैं कि हमें पता नहीं था कि उस लड़की की age इतनी काम है क्योंकि वो उसको देख के यह लग रहा था कि she is above 18 इस misconception में तो कि वो देख के हमें लगा कि अटारा से उपर की इसलिए हम ले गए और जो offense था वो यह कह रहा था कि तो ला से कम होना चाहिए तभी वो offense माना जाएगा as such एक particular offense और इनका यह contention था इस case में कि वो देख के उससे जादा age की लग रही थी चिक यह contention यहाँ पे था तो court नहीं हिल्ड किया कि साहब आप गिल्टी है यह contention आपका काम नहीं आएगा in your guilty जो तीन जज़स की बेंच कि दो ने हिल्ड किया कि यह guilty है यहाँ पे as such knowledge का कोई काम नहीं है कि आपको knowledge था या नहीं क्योंकि आप anyways एक immoral act कमिट कर रहे थे और इस बात से कोई मतलब नहीं है कि specific state of mind कोई particular required थी की नहीं और इसी लिए in the absence of such thing जो है जो expressed चीज है उससे ही आपको सिर्फ guilty मान लिया जा यह contention माना नहीं जाएगा and the accused was held guilty in this case एसे एक दूसरा case है आर वर्सस तॉलसन यह सारे cases बहुत important है में सरिया से related दूसरा है आर वर्सस Toulson this is also important this R versus Toulson is also important 1889 देखे इस case में क्या होता है एक वर्क्ती होते है जो अपनी wife को desert कर देते हैं छोड़ देते मिस्टर टॉलसन थे वो जिन्होंने अपनी wife को desert कर दिया काफी टाइम तक वो उनसे मिले नहीं, पता नहीं चला Mr. Tolson के वेराउट के बारे में, आप इनके जो वाइफ थी, वो इस misconception में, क्योंकि काफी दिनों से देखा नहीं, पता नहीं कहा है, और है, साथ साल नहीं हुआ थे, क्योंकि नॉर्मली है कि साथ साल तक किसी वेक्ति को देखा सुना ना गया हो, तो यह प्रिजूम किया रहा सकता है कि डेथ हो गई गया उसकी, बट यहां ऐसा नहीं हुआ था, बट काफी एक रिजनेबल टाइम तक, उन्होंने अपने हस्बन को देखा नहीं, मिली नहीं और कोई किसी ऐसे विक्ति से उनका सामना नहीं हुआ जिसने उन्हें देखाया, वो उनसे मिला हो, तो इस प्रजम्शन में इनकी वाइफ ने, इस प्रजम्शन में कि उनके हस्बन की डेथ हो गई है, सेकंड मारेज कर ली, दूसरी शादी कर ली, और उसके कुछ समय बाद मिस्टर टॉलसन अपियर होते हैं, और फिर मिस्टर को प्रोसेक्यूट किया जाता है, इसमें यहाँ प्रूफ, उनका कंटेंशन यह था, मिस्टर टॉलसन की वाइफ का कंटेंशन यह था, कि that was a genuine mistake on my part, वह कहीं कुछ पता नहीं था, हस्बन का, इसलिए यह प्रजम्शन किया, कि he is dead, और फिर सेकंड मारेज परफॉर्म करी, and the court also held, कि वाइस साब, यह चीज आप समझिये, कि यहाँ पे इनके part पे कोई as such guilty mind नहीं है, that should be considered as a genuine mistake of fact की तरह इसे हमें लेना है, और इसी लिए, इस case में, there was no conviction, there was no conviction and she was held to be not guilty, that was the judgment, that was R versus Tolson, जो बाइगेमी से related case है, इसी का contrary case, बाइगेमी से related ही, एक contrary case है, इसको भी ध्यान रखियेगा, R versus wheat and R versus stocks, यह भी important है, R versus stock, इसमें क्या होता है, इस case को भी थोड़ा समझियेगा, this is 1921, similar by gaming से related ही case है, बट वहाँ यह था, कि जो wife थी, जो Mrs. Tolson थी, उन्होंने इस belief में दूसरी marriage perform कर ली थी, कि उनके पिछले husband की death हो गई, यहाँ होता यह है, कि जो husband है, उन्हें wife ने यह चीज़ इंडिकेट करी, कि अब मैं divorce लेने वाली हूँ, जल्दी तो मैं divorce के paper sign करने है, यह बात wife ने husband से करी, अब यहाँ यह जो husband है, ने बहुत ज़्यादा जल्दी थी, और इन्होंने वो official divorce का वेट किये, यह presume कि भाई, अब तो divorce होई गया है, wife ना तो बोली दिया है, कि जल्दी आपको paper मिल जाएंगे, sign करके मैं दे दूँगी और हमारा divorce होजाएगा, इन्होंने जाके दूसरी शादी कर लिए, रुक नहीं पाईए थोड़ी थे, so he committed by gammy, अब यहाँ पर court ने held किया, कि that is not a mistake of fact, that's a mistake of law actually, आपको पता है by gammy offense है, आपको पता है, at that point of time, जो आप दूसरी शादी कर रहे हैं, आपका पिछला spouse living है, और उसके बाद भी आप दूसरी शादी कर रहे है, तो अलसन का reference इदर लिया गया, बट यहाँ यह held किया गया, कि वहाँ की facts अलगते, she was under a misconception, कि उनका husband मर चुका, और जन्मेर वो बुना फ़ाइ, मदब एक good faith में किया हुआ belief था, क्योंकि कोई ऐसी somehow ना, जो जो हो सकती भी, वो सारी चीज़े हुई, जिससे पता चल जाए कि husband alive है, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं, उसके बाक्षी performed by gaming, मगर आपने तो इतनी जल्दी यह चीज़ कर ली, जानते हुए, क्या भी officially वो चीज़ हुई नहीं है, divorce वाली आपके और आपने by gaming कमिट कर दिया, so in that case, he was held to be guilty of by gaming, so यह case भी याद रखियेगा, चिक, तो यह तो हो गए आपके cases जो common loss are related normally है, इसके बाद यह और important case है, शराज वर्सेस डी रट्सन, यह भी आप याद रखियेगा, शराज वर्सेस डी रट्सन, शराज वर्सेस डी रट्सन का जो case है, that is 1895, and this is also important, देख यह, इस case में होता क्या है, थोड़ा समझना इस चीज़ को, there was an offense, जिसमें offense यह था, कि अगर आप किसी व्यक्ति को, जो की official duty पे है, किसी public servant को, जो की official duty पे है, अगर आप liquor sale करते हैं, या deliver करते हैं, at that point of time, जब वो नौकरी पे है, और आपको इस बात का knowledge है, कि the person is on duty, official duty, उस समय अगर आप liquor प्रोवाइड करते हैं, तो that act was prohibited, that was an offense, यह जानते हुए, एक public servant की वो नौकरी पे उसको अगर आपने liquor दिया, तो that was an offense, अब यहाँ जो accused था, इसने ऐसा किया था, एक public servant को, एक police officer को इसने liquor supply कर दिया, जब accused, बना वो, जब उसके against यह prosecution चल रहा था, उसका contention यह था, कि साब, यह जो public servant था, यह अपनी uniform में नहीं था, and I had no means to consider, or I had no means to recognize, that the person is on duty, इस बात की बिल्कुल जानकारी नहीं थी, कि यह वक्ति यह duty पे है, जिस समय हमने इसे liquor supply किया, तो इस case में यह चीज हेल्ड हुई थी, कि yes, there was a mistake on the part of the other person, और वो genuine है, आप recognize कैसे करेंगे किसी वक्ति को, कि वो duty पे है या नहीं, तो that is a factor कि वो uniform में नहीं था, और उसे उसने यह चीज एक्स्प्रस नहीं करी, इसलिए जिस वक्ति नहीं उसे liquor supply कि थी, उसके पास कोई means नहीं था, तो know that the person is on duty, and he was held to be not guilty, जो accused था, he was held to be not guilty, so that is the another case, which is also very important for the purpose of mensorya, तो इसको भी आप ध्यान वक्येगा, आपको पहली बदा चुका हूँ किस context में आपन इन cases की बात कर रहे हैं, अब आपन इसके बाद एक case और आप नाम बस ध्यान रखिएगा, ब्रेंड वर्सेज वूड, that is also important, ब्रेंड वर्सेज वूड, यह modern time का जो applicable mensorya है, उसकी starting इसे माना जाता है, 1946 को case है, और यह भी important है, तो बस नाम इसका ध्यान रखिए, अच्छा, इसके बाद एक case जो इंडियन courts ने जिसे decide किया है, और इंडियन courts ने apply किया है, इसी तरीके की reasoning, mistake of law की बात जो करी, इंडियन courts ने, that is also very important, इस case को भी ध्यान रखिएगा, that is state of Maharashtra versus M.H. George, this is important, state of Maharashtra versus M.H. George, this is important, यह जो case है, यह है आपका 1965, 1965, देखिए, इस case में क्या होता है, एक साहब है, जो जूरीत से Manila जा रहे है, एक country से दूसरी country यह जा रहे थे, गोल्ड लेके, इनके पास एक substantive quantity of gold था, इंडियन airport पे भी यह land करें, और एक notification जब यह fly कर रहे थे, उसके पहले ही एक notification आया था, जिसमें यह कहा गया था, कि अगर आप भारत के through भी fly कर रहे हैं, और आपके पास एक specific quantity से जादा का gold यह, जो भी gold आप carry कर रहे हैं, आपको वो बात expressly बतानी है, अपनी details में आपको यह बात express करनी है, कि आप कितना gold लेके चल रहे हैं, और इसमें जो accused person था, वो एक substantive quantity का gold लेके travel कर रहे था, और इस बात को disclose नहीं किया था, so he was prosecuted for that particular offense, अब यहाँ पर accused का contention यह था, उनका क्याना यह था कि साब मुझे पता ही नहीं कि यह notification आ गया है, मुझे इस बात की जानकारी नहीं थी, कि यह notification आया है, और मुझे यह बात expressly बतानी है कि मैं कितना gold लेके चल रहा हूँ, अब बताइए क्या यह contention acceptable है कि आपको law की जानकारी नहीं है, इसको हम क्या कहते है, mistake of law, that is not mistake of fact, जैसे तॉलसन से हुआ था, Mrs. Toulson से, कि she was under that misconception that her husband is dead, बट यहाँ क्या है, इनको law की जानकारी नहीं है, कि यह particular notification आया हुआ है, एक particular notification है, जिसके तहद आप एक specific quantity of gold carry नहीं कर सकते, he was taking that contention, so यह contention acceptable नहीं है, अब बले आपका कोई guilty mind नहीं है, आप इस बात को समझेगा, मैंसरिया के अंदर यह क्यों आता है, क्योंकि यहाँ specific कोई guilty mind नहीं है, लेकर आप यह कह रहे हैं कि हमें law नहीं पता, गया था, so this is also very important, आप क्योंकि मैंने थोड़ी-थोड़ी कहाणी आपको इन cases की बता दी है, तो I hope कि आप इन cases को याद रख पाएंगे, यह सब मैंसरिया से related हैं, और यह काफी important cases हैं, जिन पर question बनते हैं, इसलिए मैंने कहां कि अपन बहुत तेजी में revision करने के mood में नहीं है, we have sufficient time, तो IPC को अपन थोड़ा ऐसे करेंगे कि हर तरीके के सवाल हमसे बन जाए, और थोड़ा समझ में भी आए, सिर्फ points नहीं मैं आपको note down कराऊंगा, थोड़ा पन समझेंगे भी, यह ना, पिछली बार थोड़ा समय कम था, इसलिए उससाब से किया था, अभी भी half time for that, और किसी ने पूछा है, classes कब तक होंगी, कितनी होंगी, तो 6-7 class approximately मैंने रखा है, बहुत strict मैंने schedule नहीं बनाया है, जिसे पिछली बार था कि 2 में ही होगा, ऐसा नहीं है, मैंने 5-6, 6-7 classes रखी है, अपने flow में चलेंगे, आराम से, यह जैसा लगेगा उस तरीके से, हम करते करने के लिए, जो आक्ट से हमारे, जो IPC है हमारा codified law, वो बहुत सारी terminology यूज़ करते हैं, कुछ को जानना बहुत जरूरी है, जो इधर define नहीं है, अभी अपन general explanation वाले chapter पर पहुँचेंगे, तो बहुत सारी चीज़ें आपको वहां मिल जाएंगे, जैसे आपको वहां voluntarily क definition मिल जाएगी, वहां आपको dishonestly की definition मिल जाएगी, वहां आपको fraudulent rule की definition मिल जाएगी, तब यह मुझे नहीं पता आपको दोनों के पूछ का difference समझ में आया है या नहीं, मैं पूरी कोशिश करूँ आज उस difference को आपको समझाने की IPC के context में, इस तरीकी की terminology is defined है, बट कुछ term स जो defined नहीं है, उनको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि वह आगे जब अपने offense की definition पढ़ेंगे ना वहां use होंगे, और वो एक specific guilty mind या state of mind को बताते है, इसलिए उनके बीच का फर्क जानना बहुत जाएदा जरूरी है, जिन में से एक term है motive, जो आप सबने सुना होगा, that is motive एक term है, एक term है आपका intention, अब इनकी definition नहीं है वाई साब IPC में, एक term है knowledge, और एक जैसा मैंने कहा state of mind, जो generally IPC में consider नहीं होती है, सिर्फ जहाँ death cause कर दें, वहां consider किया जाता है, and that is negligence, ठीक, तो अब इस बात को समझे है जरा, कि इनके बीच के differences क्या है, एक basic idea में रहे कहल आपके पास होगा, बट इसको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आगे जब offense पढ़ेंगे, अगर आपको knowledge और intention में फर्क नहीं पता, तो उस offense को शायद आप बहुत अच्छे से interpret नहीं कर पाएंगे, ये problem शायद हो सकती, इसलिए in terminologies के difference को समझना बहुत ज़रूरी है, देखे, मोटिव इसमें जो है, ये बात ध्यान रखना, ये मेंसरिया का पार्ट नहीं है, इससे criminal liability fix नहीं करी आती, मोटिव रेलेवेंट के दार होता है, इंडियन एबिटेंस आक्ट में, किसी वक्ति का offense प्रूव करने के लिए इस्तिमाल होता है, बट इससे criminal liability imposed नहीं हो उसको थोड़ा सा आप लोगों को समझना पड़ेगा, सो देखिए, motive क्या होता है, motive एक broad idea है, it is the utmost object, लिख लेजी आप चाहें तो motive की definition, motive is the utmost object of doing a thing, जैसा मैं किसी के जान लेना चाहता हूँ, मुझे एक लप्ति का murder करना है, मुझे किसी वक्ति को चांद से मारना है, अब कौन सा consequence produce करूँगा, death का consequence, अब मैं उस वक्ति के death क्यों करना चाहता हूँ, मैं वो particular consequence क्यों produce करना चाहता हूँ, that is motive, कि मैं वो particular consequence, अब मैं किसी वक्ति के अगर जान लेना चाहता हूँ, तो अव्यसी बात है, उसने कुछ किया होगा, तब ही मैं उस वक्ति के जान लेना जा रहा हूँ, हो सकता है मेरी कोई rivalry हो से, हो सकता है मैंने उससे पैसे उधार ले रखे हो जो मुझे उससे वापिस करना है, अगर वो जिन्दा रहेगा तो पैसे मांगेगा, so that can be a motive, behind killing a person, so that's what we refer as motive, अब अपना आते हैं intention पे, तो intention थोड़ी back की stage है, अब ऐसा जरूरी नहीं कि हर offense में motive हो ही, ऐसा जरूरी नहीं, there may be exceptions, but generally यह होता है, इसके बाद अपना आते है intention पे तो वो थोड़ी later stage है, जब मेरा motive frame हो गया मेरे पास एक कारण है किसी वक्ती की जान लेने का, यह मेरा motive है, अब जब मैंने decide कर लिया कि मुझे किसी वक्ती की death cause करनी है, वो मैं कोई act commit करके करूँगा, कोई specific act करूँगा, अजर मैंने का, गोली मारूँगा, चाकू मारूँगा, जहर दूँगा, कुछ ना कुछ करूँगा, जब मैं यह specific act कर रहा हूँ, जिससे मैं वो consequence produce करूँगा, तो मेरा वो जो conduct है, मेरा वो जो act है, वो मैं किस state of mind में कर रहा हूँ, यहां से decide होगा आपका intention, जैसे मान लिजे, मैं किसी वक्ति को गोली मार रहा हूँ, शूटिंग का मैं आक कर रहा हूँ, किसी वक्ति को शूट कर रहा हूँ, अगर मैं चाहता हूँ कि उस वक्ति की death हो जाए, इसका मतलब यह है that I have shoot at that person with the intention of causing his death, इसे लिए intention अगर आप लिखना चाहे, शॉट में तो लिख लीजिए, intention is the desire to produce a particular consequence, intention क्या होता है, it is the desire to produce a particular consequence, अब देखिए, मैं किसी वक्ति को अगर aim करके गोली मार रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि इस गोली से वो वक्ति मर जाए, तो यह कहा जाएगा कि मैंने उस वक्ति को shoot किया है with the intention of causing death, क्योंकि उस shoot करने के पीछे मैं यह चाहता था, मेरी यह desire थी, कि मेरे इस shooting के act का यह particular consequence कि इस वक्ति की जान चली रहे, यह होता है आपका intention, कि उस act को करते समय मेरा intention क्या है, अब वो particular consequence मैं क्यों produce करना चाह रहा था, वो है आपका motive कि वो particular consequence में अपने act से क्यों produce करना चाहरा that's motive उसके बाद बात करता हूँ अगर knowledge की में तो knowledge में आप लिख सकते हैं it's the awareness of the consequences of your act जब भी आपको याक कमिट कर रहे हैं अगर आप उसके consequences के बारे ना जानतारी रखते हैं as a prudent person or as a reasonable person जैसे मान लीजिए हो सकता है मैं किसी अपने act से एक वेक्ती की death cause कर दूँ जहां मैं चाहता नहीं था मारना लेकिन ये हो सकता है कि भाई मुझे as a prudent person knowledge था कि मेरे इस act का consequence death भी हो सकता है जैसे for example मान लीजिए मैंने एक नहीं गाड़ी खरी दी एक बहुत अच्छी सी SUV मैंने खरी दी और उसको अच्छी खासी speed मैं मैं एक दन ठीक ठाक शाम के समय ये समझेए 6-7 बज़े के अला हूँ एक crowded सडक है लेकिन मैं अपने आपको pilot समझता हूँ और एक SUV हेवी सी गाड़ी लेके मैं speed में चला जा रहा हूँ और राश ड्राइव करते हुए मैं चला जा रहा हूँ एक crowded सडक पे speed में अब यहाँ अगर कोई व्यक्ति मेरी गाड़ी के सामने आता है और उसकी वज़े से उस व्यक्ति की death हो जाती है तो क्या आप यह कहेंगे कि मेरा intention था उस व्यक्ति की death कॉस करने का मेरे जिस act से व्यक्ति की death हुई क्या आप कहेंगे कि मैंने with the intention of causing death उस व्यक्ति को मारा है मैं जो गाड़ी चला रहा था उसके पीछे मेरा intention death cause करने का था क्या यह था बताइए so the answer is no that is not the correct answer क्योंकि भाई अपन तो पैसे जो खर्च किये थे अपन तो उसको वसूलना चा रहे थे बस कि गाड़ी खरी दिये महंगी पैसे दिये है तो मैं तो उस गाड़ी के मजे लेना चा रहा था मैं नहीं चा रहा था कि इस से मैं किसी वक्ति की मैं तो अपने इंजॉइमेंट अपने प्लेजर के लिए चला रहा था इस तरीके से गाड़ी तो इसका मतलब क्या मैं गिल्टी नहीं हूँ the answer is no, मैं बिल्किल गिल्टी हूँ state of mind जो constitute करता है specific offense अलग अलग IPC के उसमें सरफ intention नहीं है इसलिए इसलिए आप लिखेंगे knowledge world भी लिखा है आप murder ये अखल पर लो में सट पढ़ेंगे knowledge भी लिखा है कि आपको knowledge है अगर कि आपके एक्सर डेथ हो सकती है और फिर भी आप वो act कमिट कर रहा है तो भी आप guilty offense के लिए अब ये term आपको कई offenses में मिलेगा आपको बता है ना intention भी मिलेगा knowledge हो सकता है कुछ offenses में सिर्फ intention मिले कुछ में सिर्फ knowledge मिले कुछ में दोनों मिले तो वो specific state of mind आपको उदर समझनी पढ़ेगी इसलिए मैं आप से ये difference की चर्चा कर रहा हूँ ये जो difference में आपको समझा रहा हूँ ये बस असीले समझा रहा हूँ क्योंकि वो particular reference जब आपन पढ़ने जाएंगे वहाँ ये चीज दिमाग में आपके बिल्कुल clear होनी चाहिए इन terminologies के बीच का difference आपके दिमाग में clear होना चाहिए I hope I have conveyed this to you क्या difference है motive में, intention में और knowledge में तो knowledge is merely the awareness of the consequence this is where you desire that consequence to happen अब अगर आप intention और knowledge के बीच के difference की बात करेंगे तो knowledge तो awareness तो दोनों है पता तो मेरे को है कि मेरे इस act का ये particular consequence होने वाला है या हो सकता है लेकिन knowledge तब कहा जाएगा जब मुझे बस पता है कि हो सकता है मैं चाहता नहीं था मैं वो act इस desire के साथ नहीं कर रहा था त्यों उसका ये consequence हो लेकिन आज़ा prudent person मुझे पता है ये हो सकता है और ऐसे ही एक होता है आपका intention जहाँ पर मैं यह जिस आपको पता होगा कि सल्मान भाई के ऊपर एक केस चल रहा था इसी से रिलेटेड खल पेबल हमसाइट से रिलेटेड की फुट पाथ पर गाड़ी चलाई है तो आप सल्मान भाई का वैसे तो ड्राइवर ने चलाई है वो गाड़ी तो क्या इंटेंशनली यह काम किया गया था है आंसर इस नो अगे इस तरीके के एक्सिवेंट के जो केसे होते है उसमें जनरली व्यक्ति का इंटेंशन गी होता है अगर आप इंटेंशन है, क्योंकि आप चाह रहे थे कि इस act से आप व्यक्ति की death cause करें, अधर्वाइस जनरली यह चीज गोगी, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वह act excusable है, that's why knowledge is also important, फिर आते हैं, negligence पे, negligence क्या है आखरी, और जैसा मैंने कहा, negligence किसी और offense में relevant नहीं है IPC में except death, death cause करेंगे तो punishable है, negligently, negligence कि आप किसी का property destroy कर दीजे, phone तोड़ दीजे, कुछ भी कर दीजे, आप negligent act के लिए, generally IPC में, generally आप liable नहीं होते हैं, लेकिन death cause करने के लिए आप होते हैं separate specific offense, अब negligence अपन कब कहेंगे, देखो, knowledge में reasonable probability या एक prudent person के हिसाब से अपन देखेंगे, तो कोई भी आपकी जगे और होता है, उस व्यक्ति को पता होता है कि आप क्या का ये consequence हो सकता है, लेकिन negligence जो है, this is merely lack of care, negligence word का meaning क्या है, this is merely lack of care, ये knowledge जितनी degree नहीं है, बट उससे थोड़ी कम है, जैसे for example, मैं लिजे आप car drive करते हुए एक road पे जा रहे है, जिसमें बहुत high speed पे नहीं है, जैसा मैंने विछले example में आपको बद रहा है कि 120-140 की speed में SUV लेके जारा हूँ, लेकिन वह बहुत important वाला notification था, तो इसलिए आपने बस hop-up में देखने की कुशिश करी कि वही message है और इतने में कोई आपकी गाली के सामने आया और आपने उसे उड़ा दिया, इसको अपने नॉलेज के साथ किया, यह जो आक्त आपने किया, यह विद्धी knowledge of wasn't dead किया, no, so the answer is no, इसको आपन knowledge नहीं बाद सेथे, as a prudent person, that was a fraction of second, that was lack of care, so it is considered as negligence, knowledge से थोड़ा कम, knowledge कब रहेगा, crowded सोड़ा के फिर भी में चला रहा हूं, line of action में, जो, victim है, मेरे को पता है, as a reasonable person, but negligence उस से थोड़ी कम degree, that is, lack of care, I hope the difference is conveyed to you, in some terminology का, क्योंकि इसके विना वहिया, IPC पार नहीं लगेगा, और आदी समस्या यहीं है, offences को correctly, अब आप वो जो questions देखते हैं, वो जो difficult questions आते हैं, जो application-based होते हैं, problems exam में, जो में एक facts दिये रहते हैं, application-based एक particular fact दिया है, scenario और उसमें आप से पुछा है, कौन सा offence है, या कोई offence है, या नि, वहाँ परिशान इसलिए होती है, क्योंकि यह basic clarity नहीं है, आपके दिमाग में conceptual, यह एक बार आपके दिमाग में clarity हो गए, then it is, it won't be a problem for you, तो चलिए आगे बढ़ता हूँ में, मैंसरिया में, यह specific बाते थी, इससे related, इसके अलावा, एक point of discussion इदर यह भी होता है, motive तो मैंने आपको बता दिया, it is not essential, वो मैंसरिया का part नहीं है, एक term आपने सुना होगा, vicarious liability, जो normally taught में आपने पढ़ा होगा, master servant की liability, तो क्या IPC में ऐसा है, कि vicarious liability का principle applicable है, तो ध्यान रखियेगा, 23 points section 154 और 155 यह बात करते हैं, vicarious liability की जहां आपने act नहीं किया, लेकिन क्योंकि आप उस प्रमाइस के owner है, और वहाँ पे कोई offense commit हुआ है, आप liable हो जाते हैं, तो vicarious liability भी applicable है, IPC में यह ध्यान रखियेगा, इस से रड़ेट एक case भी है, उसको भी याद रखिये, आर वर्सेस हिगिन्स, इस अलसो इंपोर्टन, आर वर्सेस हिगिन्स, तो आप वर्सेस हिगिन्स, 1730 का case है यह, और vicarious liability के principle की applicability की बात करता है, यह IPC में, तो IPC में, अगर मैं master servant की बात करूँ, क्या master liable होगा अपने servant के act के लिए, तो generally नहीं होता, criminal liability share नहीं करता, लेकिन एक बात ध्यान रखिये, अगर master ने servant से offense करने के लिए ही कहा है, और फिर वो offense commit करता है, in that case master will be liable, otherwise not, तो यह vicarious liability से related बात है, mensorya के, इसे related क्या क्या question बनेंगे, cases के question बनेंगे, ध्यान रखिये गा, और बाकी जो knowledge intention का घ्यान में आपको दिया है, वो ऐसे ही नहीं दिया है, वो आगे काम आएगा, जब अपन offenses की तरफ बढ़ेंगे, अब निकाल लीजे जब आपना बेरक्ट IPC का, और अब अपन एके करके provision पर आ जाते हैं, और provision बढ़ना start करते हैं, तो देखो बढ़ी IPC का structure समझ लो, जो statute है, उसका structure समझ लो, total chapter है, इसमें 23 chapters है, 511 sections है, 511 sections are there, which are divided into 23 parts, chapter, अलग अलग तो इस chapter में उन्हें, divide किया गया है, पहला जो chapter है, that is preliminary, so section 1 देखिये, short title and commencement, this art may be called the criminal law, sorry, जो पहला जो preliminary section, that is title and extent of operation of the court, this art shall be called the Indian penal court, and shall extend to the whole of India, अब जेन के reorganization के बाद, now it is applicable to the whole of India, इधान रखियेगा, date of commencement मने आपको पहले बता दी, वो धान रखियेगा, वो important है यहाँ, ठीक है, इसके बाद, जो, बाकि 2 से लेके, 4 तक के provision है, यह बहुत important है, यह territorial application की बात करते हैं, IPC के, इनको थोड़ा समझ भी लेजेगा, इधर से question भी बनते हैं, so section 2 से लेके, 2, 3 और 4 जो है, इनको थोड़ा से समझ भी इनके बीच का, correlation थोड़ा समझ भी लेके, कि section 2 कहना क्या चाह रहा है, section 3 कहना क्या चाह रहा है, section 4 कहना क्या चाह रहा है, section 2 देखिये जरा बेरेक में, punishment of offenses committed within India, head note यह सारी बात बता देता है, कि अंदर, क्या लिखा हुआ है content में, punishment of offenses committed within India, भारत में जो offense commit होंगे, उनका क्या punishment होगा, so every person shall be liable to punishment under this court, and not otherwise, for every act or omission contrary to the provisions thereof, of which he shall be guilty within India, अब कुछ points यहाँ पे आप note down करिये, section 2 में specific कुछ बाते हैं, जो मुझे आपको convey करनी है, देखो section 2 किसकी बात करता है, intra-territorial application of IPC, intra मतलब देश के अंदर होने वाले, भारत में होने वाले act पे IPC applicable होका, यह section 2 बता रहा है, क्योंकि यहाँ प्लिए रिखा है every person, यहाँ matter यह नहीं करता कि वो व्यक्ति कौन है, वो foreigner है, वो Indian है, इससे कोई मतलब नहीं है, अगर एक particular act भारत की territory में हुआ है, तो it will be governed by IPC, इसलिए एखा है, every person shall be liable to punishment into this court, and not otherwise, for every act or omission contrary to the provision thereof, of which he shall be guilty within India, तो देखिए, यह मान लिजे भारत की territory है, अब इसके अंदर जो भी act हो रहा है, चाहे वो कोई भी करे, इसके बाद अपनाएंगे 3 और 4 पे, यह extra territorial application बताते हैं, या भारत के बाहर कब applicable होता है, IPC या कैसे वो acts govern होंगे, जो territory के बाहर commit किये जा रहे हैं, इसके बारे में है 3 और 4, इन दोनों के भी इसके correlation समझे गादे, कि लिटरल मीनिंग तो आपने जितनी मारा IPC पड़ा होगा, आप समझे गादे होंगे, प्रकिर इनके बीच में correlation है, जिसको आपको थोड़ा समझना चाहिए, So section 3 देखिए, punishment of offenses committed beyond, but which by law may be tried within India, any person libel by any Indian law, to be tried for an offense committed beyond India, shall be dealt with according to the provisions of this court, for any act committed beyond India, in the same manner as if such act had been committed within India, अब इस बात को समझेगा, कि section 3 actually आपको बताना क्या चाहरा है, तो एक बात आपके समझ में आगई होगी, कि section 3 जो बात कर रहा है, वो ऐसे act की बात कर रहा है, जो इस इंडिया की territory के बाहर commit हुआ है, ये जो territory है, if this is India, तो इसके बाहर कहीं commit हुआ है, इधर कहीं commit हुआ है, इधर हुआ है, यहां कहीं हुआ, भारत की territory के बाहर जो आप commit हुआ है, उस पर कब IPC applicable होगा, ये शुरू 3 से होजाता है, हम normally ये समझते हैं, कि सिरफ section 4 ये बताता है, कि IPC बाहर applicable कब होगा, तो IPC कब बाहर applicable होगा, ये सही है 4 बता रहा है, लेकिन 3 का भी अपना एक correlation है, जिससे उस बाहर commit होने वाले act को punishable, हम इंडिया में ऐसे बना रहे हैं, as if it is committed within India, तो section 3 देखी बिसिक लिए कह रहा है, any person libel by any Indian law to be tried, for an offense committed beyond India, ओफेंस भारत के बाहर हुआ है, लेकिन शेल भी dealt with according to the provision of this code, for any act committed beyond India, in the same manner, ये आगे इस चीज़ को underline कर लीजे, as if such act had been committed within India, section 3 कहता है कि अगर, कोई भी अक्ट भारत के बाहर commit हुआ है, और अगर वो act, इंडिया में offense होता है, या Indian law, इंडियन law उस पे applicable है, इसे माल लीजे यहाँ एक act commit हुआ, और इस act पे इंडिया का कोई law applicable है, ये जो green मैं बता रहा हूँ, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि इंडियन law, माल लीजे इस act पे भारत के बाहर offense commit हुआ है, इस पे इंडियन law applicable नहीं है, तो कि section 3 के हिसाब से, इसे हम ऐसा deal का सकते हैं, as if it is committed in India, the answer is no. लेकिन अगर कोई ऐसा act, जो भारत के बाहर commit हुआ है, बट इस पे इंडियन law applicable है, तो section 3 केता है, इसको ऐसे consider किया जाएगा, as if this act has been, or this offense has been committed within India, अगर उस पे इंडियन law applicable है, अब आपके दिमाग में सवाल आएगा, कि साब इंडियन law applicable कब होगा इस act के, तो इंडिया में बहुत सारे laws होगा applicable हो सकते हैं, अपन अभी बात कर रहे हैं, expressly, या specifically, IPC की, तो अपन ये देख लेते हैं, कि इन आक्स पे IPC कब applicable है, अगर इन आक्स पे IPC applicable हुआ, तो section 3 के हिसाब से अपन ये समझ लेंगे, as if these acts have been committed within India, I hope that is clear to everyone, समझ गारा भाई, यास बोल के बताते जाना, आया की नहीं कि section 3 है क्या, अपन उसको ऐसे ट्राइ कर लेंगे, भले हुआ आक्स बाहार हुआ है, जब उस पे Indian law applicable हो रहा हो, जहां person liable हो by any Indian law, जो पहली line लिखी है न, any person liable by any Indian law, आक्ट भले ही भारत के बाहर हुआ है, लेकिन जिस वक्ती ने आक्ट किया है, वो liable है भारत के कानून के हिसाब से इस आक्ट के लिए, तो liable है, तो हम ऐसे treat करेंगे, अब देखते हैं, IPC applicable कब होता है इन आक्ट पे, कब हो सकता है, किन situation में IPC applicable हो सकता है, जैसे मैंने कहाँ जब इस पे applicable नहीं है, बट इंदों पे applicable है, तो हम आपन कैसे determine करेंगे, कि IPC इंदों पे applicable है या नहीं, उसके लिए पढ़िए section 4, section 4 बताता है, extension of court to extraterritorial offenses, कब ये court, IPC कब applicable होगा, भारत के बाहर किये जाने बाले act पे, तो simple सा है, simple सी situations है इसमें, the provisions of this court apply also to any offense committed by, first tip, any citizen of India in any place without and beyond India, कोई भी भारत का नागरिक, परसन ने लोगा लोखा हो, अनी सुपोजम, तो भारत का कोई नागरिक भारत के बाहर जाके, कोई भी ऐसा act commit करता है, which is an offense as per IPC, तो उसको treat किया जाएगा, या वो offense governed होगा by IPC, IPC उस पे applicable होगा, इंडिया का citizen, भारत के बाहर जाके, कोई ऐसा act commit करता है, which is prohibited by IPC, तो IPC उस act पे भी applicable होगा, भारत के बाहर commit किया गया हो, अगर Indian citizen ने किया, जैसे भारत का इटनागरिक विदेश जाता हो, और वहाँ thrift commit करता है, तो वो act भाले हुआ, foreign territory पे है, बट IPC से वो governed होगा, या IPC उस पे applicable होगा, और क्यूंकि उस पे IPC applicable है, इसलिए as per section 3, इसलिए as per section 3, अपन इस act को ऐसे deal करेंगे, as if this act has been committed within India, ये basically correlation है, 3 और 4 का, अगला देखिए second, कब हम treat करेंगे, बाहर commit हुए act को, IPC कब applicable होगा, तो second is, any person on any ship or aircraft registered in India, whenever, sorry, wherever it may be, वो इब एरप्राफ्ट या ship है, जो भारत में registered है, अब वो कहीं भी fly कर रहा हो, कहीं भी sale कर रहा हो, वो ship इससे मतलब नहीं है, ICS में है, किसी दूसरी की territory में, इससे मतलब नहीं है, अगर वो ship या aircraft भारत में registered है, उस ship या aircraft पे, कोई भी वक्ती offense commit करे, यहाँ citizen से भी मतलब नहीं है, कोई भी वक्ती उस पे, माल लीजे, इस पे application-based सवाल आप से इसे पूछे जाते है, कि साब एक England का citizen, एक American citizen की जान ले लेता है, कैसे aircraft में, जो registered है India में, तो आप बताईए, क्या इस act पे IPC applicable होगा, या या गवन होगा IPC से, तो answer is yes, क्योंकि ship या aircraft जो registered इंडिया में, उस पे कोई भी person offense commit करेगा, IPC उस पे applicable है, और क्योंकि उस पे IPC applicable है, इसलिए उसको ऐसे treat किया जाएगा, आज जब आट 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 है विदिन इंडिया, ये बात आपको section 3 पहले ही बता चुगा है, I hope the idea is conveyed to you, तीसरी बात और देख लेजिए, any person in any place without and beyond idea, कमें तुम offense targeting of computer resource located इंडिया, कोई भी वक्ति कहीं भी located हो, अगर वो भारत में situated, किसी computer resource को locate करके offense commit कर रहा, target कर रहा है किसी ऐसे computer resource को जो भारत में located है, उसको target करके कोई offense commit कर रहा है, तो वो भी IPC मगवान होगा, भले ही वो करने वाला व्यक्ति, act commit करने वाला व्यक्ति किसी दूसरे country में है, या भारत की territory के बाहर है, तब भी उसको IPC applicable होगा, और क्योंकि उसको IPC applicable होगा, इसलिए अपनों स्वेसे treat करेंगे, as if the act has been committed in India, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, मेरे ख्याल से आपको तीन और चार का correlation समझ आ गया, चार के बारे में ये section 4 के बारे में ये जरूर ध्यान रखिएगा, कि section 4 किन-किन cases में applicable है, कब IPC applicable होता है, सबसे पहले citizen of India बाहर जागे कोई offense करे, दूसरी बात, अब भारत में कहां ट्राइल होगी, इसके लिए CRPC का एक provision याद रखिएगा, इन्हों के साथ पढ़ना आपको, IPC का provision 188, ये भी ध्यान रखिए भईया, ये भी बहुत important है, क्योंकि ये बताएगा, IPC का 188, सॉरी, CRPC का 188 है, ये procedural law है, बट CRPC का 188 आपको ये बताएगा है, कि इसकी ट्राइल भारत में कहां होगी, तो 88 कहता है, कि जहां पर भी accused मिलेगा भारत में, wherever he is found, wherever the accused is found in India, वही उसकी ट्राइल हो जाएगी, उस जगे पर जिस भी court का jurisdiction होगा, वो court उसको ट्राइल कर लेगा, और इस illustration आप देखिए, section 4 में दिया है, A who is a citizen of India, commits a murder in Uganda, he can be tried and convicted of murder in any place in India, in which he may be found, जहां भी भारत में पाया जाए, उसके अगेंस ट्राइल वहाँ चल जाएगी, ये बात हमें किसने बताए, 88 में, तो अब मेरे कहला आप वो scorrelation को समझ पाए, कि 3 का मतलब क्या है, 4 का मतलब क्या है, और 188 CRPC का मतलब क्या है, और इनमें difference क्या है, ये जानना बहुत जरूरी है भी या, उठा के बस याद कर लिया है, तो शायद अब काम नहीं चलेगा, जिस हिसाब का competition, और जिस हिसाब के paper आप बन रहे हैं, थोड़ा सा समझना भी जरूरी है इन चीज़ों को, तो 188 भी मेरे ख्याल आपको समझ आया, कि वो जगे बताएगा कि trial के दार है, section 3 ने ये तो बता दिया, कि इस आपको हम ये treat कर सकते हैं, as if it is committed in India, लेकिन उसके trial के दार होगी, इसके बारे में 188 CRPC आजाएगा, so that is the correlation और that is the link basically, between these provisions, illustration जैसा मैंने का बहुत important है, यहाँ पर application-based सवाल भी आते हैं, एक सवाल जो previous year में पूछा गया, कफी important है, मैं आप से वो सवाल पूछ रहा हूँ, आप ज़रा बताईएगा इसका answer, क्योंकि आपने यह territorial application कर लिया है मेरे साथ, तो I would expect कि आप जवाब बता पाएएगा, एक सवाल आता है कि भारत की, सारी, पाकिस्तान, जिसमा लेजिए यह है पाकिस्तान, और यह है इंडिया, और यह बॉर्डर है हमारी, यहाँ पे एक वक्ति है, जिसने गोली चलाई है, और भारत में जो वक्ति एक खड़ा हुआ था, इसको उसने गोली मारी, शूट जो इसने किया, यहाँ से किया, बंदों के लेके एक वक्ति को गोली मारी है, जो कि भारत में है, इसकी death cause हो जाती है, अब अब बताईए कि IPC इस पे applicable होगा, इस act पे, क्या यह, मान लिजेए यह A है, यह B है, क्या A के इस act पे IPC applicable होगा, पाकिस्तान में खड़े होके गोली चलाई है उसने, और B की death हुई है इंडिया की territory पे भारत में, बताईए, अगर applicable है, यह नहीं, IPC यहाँ, what's the correct answer? क्रती का कहना है no, बाखी लोग का? कुछ लोग कह रहे हैं नहीं, कुछ लोग कह रहे हैं yes, all right, कुछ कह रहे हैं नहीं, कुछ कह रहे हैं yes, yes, अपना कह रहे हैं yes, तनवीर कह रहे हैं yes, yes, IPC is applicable, because the consequence, just consequence को, actus reyes, जो बने बताया, जो human conduct का, जो consequence है, if this consequence is produced in India, then this offense shall be treated, as if it is committed in India, then this offense will be considered, as if it is committed within India, because the consequence is produced in India, that human conduct which is prohibited, that is produced in India, so, IPC is applicable, चलिए, इसके बाद आपना आ जाते हैं, section 5 बहुत important नहीं है, सिर्फ headnot से मैं आपको बता देता हूं, certain laws not to be affected by this act, special law में कुछ दी है, specific बात हैं, तो वो applicable होंगे, general laws पे as such applicable नहीं होता, ठीक, so, that you need to understand, और कुछ specific laws की बात है, जिन पर applicable नहीं होगा, बहुत important नहीं है, इसके बाद आजाए यह chapter 2, general explanation, now this is very important, section 6 बड़ा ही common है, होच जादे है important नहीं है, definition in the code, to be understood subject to exception, section 6 तिर्फ आपसे यह कहता है, कि जितनी भी offenses की definition, definition IPC के अंदर आप पढ़ेंगे, जितनी भी definition IPC में आप देखेंगे, सब को पढ़ना है subject to general exception, a separate chapter हैदर पर general exception, उसमें ऐसी circumstances दी हुई है, कि अगर उन circumstances में आपको यह particular act कमिट करते हैं, which is an offense as per any section of this code, तब भी वो offense नहीं माना जाएगा, आपने वो act तो कमिट किया, लेकिन क्यूंकि आपने वो act उस specific circumstance में किया है, जो उस chapter में mention है, तो उसे offense हम नहीं मानेंगे, इसी बात को expressly बताता है, section 6, इसलिए इसको छोड़ दीजिए, आगे बढ़ते हैं, इसके बाद pre के लिए important है, 11 मार्क कर लिजिए, section 11 आप से पूछा जा सकता है, person, और person में धान रखिएगा, company, association, body of person, whether incorporated or not, ये include होते हैं, बस section number का सीधा-सीधा question बनता है, कोई concept नहीं हैं दे, इसके बाद section 17 मार्क कर लिजिए, government पूछा जाता है, कि section में है government, तो section आद रखिएगा, 17, 18 है India, अचा आज जो अपन ये चीज़े कर रहे हैं, कल की जब मैं class start करूँगा, तो एक quick brush up भी करूँगा, मैं आप से सवाल करूँगा तुरंट, इन चीज़ें से लिए इसलिए, इसलिए आज बाद सो ले रहे हैं, इसलिए सब खुद से भी revise करके आएगा, तब एक concrete preparation जो आपन चाहरे है, कि उत्तरपादेश में खोड़ देना इस बार, वो तभी हो पाएगा, 18 is India, डिफाइन किया है simply, definition है section आद रखिएगा, इसके बाद आए 19, जज, बहुत important है, section number का सवाल आता है, कौन जज होता है, यह आता है, कौन नहीं होता है, illustration भयानक important है, section के, उनको जरूर अपन देखेंगे, so देखे 19, जज, the word judge denotes not only every person who is officially designated as a judge, but also every person, important है underline कर लेजिए, who is empowered by law to give, in any legal proceeding, civil or criminal, a definitive judgment, कोई भी ऐसा व्यक्ति, जो definitive judgment देने के लिए entitled है, वो judge होगा, definitive judgment का मतलब क्या, final judgment है, हाँ, appeal में आप जा रहे है, higher court उसको reverse कर सकता है, या पलट सकता है, लेकिन similar jurisdiction का court, उसमें interfere नहीं करेगा, जिस भी court नहीं, जिस भी व्यक्ति को यह court को यह power है, कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसे यह power है, कि कोई एक definitive judgment देभा है, definitive judgment का मतलब की similar rank का व्यक्ति, उसे पलट नहीं पाएगा, appeal में जाके change हो जाए, that's another thing, but उस level पे वो judgment final है, इसको कितने definitive judgment, तो ऐसा definitive judgment, जो भी देने के लिए entitled है, वो judge है, और a judgment which if not appealable against, यह बार clearly लिखी हुई है, वोड बी definitive, और a judgment which if confirmed by some other authority, वोड बी definitive, और who is one of a body of persons, which body of persons in part by law to give such judgment, यह body of persons single विखती भी हो सकता, body of person भी हो सकती है, जो collectively judgment देने के लिए, definitive judgment देने के लिए entitled है, इसके अंडर उसे जज माना गया है, यह आपको रटना पड़ेगा, यह आपको याद करना है, यह धान रखियेगा, illustration B देखिये, a magistrate exercising jurisdiction in respect of a charge on which he has power to sentence, to fine or imprisonment with or without appeal is a judge, तो देखिये भाई, यह B और B के साथ आपको पढ़ना है, D, इन दोनों को correlate करके पढ़ते हैं, इस बात को ध्यान से समझेगा, B और D को, जैसा मैंने कहा, a magistrate exercising jurisdiction in respect of a charge on which he has power to sentence, अगर कोई व्यक्ती charge लगा रहा है, जिस पे वो punishment देने के लिए भी authorized है, sentence देने के लिए भी authorized है, जिस पे case में magistrate charges लगा रहा है, और वो punishment देने के लिए authorized है, in that case he will be considered as a judge, जहां वो punishment देने के लिए authorized है, sentence देने के लिए जहां वो authorized है, या उसके पास power है, वहाँ वो कहलाएगा magistrate इसी के साथ आप भी देखिए तो आपको समझ में आएगा a magistrate exercising jurisdiction in respect of a charge on which he has power only to commit for trial to another court is not a judge अब कई बार क्या होता है कि magistrate को कुछ offences में cognizance तो लेना है आप CRPC में ये बात देखेंगे कि magistrate को cognizance तो लेना है लेकिन punishment नहीं दे सकता वो cognizance लेने के बाद उसको commit कर देना for trial to some other court जैसे matters which are triable by court of session तो magistrate cognizance लेके कहां देदेगा उसको दूसरे court के पास तो जहां भी magistrate के पास specific charges के case में punishment देने का अधिकार नहीं है उस case में वो judge treat नहीं होगा जहां उसके पास punishment देने का अधिकार है in that case magistrate will be considered as a judge तो B और D दोनों ध्यान रखियेगा बहुत अच्छे से इसके बाद C है यह भी बहुत important है confusion होता है कल बार इसमें a member of a panchayat which a member of a panchayat which has power under regulation 718-16 of the madras court to try and determine suits is a judge बहुत confusing option इतर कही बार आजाता है prelims में सिर्फ आपको लिख देते हैं कि क्या एक member of panchayat भी judge होगा so the answer is no member of panchayat is specific act के under जो यह regulation है 718-16 of the madras court सिर्फ इस specific legislation में member of panchayat को judge माना गया है otherwise generally member of panchayat judge नहीं होता यह ध्यान रखिएगा चारों illustration बहुत important है प्रीमे सीज़े सीज़े सवार इससे बन जाते हैं इसके बाद आईए 20 that is court of justice so court of justice section याद रखिएगा क्या होता है the words court of justice denote a judge who is empowered by law underline कर लीजे a judge who is empowered by law to act judicially कोई भी judge जो empowered है judicially act करने के लिए वो court कहलाता है या body of judges भी हो सकते है judicially act करने के लिए empowered का मतलब जहां वो evidences ले सकता है जहां वो matter सुन सकता है उस पर decision ले सकता है उसको कहते हैं judicially act करना so judge court of justice कब हो जाता है when he is empowered to act judicially section number भी याद रखिएग अब इसके बाद आईए 21 पे 21 is important public servant this is very important सीदे सीदे सवाल section पे भी आता है और इसमें कुछ illustration based सवाल भी आते हैं वो भी important है काफी so 21 देखिए public servant यह जो पूरे इसके अलग-अलग clauses है ना इनमें commissioned officer वो इसमें आ जाएंगे इस तरीके से सारी चीज़ें अलग-अलग दी हुई है कि जो revenue collect करने या उससे related काम करने है सरकार के लिए वो सब आएंगे अगर आपको duty वाई धी ग़र्वंट तो कोई बी ऐसा व्यक्ति जो public सरकार से state government से र्रेमेंट्ट हो रहा है और पब्लिक द्यूटी दो बाते धान रखेँए गा remuneration लेघा है सरकार से और public या public function पर्फॉर्म कर रहा है वो public servant है कोई बी ऐसा जो एक public ड्यूटी या public function perform कर रहा है और सरकार से remineration एक salary ले रहा है वो वेक्थी public servant ये क्रक से इसका पूरा बाकी तो illustrative बताया है example बताया है कि कौन होता है कौन नहीं होता है इससे related questions आते हैं कि expressly आप से example देके पूछ लिया जाता है कि ये वेक्थी public servant कुछ पसकते हैं वह सब पॉडिक सरवंट किये जाते हैं मुनीसिपालिटी कमिशनरी से पॉडलिक सरवट है चौक जो समस्यू दोविदा आती है वो MLA को लेके एक debate है जिसके बार है मने पहले भी आपको बताया है MLA public servant है या नहीं तो क्योंकि यह इधर पर series of cases है इसलिए confusion create होता है तो MLA के regarding आप ध्याद्यान रखिएगा कि MLA public servant है या नहीं तो क्योंकि एक case R.S. Naik vs. AR Entele 1984 का क्योंकि AR Entele case में यह कह दिया गया था that MLA is not a public servant यहां से यह पूरा कारेक्रम चाले हुआ लेकिन इसके बाद आया case का नाम लिख लिए पीवी नर्सिम मराओ स्टेट यह जो केस था इसमें बिसिकली MP के regarding है और वहीं से यह भी interpretation है कि MLA भी होगा तो MP और MLA दोनों public servant हैं यह किस case से अपने को पता चल जाता है तो current position है कि यह दोनो MP और MLA भी public servant माने जाएंगे इसके बाद एक confusion होता है university examiner को लेके कि university examiner public servant है या ने तो इससे related भी एक case था उसका नाम आप लिख लेजिए state of gujarat versus MP दिवेदी state of gujarat versus MP दिवेदी यह case था जिसमें यह held हुआ था कि university examiner public servant नहीं माना जाएगा लेकिन prevention of corruption act not only IPC क्योंकि यह बात सिर्फ IPC से गवन नहीं होती है इसलिए आपको वो भी देखना पड़ेगा prevention of corruption act और prevention of corruption act में यह बात expressly declare कर दी गई है कि university examiner जो है वो भी public servant में आता है तो current position अगर आप देखेंगे दोनों की regarding MLA और university examiner तो यह दोनों at present public servant की definition में आते हैं इसके बाद अपन आ जाते हैं अगले section की तरफ 22 दाट इस movable property तो देखिए जड़ा movable property इधर पर सरफ section number जाधा important है कि किस section में movable property की definition दी हुई है प्री में question आता है सीधा सीधा तो ध्यान रखिएगा section 22 में कोई भी corporal nature की जो property है वो movable है the words movable property are intended to include corporal property of every description underline कर लिए corporal property of every description कोई भी corporal property वो movable property माने जाएगी जिसको move किया जा सकता है जो attached to land नहीं है basically वो movable property माने जाएगी एक case यहां पर भी important है अवर अवतार सिंग वर्सेस state of Punjab इसको note down कर लेजिए अवतार सिंग वर्सेस state of Punjab 1965 इसमें held हुआ था that electricity is not a movable property अवतार सिंग वर्सेस state of Punjab 1965 में held हुआ था that electricity is not a movable property animal movable property माने जाते हैं crops जो cut गहें कोई भी ऐसी चीज जो attached to earth थी लेकिन अब उसे detach कर दिया गया अगर वह detach हो गई है तो वो movable property consider हो जाई इसके बाद 23 देखिए wrongful gain और wrongful loss दोनों के बारे में बात करता है important provision section number भी याद रखना है wrongful gain होता क्या है तो wrongful gain is a gain by unlawful means of property to which the person gaining is not legally entitled कोई भी ऐसा person जो unlawful means से एक property gain कर रहा है लेकिन वो व्यक्ति उस property के लिए entitled नहीं है unlawful means से property gain कर रहा है और entitled नहीं है इसको अपन कहते हैं wrongful gain और wrongful loss को define किया गया है wrongful loss is the loss by unlawful means of property to which the person losing it is legally entitled कोई भी व्यक्ति प्रॉपर्टी जो उस property के लिए entitled है वो उस property को lose कर रहा है unlawful means के थूँ इस process को हम कहते हैं wrongful loss इसको हम कहते हैं wrongful loss इसके बाद gaining wrongfully losing wrongfully के बारे में बताया है तो वो person specific हो जाता है meaning आपको ध्यान रखना है wrongful gain और wrongful loss का और section number आपको ध्यान रखना है कि 23 में इसके बारे में बताया है कि यह generally wrongful loss या gain जो है वो property के sense में है इस बात को ध्यान रखना क्योंकि आभी आगे dishonesty और fraudulently के पीच का basic जो difference हो में आपको बताने वाला हूं उसी के साथ हम इस class को end करेंगे उसको करने के बाद और आगे का जहांते का जहांते का जहांते जहाना है इसा मैं आपको क्यों समझा रहा हूं उसको आगे देखते हैं अब आईए dishonestly की definition पर जो की दी हुई है 24 में whoever does anything with the intention of causing wrongful gain to one person or wrongful loss to another person is said to do that thing dishonestly तो dishonestly की यहां जो definition दी है वो उपर वाले provision के context में है wrongful gain, wrongful loss तो कोई भी व्यक्ति अगर इस intention के साथ काम कर रहा है wrongful gain पहुचाने के intention के साथ या फिर wrongful loss पहुचाने के intention के साथ तो वो व्यक्ति कैसे काम कर रहा है जैसे माल लेज़े मैं आपके बैक से आपका फोन निकालता हूं यहां मेरा intention अपने मुझे फाइदा पहुचाना भी हो सकता है आपको नुक्सान या दोनों तो in that case I am doing that thing dishonestly dishonestly कहां confined है deprivation of property पे confined है property का loss क्योंकि word use है wrongful gain और wrongful loss और 23 में हमने क्या देखा wrongful gain और wrongful loss किस चीज़ पे से related है या कहां confined है तो वो property पे confined है property के deprivation की बात करता है legally entitled विक्ति है उसे deprive कर रहे है तो wrongful loss है और ऐसा विक्ति जो कि legally entitled नहीं है वो gain कर रहा है तो वो wrongful gain है लेकिन है सब कुछ किस context में property पर उसके deprivation के context में इसी लिए dishonestly जो है section 24 जो है the word dishonestly यह कहां confined है यह property के gain और loss पे ही confined है यह ध्यान रखियेगा on the contrary अगर मैं 25 की बात करूं जिस difference को सम्झाने के मैं आप से बात कर रहा हूं 25 देखिए definition fraudulently a person is said to do a thing fraudulently if he does that thing with intent to defraud but not otherwise यहां कोई as such बहुत elaborated और explain करने वाली definition नहीं दी गई है लेकिन बहुत important question है अगर आप interviews में भी देखेंगे judiciary के तो यह सवाल पूछा जाता है कि dishonestly or fraudulently के बीच का difference बताईए अब वहां पर जाके अगर आप बोलते हैं कि dishonestly 24 में defined or fraudulently 25 में तो यकीन मानी आपने बहुत अच्छा impression नहीं भी है उस interview officer को क्योंकि जब आप interview में आपसे सवाल पूछा जा रहा तो it is expected कि आप थोड़ा technical difference बताईए किसी के context में थोड़ी बात बताईए लेकिन क्योंकि यहां समझने में पहली समस्या है इसलिए अपन उस चीज को expressly बता नहीं पाते हैं मैं कोशिश करूँगा आपको इस difference को समझाने की तो fraudulently आप देखिए जैसे dishonestly किस चीज पे confined है word तो यह confined है by deprivation of of property या फिर gain of property बस बट नेसेसरली इस connected विट प्रॉपर्टी सम्वेर ओ दिया दा लेकिन fraudulently फिर जो definition 25 में यह कहती है a person is set to do a thing fraudulently if it does that thing with the intent to defraud यहां पे जो word यूज किया गया है 25 में वो है with the intent to defraud अब यह जो defraud है ना इसके दो मतलब है अलग-अलग इस बात को समझना defraud में दो चीज़े है defraud में deception भी है एक है आपका deception और दूसरा यह जो deprivation of property इसको भी इंक्लूड करता है deprivation की बात भी है किस चीज़ के deprivation की बात कर रहा हूंगा प्रॉपर्टी के इस बात को भी इंक्लूड करता है fraudulently यह थोड़ा comprehensive term है fraudulently जो 25 में यह थोड़ा सा narrow है dishonestly अब आप कहेंगे सर्फ दोनों क्यों दिये हो आई-पी-सी में dishonestly भी define fraudulently और मैंने का fraudulently deception जहां आपका intent समझीएगा जहां का intent है किस बात का deceive करने का deception या deceive करने का intention यह majorly element हो जाता है fraudulently को डिफाइन करने के लिए इस्तिमाल किया गया और defraud को कि दो elements अपन consider कर सकते हैं दोनों बातों को reflect करता है लेकिन आप जैसा मैंने कहा है कि आप अगर IPC के context में देखेंगे कि इन दोनों में क्या difference है तो जारा एक बार इसके लिए आपको यह समझना पड़ेगा कि जैसे theft की definition आप देखेंगे theft में सिर्फ dishonestly word इस्तेमाल किया है जो कि 24 में define है लेकिन कुछ offenses है जिन में दोनों है और IPC में dishonestly और fraudulently दोनों मिल जाएंगे आपको या तो सिर्फ dishonestly मिलेगा या फिर दोनों मिल जाएंगे और करके जैसे आप पड़ सकते हैं section 415 cheating cheating में जो intention दोनों लिखा उसमें fraudulently और dishonestly ऐसे ही आप making of false document पढ़ेंगे 464 में 464 में तो वहां भी आपको यही चीज़ देखने को मिलेगी आप बेर्ट में वो चीज़ देख सकते हैं तो आपको बताने के कोशिश कर रहा हूं 464 making of false document की बात करता है वहां भी वर्ड यूज़ है fraudulently और dishonestly cheating में भी आप देखेंगे fraudulently और dishonestly तो IPC ने इन दोनों टर्म्स को साथ में इस्तेमाल किया है या फिर सिर्फ जहाँ deprivation of property उन्हें reflect करना था वहां 24 अब क्या difference है तो ये बात समझना ये सिर्फ deprivation of property में deal करता है ये deception plus property दोनों की बात करता है लेकिन जहाँ दोनों को इन दोनों को साथ में इस्तेमाल किया तो intention क्या था framers का या legislators का इसके पीछे intention क्या था कि fraudulently का interpretation क्या लिया जाए जब IPC में fraudulently word हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो fraudulently का interpretation IPC के purposes के लिए आप सिरफ ये वाला लीजिए that is the intention इसको आप मत लीजिए consider मत करिए that is the intention of the framers of IPC अगर ये color आपको नहीं दिख पा रहा है तो मैं blue से इसको कर देता हूँ कि ये जो है deception deceive करने वाला part defraud का जो मतलब इस context में fraudulently word use हुआ है और ये जो है deprivation या property से related loss gain से related इसको generally हमें consider नहीं करना है इसका कारण ये है इसी लिए इन दुनों को साथ में इस्तिमाल किया है तो साथ में यूज करने का मतलब ही यह है कि भाया fraudulently का आप ये वाला मतलब लीजिए ये मत लीजिए क्योंकि ये हम already इस word से रुप्लिक कर रहे हैं हम dishonestly भी लिख रहे हैं offense में इसलिए ये वाला मतलब आप fraudulently से मत निकाल लिए इसको interpret मत करिए सिर्फ इस वाले को करिए so that is the difference between dishonestly and fraudulently और fraudulently जो IPC में यूज किया गया वो किस कंटेक्स में यूज किया है मेरे खाल से आपके समझ में आ गया वो इस deception के कंटेक्स में इसलिए cheating में आप देखेंगे it is not just the loss of property कि मैं आपको बेफकू बना कि आपके property ले लूँगा तभी आप कि अगेंस्ट या मैंने आपके अगेंस cheating कमेट करी ऐसा नहीं अगर आपने फर्जी मांक्षीट दिखा कि college में admission लिया है that may also amount to cheating कोई भी ऐसा क्राम जो मैं deception के थू आप से करवा ली वो cheating है जरूरी नहीं कि उसमें property का ही loss है ऐसा जरूरी नहीं है इसे लिए वहाँ दोनों term use है क्योंकि dishonestly reflect करता है necessarily property के loss को so that is the basic difference between dishonestly and fraudulently I hope that is conveyed to all of you इसके बाद देखिए simple से चीज़े है section 26 देखिए reason to believe reason to believe की definition है a person is said to have reason to believe a thing if he has sufficient cause to believe that thing but not otherwise reason to believe तब कहा जाएगा जब आपके पास sufficient cause है किसी बात को belief करने का तब कहा जाएगा reason to believe जैसे reason to believe आप देखेंगे कहां दिया हुआ है तो यह जैसे stolen property आप पढ़ेंगे 410 में तो वहाँ आप देखेंगे उससे जो offense है receiving or keeping stolen property वो offense है तो जहां आपके पास knowledge है कि stolen property है यह reason to believe है कि stolen property है वहाँ आप guilty होते है अब reason to believe कैसे होगा knowledge तो नीं बताया है या उसने मेरे सामने चोरी करे थी इसलिए मेरे को sufficient cause हो, sufficient cause मितलब उस circumstance में कोई भी विक्ति होता तो वो ही समझता, जैसे मैंने आपको पहले भी एक्जाम्पल बताया है, पिछली अपनी लेक्चर में IPC के, कि जैसे मान लिए जाभी क्लास लेके 11 बजे के बाद, लगबाद 11 बजे में अपने घर के लिए निकलता हूं, यहां कोई भी ordinary person मेरी जागे होगा, does he have sufficient cause to believe की चोरी का फोन है, yes or no, कोई भी reasonable person, अगर मेरी जागे होगा, उसके पास sufficient cause है, यह बिलीफ करने का, that it is a stolen property, चोरी का फोन है, yes, क्योंकि circumstances, इसको कहते है, reason to believe, मुझे knowledge नहीं है, मैं जानता नहीं उस विक्ति को कहां से आया, कहां से लाया, इसा पता नहीं है exactly मझे, but I have reason to believe, sufficient cause है मेरी पास ही believe करने का, that's reason to believe for you, section number भी याद रखिएगा भी, 26, इसके बाद आजाईए सीधा 27 बहुत important नहीं है, property in possession of wife, clerk or servant, बस इतना ध्यान रखिए, husband की property, गर wife की possession में, master की property, servant को दी है, उसने रखने के लिए, तो possession उसमें master की ही मानी जाती है, यह theft में जादा काम आएगा, तो उधर अपन इसका जिक्र एक बार दुबाया करेंगे, इसके बाद आए यह counterfeit 20 बहुत important है, pre में पूछा जाता है, section number पूछा जाता है, कि counterfeit कहां define किया, तो section number याद रखिएगा, 20, 8 में define किया गया है, counterfeit का मतलब क्या होता है, उसको समझ लीजे, a person is set to counterfeit who causes one thing, to resemble another thing, intended by means of that resemblance, to practice deception, or knowing it to be likely, that deception will thereby be practiced, देगे, deception का मतलब जब आप किसी चीज़ को resemblance बनाते हैं, एक कोई चीज़ है, उसका resemblance आपने create किया है, जैसे आपने देखा होगा, Shrews, Reebok के एक brand है, और उसी का copy बना दिया जाता है, अब जरूरी नहीं है कि exact imitation हो, उसके जैसे, या तो same मना दो, आप resemble करता हुआ, और उस same को जब आप create कर रहे हैं, उस resemblance को जब आप create कर रहे हैं, अगर आपका intention है, वहाँ पे, तो आप guilty हैं उस intention के लिए, intending by means of that resemblance to practice deception, आपका intention, आप उस resemblance को इसलिए create कर रहे हैं, क्यों पिर लिखा है, और you have knowledge that deception may be practiced, इसलिए मने भी आपको class के पहले दोनों के बीच का difference समझाया था, intention or knowledge, intention मतलब मैं उस resemblance को create, मैं वो नकली shoes बनाई इसलिए रहा हूँ, ताकि मैं उससे किसी को deceive कर रहा हूँ, मैं desire कर रहा हूँ particular consequence, कि मैं को यही करना है इस से, या फिर मैं च counterfeited a thing, explanation भी important है, पहला it is not essential to counterfeiting that the imitation should be exact, exact हो यह जरूरी नहीं है, explanation 2 है when a person causes one thing to resemble another thing and the resemblance is such that a person might be deceived thereby, यह presumption है आपके against, कि अगर मैंने किसी चीज का resemblance create किया है, किसी चीज की copy create करी है, तो court तो यह presume कर लेगा कि मुझे knowledge था कि इस से deception practice होगा या इस से deception ही करना था, इस से deception ह proof is on me, मुझे इस प्रूफ करना पड़ेगा कि सावेजा को intention या अनलाइद मेरे पास, नहीं था कि इस resemblance से deception प्रूफ हो सकता है, नतिक शिक्षा का question है, क्या यह रोज होगी, यह रोज होगी और क्या, लगभग रोज होगी यह classes, Sunday, Monday अपन देख लेंगे, बाकी रोज होग अचा एक opinion मुझे आपका यह चाहिए था, is the 9.30 time feasible for you या फिर इसको नौ बजा करना चाहिए, एक opinion मुझे चाहिए था, 9.30 हमने ADPO के experience के बात करे थी, because ADPO की classes were at 9, sorry 8, 8 बजे से class चालू करी थी, हमने उसके, इसके मैंने साले नो इसलिए रखी है कि थोड़ा और फ्री हो ज चलिए ठीक है, majority goes with 9, so we'll have a, we'll give it a thought, majority is with 9, कुछ ना, 9.30 भी वाले भी कम नहीं पड़े है, वो भी बता है कि हम ने, चलिए ठीक है, we'll give it a thought, ठीक ठीक ठीक, I'm okay with 9.30 as well, कोई समस्चा नहीं, आचा सुबह भी classes है, सिर्फ यही नहीं 9.30, सुबह एक बजे, जिरिस्पुट अपना, है ना, तो सुबह एक बज़े, दिन में एक बज़े, आपकी जुरुस्पुटिन से कल से, और तीन बज़े जिये से, और साले नो बज़े मैं आ रहा हूं, अईपीसी लेके फिर कल, चलि आगला देखिए, डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट भी इंपॉर्टन है, किसे भी सबस्टेंस को, जब आप डिनोट करते हैं, या एक्सप्रेस करते हैं, किसी चीज़ पर डिस्क्राइब करके, वो डॉक्यूमेंट हो जाता है, यह कुछ भी, किसी भी चीज़ के थुरू कर सकते हैं, आप लेटर के थुरू, फिगर्स के थुरू, मार्क के थुरू यह अंडरलाइंग कर लिजिएगा, लेटर, फिगर्स, मार्क्स, तीनोट है, इसके थुरू आप कोई भी मैटर डिस्क्राइब करते हैं, या एक्सप्रेस करते हैं, तो उस चीज़ को, डॉक्यूमेंट कहा जाता है, इसके बाद 32 है, वर्ड्स रेफरिंग टू आट्स, इ इल्लीगल ओमिशन, तो देखिए, जब भी IPC में कहीं पे भी वर्ड एक्ट लिखा रहेगा, एक्ट वर्ड जहां पे भी आप देखेंगे, इट विल नेसेसेरिली इंक्लूड इल्लीगल ओमिशन, इल्लीगल ओमिशन भी इंक्लूड़ेड होगा, ये बात आप ध्यान जहां यूज किया गया, जैसे मान लीजी लिखाए, कि आपने अपने आक्ट से किसी वक्ति की death-cause कर दी, या आपने अपने अपने अक्ट से किसी वक्ति की property दिस्ट्रॉइ कर दी, तो वह एक offense हो जाएगा, तो ये जो वर्ड आक्ट हम लिख रहे है, ये हमेशन कोई positive assertion न इसको बचाते नहीं है, is it an offense, is it an illegal act, वो बच्चा दूब रहा, एक तो यह है कि कोई बच्चा नदी के किनारे खड़ा, आपने जाके उसे धक्का दे दिया, इस वजह से वो डूब गया, यह तो act हो गया, कोई बच्चा दूब रहा है, आपने उसको बचाया ले, that is an omission, but is it an illegal omission, the answer is no, it is not an illegal omission, क्यों नहीं illegal omission, because you are not duty bound to protect that child, आप उसको बचाने के लिए duty bound नहीं है, इसलिए आपका जो omission है, यह illegal omission नहीं माना जाएगा, illegal omission वहाँ होगा, जब आप duty bound होंगे, जैसे मान लीजे कि lifeguards होते हैं कई जगे, बीच पे lifeguard है, वहाँ एक बच्चा बचाएगा, तो इसे हम illegal omission कहेंगे, और उसके कारण मान लीजे death होती है, तो इसे अपन act भी मानेगे, इस illegal omission को include मानेगे, इसे भी एक act की तरह treat किया जा सकता है, जहां भी आपको illegal omission commit करते हैं, जहां भी वर्ड आपको बता रहा है, जहां भी word act IPC में देखेंगे, it also includes illegal legal omission, constructive liability या joint liability का जो concept है, जिसमें majorly section 34 और 149 का comparison होता है, दो constructive या joint liability के और भी provisions हैं IPC में, जहां ये reflect होता है, होता क्या है constructive liability का principle, सबसे पहले इस बात को समझेंगे, आपने ये दो चीज़ें तो उसमें ही रखे होंगी, common intention और common object, section 34 deals with common intention and 149 deals with common object, before we move on to the provisions, sorry के कर गया बन section बढ़ना, start के रहां, उसके पहले साब थोड़ा सा sponsor को समझते हैं कि joint liability या, constructive liability होता क्या है, क्यूं होता है, थोड़ा सा इस बात को समझते हैं, joint liability, या फिर इसे कहा जाता है, constructive liability, क्या है ये joint या constructive liability, तो देखिए, generally क्या होता है, ए ने अगर कोई offense commit किया, तो A is liable for that, ए ने अगर कोई offense commit किया है, तो उसका punishment A को मिलेगा, लेकिन अगर मैं कहूं, A के किये हुए act के लिए, B को भी punishment मिलेगा, क्या ये बात वाज़व है, तो generally तो नहीं है, वह या act A ने किया, B punish क्यों हो रहा है, या B भी punish क्यों हो रहा है इस act के लिए, तो B अगर punish हो रहा है, तो there should be some connection, there should be some connection of B with the act, इस act के लिए वो punish हो रहा है, कुछ ना कुछ होना चाहिए ना, तो कुछ ऐसे principles IPC में दिये है, जहाँ A ने act किया है, B उसके लिए liable हो जाएगा, इसको हम कहते हैं constructive liability, constructive मतलब जो A की liability है, एक particular act के लिए, तो कि इसने उस act को किया है, वहीं से B की liability construe कर ली जाएगी, B को भी liable किया जाएगा, that is the basic principle for constructive liability, या joint liability क्यों हो, क्योंकि दोनों liable है, दोनों liable हैं उस act के लिए, इसलिए इसको हम joint liability भी कहते हैं, अब यह कब कब arise होती है, क्यों होती है, तो देखिए IPC में तो कई सारे provisions हैं, अगर मैं broadly in provisions की बात करूँ जो deal करते हैं, तो section 34 जो की common intention बताता है, section 149, majorly आप देखते हैं, सुनते हैं, common object है, लेकिन इतने पर यह constructive joint liability का principle खतम नहीं होता है, अगर आप देखेंगे, तो IPC में 34 से 38 तक पूरा joint liability का principle ही है, या in fact I should rather exclude 38, let's keep it to 37, अभी मैं बताँगा क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ है, कि provision wise जब अपन बात करेंगे, तो यह सारे principle भी, express lease में 35, यह भी बात करता है आपका constructive liability की, 149 तो करी रहा, इसके अलावा आप abitment में देखेंगे, तो 114 talks about the same, वो भी एक constructive liability की बात करता है, 114 abitment में, तो यह जो provisions है, broadly है provisions, joint या constructive liability में deal करते हैं, जहां एक वेक्ती, liable होता है दूसरे वेक्ती के द्वारा किये हुए acts के लिए, एसा क्यों होता है, या क्या logic है इसके पीछे, क्यों यह चीज हो रही है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है, अगर आपको इन सारे principles में difference properly समझना है, कि section 34 जो common intention की बात करता है, section 35 जो similar intention की बात करता है, या section 149 जो common object की बात करता है, अगर आपको इस difference तक properly पहुँचना है, तो पहले यह समझेए कि यह constructive liability का principle हो कि, क्योंकि बाइस सब अगर मैं कह रहा हूँ कि A के act के लिए, जो main offense A ने किया है, B को भी हम liable कर रहे हैं, तो B का कुछ नहीं कुछ connection तो होगा, अब यह जो B का connection या अलग-अलग तरीकों से हो सकता है, इसलिए इतने सारे provision रखें, basic purpose इतने अलग-अलग provisions को इस चीज के लिए रखने का यह है, कि कहीं B की liability skip ना हो जाए, या B कहीं बच ना निकले, क्योंकि वो किसी ना किसी form में associated तो है उस act में, हमने multiple provision create कर दिये कि अगर एक में नहीं पस होगे विटा, तो दूसरे में पसा देंगे, लेकिन आपके उपर हम constructive या joint liability, impose करेंगे और आपको हम libel करेंगे, act के लिए, that is the basic purpose of these constructive और joint liabilities, इस बात को आप बहुत अच्छे से समझेए, इसलिए there may be overlapping as well, आप देखेंगे 34, 149 में there may be overlapping, ऐसे भी cases होते हैं जहां 149 में liability पहले create की गई, charges frame की गई लेकिन evidences आने के बाद वो proof नहीं हो पाया, तो मान लीजे तीन लोगों का offense proof वो तो उनको आपने convert कर दिया, ऐसे भी cases होते हैं, इसके बारे मैं भी एक एक करके, मैं with example, आपके साथ बात करूँगा, आपके साथ बात करूँगा, आपको एक broad idea आपको देना चाहा रहा हूं about this concept of constructive liability, तो भाई there should be some connection of we as well, with the act, we का भी कुछना कुछ connection होना चाहिए, तब ही आप उसको libel करेंगे, under the principle of constructive liability, और ये ध्यान रखिये, कि ये जो अलग-अलग provisions रखे गए हैं, इस constructive liability को create करने के लिए, उनका basic purpose बस इतना है, कि बंदा कहीं निकल ना जाए, there may be overlapping, आप 34 पढ़ेंगे, 114 पढ़ेंगे, there may be overlapping, but the basic purpose is, वो नहीं है कि आपको बहुत watertight compartment में सबको बंद करना है, ये purpose नहीं है, purpose ये है कि एक ऐसा विक्ती, जिसने actually, जैसे मान लीजे एक विक्ती, तीन तीन लोग गए किसी का मडर करने, एक ने गोली चलाई है, बाकी के दो खड़े थे, या टेने चाकू मारा है, बाकी के दो जो विक्टिम था, उसके हाथ पकड़के खड़े थे, किसी नहीं किसी फॉर्म में associated थे, अब ये दो जो associated थे उस offense में, या सिर्फ वहाँ खड़े होके, ये देख रहे थे कि कहीं कोई आतो नहीं रहा, इनको बचके नहीं निकलने देना है, या सिर्फ खड़े थे वहाँ और दो लोग, जो moral support बढ़ा रहे थे, उस offender का वहाँ खड़े होके, ये बचके नहीं निकल जाए, प्योंकि दो एक ही liability तो आप सीधे-सीधे create कर दोगे, इसलिए there are multiple provisions, आपको इस तरीके से इस concept को पढ़ना चाहिए, तो आपको वो differentiate करने में बहुत problem नहीं होगी, अगर आप इस बात को समझेंगे, कि इनका purpose क्या है अलग-अलग, तो आपको बहुत confusion नहीं होगा उनके basic concept को, समझने में ऐसा नहीं है, कि there may not be overlapping, there may be, क्योंकि वो purpose ही नहीं हो multiple provision को रखने का, purpose यह है कि यह साथ वाले भाई लोग कहीं बच के ना निकल लें, किसी ना किसी form में हम आपको ले आएंगे, एक principle आप पे applicable नहीं हुआ, एक provision आप पे applicable नहीं हुआ, तो दूसरे में फसाएंगे, दूसरे नहीं हो पाया, तो तीसरे में लेकिन बच के हम आपको जाने नहीं देंगे, क्योंकि आपका भी association उस particular offense में है, that's the basic purpose, अब एक-एक provision करके अपन आएंगे, तो यह will understand कि कैसे step by step यह चीज़ रखी गई, कि कोई भी बंदा वहाँ से निकल ना पाए, तो मैंने आपको समझा दिया था, कि act में illegal omission भी include होता है, इसके बाद आईए 33 का भी relevance है इदर, लेकिन पहले अपन पढ़ते हैं 34, उसके बाद अपन 33 पहेंगे, 34 का पूरा concept समझना है आज हमें, ति यह चीज़ क्या है, यह एक एक करके with example में आपको सारी बातें 34 से related समझाऊंगा, तो देखिए 34 है, acts done by several persons in furtherance of common intention, when a criminal act is done by several persons in furtherance of the common intention of all, each of such person is liable for that act in the same manner as if it were done by him alone, आप देखिए, यह जो provision यहां लिखा है, कि कोई criminal act अगर several persons के द्वारा किया गया है, in furtherance of the common intention, तो सब के सब ऐसे liable होंगे, जैसे individually उन्होंने वो act commit किया हूँ, इस provision के essential को break करने के पहले, आप थोड़ी सी कुछ बातें मेरी समझीए, जैसे मान लेजिए, X का intention है, कि मुझे एक को मरना है, एक ही जान लेनी है, इसलिए मैंने आपको कल के class में intention बहुत क्लेरली समझा दिया था, समझ में आगया था ना बाई intention, एक बाद ज़रा confirm कर दीजे, motive, intention, knowledge, यह समझा दिया था, इसलिए clearly समझा दिया था, कि आगे वो समस्या हैं ना आए हमें, as part of mensria, yes, yes, all right, तो देखिए, X का intention है, कि वो एक ही जान ले ले, ए चाहता है, एक ही जान लेना, गोली मारना, चौकू मारना, whatever, लेकिन ए चाहता है, एक ही जान लेना, Y भी चाहता है, एक ही जान लेना, दोनों के अपने reasons है, motive दोनों का अलग हो सकता है, कल हमने इसकी भी बात करी थी, दोनों का motive अलग हो सकता है, X का कुछ motive है, Y का कुछ motive है, लेकिन ये भी एक ही जान लेना चाहता है, अब आब बताईये क्या यह common intention है yes or no बताईये क्या यह common intention है कि आप इसको common intention कहेंगे yes or no no, it's not it's not common it could be same अगर मैं कहूं इनका intention same है, सही क्या रहो मैं अगर मैं कहूं x और y का intention same है, सही है, चलेगा चलेगा, all right मैं इसको कह दो similar है दोनों का intention चल जाएगा चल जाएगा येस अगर मैं कह रहा हूँ कि इन दोनों का intention common है आपने साफ मना कर दिया सर ये नहीं चल पाएगा ये नहीं चल पाएगा common नहीं चलेगा common क्यों नहीं चल रहां आप इसको same या similar same मान रहा है similar मान रहे बट आप इसको common नहीं मान रहे हैं क्यों common कब होगा फिर इसको समझ लेज़े तो common intention पहले आपको समझ आजा जाएगा कि उता जाएगा common तब हो जाएगा जब यह साथ मिल के decide गरेंगे कि भाई इसको निप्टाना है हमें when there is togetherness or when there is an agreement between x and y अब देखिए common intention कहां से reflect होगा या तो prior agreements है x और y ने साथ में यह decide किया है कि एको निप्टाना है हमें अब यह common हो गया पहले same था या similar था when there is a pre-arranged plan यह common हो गया इससे क्या मतलब कि common intention पहले से planning से होगा क्या क्या सिरफ पहले से planning होगी तब ही intention common होगा क्या the answer is no ऐसा जरूरी नहीं है कि पहले से common हो intention या पहले से कोई prior agreement हो और यह एको जाके मारें और वहां एको मारने जाएं और वहां जाके उसे मारें तभी यह होगा common intention ऐसा भी नहीं है क्या common intention on the spot भी frame हो सकता है the answer is yes अभी उसको एक एक करके मैं आऊंगा उन चीज़ों पे क्या common intention on the spot भी frame हो सकता है कैसे हो सकता है जरा इस बात को समझीए यह तो ठीक है कि इन दोनों ने साथ मिलके डिसाइड किये कि चलो एको मारेंगे फिर दोनों भाई उनने एक बंदुक खरी दी एक बंदुक जुगाडी कहीं से वह लेके दोनों भाई गए एके पास शात में थीक हे एक्स भी खड़ा है राइब एको खरी एको यह आको ने मारी है क्या एकस भी लाइबल है अगर मैं कहूं कि एकस पे भी चार्ज़ लगना चाहिए 302 एडवित 34 अमाई करेक्स Now am I correct कि common intention है X का Yes the answer is yes Common intention तो ये तो एक चीज हो गई कि prior agreement था दोनों के बीच prior agreement था दोनों के बीच एक चीज और समझना इसमें अब ये भी हो सकता है कि X को भी A को मारना है और Y को भी A को मारना है एक दिन A सडक पे जा रहा था एक दिन सडक पे जा रहा था X ने देखा कि ये जा रहा है X यहाँ एक चाकू लेके आया तो क्यों कि उसे मारना है A को जान से मारना है Y एक iron rod लेके आया इसे भी A को मारना है चीज X आया और चाकू मारा चाकू से injury दियो उसने A को Y iron rod लेके आया इसने भी चाकू से iron rod मारी इसके सिर पे 45 और X ने भी चाकू मारे अपना अपना act कर रहे हैं दोनों ये भी कर रहा है ये भी कर रहा है कोई prior agreement नहीं है दोनों के बीच कोई कोई togetherness नहीं है खीक है सीदे अपना अपना दोनों ने सुलक को उसको जाते देखा इसको भी जान लेना था उसको भी जान लेना था दोनों अपने अपने हतियार लाया और मारना चालूगा as a consequence एक ही death हो गई एक ही death हो गई क्या इस case में 34 applicable होगा बताये yes or no क्या इस case में section 34 applicable है yes or no so the answer is no इदर कोई अभी common कुछ नहीं हो ना भाई दोनों का same intention था but common नहीं हो पाया है there is no togetherness कैसे हो सकती है या तो prior agreement से या on the spot conduct से complimentary or complimentary conduct से भी अपन common intention निकाल सकते हैं वो कैसे होता इस बात को समझेए माल लिजे दोनों का अपना अपने individual intention था एक ही जान लेने का जब यह यहां पहुँचे सड़क पनों ने को जाते देखा दोनों वहां पहुँचे एक्स ने जब चाकू मारा तो वाई ने क्या कि अपनी iron rod छोड़ी और उसके हाथ पकड़ लिए ताकि एक्स जो है वो अराम से चाकू मार पाए या फिर उनकी बातो जाता है क्यार चाकू से नहीं मेरे गाए कम तो रोड़ उठा सरफोड़ इसका वोड़ा के सर पे मारता है और ऐसे करके दोनों यह ब्लोज देते हैं विद दीज कंड़ और ऐसा कंसिक्वेंस एक ही फिर डियत हो जाती है अब बताइए क्या कॉमन इंटेंशन लगेगा यह सार नो यह यह सार नो यह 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 अब लग जाएगा 34 ओब अब लग जाएगा 34 सोड़ दोड देमेर अवस कॉमन इंटेंशन का अब होगा विन दीरस टोगेदर नेस्ट या तो प्रिएरेंज प्लान हो या तो फिर ओंड़पोट भी फ्रेम हो सकता है वो हम कंड़क्ट से देखेंगे विदर तोगेदरनेस और नॉट इन्हें में टोगेदरनेस है या नहीं यह हम देखेंगे यह सरफ एक आसपेक्ट पढ़ रहे हैं अभी अपन 34 का यह सरफ एक आसपेक्ट है तो पहला एक कंक्लूशन देखो भाई क्योंकि 34 से बहुत conceptual question बनते हैं प्री में भी illustration based question और direct question भी concept पूछते हैं बहुत जादा difference के साथ 35 के 149 के इसलिए इन बातों को समझना बहुत जरूरी है mcq रटना तो अपनी जगे है वह तो एक अलगी talent मुझे लगता है कि इस किताब का यह question इसमें तो भी answer होता है बच्चे इस basis पर मांग कराते हैं कि सर इसका तो भी होता है क्यों होता है भी हो तो समझो that is important जैसे मत्यप्रदेश 2019 phase 2 का पेपर आ गया था प्रिलिम्स का तो फिर इसलिए दिमाग खराब हो गया था जनता का कि यह क्या पूछ लिया आफी conceptual paper था वो दो answer वांसर वांसर बाद में जो controversies होई that was a different thing but paper was good तो आप एक बात समझे है कि यह common intention मेरे खाल से आपको पन्वे हो गया अब यह जरूरी नहीं कि प्रिएरेंज प्लान हो पहले से प्लान हो वह भी होगा उस केसमें भी common intention है but on the spot भी frame हो सकता है फिर भी कुछ terminologies यूज की जाती है objective questions पूछते समय 34K तो उनको ध्यान रखिएगा उसमें आप कहीं confused मत होईएगा जैसे prior concert एक term आपको लिखा मिलेगा prior concert तो भाई prior concert तो इसमें भी है क्योंकि उसकी उन्होंने जो यह जो act किया है death cause करने का उसके पहले togetherness आई ना उनके conduct में death cause करने के पहले तो prior concert हो गया न यह concert prior कैसी हो गया क्योंकि death के पहले तो there was togetherness वो साथ में मिल गए थे उनके conduct से पता चल रहा है कि दोनों इस बात से agree कर रहे है कि इसकी जान लेनी है इसलिए x y से कह रहा है कि rod मार सिर पे तब मरेगा और y x से कह रहा है चाकु मार पेट में तब मरेगा क्योंकि यहां उनका intention common हो गया तो यह pre prior concert हो गया इसलिए अगर आपको objective में लिखा मिलता है कि common intention में pre agreement ज़रूरी है तो यह ज़रूरी है लेकिन वो prior agreement on the spot भी frame हो सकता है यह नहीं कि जब वो offense करने गए या वो crime commit करने गए तो पहले से decide करके रहे on the spot भी हो सकता है इस prior का मतलब यह है कि final result produce होने के पहले there was commonality or there was an agreement between the two things and I hope that is clear to everyone इसलिए पहली चीज तो एक यह अपने दिमाग में आप बिठा लीजिए कि common intention on the spot भी frame हो सकता है दो बाते हैं अभी तक अपन ने इसमें सिर्फ समझी है एक की common intention होता क्या है common intention intention क्या होता है desire to produce a particular consequence यह मैंने कल आपको बताया था common intention कब हो जाएगा जब दो लोग साथ में मिलके यह intention frame कर लेंगे जब दो लोग साथ मिलके यह सोचेंगे कि हमें यह consequence produce करना है common हो जाएगा बस अलग अलग सोच रहा था independently सोच रहा थे तो similar था same था but common नहीं था common कब हो गया जब साथ में सोच लिया कि यह करना है यह consequence produce करना है दो लोग उने साथ में सोच लिया common है I hope that is clear that's absolutely clear all right that's absolutely clear चलिए दो बातें आपके समझ में आ गई ठीक common intention होता क्या है और on the spot frame होगा अब मैं आगे की चीजों पर आता हूँ इतना सा नहीं है 34 अभी क्योंकि हमें इसको हर उससे differentiate भी करना है तो अब आईए ज़रा बेरक पर पढ़ते है 34 को दोबारा और एक है करके अब इसके criminal act अब यहां पर जो word लिखा है criminal act कि इस वर्ड को आपको खोड़ा समझना पड़ेगा यहां लिखा है when a criminal act is done by several persons तो criminal act हो गया उसके बाद दूसरा essential है several person होने चाहिए several persons का क्या मतलब समझते हैं आप एक से ज़्यादा several में कितने भी होंगे एक से ज़्यादा होंगे ठीक ये ज़रूरी है 34 के लिए की एक से ज़्यादा, कम से कम दो लोग होने चाहिए इसके बाद बैने criminal act is done by several persons in furtherance of the common intention फिर हमें ये भी देखना पड़ेगा 34 को समझने के लिए कि ये जो word लिखा है न in furtherance ये generally हमसे miss हो जाता है इसको अपन ध्यानी नहीं देता है in furtherance of the common intention ये जो लिखा है न ये क्या है और चौता है आपका common intention तो ये तो मेरे खेल अपने को समझने है criminal act का समझना है several persons that is also sorted several मतलब एक से जादा लोग involved होने चाहिए that's it criminal act जो लिखा है as part of 34 तो इस criminal act का थोड़ा broader meaning आपको लेना है this act also includes the plural meaning that is acts इसको अपन क्या मानेंगे acts, acts बोले तो series of acts जब मैंनो s लगा दिया उसको plural कर दिया तो क्या हुआ series of act हो गया वो series of act में convert हो गया और मैं ऐसा क्यों interpret कर ले रहा हूँ यहाँ लिखा है criminal act clearly आप कहेंगे sir 34 में तो clearly लिखा है when a criminal act is done तो आप उस act का मतलब acts क्यों पढ़ ले रहा हूँ यह ग्यान आपको कहा से प्राप्त हो गया है इस ग्यान के लिए जाना पढ़ेगा section 33 पे जरा पढ़िए section 33 act omission the word act denotes as well as a series of acts as a single act the word omission denotes as well as a series of omission as a single omission 33 हमें यह बताता है कि जहां भी act लिखा रहेगा उसमें series of act भी included होगा अगर plural भी बताना तो अपन single act word use कर सकते हैं but इसका meaning plural भी include होगा multiple act, series of act को भी अपन act मानेंगे यह बात 33 में लिखी है और अगर आप 34 का head note पढ़े में आपको कल भी बताया था law पढ़ने का सही तरीका भी समझना पढ़ेगा और head note बहुत important होता है head note में लिखा है acts done by several persons क्या लिखा है acts done by several persons वहाँ plural यह acts done by several persons in furtherance of common intention तो अब एक बात समझना है यह मैं आपको कहनिक बता क्यों रहूं इस पर मैं इतना emphasize कर क्यों रहूं इस बात पर कि यह act नहीं acts है multiple acts हो सकते हैं यहाँ by several persons और वो कैसे होने चाहिए तो आखरी जो मैंने आपको इसका जो essential बताया in furtherance of common intention होने चाहिए in furtherance लिखा है is in furtherance का मतलब क्या है कब कहेंगे कि in furtherance of common intention यह होगा इस बात को समझे और यह जो act की जगे मैं आपको बता रहा हूँ कि this is acts plural यह मैं आपको क्यों बता रहा हूँ इस बात को थोड़ा समझते हैं आप देखिए ज़रा एक example से इस बात को आप समझे मैं लीजे चार लोग है ए है, बी है, सी है और डी है इन चारों ने decide किया है कि हमें x की जान लेना है common intention है इनका prior plan है, pre-arrange plan है इनका prior concert है यहाँ कि हमें x की जान लेनी है इन्होंने plan किया did decide करें इस दिन चलेंगे, मारेंगे इसको इसका घर है कहीं एक थोड़ा सा distance place पे, यह चारों थोड़ा दूर रहते हैं और x थोड़ा दूसरी locality में रहता है चारों ने decide कर लिया है, जान लेना है तो अब यह अपने घर से, एक point पे चारों इखटा होते हैं, A, B, C, D और बहां से decide करते हैं, चलो इसके घर चलते हैं और वहीं जाके इसको मारेंगे, बंदोग लिए हुई है इन में से गाड़े लेके जाना है, वो मना करता है, अभिसली उसकी गाड़ी है इन में से बी जो है कि यह उस कार वाले को तो थपड़ लगाता है और उसको निकाले के बाहर बेख देता है उसके साथ में एक बंदा और बेटा रहता वो चुप चुप जब एक को पढ़े दो तो दोसरा तो अपने आप ही बाहर आ गया उसने का भाई लिए जाया है कोई दिक्कत नहीं है, बंदोग बंदोग भी दिखा दी एने उससे अब यह चारों उसकार में बैठते हैं उसके बाद यह थोड़ा आगे चलते हैं जब यह थोड़ा आगे चलते हैं अपनी कार में बैठके तो यह देखते हैं कि भाई एक बंदा महां पे खड़ा हुआ है जिसकी सी से राइवल्री है C का पहले से दुश्मन है वो और वो बंदा है लट से 5 Y और C की पहले से अपनी दुश्मनी है C बोलता है क्योंकि ए गाड़ी चला रहा था C एसे बोलता है गाड़ी रोक आज तो मारने के मोड में निकले हैं आज इसको भी बता के आता हूं मैं ज़रा यह नीचे उतरता है और जाके इसको पीटने लगता है इन दोनों की लड़ाई होने लगती C और Y की यह तीनों भी गाड़ी में बैठ है D यह बात जैसे ही देखता है कि C पिटने लगा Y भारी पढ़ रहा है यह दोड़के जाता है अपने भाई को बचाने और यह भी जाके पीटता है Y को पर दोनों मिलके तबियत से मारते हैं Y को वापस आते हैं गाले इंवेटते हैं फिर आगे चलते हैं फिर आगे चलते हैं और फिर यह पहुंचते हैं X के घर एक्स के घर ये जब पहुंचते है तो घर के नीचे देखते हैं गार्ड बेटा हुआ है आप यहाँ पे ए जो है ए उस गार्ड को मारता है बंदुक तो लेके गया ही था तो पहले उसने गार्ड को ही गोली मार दी वो अंदर नहीं जाने दे रहा था इन चारों को क्योंकि इन्हें एक्स की जान लेनी है तो इसने क्या किया गार्ड को इनिप्टा दिया पहले और फिर ये अंदर गए वहां जाके इने एक्स को निप्टा दिया अब मजना यह डिसाइड करना है आपके साथ यहां पर कोई एक अक्त है क्या नएੰ तर zareeee हमें यह डिसाइड करना लाट इन में मेंसे कौन– कौन से इन फर्दारंस अप दी कॉमन इंटेंशन है and what was the common intention इसकी जान लेना उसके furtherance में कौन कौन से act है उनके लिए चारों libel होंगे as if they have himself committed the offense ये बात में क्यों कह रहा हूँ ऐसे libel होंगे जिसे खुद ने किया एक बार last line फिर पढ़ लीजे मेरे साथ 34 की in furtherance of the common intention of all each of such person is libel for that act in the same manner as if it were done by him alone जैसे उसने पुद किया हो इसी लिए यहां लिखा है clearly criminal act done by several persons और criminal act का मतलब it may be a series of act multiple acts भी हो सकते हैं ये बात हमें पहले ही पता है बिलकुल आप correctly identify कर पा रहे होंगे क्योंकि आप बहुत अच्छे से in furtherance का मतलब समझ गए in furtherance मतलब उस common intention को accomplish करने के लिए जो जरूरी है जो उसको करने के लिए उसको facilitate कर रहा है जो भी act वो in furtherance माना जाएगा बाकी नहीं जैसे मानने जैसे सबसे पहले जब ये लोग निकले थे मारने के लिए car वाले को पीटा था बीने that was in furtherance car वाले को पीटना was in furtherance क्योंकि उसी से पहुंचते और माजाके X को निप्टाना था तो that was in furtherance इसके बाद हमने देखा कि C ने Y को पीटा क्योंकि पुरानी दुश्मानी थी और D उसमें आ गया अब देखिये इस act के लिए सिर्फ C liable हो रहा था लेकिन क्योंकि D भी आ गया कोई prior plan नहीं था लेकिन on the spot D भी शामिल हो गया इसमें दोनों भाई मिलके मार रहे थे ये दोनों लाइबल अंडर 34 इसकी पिटाई के लिए Y की पिटाई के लिए दोनों लाइबल अंडर 34 ये दोनों नहीं आएंगे because it is not in furtherance of the common intention इज के लिए निकले है I hope you're getting this लेकन पिर जैसे ही घर के बाहर पोचे और गाढड को मारा गया A ने जो गाढड को मारा that was in furtherance of common intention इसके लिए सबके सब लाइबल और X को मारा जो finally इसके लिए भी सबके सब लाइबल I hope you got this in furtherance of common intention का मतलब भी आप समझगे मेरे क्याल से और वो जो मैं आपको क्रिमिनल आक्ट का मतलब समझाना चाहा रहा था that it is not a single act it's the plural it can be a series of act I hope you got this, yes no एक बार बता दो भाई, तो आगे बढ़ते तो कि इसको आज क्लियर करके जाना है कोई जल्दी नहीं है आज कोई रिविजन नहीं है जैसे पहले जो आई पी सी मैंने लिया है लाइव में जल्दी थी उस समय एडिप्यों की कपे पर था अभी कोई जल्दी नहीं है अपने पर इसे लिए आज समझके जाएंगे ओल्राइट है तो आपको कुछ और चीज है क्लियर हो गए है जबसे पहले आपको मैंने समझा दिया कि क्या है और कैसे वो सही मिलर इंटेंशन देफरेंट है फिर मैंने आपको समझाती है कि on the spot भी फ्रेम हो सकता है common intention कोई समस्या नहीं है फिर मैंने आपको समझाती है यह जो कर्मनल आक्ट लिखा है 34 में कि कर्मनल आक्ट के लिए सबके सब लाइबल होंगे इस इसके साथ मैंने आपको कन्वे कर दिया है in furtherance of common intention का क्या मतलब है in furtherance का मतलब क्या है वो भी clear हो गया मज़ा आगया सुधाफर को बस इस मज़े के लिए ही है यह यह मज़ा आ जाता नहीं तो मुझे बहुत भेटरी नहीं लाई है आजी आपको मज़े देखे तो देखिए आप कुछ important बात है जो शायद इस provision से या इसके जो elements है शायद इससे आपको खंवेन हो देख एक बात समझना वाई law पढ़ने में एक बात जरूर समझना कि जब अपन कोई provision जब अपन कोई concept पढ़ रहे है जब अपन common intention पढ़ रहे है आपको यह भी पता होना चाहिए कि बेरिट के किस word का interpretation है और वो कहां से अगर last year आप में से कोई MPCJ interview में appear हुआ है आपने उन लोगों से बात की है जो MPCJ interview में appear हुए थे बेरिट रखे थे सामने और the honorable board members were asking the candidate कि बटा तुम यह जवाब तो मुझे दे रहो यह बताओ यह बेरिट में का लिखा है क्योंकि शायद यह perception था उनके दिमाग में कि ज्यान तो कही से लिया है बट इन्हें यह नहीं पता कि यह किस word का interpretation and that is very important और यहां at elect we have always tried to do that कि मैं आपको सर्फ कहानी बता के नहीं भाग जाओंगा शब्द पता होना चाहिए कहां से क्या interpret हुआ कहां से वो act आया कहां से acts हो गया और अगर यह मैं कह रहा हूं कि यह in furtherance कहां लिखा यह सब सब कुछ clear होना चाहिए यह terminologies provision में कहां लिखी है that should be clear you can ask your question you can put it in the comment box चली आप इसके बाद देखिए जड़ा अब यह basic बात हैं तो आपको मेरे खाल से समझ में आ गए मैं ज़रा एक बार इदर पर लिख दूं क्या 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 समझ में आ गया इसके साथ आपको criminal act का मतलब समझ में आ गया अब अब अपन बात करते हैं बहुत important point की जो आपको 149 और इसके difference score बहतर समझने में help करेगा वो है presence क्या physical presence ही ज़रूरी है किसी वक्ती की उसको 34 में libel करने के लिए या फिर participation ज़रूरी है देखिए presence ज़रूरी है या फिर participation ज़रूरी है उस वक्ती का यह इसको कही बार कहा जाता है active participation ज़रूरी है क्या है presence या participation तो बात समझीएगा ज़रा common intention apply करने के लिए presence ज़रूरी नहीं है participation और rather I should say active participation चलिए तो क्या active participation बिना present हुए भी किया जा सकता है क्या active participation बिना spot पे present हुए किया जा सकता है answer is yes बिलकुल हो सकता है बिलकुल हो सकता है active participation जैसे मालीचे चार लोगों ने प्लान किया है एक बैंक लूटने खाँ कि भाई इस बैंक मैं पन जो भी पैसा है उसको लूट लेंगे ए बी सी दी ने डिसाइड किया चार लोग है ए है बी है चारों ने डिसाइड किया बैंक कि सारे CCTV कामरा जो बैंक में लगे हैं या जो इमर्जनसी अलाम है वो सब यह है करें दूर बैठेगा यह वहां से उस स्पॉट से दूर और वहां बैठके यह सब उसको है करना है और जितने भी security अलाम्स यह सारे चीज़े हैं वो सब उसको इसेबल करनी है जो भी protection के लिए चीज़े है उस बैंकी वो डिसेबल करनी है यह तीनों वहां जाएंगे यह तीनों वहां जाएंगे बी जो है वो गाली चलाएगा कार लेके जाएगा और यह बाहर ही ignition on करके कार उन करके खड़ा रहेगा कि C और D अंदर जाएंगे पैसा निकालेंगे बाग में भरेंगे लेकर आएंगे तीनों भाग के इक पास आएंगे वाग की चारों भाई तो फैसा बाट के निकल लेंगे that is what is decided यह यह decided हुआ है पूरा और exactly यह उन्होंने execute किया अभ आप बताईए पहले मुझे बताईए क्या बी का यहाँ participation है yes or no मैं आपके doubts ले रहा हूँ बस दो मिनट में बटा यह वाली बात और convey कर दूँ उसके बाद मैं आपके doubts प्यारा हूँ बी जो कार खड़ी करी हुई है जिसने ओन करके बाहर क्या भी libel है बताइए और क्रती देख नहीं रहा हूँ और धूसरे ने जा कि अंदर पोस्ट मास्टर साब की जान ले ली थी बरेंद्र कुमार कोश्ट में हेल्ट किया था कि आप भी लाइबल हो क्यों कि आप वहाँ गाइड कर रहे थे आपका active participation क्या एक active participation है तो he was not present on the spot he was not present on the spot but क्या इसका participation अपन कह सकते है active participation है so the answer is yes he has participated तो यह भी लाइबल हो सकता है common intention यह भी लाइबल होगा with the help of section 34 समझ में रहा है समझ से हो तो बता देना चल यह कुछ किसी का डूप तो बट किसी ने पूछा नहीं लेकिना तान्या का था सर अगर BCD और A ने कुछ नहीं किया लेकिन वो BCD के साथ थे तो A liable होगा की नहीं but I hope you got your answer इधर पर कुछ नहीं किया अगर आप एकदम ideally खड़े हैं मतलब अगर आप support भी कर रहे हैं watch भी कर रहे हैं तब भी है इस बात को मैं और clarify करूँगा थोड़ा सा मुझे time दीजिए मैं आज इस सारे doubt क्लियर करके जाँगा और मेरी बात मानिए पहले मुझे बोल लेने दीजिए पूरा मेरा खतम हो जाए उसके बाद I'll give you time to ask your doubts क्योंकि अभी तो कहानी शुरू हुई है अभी और जाएगी अरे यह तो भेहना की doubt है सोना लिगा अगर जादा सब्जेक्ट है तो जैसे उत्तर प्रदेश का भी प्रोबिल्टी चल रही है अभी बारा तारिक की हाई प्रोबिल्टी है लेकिन सब्जेक्ट कम है प्रीम इसलिए अपन थोड़ा डीटेल में जाना और प्रीवेस यह पेपर देखेंगे बढ़िया क्वेस्टन आते है इसलिए और थर्टी फॉर से तो आते हैं इदर डारेक्ट सवाल तो कम होंगे यह सब भेहना काईगा विद इलस्ट्रेशन केस लौज मैं केस भी बता हूँ आपको चिंता मत करना चलो इसके बाद आते हैं इसके लिए एक और केस मैं आपको बता देता हूँ जिससे आपको इसी में ये भी क्लियर हो जाएगा इसी में आपको ये भी क्लियर मैं कर देता हूँ कि प्रेजेंस है इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा एक्टिव पाटिसपेशन है प्रेजेंट होके भी विट्ती का पाटि मैं तब मुझे नहीं पता ये डिरेक्टली एक्जाम में पूछा जाए या ना जाए लेकिन ये ध्यान रखिए इस बात को समझने के लिए कि present है इसका मतलब हमेशा आपन ये conclude नहीं कर लेंगे कि active participation है इसके लिए case है कि इसका नाम लिख लिए state of उत्तरप्रदेश वर्सेस सहरु नीसा state of UP वर्सेस सहरु नीसा का case ये बहुत important case है जो बताता है कि mayor presence active participation नहीं है मैं brief में इसकी story बताता हूँ थोड़ी complex है इधर उधर relations है मैं आपको एक्दम simple way में जो बात अपने लिए काम किये वो मैं आपको बताता हूँ there is a mother let's say M she is there इसके तीन बच्चे है c1, c2, c3 एक Muslim family से ये थी शेहरु नीसा शिवस्दी मदर उसके तीन बच्चे थे अब इसी के कुछ relatives है जिनका ये मानना है कि अगर इन तीनों को sacrifice कर दिया जाए इन तीनों की जान दिली जाए तो प्रगंबर साब कुश होंगे कुछ ऐसा वो जो होता है न भूत प्रेथ वाला वो सब हिसाब किताब था उनका वो सब superstitious beliefs और वो सब कुछ था और ये जो थी काफी suppressed woman थी family में मतलब बहुत जादा independent नहीं थी और भारी feminism उस समय था नहीं आज जैसा तो she was a bit suppressed woman जो बहुत independent opinion नहीं रखती थी काफी दभी हुई थी तो जो dominating लोग थे इसकी family ये उनके सामने कुछ बोलने ही पाती थी तो उन्होंने इसको ये बोला कि हम इनको sacrifice करेंगे तुमारे बच्चों को इन में से दो को उसके सामने मर दिया गया ये तो एक तो भाग न अब सहमती उसको कहना सही है कि नहीं क्योंकि वो क्या चाती थी तो पता ही नहीं किसे हो किसे नहीं उसकी इच्छा जानने की तो बहुत पोछिश नहीं करी या उसको मौका ही नहीं मेरा लेकिन she couldn't resist वो रोक नहीं पाई इस चीज को लेकिन जब और conviction trial court ने इसका भी करा इन कि यहां किमेर प्रेजंद स्ट्सकेश क्या वो रोक इस लए नहीं पााई किया क्योंकि उसके अंदरिममत नहीं थी उसके उसके अंदरिमत नहीं थी हुस कि अन्हीं अधिग तो यह रागिर अपसमज कर लें यह क्या है कि ने सबादिम सेमार्रेजब आ पाई दिर दाओ इसका मतलब यह नहीं कि उसकी प्रेसेंस से अपन उसको पार्टिसापेशन बना दिंगे यह विद्धान रखियेगा यह भी धिएन रखियेगा So this is also an important aspect of this particular provision That is 34 Got it? यही सवाल था तान्या I guess So I have answered अभी बचा है अभी भी सवाल होंगे आपके जहन में भी खतम नहीं हुआ पूरा compare करूँगा 149, 35, 37 सब में डिफरेंस है आते हैं कि करके सब के कुछ केसे के नाम लख लिए जए जो बहुत इंपॉर्टन इंदर इस 34 से रिलेटेड State of UP वर्से सहरो निसा तो आप समझ गए क्या थी इसके लाबा कृपाल सिंग वर्से स्ट आफ उत्तर प्रदेश लिख लिए कृपाल सिंग वर्से स्ट आफ उत्तर प्रदेश वर्से स्ट भी फ्रेम हो सकता है वैसी कुछ facts थे एक बार पढ़ो के कहीं से भी समझा जाएगा कन्य में मैंने अपना point आपको कर दिया कि on the spot कैसे होता है so कृपाल सिंग वर्से स्ट आफ उत्तर प्रदेश that is important बरेंद्र कुमार घोष वर्से स्किंग एंपरर इंपर्टन और यह सब सवाल पूछे जाएंगे आपसे यह सब सवाल आपसे पूछे जाएंगे so बरेंद्र कुमार घोष वर्से स्किंग एंपरर लिखे जिए that is important जेम देसाई वर्से स्ट आफ बंबे that is important जे एम देसाई versus state of Bombay अब ऐसे हैं तो इसमें भाइया भाहिन का रिशी देव बिलकुल बहुत इंपोर्टन्ट रिशी देव पांडे वर्से स्टेट आफ उत्रप्रदेश यह कुछ पुछे जाते हैं कोई भी स्टेट का भी पूछ लेता है तो यह कोछ ऐसे हैं इसमें बहुत कुछ आपको पता है इतने केसे इस पर्टिक्लर पॉइंट पर उसकी लेने जाएंगे तो बहुत ही लंबा किट जाएगा हुआ रहे हैं पंडू रंग भी है पंडू रंग वर्से क्लियर होगा अब इसके साथ अपना कमपैरिसंग कर लेते हैं थोड़सा 149 का 34 अपने पड़ लिया अब थोड़सा अपना कंपैर करते हैं 149 को मैंने क्या कहा था आप kötü अपको लेक्च्शेसरे बलाविशैदी जानना चाहरे है मुल्टेपल प्रवेशन बनाने का पुर्पस क्या है कि कहीं आप बचके ना निकल ले बस यह परपस है कोई हमें बहुत सेपरेट डिस्टिंशन देना परपस नहीं था आई पीसी बनाते समय परपस यह था कि बंदा निकल ना जाए कि इधर नहीं फस पा रहे हो तो यहां ब पाए कि नहीं फसा पाए कि जो बंदा मेर ली प्रेजंट अप्र पाटिसिपेशन नहीं उसको 34 में गिर सकते उसके लिए बना दिया 149 इधर मेर प्रेजंट से भी गिरा जाओ गया आप बने पर चलिए 149 पढ़ने कि पहले आपको 141 देखना पड़ेगा ब्रीश में बता अनसे में फाए निए पाए नमें पीड से ज्यादा लोग चाहिए जिनका अब्जेक्ट जो है वह इनमें से कुछ एक होना चाहिए वह जो लिस्ट दी हुई है इनमें से एक होना चाहिए एक superficial reading देखलीजे बस कि यह क्या क्या चीज़ है पहला है to over all by criminal force और show of criminal force the central state government आप state government ये central government को हटा देना चाहते है by the use of force या फिर second है to resist the execution of any law किसी law को implement होने से रोक रहे हैं या फिर third है to commit any miscive or criminal trespass or other offense इस तरीगा कोई criminal trespass, miscive ये कुछ आप कर रहे हैं fourth by means of criminal force or show of criminal force to take or obtain position property हती आना चाहते हैं आप force से या फिर fifth by means of criminal force और show of criminal force to compel any person to do what he is not legally bound, कुछ ऐसा जो वो legally bound नहीं है फिर भी आप उससे करवा रहे हैं by force या फिर end में what he is legally entitled to do इसा कुछ काम आप उससे करवा रहे हैं जो वो normally नहीं करता बट आप उससे करवा रहे हैं और इस तरीखे के similar जो object होंगे वो सरक common में आईए तो अब इदर पर specific लिख दिये गए हैं इन में से कोई एक object होना चाहिए आपका अब आपके जहन में आएगा कि ज़र हमने common intention पड़ा और common intention के साथ साथ हम आप common object की बात कर रहे हैं So what is the difference first of all between common intention and common object तो एक बात ध्यान रिखना common intention एक particular act से related होता है और जब common object की बात कर रहे है 149 में तो पहले चीज़ तो ये specific object होने चाहिए जैसे वहाँ matter करने का जो intention मैंने आपको बताया उसको आप ये 149 applicable बहा नहीं होगा क्योंकि in particular common objects में वो नहीं है इसलिए बात ध्यान रखना 34 में भी 34 में भी object तो हो सकता है common लेकर हम उसको 34 apply करके convert क्यों कर रहा है क्योंकि 149 में specific list है इन में सही होना चाहिए या इसके जैसा ही कुछ होना चाहिए इसके अलावा नहीं होना चाहिए और एक requirement क्या होगा ये 5 या 5 से ज़्यादा होने चाहिए इधर 2 या 2 से ज़्यादा होने चाहिए 2 plus 2 और more उससे ज़्यादा अब basic difference इसके अलावा भी यह इतने से से नहीं है, common object में यह होगा कि एक goal है जो आप साथ में achieve करना चाहते हैं, उस goal को achieve करने के लिए बीच में जो भी offense होगा, वो goal भी है उसके बीच में जो भी offense किया जाएगा, सब के लिए आप liable होंगे, अगर आप उस assembly का part है तो, यह बात लिखिए 149 में जरा बेरेक्ट पर आईए, 141 के बात जरा बेरेक्ट में आईए 141 पर, और यह सारी बातें correct हैं जो आप लोगों ने लिखे, करती ने लिखा intention is subjective, objects are specified, that's correct, intention बड़ा ही, subjective है कि क्या intention था उनका common और जब आपन objects की बात करें, जो word common object यूज किया गया IPC में, वो specific objects के लिए, 141 में जो listed है, मस इन पर ही अपले के बाले है, so 149 देखिए, जहां से हम यह सब derive करेंगे, every member of unlawful assembly, guilty of offense committed in prosecution of common object, अब यहां word यूज कर दिया गया है, offense, clearly, it is not just criminal act, if an offense is committed by any member of an unlawful assembly, देखिए, if an offense is committed by any member of an unlawful assembly, in prosecution of the common object of that assembly, or such as the member of that assembly new to be likely to be committed in prosecution of that object, every person who at the time of the committing of that offense is a member of the same assembly, is guilty of that offense, अब देखिए, जब भी आप एक assembly का part हैं, और अगर वो assembly कैसी है, वो unlawful assembly है, assembly unlawful है या नहीं, कहां से determine होगा, section 141 से determine होगा, अगर उस assembly का object, इन में से कुछ एग है, तो वो unlawful है, आप उस assembly का part हैं, उस assembly का part रहते हुए, जब तक आप present हैं उस assembly में, वहाँ जो भी offense किये जाएंगे, उसके लिए आप liable होंगे, अगर वो offense उस common object को achieve करने के लिए करे गए हों, या फिर it is likely, आपको knowledge है, that it is likely to achieve that particular object, कि ये हो सकते हैं, उसके लिए आप liable है, जैसे मान लीजे college में 15 लोगों का एक good है, 15 लोगों का एक group है, उन्होंने ये decide किया कि आज जाके college की building का जो admin block है, उसको तोड़ देना है पूरा, 15 students नहीं अपने college में, hostel के decide किया, कि भाई जाके आज हम admin building उड़ा देंगे फूरी, इसको तोड़ेंगे, ये 15 के 15 वहाँ जाते हैं, और फिर तुड़ना फुड़ना वहाँ चालू करते हैं, अब माल लीजिए उसी में कोई guard है, जो उनको protect कर रहा है, उस building को ये उसको पीट भी देते हैं, उनमें से 2, 15 में से कोई 2 वहाँ पीट देते हैं, उन्हें, तो ऐसे case में भी, अब जो guard की जो पिटाई हुई है, उसके लिए भी सब liable हो जाएंगे, सारे के सारे, क्योंकि आप common object के लिए गयते हैं and it is likely, यह जो consequence produced हुआ है, यही जो offense हुआ है यहाँ पे, it was likely to happen there, इसी लिए बाकी भी liable है, इसी तरीके से मान लीजिए, पाच्छे senior है, पाच्छे seniors का एक group है, इन्होंने decide किया किया एक junior है, जो नया नया आया है और बहुत ज्यादा चल रहा है, इसी लिए इसको थोड़ा समझा के आते हैं, और जब senior से decide कर रहे हैं कि किसी junior को थोड़ा समझा के आते हैं, तो अगया किया क्या consequences हो सकते हैं, क्या-कया likely है, वहाँ कौन-कौन से offense commit हो सकते हैं, चे के जाते हैं वहाँ, उस junior को बाहर बोलाते हैं, उससे बात चालू होती है एक दो लोग उससे बात कर रहे हैं, कोई उसको गालियां दे रहा है, इतने महीं एक उन में से आगे आता है और एक थपड मार देता है, इस थपड के लिए सब के सब लाइबल हो जाएंगे, लेकिन मान लीजिये, एक बात मुझे यहां बताईएगा, कि अगर मान लीजिये, यह सब के सब, छे लोग जब गए थे उस जूनियर को धमकी देने, बात यह हुई थी कि डराएंगे धमकाएंगे इसको, इन छे में से एक सीनियर अपने बैग में चाकू लेके गया था, और जब इनके आर्गुमेंट्स चल रहे थे, बात हो रहे थी, इसने अपने बैग से चाकू निकाला, और उस जूनियर को मार दिया, अब उस जूनियर को ग्रीवियंस हर्ट हो गया, यह मान लीजिये, उसकी डेथ होगी, क्या इस केस में बाकी लोग लाइबल होंगे, अंडर निसेसरी, नॉलेज होना चाहिए, अगर हिड़न वेपन से किसी ने कुछ कमिट कर दिया है, तो 149 अप अपलाए, नहीं करोगे, अभी शेक उस पर आ रहू हो मैं, दो मिनिट में आ रहू हो, ठीक तो एक बात यह समझी है, जो यहाँ पर क्लियरली लिखा है, इफ अन ओफ परसन उनकी जगे होता, तो वो इस बात का अंदाजा लगा लेता, इन दाट केस ओनली वो लाइबल है, अब यहाँ पर यह जो आप देख रहे हैं, यह जो लोग प्रेजंट हैं, आप भले कोई अक्टिव पाटिसिपेशन नहीं कर रहे हैं, आपने छे के छे लोग गए थ परफिशन नहीं है, तो आप उन्हें शायद 34 में लाइबल नहीं कर पाते हैं, लेकिन आप 149 लगा के उनको लाइबल कर दोगे, और इसलिए मैंने पहले काता है, इनका परफस एक दूचरे को कॉन्फिक्ट कर रहा हैं नहीं है प्रोविजन को, इनका परफस यह है कि जहा एक दो गार्ड भी बैठे होंगे, और इसलिए कि वहाँ जो गार्ड है, उनकी यह लीगल ड्यूटी है तो प्रोट्ट बिल्डिंग और वो इंटर्फियर करेंगे, तो जब 15 लोग मिलके डिसाइड करके जा रहे हैं कि आज यह बिल्डिंग गिरानी है, तो दुखत लाइ जो छे सीनियर गए थे और जूनियर को जो थपड मारा गया, क्योंकि वो लाइकली है, जब उन्होंने बोलाया कि चलो यह बहुत ज़्यादा हीरो बन रहा है, इसको जरा बता के आते हैं, तो इस लाइकली कि यह तो हो जाएगा, लेकिन वो जो चाकू वाली बात है, कि चा मैंने आप से कहा, कि 34 जहां sufficient नहीं है, 149 भी लग सकता है, और 149 जहां मान लिजिये, नहीं लग पा रहा है, वहाँ पे 34 लगा के कुछ लोगों को convert किया, जैसे मान लिजिये, 15 लोग एक आक्ट में involved हैं, इसी आक्ट में, लेकिन मान लिजिये, यह proof नहीं हो पाता है, कि द 149 लगेगा, common object की बात करता है, और 149 में एक चीज़ और ध्यान रखिये, आप question देखते होंगे, MCQ लगाते होंगे, यह pointers देखते होंगे, तो आप देखते होंगे, 34 is a rule of evidence, 34 के लिए क्या यह हो जाता है, it is a rule of evidence, यह अपने आप में कोई offense नहीं है, it is a rule of evidence कि दूसरे को भी हम libel कर देंगे, that's it, लेकर 149 जब होता है, इसमें already एक offense included है, जो कि 142, being a member of unlawful assembly, आप जानते हैं कि यह assembly जो है, यह unlawful है, उसके बाद भी आप उसके member बनते हैं, so that is an offense under 142, so 149 में एक automatically अपने आप एक offense commit हो गया होता है, लेकिन 34 में ऐसा नहीं होता है, यह तो वो basic differences हैं, जो आप anyways समझ सकते हैं, मेरा purpose यहां पर आपको वो difference समझाना है, और basically यह समझाना है कि यह conflicting provisions नहीं है, यह एक दूसरे के साथ conflict करने के लिए नहीं बने, यह इसलिए बने हैं, कि एक ना लगे तो दूसरा लगा कि हम आपको liable करेंगे, लेकिन हम आपको liable करेंगे, ज बात को, कि मैंने उन में से object, लेकिन 149 अपलाए तभी होगा, जब इन में से कोई object होगा, यह ज़रूर आप, ज्याल लगा किये रहा है, इन में से कोई object होना चाहिए, तो आप उस idea को समझेए, जो मैं आपको बताना चाहरा हूँ, 34 और 149 के बीच, कि 149 में वो togetherness नहीं है उस offense में, object पता है आपको कि इस assembly का object क्या है, उसमें जो offenses commit होंगे, उन में कहीं कोई togetherness नहीं है, कोई complimentary conduct नहीं है, कोई active participation नहीं है, फिर भी आप liable हो रहे हैं 149 में, just because of your presence, जबकि 134 में ऐसा नहीं है, 134 में active participation ज़रूरी है, हमने देखा सहर उनिसा वाला case, कि mere presence से आप liable नहीं होंगे, that is the basic difference, Manoj का कहना है 34 rule of evidence, rule of evidence का मतलब यहीं है बेटा कि हम आपको दूसरे वेक्ति को एक के लिए दूसरे को libel करवा रहे हैं, that's why we are saying it is just a rule of evidence कहने का मतलब अपने आप में कोई substantive offense नहीं है, 34 की कोई सजा नहीं है, 34 की कोई सजा नहीं है, अगर murder हुआ है और उसमें कोई बंदा common intention के through libel हो सकता है, उस offense के लिए, murder के लिए, 34 अपने आप में कोई offense create नहीं करता, लेकिन 149 में already एक offense हो चुका है, क्योंकि अगर आप उस unlawful assembly के part हैं और फिर उस unlawful assembly के common object को achieve करने के लिए कोई offense commit होता है, तो offense तो बाद में हुआ, आप उस unlawful assembly का part ब that's what it means, और ये सवाल आते हैं आपको, ये सब जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये सब pre के भी question है, इसलिए इन पित्तर discussion कर रहा हूँ मैं, तो कि ये सीधे pre में questions आते हैं, इसमें illustration based question आ सकते हैं, चीक है, तो 149 में, आफ सिरिफ उस unlawful assembly के member अगर है, part है उस assembly का, तो आप ला होना चाहिए, ये जरूरी है, इसके अलावा अधर किसी व्यक्ति पे आप liability डालना चाह रहे है 149 की, तो ये जरूरी है, कि जिस समय वो व्यक्ति उस assembly का part होना चाहिए, अगर वो उसके पहले उस assembly को छोड़के जा चुका है, तो फिर वो उसके उपर आप 149 apply नहीं करेंग different from 34, तो अब ये दो 149, 34 और 149 तो basically थोड़े ज्यादा different है, मतलब इनमें तो काफी difference है, चीजों का, जिसको आप समझ सकने हैं, लेकिन जो थोड़ी complexity है, वो आपको देखनी है 34 और 35 के बीच, 35 और 7 जनरली क्या होता है, इग्नोर हो जाते है 149 के चक्कर में, बिल्कुल मारा ओज, assembly का part होने के लिए मौके पे उपस्तित होना जरूरी है भाई, yes, presence ही जरूरी है 149 में, that is the most important and crucial difference between 34 and 149, कि वहाँ presence नहीं, participation जरूरी है, इधर आपकी presence जरूरी है, अब आईए ज़रा section 35 पे, तो एक case की भी और अपन बात करेंगे, जिसको फिलहाल मैं मैंने आपको नहीं लिखवाया था, 35 बात करता है, similar intention की, similar intention, और यहाँ भी constructive liability के तहती, इसको पढ़ना है हमें, अब जैसा मैंने आप से कहा कि 34, 149 तो इतने highlighted हैं, कि उसको तो आप generally पढ़ते ही हैं, देखते ही हैं, समझते ही हैं, लेकिन 34 वेचारा इस चक्कर में, 35 विचारा इस चक्कर में, एगनोर हो जाता है, और ऐसे एगनोर हो जाता है 37, जबकि 37 का भी अपना एक importance है उसके बारे में आपको बताता हूं, 35 देखिए पहले, when such an act is criminal by reason of its being done with a criminal knowledge or intention, whenever an act which is criminal only by reason of its being done with a criminal knowledge or intention, is done by several persons, each of such persons who joins, ये बहुत इस परसंट है, by him alone with that knowledge or intention, 35 कब attract होगा, तो देखिए, 35 भी क्या है, supplement करने के लिए है, 34 को supplement करने के लिए, हो सकता है कुछ ऐसे cases हो जिस पर 34 applicable ना हो, इन सारे profession का crux क्या है, पहली बताया मैंने class शुरू करने के, इन सब का purpose यह है कि भाया तुमको बच के हम जाने नहीं देंगे, या तो 34 में भसा देंगे, नहीं तो 149 में भसा आएंगे, नहीं तो 35 में भसा आएंगे, नहीं तो 7 में, कहीं नहीं तो आपको गेर लिया जाएगा, तो 35 जो है, वो उसको ही suffix करने के लिए, जो बच रहे हैं case, उनको include करने के लिए, जैसे 35 में कौन से case आएंगे, तो हिंदी में 35 को मतलब समझ लीजे, 35 यह कहता है कि कोई भी criminal act, कोई भी act, जब offense बनता है, किसी intention या knowledge के कारण, specific intention या specific knowledge के साथ एक act किया जाए, किस mindset, किस frame of mind के साथ आपने क्या वो, जैसे मान लीजे, आपने किसी, आपने अपने act से किसी वक्ती की death cause करी है, अब अगर आपका intention था उसकी जान लेने का तो applicable है, या आपको knowledge था कि आपके act से उसकी जा सकती है, तब applicable है, अब ऐसे cases हो सकते हैं, जिसमें एक से ज़्यादा लोग involved हैं, जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी के पहले एक example दिया था, X और Y हैं, दोनों का अपना intention है, कि हमें एक ही जान लेनी है, X को भी एक ही जान लेनी है, Y को भी एक ही जान लेनी है, अब अगर इन दोनों में agreement हो जाता है, चलो मिलके मारेंगे एक हो, यहां मान लेजिए on the spot, complementary conduct हो जाता है, वहाँ दिख जाता है कि यहां pre-arranged हो गया, on the spot भी prior concert हो सकता है, कि X भी मार ने गया था, Y भी मार ने गया था, लेकिन फिर एक दूशरे की help करने लगे, X ने हाथ पकड़े, Y ने चाकू मारा, complementary conduct उस समय भी हो गया, तो दोनों के दोनों कहा लाइबल हो जाएंगे, 34 के तहट लाइबल हो जाएंगे, common intention में लेकिन समस्याती उन cases के साथ, जो मैंने इसी का एक आपको example बताया, कि A अपना मार ने गया, Y अपना मार ने गया, ये decide नहीं हो पा रहा है, कि जो consequence produce हुआ, वो किसके आप से हुआ, ये decide नहीं हो पा रहा है, जैसे मान लेजिए, X ने चाकू मारा, A को बेरहमी से चाकू की injuries दी, वाई अपनी iron rod लेके गया था, सिर्क होल दिया उसने, और तबियत से पीटा है A को, consequence में इस गरीब की death तो हो गई है, मर तो गया है, लेकिन किसके उससे मारा पता ने, दोनों का act है, अब 35 कह रहा है कि अगर इन दोनों ने उस act को किया है, पार्टिसिपेट किया, एक्स भी कर रहा था, वाई भी, अगर same intention या knowledge, जो उस act को offense बनाने के लिए, जो intention या knowledge चाहिए, अगर आपका भी वही intention या knowledge था, अगर आप भी उसी intention या knowledge के साथ उस कृत में समिलित हुए थे, उस act में शामिल हुए थे, तो आप भी liable हैं उस offense के लिए, वाले यहाँ अपन ये identify नहीं कर पा रहे हैं, कि किसके act से death हुई है, ये अपन identify नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन क्योंकि दोनों वेक्तिवोंने वो act with the intention or with that knowledge किया था, जो उसे एक offense बनाता है, death cause करने का intention दोनों का था, ऐसे case में दोनों liable, पता नहीं चल रहा किसने death cause करी, तो आप किसी पर directly liability डाल सकते हैं, कि हैं नहीं, किसी लिए 35 की help लगेगी उदर, और 34 वहाँ applicable नहीं है, क्योंकि togetherness नहीं है, common नहीं है intention, तो ऐसे मे तो यह बच जाते है, यह समझ नहीं आता, कौन liable, कौन नहीं liable, इस particular point को address करने के लिए 34 है, जिसको अपन कहते हैं, similar intention है, I hope that is clear, that's similar intention, बिल्कुल दोनों punish होंगे मनुझ, 302 के लिए, with the help of 35, 35 यही तो कह रहा है, जो भी उस act में शामिल हुआ है, with the same intention or knowledge, जो उस act को offense बन act in the same manner as if the act were done by him alone, with that knowledge or intention, आपने ऐसा माना जाएगा, जिससे आपने अकेले यह act कमिट किया है, with that particular intention or knowledge, जहां आप उस act में शामिल हुए, with the same intention or knowledge, बहाँ अपले बलोने, अब इसका एक और aspect हो सकता है, उसको भी समझना, इसमें एक आस्पेक्ट और हो सकता है, कि मानली चे death to cause हुई, एक्स का intention तो जान लेने का ही था, इसलिए एक्स तो भाईया चाकू लाया था, एक्स तो चाकू लाया था, क्योंकि इसको जान से मारने का intention से वो आया था, और इसने सलक पे देखा कि A जा रहा है, एक्स उसके पीछे आया, वाई की भी दुश्मनी तो थी A से, तो Y भी आया, लेकर इसका जान लेने का intention नहीं था, इसका बस पीटने का intention था, Y आया, X आया, कोई complimentary conduct नहीं है, कोई togetherness नहीं है, दुनों के conduct में, X ने बेरहमी से चाकू मारे A को, Y आया, Y ने बस दो-चार लपाड़े लगाए A को, और वो वहाँ से चल दिया, उसको इतना से आया था, उसका mens rea guilty mind उतना ही था, कि ये बस उसको पीटने आया था, दो-चार लपाड़े लगा के, वो साइड से निकल लिया, लेकिन A ने मारे चाकू एक हो, और डेथ हो गई, अब आब बताईए, क्या Y भी liable होगा उस murder के लिए, क्या Y liable होगा murder के लिए, yes or no, X, त लेने के intention से आया था, बट ये उस intention से नहीं आया था, तो why liable नहीं होगा, why liable नहीं होगा, why अपने उसके लिये liable होगा, जिता YA इसका था, ये उसके लिए liable है, वाई अपने आपका, जो मैन सरिया है, इस बात का expression, या ये बात manifest होती है section 38 में ये ध्यान रखिएगा, section 38 स तो कह रहा है कि आप same intention या knowledge के साथ आए है तो आप उस offense के लिए liable होगे इतने पर 35 खतम है उसके आगे कि जो मैंने आपको बात बताई कि अगर यह से what if he doesn't come with the same intention or knowledge अगर यह same intention knowledge लेकर नहीं आते तब क्या होगा तो उसके लिए अरतिस कहता है कि साथ यह liable उतने के लिए हो हो सकते हैं दो इसका आप illustration पढ़ेंगे तो एक अलग direction में है वो murder की बात कर रहे है कि दो लोगों ने मिलके एक विक्ति की जान ली है वहां भी अलग-अलग offense के लिए liable हो सकते हैं को कि एक विक्ति ने out of grave and sudden provocation वो काम किया था दूसरे के पास वो defense नहीं है तो एक murder के है कि वह या किसके exit है तो या अगर मान लीजिए एक को सिरफ पीट नहीं आये थे दोनों और एक्स ने थुड़ा ज्यादा मारा है यह rod word लेकर आया था या hockey stick लाया था और इसने बस लादगों से मारें एक तो और यह निकल लिया अपना लग तो दोनों अपने-अपने उस इसको हम पढ़ रहे हैं किस के थे similar intention के थे यह बात आपके समझ में similar intention कब लगेगा 34 कम पढ़ गया था अपने को libel करनी के लिए क्रती को क्यों कम पढ़ गया था because there was no togetherness there was no common intention जबकि किसके X से डेस हो यह समझ नहीं पा रही हुआ इफ लिए अपने X को libel करे यह y को यह समझ नहीं और हों तो यह क्याती है कि दोनों को करो लेकिन प्रोविजन कहा जो on को करने क 9 लगडत क्या नहीं लग रहा वनuf पोटी-ण नगग तो सवाल ही नहीं है क्योंकि 5 लोग ही नहीं है बात ही खतम हो गई तो फिर कहां से लाइबल कर रहा हुग आप 35 से similar intention yes or no अब बताए क्या समस्य है अभी मेरे तरफ से 34 35 149 हुआ है अभी बताए क्या समस्य है अभी एक प्रोविजन और बचा है 37 भी बचा है उसको में पढ़ना है चलिए 37 पर आते हैं अब इसक्स बहुत इंपोर्टेंट नहीं है बस इत्ता जान लीजिए effect caused partly by act and partly by omission मतलब आपने अगर कोई consequence produce किया है वो act और omission दोनों मिला के हो सकता है illustration दिया है जैसे कि आप किसी वक्ति को पीट भी रहे हैं और उसको खाना भी नहीं दे रहे हैं खाना नहीं दे रहे हैं is omission और पीट रहे हैं that is an act दोनों को मिला के consequence produce होता है कि उस वक्ति की death हो गई है तो उसे भी एक act ही माना जाएगा जैसे अगर murder के लिए लिखा है कि आपके act से किसी वक्ति की death होनी चाहिए तब आप liable होंगे तो act का मतलब यह नहीं कि हर जगे कुछ positive assertion हो positive act हो omission में उसमें partly act, partly omission मिला के भी एक act माना जा सकता है या माना जाएगा यह बाद जान रखेगा इसके बाद आए 37 अब यह भी important है cooperation so देखिए 37 cooperation by doing one of several acts constituting an offense अब आप देखेंगे कि 34 भी कम पड़ जाएगा, 35 भी कम पड़ जाएगा, 149 भी शायद नहीं लग पाएगा तो फिर अपने काम आएगा 37, देखिए when an offense is committed by means of several acts एक offense कैसे हुआ है कई सारे acts से commit किया गया है whoever intentionally cooperates in the commission of that offense by doing any one of those acts, either singly or jointly with any other person commits that offense अब यहाँ पे 37 में यह है कि एक offense तो commit किया गया है 37 में क्या हुआ है, offense तो commit किया गया है लेकिन इसमें अलग-अलग act है act 1, act 2, act 3, let's say इन अलग-अलग acts को मिला कि एक offense बना है तो जो भी वेक्ति intentionally cooperate करता है या यह act commit करता है, इन में से कोई भी वो finally इस offense के लिए liable हो जाएगा 37 कहता है, when an offense is committed by means of several acts whoever intentionally cooperates in the commission of that offense by doing any one of those act act 1 किया A ने, act 2 किया B ने, act 3 किया C ने और finally as a consequence वो offense commit हुआ तो तीनों के तीनों उस offense के लिए liable है अगर intentionally cooperate किया था तो यहाँ सीदे-सीदे question आते हैं illustration से उनी illustration से मैं आपको इस बात को भी convey कर देता हूँ कि difference क्या है 34 में क्या difference है, 35 और 37 में क्या difference है 34 और 37 में क्या difference है वो समझिएगा illustration देखिए A and B agree to murder Z by severally and at different times giving him small doses of poison A and B administer the poison according to the agreement with intent to murder Z Z dies from the effects of the several doses of poison so administered to him here A and B intentionally cooperate in the commission of murder and as each of them does an act by which the death is caused they are both guilty of the offense though their acts are separate A and B ने मिलके decide किया है तीसरे को अटा लेते हैं पन इस illustration से A और B ने मिलके decide किया एक offense commit करना है हमें X की death cause करनी है X की जान लेनी है कैसा लेंगे? doses of poison थोड़े थोड़े मान लेजिए ये इसके घर खाना बनाने जाता है X के आँ morning में B इसके आँ X के खाना बनाने जाता है in the evening दोनोंने decide किया सुबह तू जाएगा तो भी poison मिलाएगा खाने में एक small dose और B जब जाएगा शाम को वो भी small dose मिलाएगा और ऐसा जब ये gradually करेंगे as a consequence is the effect of that multiple doses of that poison X की death cause होगी और ऐसा ही होता है X की death हो जाती है because of the that multiple doses of that poison अब आप बताईए क्या इन नोनों पर 34 लगेगा बताईए ज़रा क्या यहां पर 34 लगेगा मनौज आपको आंसर बटा अगले illustration में दो मनौट का समय दे मुझे हाँ जी क्या इधर पर लगेगा नहीं लगेगा common intention नहीं लगेगा क्योंकि common intention sorry 34 नहीं लगेगा क्योंकि 34 is intention भी common है और active participation है active participation मतलब at the same time common intention plus active participation और 37 common intention plus cooperation it is more of a sequential act sequence में हो रहा है और वहाँ एक साथ में तोगेदर ने से 34 में तोगेदर ने से यहाँ sequential है इसलिए इधर पर 34 applicable नहीं था क्योंकि active participation at the same time नहीं है but 37 इधर applicable होगा consequential है क्योंकि मारना दोनों को था यह decide दोनों ने किया था मिलके कि मारेंगे common intention तो है but it is more of a consequential nature और यहाँ libel किसके अंदर हो रहे है वो 37 के अंदर हो रहे है rather than 34 और similar की बात नहीं है क्योंकि intention तो common है तोनों होगा चलिए 35 टरक नहीं होगा that's why 37 is a bit different from 34 34 is common intention plus active participation 37 is common intention plus cooperation देखिए illustration दूसरा देखिए तो और एक चीज़ आपके समझ में आ जाईगी जो शाहिद किसी ने मनोज ने शाहिद जो पूछा है भी देखिए दो जेलर है जिनके पास एक prisoner है दोनों जेलर ने मिलके डिसाइड किया कि इसकी जान लेंगे तेरा जब समय रहे तेको जब खाना दिया जा इस prisoner को देने के लिए तू भी मत देना मैं भी नहीं दूँगा दोनों ने मिलके डिसाइड किया है और दोनों उसको खाना नहीं देते हैं अपने अपने टाइम पर डेथ हो जाती है 37 लगेगा कोई समस्या नहीं है पिछले इलस्ट्रेशन की तरह लेकिन जो अगला इलस्ट्रेशन है C वो यह बताता है यह important है यहां से प्रीमे सवाल आता है बहुत बार आ चुका है आप एक जेलर है A, एक जेलर है B, चीक एका इंटेंशन था जान लेने का C की, C इस दी प्रिजनर दे एका इंटेंशन था C की जान लेने का ए उस जेल का जेलर था जहां C रहता था और इसने इसको कई दिनों तक खाना नहीं दिया और इसका intention जान लेने गई था इसलिए इसने खाना देना बंद कर दिया था C को कई दिनों तक इसने खाना नहीं दिया C की हालत बहुत खराब थी लेकिन फिर एका उस जेल से हो जाता है ट्रांस्वर और वहां पर आ जाता है बी बी आ जाता है जेलर बन के और बी का भी इंटेंशन रहता है इसकी जान लेने का और बी क्या करता है बी क्या करता है बी भी इसको खाना देना बन कर देता है और क्योंकि पहले से वीक था इसने भी खाना देना बंद कर दिया, as a consequence, C की हो गई है death, अब बताईए कि अधार 37 applicable होगा, क्या इस case में 37 applicable होगा, yes or no, बता दो बाई जड़ा, तब समझ में आएगा मुझे कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं जो मैं बता रहा हूँ, बताईए, नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, intentional cooperation नहीं है, यहाँ libel नहीं है, क्योंकि यहाँ intentional cooperation नहीं है, दोनों individual act कर रहे हैं, क्या इधर similar intention लग जाएगा, क्या 35 लगा सकते हैं क्या अपन इधर, बताईए, क्या 35 लगा सकते हैं, क्या नहीं लगा सकते हैं कि इसका अट कंसिकैंब के लिए यह आट कि यह अटयमट के लिए और यह अटव्डड के लाइब्या के लिए यह अटन-ची कोुर्णी लाइ सवाल बनेंगे अच्छे खासे सवाल बनते हैं conceptual इसे लिए आपको इत्ता मैं समझा रहा हूं अंजली एक्जाम के बारे में बटा जैसे मैंने कहा देरा हाई प्रोबेबिलेटी इस बारा तरिक होने की बहुत संभाव ना है बारा फरवरी प्रिलम्स एक्जाम होने की काफी संभाव ना है चलिए तो यह हो गया आपका आज constructive या joint liabilities rated provision अभी class खतम नहीं हुए थोड़ा और यह chapter निप्टा हुआ मैं कल से अपन सीधे चालू करेंगे punishment दो तीन चोटी मोटी definitions हैं इन बौर पढ़ते हैं उसके बाद कल से अपन पढ़ अगर इंटेंशन डथ नहीं है अगर इंटेंशन नहीं है तो अगर इंटेंशन नहीं है तो अगर इंटेंशन नहीं है तो इंटेंशन नहीं है तो इंटेंशन नहीं हो नहीं है तो इंटेंशन नहीं हो तो इंटेंशन नहीं होगा तो इंटेंशन नहीं होगा तो इंटें 39 पे आते हैं voluntarily, a person is set to cause an effect voluntarily when he causes it by means whereby he, देखो वाई, तीन चीज़ ध्यान में रख लेना और तीनों कली समझा दिये मैंने, underline कर लिजे where he intends to cause it, अगर आपका intention है तो भी कहा जाएगा आपने voluntarily किया है, और by means, which at the time of employing those means, he knew, underline कर लिजे, he knew, knowledge है आपको, और, तीसरा underline कर लिजे, had reason to believe, had reason to believe to be likely to cause it, इन तीनों में से कुछ भी है तो कहा जाएगा आपने वो act voluntarily किया है, अगर आपका intention था वही करने का, कल समझा चेकों intention का वहता है, अगर आपको knowledge था कि आपके, आपके इस act से ये consequence हो सकता है, तो भी कहा जाएगा आपने वो काम voluntarily क किया है, अगर knowledge भी नहीं था, सिर्फ reason to believe, reason to believe भी कल समझा चुका हूँ, अगर सिर्फ reason to believe है आपके पास, कि ये मेरा act consequence हो सकता है, तब भी कहा जाएगा कि वो act आपने voluntarily किया है, या वो consequence आपने voluntarily produce किया है, चीक, तो voluntarily अगर आपने हो cause किया है, या तो आपने intentionally वो किया हो, या with knowledge किया हो, या reason to believe हो आपके पास, तो कहा जाएगा, आपने कोई भी consequence यो produce किया, अपने act का, वो कैसे किया है, या कोई act किया है, वो voluntarily किया है, 39 ध्यान रखिएगा, तीन बाते include होती है, ये ध्यान रखिएगा, प्री में आपके है, important है, 40 देखिए, offense को define करता है, बहु लब यह है, क्योंकि ये section 40 कहता है, कि वो act जो punishable बनाएगा है by this court, जिनको IPC punish करता है, वो act जो है, offense माने जाएंगे, लेकिन CRPC का section 2N कहता है, कि वो सारे act offense माने जाएंगे, जो किसी भी law से punishable हो, जो law force में हो समय पे, जो भी law, जितने भी laws force में है, किसी भी law से, अगर किसी act को punishable बना दिया गया है, उसके लिए, किसी act के लिए punishment प्रस्क्राइब कर दिया गया है, तो वो एक offense है, ये CRPC की definition है, बट इसकी थोड़ी सी narrow है, ये घ्यान दखिएगा section 40 में है, 41 माक कर लीजे, बहुत important है, prelims के लिए, special law होता क्या है, और किस section में दिया है, दोनों सवा आते हैं, आपको अब concept नहीं बचाए इदर, ठीक है, तो special law होता है, जब वो किसी particular subject से deal करें, जैसे POXO is a special law, juvenile justice act is a special law, ये सब specific subject matter से deal करते हैं, that's why they are special laws, और section number ज़रूर याद रखिएगा 41, 42 देखिए local laws, local laws जो specific part पे applicable हो, जैसे मद्द प्रदेश पे जो applicable है, वो मद्द प्रदेश का local law, उत्तर प्रदेश पे जो applicable है, वो उत्तर प्रदेश, particular territory पे जो applicable है, उसको केते हैं, local law, section number याद रखिएगा 42, और local law होता क्या है, local law is a law applicable only to a particular part of India, 43, illegal या legally bound to do, section number याद रखिएगा, और illegal कपकप कहा जाता है किसी आग को, the word illegal is applicable to everything, underline कर लीजे, which is an offense, or which prohibited by law, या तो offense हो, या फिर prohibited by law, offense नहीं है, बट फिर भी prohibited by law, हो सकता है कि law ने वो करने के लिए मना किया है, भले punishment prescribed, no, punishment prescribed है, तब वो offense हो जाएगा, जहां prohibited है, punishment नहीं है, वहाँ, सिर्फ prohibited by law, or which furnishes ground for a civil action, या फिर कोई ऐसा act, कोई ऐसा wrong, जो civil action के ground furnish करता हो, इसमें हर तरी के contract, breach of contract आ जाएगा, तो उससे भी आप civil action ले सकते है, तो वो भी सब कुछ illegal कहा जाएगा, तो illegal क्या-क्या होगा, offense illegal होंगे, जितनी भी आख prohibited है, law ने जिस भी चीज़ को प्रहबित कर रखा है, वो illegal है, या फिर कोई भी ऐसी चीज़ जिसते civil suit का ground मिलता है, आपको वो कर रहे हैं, civil trespass किसी की place पे, nuisance create कर रहे हैं, क्योंकि it furnishes grounds for civil action, so that is also considered as illegal, legally bound to do, मैं आपको पहले ही समझा चुका हूँ, legally bound to do, कि अगर आपने ये नहीं किया, तो आपकी liability बन जाएगी, that is legally bound to do, जो कल मैं आपको एक example lifeguard वाला दिया था, वो ध्यान रखिएगा इसके लिए 44 injury को बताता है, मा कर लिजए section number, बहुत important है, चीक, injury का मतलब है, the word injury denotes any harm, whatever, illegally caused to any person, देखिए कौन-कौन से harm होते हैं injury में, बहुती comprehensive definition भी है 44 में, तो injury में कौन-कौन से harm include होते हैं, ये सवाल आता है, प्री में, और section number, किस section में injury defined हैं, ये सवाल आता है, तो कौन-कौन से harm तो, illegally caused to any person and body, mind, reputation, property, चारों याद रखिएगा, body, physical harm, mind, psychological या mental harm, reputation, defamation, या सवर property, चारों में से किसी भी चीज़ को आप हाम कर रहे हैं किसी वक्ति को, तो वो injury माना जाएगा, इसके बाद आप मार्क कर सकते हैं, सीधे आ जाईए 52 पे, बीच में कुछ बहुत जादा important नह आने वाला section number है, बहुत ही rare chance होता है कि किसी एक दो exam में कभी पूछ लिया जाए कि life कि section में है, तो 45-46 याद रखिएगा, अगर रख पाएं तो, primarily वो रखिए जो मैंने पहले बताएं, उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपकी capacity इतनी है कि ये तो अपने को सब याद ह थोड़ा सा, हर बार क्या होता है, आप subject को जब दुबारा पढ़ते हो, तीसरी बार पढ़ते हो, तो कुशिश करो उसमें और content add करो, तो कि अब जो जुड़ीशरी के exams है, वो भी अपनी territory बनाते जा रहा है, कुछ भी पूछने लगे exams में, तो अगर अपनने पहली बार प कौन से section में है और क्या होता है, तो good faith बावन में दिया है, और यहां लिखाई nothing is said to be done or believed in good faith, which is done or believed without due care attention, underline कर लिजे, without due care attention, कोई की चीज अगर आप बिना care और attention के कर रहे हैं, due care मतलब जितनी expected है उस case में, उस particular situation में, एक reasonable वेक्ती से जितनी care expected है, उसको अपन केतने due care, त तो कहा जाएगा आपने वो काम good faith में नहीं किया, good faith क्या होता है, when you do something with due care and caution, तब कहा जाएगा कि आपने कोई काम good faith में किया है, और bona fide अलग है, bona fide मतलब with good intention, देखिए good intention अलग है और care लेना अलग है, ठीक, so good faith is more about due care and caution, 52 A भी important है, harbor, section number का सवाल पूछा जाता है, होता क्या है, ये भी brief में जान लेजे, harbor मतलब कोई भी व्यक्ति, absconding है, भगोडा है, भाग रहा है, उसके आप मदद कर रहे हैं, किसी भी form में, उसको food supply कर रहे हैं, उसको shelter दे रहे हैं, उसको गाली गोडा दे रहे हैं, पैसा दे रहे हैं, छुपा रहे हैं, ये सब अगर and discuss करेंगे इस चीज़ को, so I hope this is clear, ये आपका पूरा chapter 2 complete होता है, तो चलिए chapter 3 talks about punishment, IPC का बेरिक निकाल लीजे, chapter 3 है punishment के बारे में बात करता है, क्या structuring है punishment की, ये पूरा इस chapter में दिया हुआ है IPC में, punishment कैसे run करेंगे, कौन-कौन से punishment दिये जाएंगे IPC में, किसका क्या मतलब होगा, ये सारी चीज़ें यहां है, लेकिन, बेर प्रोविजन के अलावा, यहां एक brief intro जरूरी है, कई बार objective question में आपने देखा होगा, आप से सवाल कर लिया जाता है, इस तरीके का सवाल आप देखेंगे, इस तरीके का सवाल आप देखेंगे, expiatory theory, इस से related कौन से provision IPC में है, correct, yes, solitary confinement is there, 73 and 74 is related to that, तो कई बार क्या होता है ना, एक आपको इस theory, जो punishment की different theories हैं, उन से related भी कई बार आपको सवाल पूछ ले जाते हैं, बहुत brief में मैं, जो popular theories हैं, उनका एक introduction आपको देदूं कि क्या ये theory है, किस चीज़ को है, देखे, theories है मेरा मतलब, कि जो punishments prescribed करे गए, ancient times से कई सारे punishments है, ये किन theories पे, किन principle पे based है, क्या principle है, जिसके current punishment दिया जाता है, क्यो punishment दिया जाता है, इसका jurisprudence क्या है, उसके बारे एक brief intro, before we start with this chapter, we should have, जो important theories है, तो देखे, सबसे पहले, जो theories of punishment में, एक important theory जो आती है, that is, deterrent theory, पहली जो है, इसमें एक important theory, that is, deterrent theory, now what do you understand by deterrent theory, deterrent का मतलब होता है, deter मतलब डराना, deterrent theory पे based है, यह punishment का concept, कि आप एक व्यक्ति को किसी act के लिए सजा दे रहें, सजा का purpose क्या है, क्यों यह punishment prescribed किया, तो deterrent theory के हिसाब से punishment देना इसलिए ज़रूरी है, ताकि वो व्यक्ति दुबारा वो काम करने से डरे, एक डर बने उससे, डर का महा होले, आपने सुना होगा, तो punishment इसलिए दिया जा रहा है, कि वो व्यक्ति भी दुबारा ना करे, वो भी डरे थोड़ा उससे, और कोई दूसरा व्यक्ति भी ना करे, to set an example, among the people of society, कि भया कोई ऐसा करेगा, तो यह punishment मिलेगा उसको, इसलिए यह जो डर है, इसको कहते हैं अपन deterrent theory, मनु जी, बहुत आपको हिंदी में समझा दूँ, बट आप अगर मुझसे expert करेंगे कि मैं technical term बताऊं, तो मैं उसमें असक्षाम हो, बहुत मेरी शम्ता नहीं है, वो करनेगे कि मैंने लगों English में पढ़ा है, इसलिए I'm really sorry for this, so deterrent theory का मतलब यह होता है, कि आपको डराया है, अगर punishment का purpose क्या ह है, यह डर पैदा करना, यगर कोई offense करेगा, तो ऐसे है punishment मिलेंगे, यह है आपके deterrent theory, deterrent theory की तरह ही, actually इसी का एक form हो सकते, आप उसे कह सकते है, या इससे related theory है, preventive theory, second is, preventive theory, preventive theory क्या होती है, तो preventive theory का principle यह है, कि अगर आप किसी वेक्ति को punishment देना, तो उसका purpose यह है, कि व है, कि आप डराद हो से, तो वहाँ भी आप प्रवेंट कर रहे हो, डर के तो इसलिए मैंने का, they are correlated, but preventive theory में यह है, कि जैसे मालिए जिए एक offender है, इसने offense commit किया, अब आप उसको सदर सुनाते रहे हैं, imprisonment की, life imprisonment की, या 5 साल के imprisonment, तो आपने उसको अगले 5 साल के लिए prevent क करतिया, from committing another crime, that is the principle of preventive theory, और इस पे बेस्ट भी प्रिंसिपल रखे गए है, IPC में, so that is the another theory, that is preventive, कि हमें prevent करना है विट्ती को offense commit करने से, इसके अलावाद तीसरी theory होती है, retributive theory, तीसरी जो है, retributive theory, अब इस retributive theory का क्या मतलब है, तो retributive theory का मतलब है, tit for tat, that's correct, तान्या ने जो लेखा, retributive theory का मतलब है, वाईसा tit for tat, कि an eye for an eye, जो principle है, वो retributive मतलब बदला, basically, कि victim को का ये satisfaction कि क्योंकि उसके साथ किसी ने कुछ किया था, तो आप सामने वाले के साथ भी वो ही कर दिया घया, किसी ने चोरी करी, तो उसके हाथ काट दिया, आपने कि विक्टिम के उस सेटिस्वाक्शन के लिए पुनिश्मेंट दिया जा रहा है कि तुम्हारे साथ किसी ने बुरा किया तो उसके साथ भी हो गया बड़े इनका मैं अपको मतलब तो बता रहा हो अब समझेगा इनके प्रोज और अगेंस दोनों में आर्गमेंट्स हैं उसमें अपन नहीं जाएंगे उस डीटेलिंग में आधे बासिच और यह माना जाता है कि इस इस नोट वेरी गुट इन दाट कंटेक्स तो यह जो रेट and modern times, क्योंकि ये चीज़ सही नहीं है, कि आप उससे कुछ होता नहीं है, जैसे मान लेजिए, आपको किसी ने एक लपड़ा मार दिया है, अब आपको opportunity दे दी जाए, कि भगया तू भी एक चिपका दे इसको, उससे सरफ आपका एक satisfaction होगा, कि हाँ मैंने भी मार दिया, बट उससे ना तो आपकी injury में कोई healing हुई, जो आपको उसने एक जो थपड़ मारा है, ना तो उसमें कोछ healing हुई, उसका कोई basic purpose नहीं है, बस वो एक human tendency, वो satisfaction है, कि मेरे साथ किसी ने कुछ किया था, तो मैंने भी वो कर दिया, ये बदले की भावना, समस्या ये है, कि आप यहारे देखो chair से लग चलो chair को मार देते हैं, बच्चे वो रोना बंद कर देगा, आपने देखा हुआ, पेरेंट जासा करते हैं, कि वो किसी टेबल से टकरा के एक बच्चा गिर गया, तो चलो table की पिटाई कर दे, बटा चुप हो जा, क्योंकि उसको satisfaction मिलेगा, ये देख popular theory है, that is reformative theory, reformative theory, now what do you understand by reformative theory, तो उस बात को समझ येगा, जरा, reformative theory का मतलब है, कोई व्यक्ति जिसने एक जुन कर दिया, एक offense commit कर दिया, अब हम उसको punishment ऐसा दे, कि हम उसका reformation करें, reintegration करें society में, उसे एक अच्छा इंसान बनने का मौका दे, क्योंकि हो सकता है, उसकी social conditions ऐसी रही हो, उसकी economical conditions ऐसी रही हो, जिसकी वज़े से वो offender बन गया है, या उसने एक offense commit किया है, तो अब reformative theory का principle ये कहता है, कि आप punishment आप इस तरीके से बनाई है, कि उसके पास एक opportunity हो, अपने आपको एक अच्छे इंसान में convert करने की, ये purpose होन चाहिए punishment का, punishment का purpose ये नहीं होना चाहिए, deterrent या preventive तो चलो ठीक है, लेकिन retributive तो कहता ही नहीं होना चाहिए, वो बदलिय की भावना satisfy करना purpose नहीं है, punishment का, punishment का असली purpose, reformative होना चाहिए, कि आप उस offense, वो कहते हैं ना कि जुर्म से नफरत करिए, जुर्म करने वाले से नही कि उसने, हो सकता है कुछ specific circumstances के current, उसने ये किया है, लेकिन इसके भी critics है, वो कहते हैं, या hardcore criminal को कोई फरक नहीं पढ़ता है, reformation, reformation, उनको तो डंडा मारो, वो ही ठीक है, तो favor में और against दोनों के argument अपने को उसमें नहीं जाना है, बस मतलब में आपको जानने के लिए, किसी इसलिए ये समझा रहा हूँ कि आपको मतलब पता होना चाहिए कि कौन सी theory का मतलब क्या है, वो किस principle पे based है, ताकि प्री में अगर आपसे वाईचांस ये सवाल पूछा जाए, तो ऐसा now, correct, yes, आपने correct कर दिया, मुझे गुना खतम करना है, गुनेगार को नहीं, correct, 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 तो इस principle पे based है ये आपका reformative theory, कि उस बंदे को हमें opportunity देने, इसलिए आप देखते हैं, जेल में आप देखेंगे कोई art and craft में अच्छा है, तो उनको वो मौका दिया जाते हैं, कि उस तरीके का काम करें, पढ़ने के लिए चीज़ें दी जाती हैं, कि आप पढ़ाई करो, आपको proper education करनी, उसके भी मौके दिये जाते हैं, कि चलो आप college में admission लेके exam दो, आपने देखा होगा, जो कैदी है, उनकी बहुत सारी opportunities की art and craft, craft का का काम वो कर रहे हैं, फरनीचर बना रहे हैं, वो बिकरा है, उसके museum से जहां कैदी दौरा बनाई हुई चीज़ें बिकती है तो उनकी चांस दिया जा रहे है अच्छा इंसान बनने का, that is what reformative theory is all about, then come to expiatory theory, this is important, जो कल बार पहले exam में बड़े ही prominently पूछा गया है, कि आप आपने शायद MCQ तो आप याद कर रहे हैंगे कि expiatory theory, IPC, it is provisions related to 73-74, but इसका मतलब समझे, expiatory theory है क्या और किस पे based है, तो basically expiatory theory, थोड़ा सा जो हिंदू law से भी है, हिंदू custom है, उससे भी थोड़ा सा इसका significance है, या ancient time में जो प्राश्चत का concept है, basically, कि आपने पाप किया है, अब आप उसका प्राश्चत कर लीजे, तो आपका वो जो पाप है, वो जो sin है, वो जो गुना है, वो खतम हो जाएगा, वो दुल जाएगा, वो fade away हो जाएगा, इस purpose के लिए punishment दिया जाता है, क्योंकि जो गुनेगार है, उसने पाप किया है, अब अगर वो उसका प्राश्चत, और प्राश्चत painful होना चाहिए, मतलब एक तो वो guilt को realize करे, कि हाँ मैंने गलती करी है, और फिर उसका प्राश्चत करे, इसलिए punishment दिया जाता है, that is the meaning of expiatory theory, और इसका जो reflection आपको इधर मिलेगा, वो solitary confinement है, क्या होता है, बताऊंगा तो वहाँ पे एक बार दुबार आपने इसको discuss करेंगे, but expiatory theory basically related to प्राश्चत, कि भाई मैंने एक पाप किया है, अब मुझे उसे सही करना है, जैसे वो बने होते हैं, sorry, फैजल के जो चाचा होते हैं, जो main character हैं उसमें, उनका आप देखेंगे तो वो कुछ गल्ती करते हैं, तो फिर पिक्चर में दिखाया जाता है, कि वो बैट के अपने आपको चाबुक मार रहे है, मुझे कपड़ा फसा लिया है, और खुद को pain दे रह जाएगा, इस पे-based, यह concept है कि भाई, अगर offender को punish कर दिया जाएगा, तो उसका वो जो sin है, वो खतम हो जाएगा, ठीक, so that was one of the thing, so that is expiatory theory, इस पे-based concept है, solitary confinement, जिसमें isolation में एक वक्ति को रख दिया जाता है, ताकि वो realize करें अपने guilt को, इसमें दोना चीज़े हैं, आप उ solitary confinement is somewhat that, it is related to that, I hope you got the idea, so this is about the theories of punishment, now let's move on to the provisions of this chapter, बहुत ज्यादा concept, इसमें है, solitary confinement का बस एक दो चीज़ें आपको समझनी है, that's it, nothing more than that, इसके बाद देखिये, तो आजे यह chapter 3 पह, of punishment, section 53 बहुत important है, सबसे पहले, प्री का question note down कर लीज़े, कि section number पहले important है, 53 की punishment, form of punishment IPC में, किस section में दिये हैं, और कितने तरीके के punishment की बात IPC करता है, यह दोनों चीज़ें यहाँ important है, मनुच जी कह रहे हैं, लेकिन sir, 4 साल की jail में उसका सुधार होगा, यह habitual offender बनेगा, यह तो opinion है, और यह तो theories है, इसके बारे में कभी अपन चर्चा करेंगे, मनुच जी अराम से किसी YouTube लाइव में, यह तो opinion based बाते हैं, अभी तो अपन ऐसा करते हैं, कि syllabus निक्टाते हैं, that is more important, क्योंकि self listening ना दो, मैं बढ़ा रहा हूं, जैसा मैंने आपको बाता हैं, आप यहाँ बैठे हैं, आप भी किसी ल कौन कौन से form IPC में दिये हूँ है, यह भी बहुत important है, 53 क्याता है, the punishment to which offenders are liable, under the provisions of this code R, पहला है आपका death, death penalty दी जा सकती है, second imprisonment for life, जैक आजीवन कारावास जिसको कहते हैं, यह दिया जा सकता है, fourthly imprisonment, which is of two descriptions, namely, imprisonment मतला, वही sentence, कारावास आपको दिया जाएगा, जेल में सकता है, एक होता है, rigorous, that is, with hard labor, जिसमें आपको काम करना पड़ेगा, free or wet के gel में रोटी नहीं मिलेगी, काम करना पड़ेगा वहाँ पे आपको, इसके बात, second is, का nature, simple, जहां आपसे वो hard labor नहीं कराया जाएगा, तो IPC में clearly mention है, जब specify होता है, कि imprisonment, तो उसका nature भी दे दिय जाता है, कि वो rigorous imprisonment है, simple imprisonment, यह चीज़ specified कर दी जाती है, दोनों का mix भी दिया जा सकता है, फिफ्ट जो है, तरीका punish करने का, that is, forfeiture of property, property चप्ट कर ली जाएगी, that is another punishment, which is provided by IPC, और इसके बाद आखरी है, fine, तो यह form of punishment भी याद रिखना है, death है, imprisonment for life है, imprisonment है, जो दो तर feature of property है, और fine है, कई बार इसमें option में बना दिया जाता है, penalty, so penalty is not expressly provided under 53, fine है, but not penalty, यह द्यान रखिएगा, objective question के purposes के लिए, so यह form of punishment है, इसके बाद 53 है, तोक्स अब construction of reference to transportation, जो अब relevant नहीं है, अब इसका कोई importance नहीं है, transportation वो होता था कि दूर कहीं ले जाके रखा जाता था एक कारावास का, but now that is no more a part of this, इसलिए उसको छोड़ दीजे, 54, 55 बहुत important है, दोनों से सवाल प्री में पूछे जाते है, commutation of sentence of death, और 55 talks about commutation of sentence of imprisonment for life, तो देखे 54, commutation of sentence of death, commutation का मतला, सजा को मार्फ कर देना, खतम कर देने, चेंज कर देने उसको, कुछ और कर देने, उसक of death shall have been passed, the appropriate government may without the consent of the offender, commute the punishment for any other punishment provided by this court, तो कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसको death penalty दी गई है, उसको convert करके किसी दूसरे punishment में change कर सकती है, कौन करेगा, ये भी ध्यान रखिएगा, तो कर सकते हैं, appropriate government, अब appropriate government कौन होगी, इसके बारे में आगे बताया है, पढ़ने की बहुत जरूर के अंडर आपका conviction हुआ है, तो वहाँ पे appropriate government, central government है, states the enacted law में अगर आपका conviction हुआ है, तो वहाँ पे appropriate government, state government है, बस इधान रखिएगा, simply section के question ही ज्यादा कर बनते हैं, तो 54 याद रखिएगा, commutation of sentence of death, death penalty को change करके कोई दूसरा punishment दे सकते हैं, और commutation of life, sentence of imprisonment for life, इसको देखि 2055, in every case in which sentence of imprisonment for life shall have been passed, the appropriate government may without the consent of the offender, commute the punishment for imprisonment of either description for a term, underline कर लिजे, not exceeding 14 years, जब आप किसी का imprisonment of life, commute कर रहे हैं, तो उसके बदले में जो आपको punishment देना है, इच शुद ना एक्सीड 14 years, that is also an important question, by life imprisonment already मिला था, अब आप उसको commute करके, अगर 20 साल कर दोगे, तो आपने कुछ बहुत significant change नहीं लाएं, तो यहाँ पर clearly यह चीज mention है, कि 14 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, not exceeding 14 years, commute कर रहे हैं, तो लगना तो चाहिए सामने वाले को कि कुछ commutation हुआ है, इसलिए 14 साल स माना गया है, कि जो death penalty है, यह कोई general norm नहीं है, यह exceptionally दिया जाएगा, rarest of the rare case में ही death penalty देनी है, it should not be the general norm, कौन से case में यह कहा गया था, कि exceptional cases में ही death penalty देनी है, बता सकते हैं, दो तीन cases हैं इधर important, उनको जरूर note down करिये, जो इस से related हैं, तो सबसे पहले बच्चन सिंग वर्स correct मनो, बच्चन सिंग, बच्चन सिंग वर्से स्टेट ऑफ पंजाब, 1980 इसमें खागया था, कि death sentence, rarest of the rare case में ही देना है, that is important, फिर एक, मिठ्धू वर्से स्टेट ऑफ पंजाब है, 1983 जिसमें section 303 की बात है, live convict को अलग treatment था, कि इसकी बात मैं वहीं कर लूँगा, जब 303 इसको फिलाल छोड़ दी जाब, बच्चन सिंग वर्से स्टेट ऑफ पंजाब लिखिए, 1980 की death sentence, rarest of the rare case में ही दिया जाएगा, अब इस death sentence से related, एक दो cases और है, ये cases क्या है, death sentences से related, थोड़ा उसका context समझ लेना, कई बार क्या होता है, एक वेक्ति को, एक accused को death sentence सुना तो द लेकिन आप जानते हैं कि convicted के पास भी ये power है कि वो apply कर सकता है, वो request कर सकता है कि मेरे punishment को कम या खतम कर दिया जाए, president के पास जा सकता है, है न, वो ये सारी mercy petition जिसको कहते हैं, ये options उसके पास है, अब एक सवाल ही आता है कि कई बार punishment आपने death sentence किसी को सुना तो दिया, बट उसका execution काफी देर में हो रहा है, काफी delay हो रहा है उसके execution में, व्यक्ति विस उसमें दो साल jail में रह लिया है, तीन साल jail में, कि पता नहीं मुझे कफासी हो जाए, तो इस पे त्योरी ये है कि भाई, ये माने जाता है कि आप इस तरीके से किसी व्यक्ति के साथ व्यवार कर कर दो, क्योंकि आपने already उसको बहुत मारा है, वो रोज मर रहा है, वो रोज ये सोचके उठ रहा है कि पता नहीं, आज फासी होगी, कि मुझे कल्लिट का दिया जाएगा, तो ये एक issue है, जिसको raise की आ गया कई सारे cases में, सवाल ये था कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके death sentence क execution में delay हुआ है, क्या ये delay अपने आप में उसे entitle करता है, ये मांग करने की कि अब मेरा punishment change कर दिया जाए, death की जगे मुझे imprisonment दे दिया जाए, क्या ये automatically entitle कर देगा है, convicted विक्ति को अगर unnecessary delay हुआ है, तो इससे related case है, उनको ज़रा आप लिख लीजिए, सबसे पहले नाम लि 1983, और इसमें court ने कहा कि भाई साब अगर delay हुआ है, दो साल से ज़्यादा का delay भी हुआ है, अगर आपके death sentence के execution में, तो भी ये अपने आप में आपको कोई अधिकार नहीं देगा, कि आप अपना punishment जो है, वो कम करवाने के लिए entitled हो गए हैं, ऐसा नहीं होगा, भले दो साल से ज़्यादा का भी delay हुआ है, तब भी आपको ये entitlement नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखिएगा, शेर सिंग वरसे स्टेट आफ पंजाब, लेकिन अब इस ते related और भी ऐसे cases थे जिन में कुछ contradictory judgment आए, एक judgment का नाम लिखिए, टीवी, इसको में लिखी देता हूँ क्यों कि ये Vatishwaran, T.V. Vatishwaran versus instead of Tamil Nadu, T.V. Vatishwaran versus instead of Tamil Nadu, that is 1983. that is 1983 again अब इस में दूसरा contrary opinion दे दिया शेर सिंग में बोला कि वो अपने आप में entitle नहीं करेगा लेकिन इस case में बोल दिया कि भाईया क्योंकि आपके case में unnecessary delay हुआ है execution में तो आप entitled हो गए हैं क्या लेने के लिए इसके बदले में दूसरा punishment तो यहां यह contrary opinion आ अगया अब यह conflict हो गया किसा अब असली position होगे क्या क्या सच माने हम तो इसके चार-पांच cases के बाद एक important case आया था त्रिवेनी बेन versus state of gujarat अगला case है इस से related त्रिवेनी बेन versus state of gujarat 1989 इस त्रिवेनी बेन versus state of gujarat में five judges bench ने यह कहा कि भले ही लंबा delay हो गया हो भले ही आपके execution में लेकिन यह delay automatically आपको entitled नहीं करता अपने punishment को change करवाने के लिए अगर एक लंबा delay भी आपके execution में हो गया है तो आपके उस death sentence को life imprisonment में convert करवाने के लिए यह अपने आप में sufficient ground नहीं है कि सिर्फ इस ground पे आप उसको convert करा लेंगे यह automatically एक sufficient ground नहीं बनेगा यह five judges bench ने त्रिवेनी बेन वर्सेस state of gujarat में यह बात बोली चीक लेकिन इसके बाद फिर एक case और हया जीबी जीजेओ वर्सेस स्टेट फ सुट्फ उत्तर प्रदेश एकCASE और लिख लेजिए जीबी जीबी सिंग whereby्सेस स्ट्ट फ उत bursting ए जीबी सिंग whereby्सेस स्ट फ सुट्फ उतgili जीऊजें वर्सेसिव उत्तर प्रदेश विमेर्ष 25 का और इसमें कोट ने कहा कि वो बात तो ठीक है कि जो आपके केस में मानलीजे death penalty को execute करने में जो delay हुआ है वो अपने आप में ground तो नहीं बनेगा लेकिन court circumstances examine करेगा कि delay आपका किस कारण से हुआ अगर unreasonable unjustified delay है in that case आपको अधिकार मिल जाएगा कि आप अपनी death sentence को imprisonment for life में convert कर दें कहने का मतलब इस case में basically यह कर दिया था कि fact and circumstances case की देखी जाएंगी और फिर यह decide किया जाएगा कि आप entitled है या नहीं बात वह है कि आप automatically इस बात से just because कि आपका execution delay हुआ है just because of this आप entitled नहीं होंगे so these are the few cases which are important in this particular context इसके अलावा कुछ cases और है इस topic से related जो आपको ध्यान रखने चाहिए जैसे life imprisonment को लेके एक confusion यह भी होता है कि life imprisonment का मतलब क्या है क्या यह 14 साल का कारावास होता है जब किसी को life imprisonment दिया गया है does it mean 14 years of imprisonment or does it mean 20 years of imprisonment क्या यह 14 साल है duration life imprisonment की या क्या यह 20 साल है या फिर till the death of the convicted person है कि जब तक उसकी natural life है तब तक वो jail में रहेगा natural life क्या सच्चाई है imprisonment for life की क्या थे से ली जब तक या टाइब सिंग वर्से स्टेट गया है यह यह अंजाब क्यास का नाम लखे यह यह आयब सिंग वर्सेस स्टेट ओफपजाब पंजाब नायब सिंग वर्सेस टेट ऑफ पंजाब नायब सिंग वर्सेस टेट ऑफ पंजाब 1983 इसमें कहा गया था कि जो इंप्रेजनमेंट फॉर लाइफ है वो तेल दी नेचरल लाइफ है जब तक नेचरल लाइफ खतम नहींगे जिन्दगी भर आपको रहना है 1420 यह सब करेक्ट नहीं है यह सब मित आये कहां से 14 साल वाला कहां से जनरेट हुआ यह एक यह confusion वो आपका 55 से चाल वुआ क्योंकि वो कम्यूटेशन की बात करता है इंप्रेसेंबंट फोर लाइफ की कींप्रेसेंबंट फोर लाइफ को अगर आप कम्यूट कर रहे तो 14 साल से ज्यादा नहीं देना है यह बहुत काम्यूट कर रहे है तो 14 साल नहीं है यह वह साल का कॉंसेट कहां से आया कि क्या life imprisonment का मतलब 20 साल जेल में रहना है ऐसा बिलकुल नहीं है 57 देखिए fractions of terms of punishment in calculating fractions of terms of punishment imprisonment for life shall be recalled as underline कर लिजे equivalent to imprisonment for 20 years तो लिखा है life imprisonment को 20 साल माना तो जाएगा imprisonment for life को 20 साल माना लज जाएगा लेकिन ये 20 साल आपको कब मानना है जब आपको fraction calculate करने की जरुरत पड़े जैसे आप attempt पढ़ेंगे 511 में तो लिखा है कि expressly अगर attempt को punish करने के लिए IPC में किसी offense के attempt को punish करने के लिए अलग से provision अगर नहीं दिया है जैसे murder के लिए आप देखेंगे attempt to murder अलग से दिया उसका punishment दिया है लेकिन theft की अगर अपन बात करें तो theft का punishment तो दिया है एक section में लेकिन theft के attempt का punishment अलग से नहीं दिया तो वहां कौन सा section apply होता है 511 और वो यह कहता है कि जहाँ attempt का अलग से punishment नहीं है किसी offense से उस case में attempt के case में half punishment दिया जा सकता है जो original offense का maximum punishment prescribed है original offense का maximum prescribed punishment है उसका आधा कई बार आपको calculate करने की जरुरत पड़ेगी one-fourth अभी इसी chapter में अपन पढ़ेंगे ऐसी चीज़े जहां आपको यह calculate करना पड़ेगा कि जो maximum prescribed है उसका one-fourth कितना है तो अगर आपको fraction calculate करना है आपको half calculate करना है आपको one-fourth calculate करना है तो imprisonment for life से कैसे calculate करोगे हर वेक्ति की जिंदिगी अलग है आपको ज्यादा साल जीएंगे मैं कुछ अलग साल जीऊंगा सबका number अलग है वो तो determine हो नहीं सकता ऐसे cases के लिए यह कर दिया गया है कि जहां भी आपको fraction calculate करना है वहां आप life imprisonment को 20 साल record कर सकते हैं 20 साल मान के कर अगर आपको life imprisonment का half calculate करना है तो it will be 10 years अगर आपको one fourth calculate करना है then it will be five years और यहां से यह confusion आया 20 साल वाला कि क्या imprisonment for life का मतलब 20 साल होता है तो नहीं भीया वहां तो natural death होता है जब तक जिनना है तब तक आपको jail में रहना है so that is the correct answer और इसलिए यह कहा जाता है कि law अगर आप पढ़ रहे हैं मैं हमेशा कहता हूं अच्छे sources use करिये अब life imprisonment से related बहुत मित है common man के exam के दिमाग में कोई कहता है कि imprisonment जब मिलता है jail में रात अलग एक दिन calculate होती है दिन अलग calculate होता है ऐसी बहुत सारी भांतियां है तो I would suggest कि भाई आप sources अच्छे स्केमाल करें law पढ़न So that is 57 इसके बाद सीधे आजाईए section 60 पर section 60 sentence may be in certain cases of imprisonment holy और partly rigorous और simple section 60 सिर्फ आपको इतनी बात बताता है कि जो आप imprisonment दे रहे हैं जो आप sentence दे रहे हैं it can be holy rigorous पूरा आप rigorous दे सकते हाड लेबर वाला या फिर आप पूरा simple दे सकते हैं या फिर आप combination दे सकते हैं कुछ time rigorous time simple दोनों तरीके का आप दे सकते हैं imprisonment ये बताता है section 60 तो ये ध्यान रखियेगा section number से सवाल पूछा जाता है ये chapter important है prelims के लिए काफी जादा means में भी question बनते हैं मट परी के लिए तो काफी important है so section 60 याद रखियेगा कि sentence का nature कुछ भी हो सकता है वो depend करेगा कि जो offense आपने commit किया वहाँ क्या mention है अगर सिरफ sentence mention है तो आप कुछ भी दे सकते हैं दोनों में से इसके बाद आ जाईए 63 मत लिए जैसे important is 63 amount of fine बहुत बार prelims में पूछा गया है सबसे पहले तो section number का question पूछा जाता है कि amount of fine कौन से section में है और जहां expressly दिया नहीं है amount of fine maximum amount prescribed नहीं है वहां कितना fine लगाया जा सकता है तो देखिये provision where no sum is expressed to which a fine may extend कि कि कितने तक का fine आप लगा सकते हैं अगर यह expressly नहीं दिया है the amount of fine to which the offender is libel is unlimited उस case में कितना fine लगाया जा सकता है unlimited उसके कोई limit नहीं है लेकिन आगे लिखा है but shall not be excessive लेकिन वो unnecessarily excessive नहीं होगा थोड़ा हिसाब से लगाना है लेकिन थोड़ा हिसाब से लगाना है limit जहाँ expressly provided नहीं है उस पे 63 अपलाए होगा और 63 कहता है कि वहाँ unlimited नहीं होना सकते हो लेकिन excessive नहीं होना चाहिए सीदे सीदे यही दो question 63 से आपके प्रिलम्स के बन जाते हैं इसके बाद आईए 64 पर sentence of imprisonment और non payment of fine अब देखिए 64 से जो concept पढ़ने जा रहे हैं हम लोग पहले एक बार ज़रा उसकी बात कर लीजिये तो 64 से हम पढ़ने क्या जा रहे है देखिए क्या होता है कि जब आपको imprisonment आप दे रहे हैं उसमें आप fine लगा रहे हैं जो भी sentence अब देरें किसी को अगर sentence दिया जा रहे है उसमें imprisonment भी हो सकता है या फिर सिरफ fine भी हो सकता है दोनों तरीके के imprisonment दिये जा सकते हैं जहां सिरफ fine लगाया जाए यह भी या फिर जहां पर imprisonment plus fine बात ये कर रहा हूँ मैं कि fine included होना चाहिए आपके sentence में, fine होना चाहिए, चाहिए सिर्फ fine दिया हो या आपने sentence के साथ fine दिया, दोनों हो सकते हैं, दोनों cases पे आगे के provision applicable होते हैं कि करके, बात हम या कर रहे हैं कि अब मान लिजे आपने fine लगाया, मान लिजे किसी वक्ति पे ये बताएंगे कि कि किसी वक्ति को sentence में fine दिया गया था, और वो वक्ति fine देने में default कर देता है, वो fine पे नहीं करता है, तो अब इस fine के बदले में इसके साथ क्या किया जाएगा, उसे कुछ imprisonment दे दिया जाएगा, जेल में रखा जाएगा, इस fine ना देने के लिए भी उसे कुछ समय और जेल में रखा जा सकता है, imprisonment दिया जा सकता है, तो अब आगे के provision इस imprisonment की limit बताएंगे हमें, कि अगर आपने किसी पे fine लगाया है, तो in case of default of fine, आप उस वक्ति पे कितना imprisonment impose कर सकते हैं, 64 देखिए, sentence of imprisonment for non payment of fine, in every case of an offense, punishable with imprisonment as well as fine, ऐसे offenses जो punishable है with imprisonment as well as fine, in which the offender is sentenced to a fine, whether with or without imprisonment, ऐसे case में अगर वेक्ति पर fine लगाया है, offense punishable होना चाहिए, imprisonment और fine दोनों से, फिर आपने चाहिए जैसे fine लगाया हो, चाहिए से fine लगाया हो, इस case में क्या होगा, आगे दिया है, and in every case of an offense punishable, with imprisonment or fine, or with fine only, in which the offender is sentenced to a fine, it shall be competent to the court which sentences such offender to direct by the sentence that, in default of payment of the fine, the offender shall suffer imprisonment for a certain term, in which, underline कर लीजे, यहाँ से, imprisonment shall be in excess of any other imprisonment, to which he may have been sentenced, और to which he may be liable under a commutation of a sentence, 64 simply आपको यह बता रहा है, कि जहाँ पे भी आप default के case में fine लगा रहे हैं, अगर आप, sorry, fine के default के case में अगर आप imprisonment दे रहे हैं, in case of default of fine, अगर आप imprisonment लगा रहे हैं, तो वो जो imprisonment होगा, वो in excess होगा to the original imprisonment, जो से, माल ने जिए, औरीडनली आपने उसको दो साल का imprisonment भी दिया है, और आपने fine भी लगा दिया है, तो जो fine के बदले में आप उसको imprisonment देंगे, लिट से आप एक साल का imprisonment देते हैं, तो 64 बस इस बात को express कर रहा है, कि यह जो एक साल होगा, यह in addition to this two years होगा, कहने का मतलब अब total उसके तीन साल हो जाएंगे, दो साल यह और एक साल default of fine का, तो यह हमेशा in excess होगा to any other imprisonment जो उसको already दिया हुआ है, यह एक चीज 64 convey करता है, अब 65 देखिए, 65 और 67 आपको limit बताएंगे, यह जब कोई वेक्ते default कर देता है fine पे करने में, तो उस पे कितना imprisonment आप impose कर सकते हैं, 65 एक specific case की बात करता है, so 65 देखिए, I went to imprisonment for non-payment of fine when imprisonment and fine avoidable, यह किन offenses की बात कर रहा है, जहां fine और imprisonment दोनों avoidable है, उस case में अगर वेक्ति default करता है, fine देने में तो कितना imprisonment लबाया जाएगा, so the term for which the court directs the offender to be imprisoned in default of payment of a fine shall not exceed one-fourth of the term of imprisonment, which is the maximum fix for the offense, if the offense be punishable with imprisonment as well as fine, जहां भी offense कैसा है, imprisonment plus fine, दोनों में punishable है, यहां अगर आपने fine लगाया है किसी वक्ति पे, और वो वक्ति वो fine देने में default करता है, तो उसके बदले में उसे जो punishment दिया जाएगा, maximum जो imprisonment आप दे सकते हैं, यह होगा one-fourth, of the maximum imprisonment prescribed for that offense, उस offense के लिए maximum जो दिया गया है, उसका one-fourth, जैसे for example, मान लीजे, किसी वक्ति को theft के लिए convicted किया गया है, अब theft का IPC में जो maximum punishment है, that is three years, यह आप जानते हैं, यह हो गया maximum punishment, मान लीजे, किसी वक्ति को theft के लिए convert किया गया और उसके उपर imprisonment लगाया गया, दो साल का, दो साल की उसको imprisonment दिया गया, प्लस उस पे let's say 2000 रुपे fine लगाया गया, अब इस case में अगर वेक्ति यह 2000 रुपे fine देने में default करता है, यह नहीं दे पाता है, तो इसके बदले, इस offense के case में, इस 2000 के बदले, उसे कित maximum है 3 साल, 3 साल का one-fourth, यह maximum उसे दिया जाएगा, चीक, so that is 65, यह उन cases की बात करता है, जहां imprisonment भी है, और जहां fine भी है, तो अगर उसे 2 साल का imprisonment और 2000 रुपे fine लगाया, तो इस 2000 के बदले में, 9 months उसे jail में रखा जा सकते है, 3 year का one-fourth, इसके बाद देखिए 66 description बताता है, कि बाद आप यह वाले, इसके बदले में, जो आप उसको 9 months रखेंगे ना, jail में, जो one-fourth, 3 साल का one-fourth, जो आप उसको jail में रखेंगे, 9 months के लिए, इसका description क्या होगा, यह rigorous होगा, यह simple होगा, उसके लिए 66 देखिए, description of imprisonment for non-payment of fine, the imprisonment which the court imposes and default of payment of fine, may be of any description to which the offender might have been sentenced for the offense, तो इसका description कुछ भी हो सकता है, जिसके लिए offense करने पे, जो description हो सकता था, कहने का मतलब, offense का जो punishment दिया है, उसमें जो भी description prescribed है, वो ही description आप इसका भी रख सकते हैं, अगर वागा, rigorous allowed है, तो आप rigorous रख सकते हैं, अगर simple allowed है, तो जो भी description offense का दिया है, वो ही आप default के case में भी description रख सकते हैं, that's what 66 है, section number याद रखिएगा, यह सारे, 63 से लेके, 63 भी बहुत important है, 64 भी important है, 65 भी important है, 65 में दोनों चीज़े important है, section number भी, और कितना default के case में दिया जा सकता है, यह भी बहुत important है, इसके बाद 66 भी बहुत important है, description की बात करता है, और क्या description होगा, normally description पूछा जाता है, अगले section से, 67 से, so 67 देखिए, imprisonments और non payment of fine, when offense punishable with fine only, अब 67 किन offenses की बात कर रहा है, जो सिर्फ fine से punishable है, जिन में imprisonment है ही ने, यह punishable with fine only है, ऐसे offense के case में, अगर आपने fine देने में default किया, तो maximum कितना punishment दिया जाएगा, 65 में तो on cases की बात ती, जहां sentence भी जा, imprisonment भी है sentence में, जहां imprisonment भी है, punishment में, और fine भी दिया हूँ, उनकी बात तो 65 ने कर ली है, लेकिन 67 में पर उनकी बात कर रहा है, जा सिरफ fine है, तो कि अगर दोनों चीज़े हैं, तो तो आप one-fourth calculate कर पाएंगे, जो भी maximum imprisonment है, उसका, जब offense में imprisonment है ही ने, तो one-fourth का सवाल ही खतम हो अगर आपके उपर fine लगाया गया है किसी essay offense में, which is punishable with fine only, और fine जो लगाया गया है, वो up to 50 rupees है, तो in that case, you may be liable to maximum two months of imprisonment, अगर 50 उरपे तक का fine लगाया गया है किसी essay offense में, जो punishable with fine only है, तो उस case में, अगर आप default करते हैं, तो दो महिने तक का imprisonment आपको दिया जा सकते हैं, अगर offense ऐसा है, जिसका fine पचास रुपे से सो रुपे तक लगाया गया, अगर fine का amount पचास रुपे से सो रुपे के बीच है, in that case, four months, यह सब याद रखना है, यह बहुत important है, यह सब questions बनते हैं, प्री में, और इसके बाद अगर सो रुपे से जादा है fine का amount, in that case, maximum जो आप default के case में, it is six months, तो up to 50 rupees two months, 5200 it is four months, और above 100 it is six months, 6 मैंने तका imprisonment आपको दिया जाता है, जा सकता है, that's what 67 says, इसके बाद आईए 68 पे, imprisonment to terminate on payment of fine, 68, 69 बहुत important नहीं है, 70 तो बिलकुल नहीं है, लेकिन बसे context आप समझने चाहिए, 68 क्या रहा है कि अगर आपने default कर भी दिया ह और उसके बदले में आपको imprisonment मिला है, लेकिन imprisonment के बीच में भी अगर आप fine का payment कर देंगे, तो आगे का imprisonment terminate हो जाएगा, वो कैसे होगा, उसका proportion क्या होगा, that is given under 69, एक example से समझ लेजिए, जैसे मान लेजिए, किसी वक्ती के उपर fine लगाया गया था, 4000 रुपे का, और इ जैल में रह लिया है, और उसके बाद इसके पास पैसे आ जाते हैं, यह fine देने को ready होता है, दो मेने यह already रह लिया है, इस default के बदले, जो इसने default किया था, 4000 देने का, उसके बदले उसको 4 मेने का imprisonment दिया गया, और इस 4 मेने से 2 मेने वो रह लिया है, तो अब अगर वो fine प में रह चुका है, तो 2000 रुपे fine भी proportionately कम हो जाएगा उसका, क्योंकि जितना total time उसको jail में रह लिया है, तो fine भी वो आधा ही देगा, क्योंकि आदे के बदले तो वो jail में रह लिया है, तो अब he needs to pay 2000 रुपीज only, इसी बात को भयानाक अंग्रेजी में 69 में लिखा है, उसक अब यह समझ में आ जाएगा, इसके बाद सीधे आईए 71 पे limit of punishment of offense made up of several offenses, इसको भी समझ यह brief में कि यह बात क्या करता है, 71 punishment की limit बता रहा है, अब देखिए ऐसा हो सकता है कि आपने एक ऐसा offense commit किया है, जो law के किसी offense की दो अलग-अलग definition में आ रहा है, तो दो section के charges अलग-अलग punishment दिया जाएगा, act आपका सेम है अगर तो, दूसरी चीज यह है कि मान लिजे आपने एक ऐसा act commit किया, जिसमें series of act है लेकिन offense वो एक ही बना रहा है, जैसे मान लिजे किसी वक्ति को आपने एक थपड मारा, आपने कौनसा offense commit किया, hurt, अगर आपने किसी को चार थपड मारे हैं, तब भी आपने कौनसा offense commit किया, hurt ही किया, तो चार थपड के लिए क्या चार बार punish किया आपको अलगल है, hurt का punishment आपको चार बार दिया जाए, दो answer is no, 71 इसी चीज को limit कर रहा है, कि अगर आपने किसी को एक थपड मारा हो या चार थपड है, वो hurt ही offense, तो च चार बार मारने के लिए चार बार punishment नहीं मिलेगा, पहली चीज ये ध्यान रखिएगा, प्लस अगर मान लिजे, आपने एक major offense commit किया, जिसमें already एक minor offense included है, जैसे आपने एक hockey stick से किसी का pair तोड़ दिया, hurt ही तो अब आपने previous hurt भी किया है, और hurt भी किया है, तो क्या hurt का भी punishment म मिलेगा, और previous hurt का भी मिलेगा, the answer is no, आपको सीधे एक, जो भी maximum हो सकता है, वो मिलेगा, एक offense के लिए, तो maximum किसका, ज्यादा किसका होगा, और previous hurt का सीधे, आपको previous hurt के लिए पनिश किया जाएगा, आपको hurt के लिए नहीं किया जाएगा, ऐसे ही आप IPC में देखेंगे, murder का अलग punishment है, decoity का अलग punishment है, लेकिन एक section वो भी है, जो decoity with murder को punish करता है, तो भही अगर आपने decoity with murder करी है, तो आपको सीधे उस section का punishment मिल जाएगा, अलग से आपको murder का मिले, आपको decoity का भी मिले, और फिर आपको decoity with murder भी मिले, इतना punishment नहीं दिया जाएगा, जो भ तरीके के illustration यहां दिये हुए हैं और इनसे question मनते हैं इसके बाद देखिए 72 punishment of person guilty of one of several offenses the judgment stating that it is doubtful of which 72 बहुत important है exam point of view से तो है ही ऐसे भी important है इस बात को समझने के लिए कि जब offenses अपन पढ़ने जाएंगे तो भाई ऐसा नहीं है कि हर जड़े एकदम crystal clear difference रहेगा offense में कि कोई अ हुआ है बताये कौंसा offense है तो हमेशा एकदम crystal clear हो ऐसा नहीं होता क्योंकि offender offense करते समय यह नहीं सोचता कि मैं कौंसा offense commit कर रहा हूं वो तो बस offense commit कर देता है तो इस बात को थोड़ा ध्यान रखिएगा 72 इस context में यह कहता है in all cases in which judgment is given that a person is guilty of one of several offenses specified in the judgment but underline कर लीजए that is doubtful य the offenders shall be punished for the offense for which the lowest punishment is provided इसको भी underline कर लीजए for the offense for which the lowest punishment is provided जहां भी court को ऐसा लगता है कि थोड़े complex fact है बहुत clearly identify करना संभव नहीं है कि कौंसा particular offense हुआ है दो या तीन offenses के बीच में confusion है ऐसी अगर स्थिति है यह decide कर पाना संभव नहीं है कोई specific offense तो क्या करा जाएगा judgment में उन तीनों offenses को mention कर दिया जाएगा लेकिन इस व्यक्ति को punishment जो दिया जाएगा benefit of doubt हमेशा मिलेगा accused को तो जो punishment दिया जाएगा वो उनमें से lowest punishable offense का दिया जाएगा जैसे माल लिजिए कोई एक act commit हुआ है अब ये clear नहीं हो पा रहा है कि ये breach of trust है ये criminal misappropriation है या ये theft है ये confusion बिल्कुल हो सकता है और अगर आपको इसे लगता है कि confusion नहीं होगा तो मैंने already YouTube पे lecture पूरा detailed डाला हुआ है theft का misappropriation का extortion robbery का उसको एक बार देखीगा तो ये लिजिए उसमें जितने वो काफी detailed lecture है इस से बहुत जादा detailed है तो उसमें एक illustration से मैंने इन बातों को deal किया है तो आप समझेंगे कि ये confusion बिल्कुल वाजिव है जो हो सकता है कि इसमें breach of trust होना के लिए punishment मिलना चाहिए या पिर ये theft होना चाहिए there may be confusion regarding that तो ऐसी स्थिती में 72 empower करता है court को कि आप judgment में वो दो या तीन offense लिख दीजे लेकिन आप punishment किसका देंगे जो भी lowest punishment जिस भी offense का कम punishment है lowest punishment है वो punishment वक्ति को मिलेगा that's what 72 says इसके बाद आ जाईए 73 74 they are very important solitary confinement की बात करते हैं तो देखिए भाई 73 जो है और 74 मैंने कहा expiatory theory पे based ये provision है जब भी आपको सवाल पूचा जाए आप यही माद करिए ये expiatory theory और क्योंकि आप मेरे क्याल से आपको meaning समझा गया expiatory theory का कि expiatory theory होती क्या है तो आपको बहुत जादा समस्या इसको याद करने में अब नहीं होगी देखिए solitary confinement से related दो provision तो है यहाँ पे 73 भी है यहाँ और यहाँ 74 भी है लेकिन इसमें कहीं define नहीं किया गया है कि solitary confinement होगा क्या यह बताया नहीं है meaning नहीं बताया कहीं पर कि solitary confinement होता क्या है तो generally solitary confinement क्या है जो अलग से रख दिया जाता है exclusively एक बंदे को एक ऐसी जगे पर किसे कमरे में बंद कर दिया जाता है जहां डंसे light आती है ना कोई दूसरे रखती से वह बात कर सकता है पूरा completely packed होता ह है बस नीचे से खाना दे दिया जाता है उसे that's it इस तरीखे के confinement को कहते हैं आप solitary confinement अब देखिए 73 solitary confinement के regarding क्या बात करता है कब आप दे सकते हैं कब नहीं दे सकते हैं यहां एक चीज समझना before we move on to the provision कि भाई आप किसी वक्ति को sentence तो दे रहे हैं imprisonment तो दे रहे हैं उसी imprisonment मे इसे कुछ पार्ट आप solitary confinement दे सकते हैं ऐसा नहीं कि आपने सीधे किसी वक्ति को तीन साल के solitary confinement में बेज दे ऐसा नहीं है आप देंगे क्या उससे आप उससे imprisonment ही देंगे normal imprisonment और उसमें से कुछ duration उसको आप solitary confinement में रख देंगे यह होगा तो इसकी limit क्या होगी कितने imprisonment कितन कितने दिन solitary confinement में रख सकते हैं एक बार में कितने दिन solitary confinement में रख सकते हैं यह सारी detailing 73 और 74 डी करते हैं तो अब देखिए 73 वेनेवर नी परसन इस कनवेक्टेड ऑफ इन ओफेंस पॉर विच अंडर दिस कोड अंडलाइन कर लीजे किन केसे में solitary confinement या जा सकता है तो यह अंड imprisonment solitary confinement वहीं दिया जा सकता है जहां कोड के पास पावर हो rigorous imprisonment देने का अगर आप entitled है rigorous imprisonment देने के लिए तो वहां आप यह भी कर सकते हैं कि जो total imprisonment आप उसको सुना रहे हैं उसका कुछ portion आप उस वक्ति को solitary confinement में रखने का order भी दे सकते हैं कितना हो सकता है solitary confinement आगे देखिए not exceeding three months in the whole तो solitary confinement का जो total duration होगा it should not exceed three months एक sentence जब आपने किसी वक्ति को सुनाया है तीन महीने से ज़्यादा आप किसी को solitary confinement में नहीं रखने हो सकता है उसको काफी लंबे समय का दिया हो तो imprisonment जहां आपने दिया है उसके कुछ portion को आप solitary confinement दे सकते हैं उसमें से कुछ portion और यह portion maximum किता होगा तक तीन मेने से ज़्यादा solitary confinement नहीं देना है अब यह तीन मेने भी आप सीधे नहीं दे सकते इसका भी scale है आगे देखिए according to the following scale that is to say इसका scale क्या है कि कब आप व्यक्ति को किते दिन solitary confinement में रखेंगे तो जहां imprisonment six months का है जो आपने total sentence उस व्यक्ति को दिया है जहां वो up to six months है in that case जो उसको solitary confinement में आप रख सकते हैं solitary confinement में तो in that case आप उसको one month रख सकते हैं solitary confinement में यह scale बहुत important है 73 का यह बात मेरे ख्याल से आप समझ गए कि solitary confinement एक portion होगा आपके total imprisonment का तो कितना portion solitary confinement में रखा जा सकता है maximum कितने portion के लिए एक व्यक्ति को solitary confinement में रखा जा सकता है तो सबसे पहले है एक मेने तक रखा जा सकता है अगर आपका term of imprisonment up to six months है तो up to six months net exceeding six months लेखा है अगर आपका जो imprisonment है वो six months to one year की duration के बीच का है in that case आप जो solitary confinement देंगे वो हो सकता है दो मेने का two months वो दो मेने का हो सकता है किस case में जहाँ आपका imprisonment छे मेने से लेके एक साल के बीच का है और आपका जो imprisonment है if it is more than one year if it is more than one year in that case आप total जो solitary confinement दे सकते है वो three months and three months is the maximum इस से जादा नहीं लेना है three months से जादा नहीं लेना है that is the maximum limit I hope that is clear 73 बस इतनी ही बात करता है scale बताता है कि कितने imprisonment आपने दिया है तो उस imprisonment का कितना portion अगर आपने किसी विक्ति को imprisonment दिया है तो उसका कितना portion आप solitary confinement रख सकते हैं इसकी limit बताता है 74 भी बहुत important है ये ये बताएगा कि एक बार में आप विक्ति को कितने दिन solitary confinement में रख सकते हैं 74 हमें क्या बताएगा ये total duration की बार चलुरे ती 73 में 74 हमें बताएगा कि एक बार में वक्ती को कितने दिन आप solitary confinement में रख सकते हैं और इसके लिए एक चीज ध्यान रखेगा कि जब भी किसी वक्ती को solitary confinement में रखा गया कुछ दिनों के लिए तो उतने ही period का interval दिया जाएगा बीच में आपने किसी को 10 दिन solitary confinement में रखा है तो कम से क दस दिन का interval देके फिर अगले दस दिन रखोगे आपने किसी को पांच दिन के लिए solitary confinement में रखा तो पांच दिन का प्रेक नॉर्मल इंप्रेशनमेंट फिर पांच दिन एक बार में कित्रे दिन तो maximum limit 14 एक बार में 14 दिन दे सकते हैं इस से जाधा नहीं यह 74 कहता है लेकिन 74 इदर खतम नहीं होता इधर एक साथ दिन की भी कहाली है थोड़ा से उसको समझते है maximum एक तो यह याद कर लिए फिर दिन का दिया जा सकता है तो कुशान का डाउट है कि अगर imprisonment 3 मन्त का है तो क्या solitary confinement 3 मन्त का हो सकता बिल्कुल नहीं हो सकता बेटा स्केल बताया तो मैंने अगर 6 मन्स तक का imprisonment है तो solitary confinement सरब 1 महीं हो सकता उससे जाधे नहीं अगर imprisonment 6 मैने से एक साल है तो solitary confinement हो सकता है आपका दो मैने और अगर एक साल से ऊपर confinement है imprisonment है तब जा के solitary confinement 3 मैने का होगा इसके पहले नहीं 74 में एक बार में कित्ती दे सकते हैं वो लिमिट देखिए जरा 74 प्रोविजन पड़ते हैं इन एक्जेक्यूटेंगा sentence of solitary confinement such confinement चाले no case exceed 14 days at a time ये बात तो यहां convey हो गई लेकिन ये जो आप 14 days का दे रहे हैं ये भी maximum एक बार में जब आप 14 days का किसी व्यक्ति को solitary confinement दे रहे हैं तो ये solitary confinement भी आप कब देंगे 14 दिन का जब imprisonment जो है आप एक बार में उसको 14 दिन जेल में रख सकते हैं अगर आपने imprisonment तीन मेने का दिया है तो दे कि प्रोविजन में ये बात लिखी हुई है clearly in executing a sentence of solitary confinement such confinement shall in no case exceed 14 days at a time with intervals between the periods of solitary confinement of not less duration than such periods तो एक बार में आप total 14 दिन का जेल सकते हैं जित्ते दिन का भी एक बार में आपने दिया है उतने दिन का gap देना है ये बात यहां कनवे हो गई फिर देखिए and when the imprisonment awarded shall exceed three months जहां imprisonment तीन मेने से जादा होगा उस case के लिए दूसरी limit है उसके लिए साथ दिन की limit है ये limit किसके लिए है 14 दिन एक बार में where the offense is punishable up to three months सिर्फ उस case में आप 14 दिन देंगे ये interpretation हम कहां से निकाल रहे हैं इस बात को थोड़ा देखिए जो आगे कहानी लिखी हुई है बेरिट में and when the imprisonment awarded shall exceed three months मतलब जहां three months plus है imprisonment तीन मेने से जादा है imprisonment है ये तीन मेने से जादा इस case में solitary confinement एक बार में कितना दिया जाएगा उसके लिए लिखाए the solitary confinement shall not exceed seven days in any one month of the whole imprisonment awarded with intervals between the periods of solitary confinement of not less duration अगर तीन मेने से जादा का imprisonment है उस case में एक मही solitary confinement seven days से जादा नहीं होगा साथ दिन और वो भी क्या seven days in a month एक महीने में साथ दिन से जादा नहीं if the imprisonment is more than three months जैसे एक example से इस बात को और समझ लीजिए मांग लीजिए किसी विक्ति को total imprisonment दिया गया है let's say चार मेने का तीन मेने से जादा की बात कर रहे हैं तो अपन चार का example ले लेते हैं imprisonment दिया गया मांग लीजिए four months का three months है वही applicable है उसके बाद नहीं क्योंकि उसके बाद यह rule है कि अगर चार मेने दिया गया तो first month second month third month और four month fourth month चारों महीने में सिर्फ आप साथ दिन रख सकते हैं साथ दिन इस महीने में seven days इसमें seven days इसमें और seven days यह maximum है total आप रख सकते हैं और बीच में उतना ही इंटर्वल हर महीने साथ दिन इससे ज्यादा नहीं यह कब है जब imprisonment आपका तीन महीने से ज्यादा है और जो इंटरवल वाली बात है कि जितने दिन रखता उत्ते दिन का इंटरवल कि अगर मान लीचे दो दिन के लिए रखता है कि टो तो टो टोonne Lie कि मैंने में 7 दिन, एक बार में आपने उसको 2 दिन के लिए रखा, तो फिर 2 दिन का गाप देना है, एक बार में आपने 4 दिन रखा, तो 4 दिन का गाप देना है, फिर अगले 3 दिन देना है, that's how it is to be done, I hope that is clear, तो ये है पूरी कहानी 14 दिन और 7 दिन की and I hope that is clear to everyone, 3 मेने तक imprisonment है, तो एक बार में 14 दिन दे सकते हैं, other imprisonment 3 मेने से जादा है, तो एक मेने में 7 दिन से जादा नहीं दे सकते, that is 74, इसके बाद 75 है, बहुत rare chance होता है, पूछे जाने का, 75 का, तो इसको भी देख लिएजे, enhanced punishment for certain offenses under chapter 12 और chapter 17, तो ये chapter 12 और 17 जिनकी बात चल रही है, 12 है coin and stamps से related, 17 है properties से related, provision 75 बस ये कहता है, कि अगर किसी वेक्ती ने एक offense commit किया है, इस particular provision, इन particular chapter का, तो आज मैं सिर्फ इतना ही करूंगा, जनराल exception पे अपन कल जाएंगे, आज थोड़ा सा कम रख रहा हूं है, क्योंकि कल से अपन इसकी duration बढ़ाएंगे, तो फिर थोड़ा जादा जादा portion हम लोग cover करेंगे, लेकिन जादा का मतलब यह नहीं होगा, कि मैं आपको समझांगा नहीं, जैसे ये मैं एक एक चीज़ प्रोविजन आपको समझा रहा हूं, ये बहुत जरूरी, इसलिए हमने इसको crash course के form में रखा है, एक दम बहुत जल्दी में अपन न और जादा punishment उसको दिया जा सकेगा, इस बात को express करता है 75, बस इससे जादा importance नहीं है इसकी, बट ये जो punishment का पूरा chapter आज हमने discuss किया है, this is very important for prelims, जितने मैंने आपको section बताए, जहां जहां से question बनते हैं, जो scale, चाहे वो solitary confinement का हो, चाहे वो section 67 का हो, ये जरूर याद रखि examination, chapter 4 पर आते है, that is general exceptions, तो सबसे पहले 76 और 79, इन दोनों sections को हम साथ में देखेंगे, 76 and 79, देखिए, 76 बात करता है, person bound by law की, और 79 बात करता है, person justified by law की, अब पहले जरा समझी है, इस chapter में हम पढ़ने क्या वाले है, general exception जो fourth chapter है, इसमें हम पढ़ने क्या वाले है, मैंने आपको कल भी एक brief history का दिया था, कि जब भी आपको एक act कमिट करते हैं, और वो act अगर IPC के, किसे भी offense के definition में fall करता है, अगर वो एक offense है, तो आपकी criminal liability arise होगी, उस act के लिए आपको punishment मिलेगा, क्योंकि आपने offense कमिट किया है, that is the general rule, अब यह है general exception, exception में हम क्या बता रहे हैं, इस chapter में basically discuss क्या किया गया है, कि मान लीजे, आपने कोई एक ऐसा act तो कमिट कर दिया है, which is an offense, लेकिन फिर भी आपकी criminal liability नहीं बनीगी, कोई criminal liability आपकी नहीं होगी, अगर आपने वो particular act जो की एक offense होता, वो particular act आपने यहां दी हुई circumstances में किया है, तो इस chapter में अलग-अलग circumstances दी है, इन मेंसे किसी भी एक circumstance में आपने कोई ऐसा act किया है, जो एक offense हो सकता है, अगर आपने वो act उस circumstance में किया है, तो वो offense नहीं माना जाएगा और आपकी कोई criminal liability नहीं होगी, अब यह circumstances कौन-कौन सी है, जिसमें आप अपनी criminal liability से बच सकते हैं, तो उस शरंखला में सबसे पहला section जो है, वो है section 76, act done by a person bound or by mistake of fact believing himself bound by law, देखिए दो लोगों की बात है, इसमें 76 bound by law की बात कर रहा है, और इसमें भी द व्यक्ति जो law से bound है, वो being bound by law कोई act करेगा, तो वो कभी offense नहीं होगा, जिसे एक police officer, एक police officer के पास अगर आपके नाम का arrest warrant है, तो वो आपको arrest करेगा, जब वो आपको arrest कर रहा है, तो वो wrongful confinement commit कर रहा है, एक offense के essential fulfill कर रहा है, लेकिन उस व्यक्ति की कोई criminal liability नहीं होगी, क्य because whatever he is doing, he is doing being bound by law, क्योंकि वो law से bound है वो काम करने के लिए, तो ऐसे व्यक्ति को 76 में exception मिल जाएगा, इसी तरीके से आप 79 देखिए, head note देखिए 79 का, have done by a person justified or by mistake of fact believing himself justified by law, तो 79 primarily किस व्यक्ति की बात करता है, जो justified by law हो, अब दोनों में difference क्या है, bound by law and justified by law, तो देखिये, bound त हो गया, जिसको order मिला है, bound मतलब जो ordered है by law to do something, mandatory है उसके लिए करना, justified वहाँ applicable है, जहां आपके लिए mandatory नहीं है कुछ करना law से, लेकिन अगर आपने वो काम कर दिया है, तो it will be justified, जैसे police officer किसी व्यक्ति को arrest करेगा, तो police officer तो bound है, लेकिन माँदीजे आप एक common, private person सड़क जा रहा है, उसके सामने एक व्यक्ति दूसरे का murder कर देता है, अब जिस व्यक्ति ने murder किया है, अगर ये normal person, common man, उसको पकड़ लेता है, for the time being, उसको बांद देता है, किसी कमरे में बंद कर देता है, उस व्यक्ति को जिसने murder किया है, और police को phone करके बुलाता है, तो जितनी मेर में police आएगी, तब तक आपने उस व्यक्ति को confine किया है, that is justified by law, आप CRPC में देखेंगे, वहाँ भी arrest by private person है, आप कर सकते हैं, आप bound नहीं ऐसा करने के लिए, बिंगा लेमार, एक common person, आप bound नहीं है, कि किसी ने आपके सामने offense किया, तो आपको उसको पकड़ नहीं है, person bound by law, ये तो हो गई, इन दोनों section के एक aspect की बात, कि जो bound है, वो तो बच जाएगा, या जो justified है, वो तो बच जाएगा, लेकिन इसका जो दूसरा aspect है, वो बहुत important है, और 76 और 79 दोनों में, आप देख रहे हैं, लिखा है, act done by a person bound, और by mistake of fact, believing himself, bound by law, या तो आप actually bound है, या फिर आप believe कर रहे हैं, कि आप bound, आप actually bound नहीं है, लेकिन आप ऐसा believe करते हैं, कि आप bound है, और ये जो believe है आपका, this must be caused by mistake of fact, तो यहाँ आप actually bound नहीं है, बड़ आप ये believe करते हैं, कि आप bound है, अब ये जो believe है, ये कैसे होगा, मैं आपको with example ये बात बताऊँगा, एक बात समझी है, जो यहाँ लिखा है, कि ये belief किस से caused होना चाहिए, mistake of fact से caused होना चाहिए, mistake of fact, और what if the belief is caused by the other kind of mistake, that is mistake of law, अगर आपका belief mistake of law से caused है, in that case क्या आपको 76 या 79, दोनों में सेम बात चल रहे हैं, बर justified और bound का difference है, अगर आपका जो belief होना, mistake of fact से caused है, in that case you will get the difference, you will get the difference of 76 और 79, लेकिन अगर आपका belief जो है, वो caused है by mistake of law, in that case you won't get, in that case you won't get the difference, 76 और 79 या आपको नहीं मिलेगा, या आपको किस case में नहीं मिलेगा, when your mistake is caused by, sorry, your belief is caused by mistake of law, तो mistake of law से caused belief में नहीं मिलेगा, mistake of fact में मिलेगा, अब इन दोनों को समझते हैं, कि यह mistake of fact क्या होती है, और mistake of law क्या होता है, जैसे मान लेजिए for an example, मान लेजिए for an example, एक police officer है, जिसके पास एक पी है, एक police officer, इसके पास एक arrest warrant है, इस arrest warrant में लिखा है, कि आपको राम को arrest करके लाना है, एक warrant में क्या लिखा है, राम को arrest करना है, location लिखे हुई है, किदर पे वो है normally, अब यह police officer उस location पे पहुँचता है, और वहाँ पहुचने के बाद वो देखता है, कि एक वेक्ति खड़ा है, और यह वेक्ति है कौन, राम है, वो वहाँ जाके उसको दो-तीन लोग दिखते है एक और वेक्ति है वहाँ, यह है कौन, श्याम, एक वेक्ति और उसको वहाँ दिखता है, यह है let's say, सुरेश, अब police officer जब इस location पे पहुचता है, इसके पास warrant किसके नाम का है, राम के नाम का warrant है, इसके पास, यह यहाँ आता है और इस राम से पूचता है, उसे तो पता नहीं राम कौन है, उसे नहीं पता है इन लोगों के नाम क्या है, वो यहाँ पहुचता है और इस राम से पूचता है, यह राम किदर है, इसको पता है, पुलिस वाला उसको पकड़ने आ है, तो यह राम किदर इशारा कर देता है, वो इशारा कर देता है इस श्याम की तरफ कि यह राम, इसको पकड़ के ले जाओ, फिर यह पुलीस वाला अपने आपको और एश्यॉर करने के लिए इस व्यक्ति से भी पूछता है जो कि है सुरेश, इससे भी पूछता है, क्योता है राम कॉन है, तो यह भी इसी का भाई रहता है, वो अपने भाई को bound to arrest Shyam, the answer is no, bound तो नहीं था, ऐसे तो 76 का defense नहीं मिलेगा, because you are not bound, but the police officer believed that he is bound to arrest this person, why he believed, because his belief was caused by a mistake, कलती से उसका यह belief था कि वो इसको पकड़ने के लिए bound, actually वो bound था इस वेक्ति को पकड़ने के लिए, राम को, लेकिन by mistake of fact उसने यह belief कि he is bound to arrest this person, यह mistake of fact क्यों है, क्योंकि यह वेक्ति श्याम है यह राम है, this is a fact, this is not a law, यह एक fact है, कि यह वेक्ति श्याम है, यह वेक्ति राम है, this is a fact, यह कोई law नहीं है, उसलिए जो mistake caused हुई और police officer के जहीं यह किसी mistake है, this is mistake of fear, it is not a mistake of law, mistake of law मतला, ignorance of law, law को समझने में या law की order को पढ़ने समझने में, आपने गल्ती करी हैं, यह रखने में गल्ती करी हैं, यह वेक्ति में आपने गल्ती करी हैं, that is a mistake of fact, इस mistake of fact में अगर आपने belief करके किसी वेक्ति को arrest किया है, तो you will get the difference of 76, भले आप bound नहीं थे, लेकिन आपने यह belief किया that you are bound, और यह belief कैसा है, under mistake of fact किया गया है, इसी के जगे, अगर मान लीजिए, इसके warrant पे, police officer के warrant पे लिखा था नाम राम, कि राम को arrest करना है, लेकिन इसने धंसे warrant पढ़ा नहीं या पढ़के छोड़ दिया, और फिर इसको याद रहा कि, शाम को arrest करना है, इससे misunderstanding हो गई इसको पढ़ने में, इसने राम की जगे शाम पढ़ लिया, वो इस location पे आया, उसने इन दोनों से confirm किया, राम से पूचा कभी है, शाम को ने, उसने बता दिया, इससे पूचा भी है, शाम को ने, उसने बता दिया, और police officer इसको ठाके ले गया, अब अभी भी police officer bound किसको arrest करने के लिए था, था तो राम को, लेकिन arrest किसको ले गया, करके warrant ठीक से नहीं देखा और उस mistake of law के चलते आपने ये belief किया और विक्ति को आप पकड़ के ले जाए इसलिए आपको 76 का defense नहीं मिलेगा तो कि 76 का defense दो cases में मिलता है when you're bound by law or you believe yourself to be bound by law and that belief must be caused by mistake of fact only not by mistake of law जी? I hope that is clear to everyone. Mistake of fact mistake of law clear है वाई? तो इसलिए mistake of law में आपको defense कभी नहीं मिलता है ना? कल भी हमने case मैंसरिया में इस से related discuss किया था flight वाला alright, so that is 76 and 79 अब इसमें एक illustration ज़रा देखिए आप 76 में दिया हुआ है A illustration A soldier fires on a mob by the order of a superior officer in confirmative with the commands of the law A has committed no offense एक police officer एक mob पे fire कर देता है क्योंकि उसके superior ने उसको order दिया था and that order was in confirmative with law अब अगर इस illustration में अपन थोड़ा सा change करें कि एक superior ने junior को order दिया है गोली चलाने का भीड पे लेकिन वो order justified नहीं है या वो law से confirmative में नहीं है illegal order है basically मान लीजे मान लीजे superior police officer अपने junior को illegal order देता है जब गोली मार दो उसको अब वो order तो superior से आया है junior के पास तो क्या junior ऐसे case में अगर कोली मार देगा तो क्या उसे 76 का defense मिलेगा बताइए yes और नो बाई जो illustration दिया है वो तो कह रहा है कि order in conformity with law है मैं कह रहा हूँ in conformity with law नहीं है illegal order है in that case क्या होगा अगर वहाँ बंदा गोली मार देगा जूनियर officer अगर गोली मार देगा तो भी क्या defense मिलेगा उसे 76 का so the answer is no ध्यान रखियेगा नहीं मिलेगा cases है इस पे सिर्फ आपको इस बात से defense नहीं मिलेगा की superior का order है superior का order भले ही है बट आपको अपना prudence भी लगाना है कि वह legal है या नहीं आप उस चीज़ को मानने के लिए bound नहीं है illegal order को इसलिए आपको 76 का defense नहीं मिलेगा case का नाम लिख लीजिए this is important shiv mangal singh versus west bengal shiv mangal singh versus state of west bengal 1981 this is important ठीक है shiv mangal singh versus state of west bengal 1981 this case is important for this purpose superior का order legal होना चाहिए illegal को follow किया है तो defense नहीं लेपाऊगे इसके लावा mistake of fact के regarding एक case और है जो बहुत important है जो justified वाले point में आएगा 79 में आप देखते है जस्टिफाइड बाई law में यहाँ एक point वे एक case बहुत important है कि इसका नाम है स्टेट आफ उडेसा वर्सेज राम बहाद्दूर थापा स्टेट आफ उडेसा वर्सेज राम बहाद्दूर थापा यह जो राम बहाद्दूर थापा साब का case है यह वैसे कि अपने master के साथ यह एक subordinate होते हैं इनका एक master होता है उसके साथ यह एक village में गए होते हैं कुछ सामान खरीदने और रात में इने देर हो जाती है लोटने में तो यह decide करते हैं कि वहीं रुकेंगे अब यह वहीं रुकते हैं और जहां यह रुकते हैं वहाँ असपास लोग हैं दो चार और वो बाते कर रहे होते हैं भूत प्रेतों की और थोड़ा सा सिक्लूडेट सा एरिया था में जो शहर है उससे थोड़ा अलग था और वहां पर यह बातें चल रही थी कि भाई इधर तो भूत होते हैं इधर से जाओ तो भूत मिल जाते हैं इस तरीके की बाते हैं और यह जो थाबास आप थे बहुत ज्यादा पड़े लिखे तो नहीं है रात के समय तो यह वहां से जाते हैं इन्होंने बाते सारी सुन इस दौरान यह बूत प्रतों की और उनको यह बिलीफ हो गया कि यहां पर ऐसा होता है यहां पर यह सब चीज़ें एक्जिस्ट करती हैं अब यह लोग जब जा रहे होते हैं तो जंगल में यह देखते हैं कि कुछ लोग है आसपास थोड़ी सी आग जल रही है और वो कुछ डांस कुछ एक्टिविटीज कर रहे हैं कुछ अंधेरा है इसलिए बहुत क्लियरली नहीं दिखता कि कौन है और उनमें से एक वेक्ती जो थोड़ा ठीक ठाक होता है सोशल बाक्राउंड से वो चिला दे यह दोड़ता है वो लेके उनकी तरफ और उनको इंजर कर देता है मारता है एक आद मर भी जाता है इंजर भी हो जाते है उस ब्लो से वेपन के अब जब इनके उपर प्रोसेकूशन होता है और वो बाद में पता चलता है जैसी वो अटैक करता है यह समझके कि भूत है वो लोग थे human beings थे वो भूत नहीं थे फिर इस पो जब प्रोसेकूट किया जाता है तो यहां पर डिफेंस क्लेम किया जाता है mistake of fact का that he believed that he is justified by law to do that mistake of fact के अंदर तो court ने कहा भाई यह mistake of fact है क्योंकि इसमें आप इस ज्यादा due care basically good faith का बड़ा interpretation था कि due care आप इस वेक्ति से क्य expert करेंगे जिस वेक्ति ने उस particular situation में act किया है उस same background का कोई वेक्ति अगर आप वहां रखेंगे तो उससे कितनी care expert करेंगे so the court held that कि जिस background से वो आया था जिस जगे पे वो था वहां पे कोई भी normal उसी की अवस्था वाला वेक्ति होता तो वो भी यह believe करता कि भूत है so that was a genuine mistake of fact and he got the defense for the same. तो यह case ध्यान रखियेगा काफी important है. So this is about 76 and 79 percent bound by law, percent justified by law. इन दोनों cases में criminal liability नहीं बनेगी विक्ति की. इसके बाद आजाए 77 पे act of judgment acting judicially, तो कोई भी जब-जब judicially act कर रहा है, judicially act पहले अपन बात कर चुके है, adjudication करना है, evidences लेना है, adjudication करना है, that is said to be acting judicially. तो judge अब यहाँ पर देखिया, आप यह भी नहीं है कि mistake of fact या mistake of, कोई बात ही नहीं है. जज अगर judicially act कर रहा है, उसमें वो कुछ भी कर देता है, good faith में, good faith है, good faith में वो कुछ कर देता है, तो that is not an offense. जैसे मानली जी एक judge साब के पास case में evidences आये, evidences को analyze करके on the merit of case उन्होंने conviction का judgment दे दिया, एक विक्ति के against और मानली जी death sentence उसको दे दिया, जो की appropriate था उस particular case में. अब मानली जी इस विक्ति का execution भी हो गया death sentence का, लेकिन फर बाद में समझ में आया कि साब वो तो फर्जी evidences लाए गए गए थे और पूरे जूटे evidences बनाए गए गए थे और ऐसा कुछ था ने, तो जैस साब की कोई गलती नहीं है, क्योंकि उन्होंने good faith में किया है, जो कि काम कर रहा है, या court के order पे कोई काम कर रहा है, यह section normally आप देखता है, कि जो death का execution होता है, जो hangman होता है, जो जलाद होता है, फांसी चड़ाता है, लोगों को फांसी देता है, उसको defense, आपसे generally question पूछा जाता है, कि जो hangman है, उसको defense कौन से section में दिया जाता है, तो अब 76 में उसको defense नहीं मिल सकता, hangman को, भाई वो bound by law भी तो है, उसकी तो duty है, वो ही करना, तो अगर मानलीजे 76 भी एक option है, objective question में 78 भी है, क्या करोगे, 76 मार्ग करोगे, 78 मार्ग करोगे, बताइए, इन दाट के 76 मार्ग करना है, 78 क्या करोगे भाई, तो अगर दोनों है, 76 और 78 तो फिर वो best option हो जाएगा, बत अगर 78 अखेला है, तो फिर 78 is the better option क्योंकि वो जादा specific provision है, ध्यान रखियेगा, इसके बाद आते हैं, 80 पे, accident in doing a lawful act, this is also very important, provision पढ़िये क्योंकि इसके term भी important है, nothing is an offense which is done by accident or misfortune, and without any criminal intention or knowledge, in the doing of a lawful act, in a lawful manner, by lawful means, and with proper care and caution, अब यहाँ पे न, illustration based question बनते हैं, और उसमें कई बार समस्या होती, इसलिए मैं एक तो illustration based question आपके साथ, यहाँ डिस्कस करूँगा, इस particular provision के साथ, एक तो देखी, illustration नीचे ही दिया हुआ, उसको देख लेते हैं, A is at work with a hatchet, the head flies off and kills a man who is standing by, here if there was no want of proper caution on the part of A, his act is excusable and not an offense, सब एक वक्ती एक hatchet लेके लगड़ी काट रहा है कहीं पे, और जगे सुंसान है normally, और उसकी तरफ से सारी due care और caution लिया गया है, कोई negligence नहीं है उस वक्ती के पार्ट पे, और जब वो लकड़ी काट रहा है उसका जो hatchet, जो कुराड़ी का आगे वाला iron वाला portion होता है, वो निकलता है किसी वक्ती को लग जाता है और injury हो जाती है, तो this person will get the difference, under 80 because that is accident, so accidentally कोई चीज हुई है तो he'll get difference, अब लेकिन एक बात ये समझना है कि ये accident कब और कमें हुआ, that is very important, तो उसके लिए 80 कहता है, without any criminal intention or knowledge, in the doing of a lawful act, in a lawful manner, by lawful means, and with proper care and caution, ये जो illustration ने इसी को थोड़ा सा change कर दिया जाए, अगर एक वेक्ती एक public park में, जहां असपास बच्चे खेल रहे हैं, वहाँ वो एक कुलाडी लेके पेड़ काट रहा है, और यहाँ पे उसका hatchet निकल के किसी बच्चे को लग जाता है, तब क्या 80 का defense मिलेगा, so the answer is no, क्योंकि यहाँ proper care and caution नहीं है, आपको वो काम करना था, तो आपको वहाँ से बच्चों को हटाना चाहिए था, that would have been the due care in the present situation, तो वहाँ आपको शायद 80 का defense ना मिले, एक चीज तो यह, एक aspect तो यह, अब इधर पे एक जो भयाना question आता है, जो थोड़ा सा परेशान करता है, वो समझे ए, एक चोर है, एक pickpocketer है, जो की bus में जेब कत्रा है, जो bus में चड़ता है और लोगों की जेब काटता है, और यह उसका usual profession है, उसका जीवा नियापन इसी से चलता है, वो एक दिन एक bus में चड़ता है, और वो irregular activity की कि किसी के भी जेब में हाट डाला, वालेट निकाल लिया या मुबाइल निकाल लिया, अब एक दिन यह एक व्यक्ति के पीछे खड़ा और वो पॉकेट में हाट डालता है, same intention से चोरी करने के, जैसे वो पॉकेट में हाट डालता है, उसके पॉकेट में एक बंदुक थी, जो की loaded थी, यह जैसे हाट डालता हाट बढ़ा हाट में इससे वो ट्रगर दब जाता है, और ट्रगर दब जाता है, यह किसके पॉकेट में है, उसी व्यक्ति के, जिसके जेब में इसने हाट डाला है चोरी करने के लिए, ट्रगर दब जाता है और उस वक्ति की डेथ हो जाती है अब आप बताईए क्या इस चोर को यह जो थीफ है क्या इसको एक्सिडेंट का डिफेंस मिलेगा section 80 में यह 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 इसी कि तन्वीर क्याना है नहीं मिलेगा बाकिशन आ है शुरती का भी क्याना नहीं मिलेगा ओं सब्सक्राइब इसके लिए थोड़ा सा, दो मिनिट ध्यान से मेरी बात सुनिएंगा, कुछ, थोड़ा सा कव souhaFrा रहा हूं मैं, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएंगा, कृती का कहना है, इकसिडेन्ट है, निकी का भी कहना है, ये से सुनिएगा, चमया, देखते हैं, वो और जो consequence produced हुआ है, इसके बीच में proper nexus होना चाहिए, तभी ये applicable है lawful act वाला, अकर वो entirely, जो act आप कर रहे थे, वो entirely different है, from the consequence produced, वहाँ ये applicable नहीं होगा, कि ये act lawful था या नहीं था, वहाँ ये applicable नहीं होगा, कि ये act lawful था या नहीं, जहाँ इन दोनों का correlation नहीं है, कोई connection नहीं है, altogether different consequence produced हो गया, एक और example से समझी रहे, case है, उसको भी note down कर लीजिए जरा, उस case का नाम भी, तो फिर मैं उसकी कहानी भी आपको बता देता हूँ, the name of the case is Jogeshwar versus Emperor, case का नाम लिखिये Jogeshwar versus Emperor 1923, इस case में basically होता यह है कि दो लोग लड़ रहे होते हैं आपस में, दो लोग लड़ रहे होते हैं, उनमें से एक की wife, एक छोटा बच्चा उसके हाथ में होता है, उसके गोद में छोटा बच्चा होता है, अप क्योंकि वो दोनों विक्ति लड़ रहे थे, यह जो wife है उनमें से एक की वो interrupt करने आती है, बीच में रोकने आती है, तो जो दूसरा विक्ति है, जिसकी wife है वो तो मारेगा नहीं, जो दूसरा विक्ति है वो उस woman को एक पंच मारता है, उसकी तरफ aim करता है, पंच मारने की कोशिश करता है, लेकि को गलती से लग गई, वो तो woman को मार रहा था, तो यहां पर accident का defense नहीं मिलेगा, because he was not doing a lawful act, वो जो पंच मार रहा था, that wasn't a lawful act, और उसमें गलती से लगा है, यहां यह provision का जो part लिखा है, that it wasn't a lawful act, यह applicable है, लेकिन इस case में वो applicable नहीं है, यहां जो pickpocketer है, उसको मिलेग defense, इसके लिए Lord Macaulay, जब IPC draft कर रहे थे, उन्होंने expressly यह illustration quote किया था, कि एक वो सारे चोर, जो pickpocketing करते हैं normally, और जेव में हाट डलके, जो सामान मिलता है, लेके निकल लेते हैं, उनको आप एक reasonable punishment देते हैं, कम punishment का काफी, अब यह चोर, वो भी same intention, same mensoryah से गया है, सब इतनी tragedy हो गए कि उस pocket में बंदुक थी, क्या इस वज़े से उसको all together, आप culpable homicide murder या death के लिए libel कर देंगे, so उस पे, कहना था यहां, कि यह सही नहीं है, यह जब IPC draft हो रहा था, तभी यह बात Lord Macaulay ने कही थी, कि यह सही नहीं हो, यहां पे भी excellent defense मिलेगा, वो बात ठीक ह कि यहां लिखा है कि lawful act होना चाहिए, but वो lawful act, उस act के लिए, जिसका consequence के साथ कुछ connection हो, जैसे पिछले में था, कि वो जो act कर रहा था, पंच मारने का, और women को ना लगके, वो बच्चे को लगए, so the act and the consequence was closely connected there, कि आप पंच मार रहे था, इसकी जगे उसको लग गया, lawful or not, लेकिन यहां, जहां वो बंदा चोरी करने गया है, pocket मारने गया है, वहाँ जान चली जाए, so जो act वो कर रहा था, pocket मारने का, और consequence जो हुआ है, death, it is not at all connected, इसलिए इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कि उसका जो act था, वो lawful नहीं था, जैसे ऐसे और भी example से, क कोई unlicensed gun लेके जाता है, कहीं पर शिकार करने, और वो यह assume करता है कि कोई जानवर है, और unlicensed gun से गोली मारता है, लेकिन लग जाता है, जब जब लगता है, तो समझना आता है, वो कोई व्यक्ती था, यहां पर भी बंदा libel, death के लिए नहीं होगा, ठीकि, वो unlicensed gun यूज कर रहा, उसके लिए libel हो जाएगा, अब आप यह नहीं बोलेंगे कि यह तो सब unlawful act था, तो कि जो act वो कर रहा है, और उसका जो probable consequence है, there is difference इन चीज़ों को काफी detail में discuss किया गया है, तो pick pocketing वाला तो आप बिलकुल clearly रखिएगा ध्यान, कि यहां पर difference मिलेगा, छीक, इसक accident में तो यह case है, जोगेश्वर versus emperor, यह बात जान रखिएगा कि आपका negligence नहीं होना चाहिए, अगर आप negligent है, तो फिर आपको accident का defense नहीं मिलेगा, इसमें एक case है, R versus Walker, यह भी आप नुटंग कर सकते है, accident में, R versus Walker, R versus Walker, 1824 का case है, 1824, और यह जो 1824 का case है, इसमें होता यह है, कि एक व्यक्ती, horses लेके जा रहा था, एक काट लेके जा रहा था, गोड़े वाली, गोड़े गाड़ी, और उसमें जो होता है, ना, horses को control करने के लिए, वो जो रसियां होती है, ना, leather की, जिससे horse को control करते, वो ही नी थी, इसके पास, और ऐसे यह काट लेके जा रहा था, और एक्दम से उसके घोड़े बेकाबू हुए, लोगों पर चल गए, विल्यू कॉल एक्चिएंट, तांसर इस नो, विकज़ देर वोस लाक ओफ प्रॉपर केर फ्रॉम यॉर साइट, आपको बांध के चलना चाहिए, ताकि आप जब ऐसी स्थितियाए कंट्रोल कर पाएं, आपके पास वही नहीं था, तो इन दाट केस, और एक केस और करते हैं, उननेश सो पचास का केस है, गलती से एक ड्रेसलिंग करते समय, एक फ्रेंट ऐसे किरता है कि वह किसी पथर के उपर उसका सिर लग जाता है, उसकी डेथ हो जाती है, तो दाट वस कंसिदर तो बी एक्चिएंट, तो इसके बाद आईए, एक्षिन पर इसके बाद अदर हाम, अब यहां आपको ये भी समझना पड़ेगा कि इस प्रोविजन में, कहा ये जा रहा है कि एक हाम को प्रेविंट करने के लिए आप दूसरा हाम कर सकते हैं, एक हाम को प्रेविंट करने के लिए आप दूसरा हाम कर सकते हैं, आपको नॉलेज है कि इसके भी हाम ह इतना आप बात समझते हैं देख ये provision पे आईए nothing is an offense merely by reason of its being done with the knowledge that it is likely to cause harm if it be done without any criminal intention to cause harm and in good faith for the purpose of preventing or avoiding other harm to person or property यहां कहीं यह नहीं लिखा है कि आप बड़े harm को prevent करने के लिए छोटा harm कर सकते हैं तो लिखा एक harm को prevent करने के लिए दूसरा illustration इसमें जो दिया है उसी को मैं आपको यहां बता देता हूं जैसे माली जी एक यह ship है यह इस direction में जा रहा है and there is an iceberg सामने और इसमें लगभग 500 लोग हैं इस ship के अंदर जो कि travel कर रहे हैं इसमें इस captain की कोई गलती नहीं है जो इस situation में यह फसे हैं अब इसके पास कुछी choices हैं अगर यह सीधे जाता है तो यह ship इस iceberg से टकराएगा और पूरी संभावना की ship डूब जाएगा और यह पास्तों लोग मर जाएंगे इसके अलावा इसके पास दो option है या तो इस ship को वो इस direction में turn कर दे लेकिन अगर वो इस direction में turn करेगा तो there is a boat जिसमें कुछ 30 लोग सवार है और जब वो शिप को इस direction में turn करेगा तो यह boat उसके ऊपर चड़ेगा और यह boat डूबने की संबावना है तीस लोगों के मरने की संबावना है दूसरे option उसके पास यह कि वो इधर टर्न कर ले इधर टर्न करेगा तो इधर पे भी एक boat है और इसमें कुछ 5 लोग सवार है और यह boat डूबेगी अगर वो इधर टर्न करता है सीधे जाएगा तो 500 मरेंगे अब आब बता आप अगर यही सब दिमाग लगाते रहेंगे तो 48 दिन कहां जाएंगे पता नहीं चलेगा ऐसे ही आपके सल दर सल निकल चुका होगा पहले परेशन इंस्टेड आफ पानिकिंग मैं तो जिस दिन चालू किया था क्राश को उसी दिन बूला था कि बारा को फेपर होने के ब पढ़ना पड़ेगा और जैसा मैंने आपको कहा बिट्विन 25 तु 30 वी लाइंड दिस ट्राश को इसमें सारे सब्जेक्ट आपके नौई सब्जेक्ट आते हैं वेटा प्री निकालना अभी मिंस थोड़ी निकालना नौई सब्जेक्ट ने लॉक है और साथ में जी किया त चोटी बोट इस वाली बोट पे चाड़ा दे आप यह कह रहे हैं लेकिन यह बात आप इंटर्प्रेट कहां से कर रहे हैं इस सेक्शन में यह कहां से आप ला रहे हैं क्षुप देड कुझा इस में रिकार क्या है कि अगर आप इस को बचा सकते हैं इस इसको बचा सकते हैं तो बचाइए भले इसकी रिस्क लिए जी जगत और इसिसकेद इसनेश को यह तो इतु आप सब जानते भी होंगे इस केसि के बारे में और विर इदली एनस टीफिंज और वर्सिस arat्ली ऐंट में स्टीफिंज एंटी इसमें when that एध लोग और उत कहित सब्स羞ें के लिए न दिए लिए जाते हैं समंदर में और यह स्टों में कहीं भटक जाते हैं समझ मैं नहीं आता कहां पहुंच गए और इन लिमिटेड फूड और वाटर ये पीने का पानी और खाना लिमिटेड लेके गए थे अब ये एक स्टॉम में भटक जाते हैं और इने दूर दूर तक कहीं पर किनारा दिखता नहीं कि जमीन किदर है पानी लिखेरा पता नहीं कि पहुंचेंगे तीनों के हालती है खराब होने लगती है थोड़ी थोड़ी एक इन में फोड़ हमें तोड़ा व 10 में इन नहीं प्जाइब होता है और उसकी ही होती है वो 16-18 साल का बच्चा है उसकी हालत जादा कराब हो लिए बाकी के दोनों डेड़ी और स्टीफिन मिलके ये डिसाइड करते हैं कि अपने असा करते हैं इसको मार देंगे और इसी को खा लिए जाएगे इसी का मैस का कि अपन जिन्दा रहें जब तक रह सकते हैं इस प पर किस चला and they were not given the defense of necessity necessity का defense इनको नहीं मिला पारण क्या है यहां पे लिखा है criminal intent missing होना चाहिए और यहां criminal intent missing नहीं है criminal intent है यहां पे क्योंकि आप self-preservation में किसी की जान नहीं ले सकते हैं वो आप तभी ले सकते हैं जब सामने वाला aggressor हो aggressor हो मतलब उसकी वज़े से आपकी जान को खतरा हो अभी private defense आपन पढ़ेंगे उसमें आप यह काम कर सकते हैं private defense में कि किसी वक्ती की वज़े से आपकी जान को खतरा है तो आप उसकी जान ले लीजिए यह तो valid है लेकिन सिर्फ आप अपनी जान बचाने के लिए किसी innocent को आपके निए कि अपका आपके अपके टुछ सुनेंग आपके लिए लुग कि इसमेंग आप तर इसमेंगे अच्छल जान आप कि यहां पर लेकिन यहां पर 2500 यह तो ने डिया जाय जाएगा इस और दुट आपाज और आध सो नाग्ड्स ब इसमार्सिई के सो आपके अग अब जो 90 में जो 89 में जो 81 में जो ससेटी लिखा है यह 36 के लिए बदल तो नहीं जाएगा IPC भारत पे जैसा ही अप्लिकेबल है मद्यप्रदेश का पेपर भी तो भी आर वर्सिस डेडली एंस्टीफन निसेसेटी का ही किस रहेगा तो भी उत्तरप्रदेश का दोगे तो भी तो आई पीसी पढ़ लगते हैं जिस स्टेट में वहाँ सवाल बनेगा इसके बाद देखिए नेक्स एटी टू इस अलसो वेरी अलसों है डोली इन के पैक्स डोली इन के पैक्स यह जो प्रिंसेपाँ यह किस पर बेज़गे का बच्चा मेंस्रीय फ़ाम भी नहीं कर सकता वह हालत में है कि उसका माइद इंडी हो पाए इसी लिए आपसलियू डिफेंस दिया गया है एक्टी तेस सेक्शन इस वेरी इम के बच्चे की बात करता है 83 जो है वो 7 से 12 के बच्चे की बच्चे की बात करता है लेकिन 83 कहता है कि यह जो 7 से 12 के बीच का बच्चा है हम यह देखेंगे कि की वोजन्त मिच्चर अफ टो अंडरस्टांड इंडाट के सीच बात के बच्चे में मिच्चर चेक करनी पड़ेगी और वो इस लिए वो यह समझने की हालत में नहीं है कि वो वेक्ति जो आक्त कर रहा है वो contrary to law है या opposed to law है because of unsoundness of mind चेक that is 84 कि कोई वेक्ति अगर unsound mind का है उस unsoundness की वज़े से वो यह नहीं समझ पा रहा है कि वो जो काम कर रहा है that is contrary to law अब 84 में दो तीन question आपके बनते हैं ध्यान रखिएगा सबसे पहले तो यह जो 84 प्रोवेजन है किस के में लेट डाउन प्रिंसिपल के बेस पर है तो बता दीजे ज़रा 84 बहुत ही कॉमन है यह केस 84 किसके बेसिस पर है हाँ भाई इसके बेसिस पर लेट डाउन प्रिंसिपल है करेक्ट में लेट डाउन प्रिंसिपल है पूरा 84 है ना यह जो डैनियल में लेटन साब थे इनको एक बिमारी थी और उसके तहत इन्हें ऐसा लगता था कि जो देश के प्रदान मंत्री हैं उनु ने इनको भरी उन्जरी पहुंचाई है तो एक दिन हम आपके निपताने पहुंच जाते हैं और पहुंच जाते हने ने वहाँ पहुंच थे जेओ सब्स्कazao को ब्लति की स्पाइद संब्स चेर अजया में लेटेजाये ऐ कडिग्स का Isletsis अघ इत्या बात्ती कि इंसेनिटी की एक होती है आपकी मेंटल इंसेनिटी और एक होती है आपकी लीगल इंसेनिटी मेंटल मतलब क्योंकि आप बीमार है इसलिए आप कुछ भी समझने सोचने समझने की शम्ता नहीं है आप चीजों को समझ नहीं पाते हैं that is mental इंसेनिटी और दूसरी होती है लीगल इंसेनिटी लीगल इंसेनिटी मतलब आप किसी आपको करते समय ये नहीं समझ पा रहे हैं that whatever you are doing is contrary to law और prohibited by law or it is against law आप ये नहीं समझ पा रहे हैं आप सवाल पूछा जाता है कि 84 किसमें डील करता है mental इंसेनिटी में या फिर लीगल इ of mind because of some mental disease क्योंकि clearly 84 में लिखा है the reason should be unsoundness of mind and because of this unsoundness of mind you are incapable to understand the nature of your act or you are incapable to understand that whatever you are doing is against law or contrary to law. तो जो आपकी ये समझ ये जो आपके अंदर समझ नहीं है कि मैं जो कर रहा हूँ ये कानून के खिलाफ काम कर रहा हूँ या ये मैं कोई offense कर रहा हूँ इसको अपन के इतने ही legal insanity तो 84 में legal insanity cause किसके कारण होती है mental के कारण but defense आपको क्यों दिया जा रहा है because of this legal insanity होना जरूर ये भी प्रूफ करना पड़ेगा कि आपने जो act किया आपको ये समझ नहीं थी कि ये contrary to law है अगर आप ये प्रूफ नहीं कर पाए तो 84 का defense नहीं मिलेगा so it deals with legal insanity ये ध्यान रखियेगा mental मतलब कि आप कुछ भी समझनी की हालत में नहीं है कोई बिमारी से ग्रस्त है किसी mental disease से ग्रस्त है और उस mental disease के कारण जब आपने कैसा act किया which is an offense आप ये समझनी की हालत में नहीं थे कि आप जो कर रहे हैं that is contrary to law so legal insanity is required to get the defense of 84 ये ध्यान रखियेगा ये बहुत ज़रूरी है इसके बेना defense नहीं मिलेगा और जैसा case मैंने आपको बताई दिया magnoton इसमें है बहुत important है magnoton इस तो इन सारे provision में काफी सारे है अपन जो एक तम significant है उस पर बात कर रहे हैं इसके बात देखिए next act of intoxicated person 85 और 86 डील करते हैं intoxicated person में लेकिन दोनों में बहुत difference है थोड़ा से समझ लेना 85 क्या है 86 क्या है है तो general exception chapter में defense है लेकिन defense actually सिरफ ये है 86 is not a defense अभी समझाऊँगा वो है क्या पहले 85 देखिए जैसे 84 में देखा आपने की unsignness के कारण आप ये नहीं समझ पाते हैं कि आप जो कर रहे हैं that is contrary to law 85 में आप आपकी ये समझ खतम हो जाती है because of intoxication क्योंकि आप intoxicated है किसी substance से so 85 देखिए act of a person incapable of judgment by reason of intoxication caused against him is will और ये जो intoxication है ये कैसा होना चाहिए against your will या without your consent आपको पता नहीं चला और आपको intoxicate कर दिया गया या आपकी मर्जी के खिलाफ आपको intoxicate किया गया in that case because of that intoxication अगर आप ये nature of your act नहीं समझ पा रहे हैं तो आपको defense मिलेगा 85 का ये तो simple चीज है इसमें कोई बहुत वैसा नहीं है कुछ ऐसा समझने लायक कोई बहुत बड़ा concept नहीं है इसमें लेकिन 86 है काफी समझने वाली चीज़ 85 में ये ध्यान दखिएगा कि 85 deals with involuntary intoxication अगर आपका जो intoxication है वो involuntary है आपको जो intoxicate किया गया involuntary कब होता है against the will और without knowledge तो वो involuntary intoxication है अगर आपने जानते हुए voluntarily intoxicate किया है खुद को तो आपको कोई defense नहीं मिलेगा ये बात लिखी है 86 में अच्छा ऐसा करना जरूरी क्यों है 86 यहां लिखना जरूरी क्यों था 86 कोई defense नहीं है देखिए defense तो आपको 85 ने दे दिया कि अगर आप involuntary intoxicate हुए है और फिर अगर आपको offense commit करेंगे तो आपको exception मिल जाएगा 85 का अब मैं आपसे कह रहा हूँ कि एक ऐसा वेक्ति है जो voluntarily खुद को intoxicate कर लेता है तो फिर जाके कोई offense commit करता है तो 85 ने तो कहा कि ऐसे वेक्ति को defense हम नहीं देंगे defense हम किसको दे रहा है 85 करें defense किसको दे रहा है जो involuntary intoxicate है अब जिस वेक्ति ने voluntarily खुद को intoxicate किया और फिर जाके वो एक offense commit करता है माल लिजे अगर 86 IPC में नहीं होता अभी अपन ये assume करते हैं कि 86 IPC में नहीं है अब माल लिजे मैं खुद को बहुत जादा intoxicate करता हूँ एक limit से उपर माल लिजे मैं liquor गर consume करता हूँ जिससे अपने senses में नहीं रख था हूँ औप फिर मैं जाके एक offense commit करता हुद मैं इस level का intoxication मैंने कर लिया है कि मुझे कुछ समझ में नहीं आरह क्या चल रहे है और ऐसम में कोई offense करता हूँ मुझे समझ में कर क्या रहा हूं किस लेवल का intoxication है ऐसे substance intoxicate कि है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा हूं और उसमें कोई offense commit कर देता हूं अब आप बताईए मैं कोई act करता हूं जब मैं कोई ऐसा act करूंगा लेकिन हमने देखा IPC में कि offense में guilty mind और act serious दोनों जरूरी है guilty mind में या तो intention होगा या तो knowledge होगा या तो reason to belief होगा इसाब आपने पड़ा है मान लीजे मैं किसी वक्ति की जान ले लेता हूं अब मैंने जब किसी वक्ति की जान ली है उस state में तो ना तो मेरा intention था जान लेने का ना मेरेको knowledge था knowledge भी नहीं है तो prosecution का भी ये proof कर पाएगा कि क्या कि मैंने murder के essential fulfill कर दी कर दी है बताइए जरा भाई मैं तो वैसी बच गया ना क्योंकि murder करने के लिए मेरा intention होना चाहिए वक्ति की जान लेना या मेरे पास knowledge होना चाहिए इस चीज़ का कि मैं जान ले रहा हूं बट मैंने त दिया तो ऐसे मैं तो मैं बच के निकल जाता ऐसे voluntary intoxication बच जाते अगर 86 नहीं होता क्योंकि उस offense का mental element establish ही नहीं हो पाता इसलिए 86 को incorporate करना जरूरी था अब जरा पढ़ी 86 कहता क्या है in cases where an act done is not an offense अभी आपने जो काम किया है वो offense नहीं है unless done with a particular knowledge or intent कोई भी एक offense नहीं है जब तक वो एक particular intention या knowledge के साथ किया जाए अगर ऐसा कोई act आपने commit किया है a person who does the act in a state of intoxication shall be liable to be dealt with as if he had the same knowledge as he would have had if he had not been intoxicated unless the thing which intoxicated him was administered to him without his knowledge or against his guilt लेकि 86 basically कहता ये है कि अगर मान लीजिये आपने voluntarily खुद को intoxicate किया है voluntary intoxication के case में ये माना जाएगा कि आपको ठीक वैसे ही knowledge था किसी भी act को commit करते हुए आपको ठीक वैसा ही knowledge था जैसा knowledge आपको होता अगर आप intoxicate नहीं होते तब ये एक presumption है 86 में कि क्योंकि आपने खुद को voluntarily intoxicate किया है इसलिए court ये presume करेगा कि आपने जब वो act particular commit किया है जो कि एक offense है हम ये मानेंगे कि आप उस समय intoxicated थे ही नहीं और आप intoxicate नहीं होते तो आपका क्या knowledge होता वो knowledge आप पे इंपोज कर दिया जाएगा तभी आपकी liability बनेंगी किसी offense में नहीं तो नहीं बनती नहीं तो आप तो ये बुल देते हैं कि साव में तो लाले जी नहीं है हम तो इस intoxication की स्टेज में तो इसलिए 86 एक प्रिजंशन कराता है तो आपने वाले नहीं नहीं प्रॉपर स्टेट केस के नाम लिख लिजिए इससे रिलेटेड बहुत इमपर्टन था करेक्ट शालेंनी केस का जो नाम आपने बताएई डिफीप वर्सव बीर्ट नैंटेनट्विंट इससे इमपर्टन दीपीप वर्सवS बीर्यर्ट 1920 this is important और same principle इंडिया में Supreme Court ने अडॉप किया था Basudev versus state of Pepsu Basudev versus state of Pepsu that was 1956 DPP versus beard में होता ही है कि एक watchman एक लड़की का rape कमिट करता है और उसको ड्रैग करके ले जाता है death भी कमिट कर देता है अब defense ये प्लीड करता है कि वो intoxicated था defense ये प्लीड करता है but conviction इस case में हुआ similar principle Basudev versus state of Pepsu में अडॉप किया जोड़का इपाद है इसके बारे ये case is important हैं दों इसमें और रखेगा इसके बाद हैं आजाते हैं और ये अप्तु सद्धर करते हैं एक हुआ 15 next section की तरफ, timing is 9 बड़ा, now it is 9, earlier it was 9.30, the classes were 9.30, IPC की, now it will be 9 o'clock, ताकि 9-11 आपने को 2 गंटे का समय में ले, मैंने कली ये चीज़ आपको बता दी थी, और बाकी jurisprudence की classes हैं, एक बजे, GS की classes हैं, तीन बजे, 87 देखिए, 87 is act not intended and not known to be likely to cause death or gravy assert done by consent, 87 को voluntary non-fit injuria भी कहा जाता है, आपने civil law में taught में concept पड़ा होगा, voluntary non-fit injuria, voluntary non-fit injuria क्या होता है कि जब गती में already consent दिया है, risk take up करने का या जो harm हो सकता particular act में उस harm को suffer करने की, तो फिर ऐसे case में कोई वक्ति अगर आपको हाम कास करता है, तो आप उसके against action नहीं ले पाएंगे, इस principle को कहते हैं, voluntary non-fit injuria, वैसे voluntary non-fit injuria, 87, 88, 89, तीनों में दिखता है, लेकिन दहाँ single option हाई, 87 वो फिर, 87 जनरली पूछा जाता है, बाकि अगर तीनों है, तीनों उसी पर based है, क्योंकि आपने consent दे दिया है, हाम take up करने का, वो consent कब और कितना दिया जा सकता, क्या है, वो देखिए जरा, so 81 जो है, यह कह रहा है कि death या grievous hurt छोड़के, 87 कहां applicable नहीं होगा, ध्यान रखना, death और grievous hurt, अगर यह आप cause कर रहे हैं, ऐसा कोई act कर रहे हैं, जिसमें आपको knowledge है, या आपका intention है, death cause करने का, या grievous hurt cause करने का, वहाँ तो साब 87 apply ही नहीं होगा, 87 apply वहाँ होगा, जहां grievous hurt है, death का knowledge नहीं है, कोई और harm का knowledge है, वो आप कर रहे हैं, और जिस व्यक्ति को आप वो harm कर रहे हैं, उसने कि देख लो, हमें कुछ होता नहीं है, मैं लगा दिता हूँ, एक तवियत से चिपका दिता हूँ, आपको बढ़िया, अब आप कहते हैं, कि आपके against some criminal complaint करेंगे, तो क्या मैं liable होगा, hurt के लिए the answer is no, I'll get the defense of 87, तो कि भाई, आपने harm cause करने को का था मुझे, आपने consent दिया था, तो I'll get the defense of 87, लेकिन अगर ग्रीविया सर्ट या, death cause करने को आप कहते हैं, और फिर मैं करता हूँ, आपके consent से, तब 87 का defense नहीं मिलेगा, फिर 88 देखिए, act not intended to cause death, done by consent in good faith for person's benefit, so 88 भी similar है, यहाँ पे दिया है कि बस आपका intention death cause करने का नहीं होना चाहिए, आप व्यक्ति के consent से काम करिए, और good faith में उसके benefit के लिए, देखिए, 88 में समझना, 88 कहता है, बस आपका intention नहीं होना चाहिए, death cause करने का, बाकि आप कोई भी risk ले सकते हैं, अगर आप वो काम किसी वक्ति के benefit के लिए कर रहे हैं, good faith में कर रहे हैं, और इस वक्ति नहीं करने का consent आपको दे दिया है, आप कोई भी risk ले सकते हैं, लेकिन वो क्यों होनी चाहिए, good faith में होनी चाहिए, और उस person के benefit के लिए होनी चाहिए जैसे माल ली जी एक पेशंट है जिसके ऊपर एक रिस्की सर्जरी परफॉर्म होनी है अदर्वाइस वो ऐसे भी मर रहा है लेकिन एक अपरेशन है जिसके शायद वो बच सकता है एक सर्जरी से अब वो डॉक्टर जो है सर्जें जो है वो कंसेंट ले लेता है कि मरने की भी रिस्क है इसमें नौलेज है हमें कि शायद इंटेंशन नहीं है डिट कोस करने का सीधा आप कसी को जहर देदें यह नहीं चलेगा एट अगर नौलेज भी है तो भी चलेगा कि डेथ हो सकती है लेकिन इट शुट बी फॉर दी बेनेफिट ऑफ दी परसन और इट शुट बी डन इन गुड़ फेथ विदी कंसेंट अब दी परसन तो अगर वो डॉक्टर वो सर्जरी को परफॉर्म करता और बाई चांस उस अब उसका पॉसन पूरी बॉडी में फैल रहे है डॉक्टर इन गुड़ फेथ आपके बेनेफिट के लिए पर कटना पड़ेगा नहीं तो पूरा निपड़ जाओगे और फिर वो आपका कंसेंट लेके आपका पैर काट देता है तो दाट एक्ट इस जन पर दी बेनेफि अब आपके बेनेफिट बेनेफिट नहीं माना जाएगा पैसे वाला मॉनेटरी अब आप आपकी डीफिट जाए जा चाई कि बेंट बेनेफिट तो हो सकता है वह बट वह मॉनेटरी बेनेफिट है तो इसके बाद 89 देखिये आट और गटनल गुड़ और benefit of child or insane person by or by consent of guardian 88 के जैसा ही है 89 the only difference is 88 में उस व्यक्ति का consent आप obtain करते हैं जिसको आप harm cause करने वाले है 89 applies to children below the age of 12 years और person of unsound mind so 89 जो है यह दो लोगों पर apply होता है 12 साल से कम के बच्चे या फिर person of unsound mind इन दोनों पर applicable है तो कि उनका consent valid consent नहीं है इसलिए 89 क्या क्याता है कि अगर किसी 12 साल तक के बच्चे और person of unsound mind के benefit के लिए कोई काम करना है तो उनके guardian का consent ले सकते हैं या उनके guardian खुद उनके benefit के लिए कोई risk ले सकते हैं वाली उन्हें पता है कि इसमें risk है लेकिन अगर वो चाइल्ड के benefit के लिए है person of unsound mind के benefit के लिए तो रिस्क ली जा सकती है यहां भी death cause करने का intention नहीं होना चाहिए और भी scale दिया हुआ है थोड़ा कि क्या-क्या इसकी है तो वह प्रोवाइशों में है बहुत important नहीं है एक बार read करोगे यह अंडर्स्टाइंड section number द्यान रखेगा किस चीज में deal करता है इसके बाद देखिए 90 consent known to be given under fear of misconception this is very very important 90 actually consent बताता है कि कब consent valid consent नहीं होगा बड़ा ही negative connotation है 90 में अगर आप देखें तो section 90 बता तो रहा है consent को लेकिन वो define नहीं कर रहा है as such consent वो बस यह बता रहा है कि कब consent valid consent नहीं होगा और 90 पोरे IPC के लिए consent बता रहा है यह ध्यान रखिएगा तो कि 90 में देखे clearly लिखा है a consent is not such a consent as it intended by any section of this code इस पोरे IPC में जहां भी consent word है it must comply with provision 90 अगर 90 के against है 90 से contrary तो valid consent नहीं माना जाएगा सबसे पहले consent अगर fear of injury में दिया है तो वो valid consent नहीं है फिर लिखा है और under a misconception of fact तो पहला होगे अगर fear of injury में दिया है तो वो valid consent नहीं है फिर लिखा है misconception of fact misconception of fact में दिया हुआ consent भी valid consent नहीं है इसके बाद है and if the person doing the act knows or has reason to believe that the consent was given in consequence of such fear or misconception और जिस वक्ती ना consent obtain किया है उसको पता है कि जो consent दे रहा है वो या तो fear of injury में दे रहा है consent अपना या फिर वो किसी misconception में दे रहा है misconception of fact दोनों में दिया हुआ consent valid consent नहीं है चाहे वो fear of injury में दिया हुआ misconception अब आप इससे देखेंगे जो rape का offense या दूसरे जो sexual offenses है वहां consent बड़ा matter करता है और वहां भी consent को अगर आपको interpret करना है तो you should take help of section 90 आपने देखा होगा ये वाला एक चीज़ की marriage के false pretext पे अगर कोई male एक female के साथ sexual intercourse करता है बाद में वो female rape के charges वक्ती पे लगाती है इसा क्यों होता है जबकि उस समय तो consent उसने दिया है क्योंकि उस महिला में consent जो दिया आप male person को वो इस भरोसे पे दिया कि he is going to marry her ये consent किस चीज़ पर कॉस्ट किस चीज़ से कॉस्ट था misconception of fact ये कब होगा जब उस male person है उसका कोई intention शादी करने का था ही नहीं उस महिला से उसका intention सरफ sexual intercourse करने का था और इस intention के साथ उसने promise किया एक female से कि वो उससे शादी करेगा और इस ground पर she agrees to have sexual intercourse with that person अब उसके बाद sexual intercourse होने के बाद ये शादी करने से मना कर देता है इसको तो कभी शादी करनी ही नहीं थी ऐसे में जब महिला रेप के charges लगाती है it is considered as rape क्यों consider करते है क्योंकि आप वहाँ पर consent तो है बट वह valid consent नहीं है as per IPC क्योंकि IPC के एसाब से consent valid तब होगा जब वो किसी misconception of fact से caused ना हो और यहाँ पर woman ने जो consent दिया है it is caused by misconception of fact इसके लिए कि इसका नाम लिख लिजिए बहुत important है कि ये जो consent है misconception से caused है अगर marriage के false promise पे दिया गया है consent तो कि इसका नाम लिखिए प्रदीप कुमार वर्मा वर्से स्टेट अफ बिहार दो हजार साथ इसमें और भी केसे हैं जैसे करेट शुती ने बताया उदे वर्से स्टेट अफ करनाट का बट बिटा उदे वस डिफरेंट वहां ये उल्टा हेल्ड किया गया उसमें देगे प्रदीप कुमार वर्मा वर्से स्टेट अफ बिहार इस फाइन 2007 इसमें ये बोला कि अगर किस किया है शादी का और उसका इंटेंशन था शादी करने का और इस प्रॉमिस के बेसेस पे देहार सेक्शुल इंटर कोर्स लेकिन बाद में कुछ ऐसी सरकम्स्टांस बन गए हैं कि सामिली प्रश्वार या सोशल उसके कारण शादी नहीं कर पाया हुए तो हर केस में रिप कि जब उसने प्रॉमिस किया था तब उसका स्टेट आफ माइन क्या था तब ही मिस्कंसेप्शन ऑफ प्रैक्ट माला जाएगा अधर्वाइस नहीं इस कंटेक्स्ट में उदेवर से स्टेट आफ करनाट का है ठीक है एक बार पढ़िएगा उसको चलिए इसके बाद अपन आते हैं अगले प्रोविजन की तरफ that is 91 91 is exclusion of acts which are offenses independently of harm-caused इस प्रोविजन में आपको पहले एक डिस्क्लेमर देदू कि अगर आपके समझ में ना है तो भी it's absolutely fine क्योंकि जनरली पूछा नहीं जाता है इलस्ट्रेशन से ही बस question आता है फिर भी I'll try my best to explain it to you but मैं आपको पह the exception in section 87,88,89 अभी हमने जो exception पढ़े चाए वो 87 हो, चाए वो 88 हो, चाए वो 89 हो तीनों में हमने कहा कि अगर हमने व्यक्ती का consent ले लिया है तो हम harm-caused कर सकते हैं अगर व्यक्ती ने consent दे दिया है तो हम उसको harm-caused कर सकते हैं 90 कहता है कि भले ही आपने consent ले लिया है तब भी आपको difference नहीं मिलेगा, 87, 88, 89 का, 90 कहता है कि आपको, sorry, 91 कहता है कि आपको difference नहीं मिलेगा, कब नहीं मिलेगा, उसको पढ़ते हैं, अचा एक चीज मुझसे miss हो गई, 90 में दो चीज़े और है, मैंने आपको fear of injury और misconception तो समझा दिया, उसके बाद दो points और हैं, जो मैंने आपको पहली बता दिया था, 89 में, consent of insane person आप देखिए, 90 में है, और है consent of child, insane person का consent भी valid consent नहीं होगा, ये भी 90 कहता है, ये भी 90 कहता है, इसको भी mark कर लिजे, वो चीज़ अपन ने 89 में already discuss कर ली, इसलिए 89 में consent किसका चाहिए, ग शाली नहीं करना, 91 टिक से समझ नहीं आता है, मैं कोशिश करूँ, मैं बटा समझा नहीं कि, देखो, language पड़ो साथ में बेरोट कि तो समझ आएगा, the exceptions in section 87, 88 and 89 do not extend to acts which are offenses, इसको अंडरलाइन कर ले न, acts which are offenses independently of any harm, किन acts की बात कर रहा है, acts which are offenses independently of any harm, which they may cause or be intended to cause or be known to be likely to cause to the person giving the consent or on whose behalf the consent is given, अब एक बात समझना, हमने IPC में बहुत सारे acts को offense बना दिया है, किसी भी act को, हमने offense क्यों बनाया है, आक्ट को offense क्यों बनाया है, मैंने आपको पहली क्लास में crime के elements बताये थे, उसमें human being था, mensoria था, accusoria था और था injury, तो कोई भी act offense क्यों होता है, because it causes some harm, कोई भी act, offense क्यों बनाया गया है, उसको punishable क्यों किया गया है, because it causes some harm to the other person, और 87, 88, 89 में आप किसका consent obtain कर लेते हो, उसी व्यक्ति का consent obtain कर लेते हो, जिसको आप harm cause करने वाले हैं, उस व्यक्ति का consent आप obtain कर लेते हैं, इसलिए आपको exception दे दिया, 87, 88 और 89 में, कि आप वो offense नहीं माना जाए, क्योंकि आपने उसका consent दे लिया, 90 कह रहा है, इसलिए मैंने आपको जो portion underline कराया, उसको देखिए, acts which are offenses independently of any harm, अब IPC में ऐसा भी act है, जो act offense है, independently of the harm caused, मतलब ये act अपने आप में offense बना दिया गया है, जबकि उससे harm नहीं होता, जिस व्यक्ति के साथ वो act commit किया जा रहा है, उस व्यक्ति को उससे harm नहीं है, फिर भी वो act offense बनाया गया है, अगर ऐसा कोई offense है, तो उस case में 87, 88 और 89 का defense applicable नहीं होगा consent वाला, क्योंकि 87, 88, 89 का defense क्यों दिया जा रहा है, क्योंकि आप अपने act से जिस व्यक्ति को हाम करने वाले हैं, उसका consent अप्टेन कर लिया, बट ऐसा भी offense है, ऐसा भी act offense बनाया गया है, जो independently of its harm-caused offense है, भले उसमें harm उस व्यक्ति को काउज नहीं होता, फिर भी offense और ऐसा offense क्या है, इलस्ट्रेशन अब आप देखेंगे, समझ जाएंगे, causing miscarriage of a woman, pregnant woman को का अगर आप miscarriage cause कर रहे हैं, तो एक बात समझना, इसमें दो लोग involved हैं, the woman and the child, जब आप miscarriage cause कर रहे हैं, तो harm किसको cause कर रहे हैं, इस child को, death किसकी हो रही, child की, woman को नहीं हो रही, और consent किसका opt-in करते हैं, इसलिए 90 कहता है, कि ऐसे acts, जो independently, harm woman को को कोई cause नहीं करता, miscarriage, फिर भी उसे offense बनाया गया है, तो ऐसे offense के case में 87, 88 और 89 applicable नहीं होंगे, I hope that is clear, आया वाई, चाली नहीं कह रहे हैं, understood properly, all right, all right, all right, all right, all right, चाली, thank you so much, बहुत, डाउट होता मुझे इस पर कि मैं, मतब ये बात, connect हो पाईगी कि नहीं, चाली, all right, अब आप उसको समझेंगे, एक बार लांगज और पढ़ना, इल्लस्ट्रेशन, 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 92 देखिए, अब आपने बात कर ली कि आप consent ले लेते हैं, व्यक्ति का, आप व्यक्ति का consent लेते हैं, और फिर उसको harm cause करते हैं, इसलिए आ अब person के benefit के लिए good faith में अगर act कर रहे हैं, by obtaining his consent, तो वो offense नहीं माना जाएगा, अब माल लीजे, किसी व्यक्ति का बहाना कि accident हुआ है, उसको hospital लेके आया गया, और हालत बहुत नाजोख है, फिर भी doctor एक surgery perform करना चारा है, just to protect that person, उसकी help करने के लिए, लेकिन वो व्यक्ति कहता है, act done in good faith for benefit of a person without consent, आप बिना consent के भी benefit के लिए काम कर सकते हैं, good faith में, लेकिन circumstances ऐसी होनी चाहिए, कि वो व्यक्ति या तो capable नहीं है, consent देने के लिए, consent नहीं दे पा रहा हो, ऐसी circumstances होनी चाहिए, in that case you will get the defense of 92, बाकि proviso similar है, almost to 89, बहुत जादा important नहीं है, इसके बाद ये 93 की तरफ, 93 is communication made in good faith, no communication made in good faith is an offense by reason of any harm to the person to whom it is made, if it is made for the benefit of that person, देखें कोई भी communication आपने किसी वक्ती के benefit के लिए good faith में किया है, अब उस communication की वज़े से अगर उसको harm भी होता है, तब भी आपके कोई liability नहीं है, जैसा की illustration दिया है, a surgeon in good faith communicates to a patient his opinion that he cannot live, the patient dies in consequence of the shock, he has committed no offense, though he knew it to be likely that the communication might cause the patient's death, उसको पता था कि हो सकता है, देख हो जाए लेकान भाईया वो तो benefit के लिए जो बीमारी हो बताएगा ना सामने वाला, और उसमें अगर आपकी death हो गए, तो इसकी कोई liability नहीं बनेगी, शालिनी का कहना है, sir means 92 में implied consent है, जैसे accident के case में होगा, case में परानद कटा रहा, हाँ, बिल्कुल correct, implied consent की ही वो बात है, चलिए अब यह जो communication in good faith है, यह ध्यान रखिएगा, यह communication good faith में होना चाहिए, अगर यहाँ good faith नहीं है तो समस्या है भाई, और good faith आप जानते है, bonafide और good faith में difference है, due care और question होना चाहिए, इसलिए मैं आपको initially कहा था कि जब 52 पढ़ रहे थे तब ही कहा था कि good faith को bonafide से confuse मत होना, जैसे एक example से इस बाद को समझ लीजिए, 93 के कि मान लीजिए, आपके सर में headache होता है, आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर केता है साब आपका CT scan कराना पड़ेगा, आपका बेजे के अंदर camera डाल के देखेंगे, आपको कुछ कडबड तो नहीं है, वो मान लीजिए, और वो डॉक्टर negligently आपकी जो report है, वो किसी दूसरे के envelope में रख देता है, और किसी दूसरे patient की जो report है, वो आपके नाम के envelope में डाल देता है, अगले दिन जाब आप पहुंचते हैं, डॉक्टर साब के पास किसा बताइए क्या हुआ report देखके, वो आपसे आप का नाम पूछता है, आपके नाम का envelope निकालता है, उसमें से वो film निकालता है, जबकि वो है film किसी और की जो से गल्पी से रखा गई है, वो आपकी film देखके कहता है, कि आपको दवाओं की नहीं, दवाओं की जरूरत है, और आप भयाना क्विमारी से ग्रस्तना और नहीं है, डॉक्टर से यह, यह expected नहीं है, कि वो इस तरीक है, यह negligence है, इसके बाद देखिए, 94, act to which a person is compelled by threat, अगर किसी को डरा धंगा के कोई offense commit कराया गया है, तो भी व्यक्ति को difference मिलता है, इसकी conditions में आप को बता दू, कहां कहां यह defense नहीं मिलेगा, सबसे पहले ध्यान रखिए, पहले लिखा है 94 में, except murder and offenses against the state punishable with death, तो वाई साब murder के case में आपको 94 का defense नहीं मिलेगा, यह पहले ध्यान रखिए, और ऐसे offenses, state के against offenses जो punishable with death, जैसे waging war, वेजिंग war, state के against पनिशिबल with death है, तो उस case में आपको defense नहीं मिलेगा, 94 का, इसके अलावा, अगर आप कोई और offense commit करते हैं, और वो offense आपने commit किया है, in fear of instant death, ध्यान रखिए गा, 94 सिर्फ वहाँ applicable है, जहां आपको डराया गया है, fear देखे, instant death का, और फिर आपसे कोई offense commit कराया गया है, सिर्फ वहाँ आपके पास section 94 क defense available होगा, instant death का fear होना चाहिए, कोई और fear नहीं, जैसे मान लिजे, एक gangster है, वो आपसे कहता है कि चलो तुम इस घर में घुसो और चौरी करो, नहीं तो बहुत बटाई होगी तुमारी, और आप इस threat से अगर आप चौरी करेंगे, तो you won't get the defense of 94, the threat must be of instant death, अगर आपको 24 पहली चीज़ ये ध्यान रखिएगा, इसके अलाबा इसके explanation बहुत important है, सीधे-सीधे प्री में सवाल बनते है, explanation से, तो ये भी ध्यान रखिएगा कि अगर मान लिजे, आप आपने खुद से, अपने आप से अपने को ऐसी circumstances में put किया है, अपने आपको ऐसी circumstances में फसाया ह जहां आपको ये threat मिल सकता था, in that case also you won't get the defense, explanation में एक example दिया है, कि मान लिजे मैं खुद जाके gang of decoids join करता हूं, और जब मैंने उस gang को join कर ली, मैंने gang तो खुद जाके join कर ली, लेकिन मैं कोई offense commit कर नहीं रहा हूं, अब उस gang का एक member मेरे को threat देता है, instant death का और फिर मुझ से join की थी, मैंने वो circumstances खुद create करी, लेकिन उसमें ये भी है कि अगर मुझे gang join कराई गई है, by giving fear of instant death, मुझे बंदोग दिखाई गई थी, गोली मारने की धंकी दी गई थी, और फिर कहा गया था है कि चलो आप gang join करो, ऐसे circumstances मेरे में नहीं जाके रहा हूं, इसके प्रेट कर इंपोर्टेंट नहीं है, 93 उत्ता इंपोर्टेंट नहीं है, लेकिन क्योंकि जनरल एक्सेप्शन ऐसा चेप्टर है, जिससे आप multiple exams देखिए, कोई भी section पूछ लिया जाता है, इसलिए ये सब इंपोर्टेंट है, बाकी chapters में मैं सब नहीं पढ़ाऊंगा आपको, छुद बादूँगा section जो बिलकुल important नहीं है, 95 देखिए, आप पॉसिंग स्लाइट हाम, वाकी सिंपल है, एक चीज लिख लिख लिजे इसमें, दे मिनिमिस नॉन क्यूरिट लिख, एक लिदें मैक्सम है, दे मिनिमिस नॉन क्यूरिट लिख, करेक्ट हर्षा, तो दे मिनिमिस न नॉन्टो भी लिख़ी अंत वन्यो गहएं, पॉसिंत मुओने में लिखृटू, करेगा ऐसा कोई आप ने हरुख तो वो जनलेली कंसीडरीबल नहीं है, जो से मान लिभी ने कि तो यँ मेरा गेंस थेफ लगा देंगें अर्सलेय का इस्लाइड हाग इस लाइड था तो यह आपके जनरल exception का एक पार्ट यह जनरल exception का एक पार्ट इस 70 6295 अब एपन जा रहे हैं जनरल exception के एक separate पार्ट में इस वेरी वेरी इंपोर्टेंट जिसको आप जानते हैं प्राइवेट डिफेंस के नाव से नाव दिस वेरी इंपोर्टेंट प्राइवेट डिफेंस से स्टार्ट होता है हर सेक्शन इदर important है और काफी important है है section इदर चीक 96 simply एक बात कहता है things done in private defense nothing is an offense which is done in the exercise of private defense private defense में आप कुछ भी करेंगे वो offense नहीं होगा बताया नहीं कि private defense होता क्या है सब 96 यह कहता है कि आप private defense में कुछ भी करेंगे वो offense नहीं होगा 97 बतायेगा कि private defense कब होगा तो देकि 97 right of private defense of the body and of property 97 कहता है कि private defense दोनों cases में available है offense against body के against भी और offense against property अधर हो रहा है तो भी देखिया IPC में different chapters है जो offenses हैं उनको अलग-अलग category में डिवाइड किया गया है कुछ offenses होते है offenses against property कुछ offenses होते है offenses against body जैसे hurt grievous hurt murder culpable homicide wrongful restraint confinement यह सब body के against offenses है theft extortion cheating breach of trust is a property के against offenses है तोनों case में मिलता है private defense किस को मिलेगा तो 97 कहता है खुद की property को protect करने के लिए भी private defense मिलता है खुद की body को protect करने के लिए भी private defense मिलता है किसी दूसरे वेक्टी की body या property को protect करने के लिए भी private defense मिलता है जरूरी नहीं कि मेरे body पर attack होगा तभी मैं private defense use कर सकता हूँ मेरे सामने किसी दूसरे की body के against भी कोई offense commit किया जा रहा है तो वहाँ भी मेरे पास right of private defense है मैं उसको भी protect कर सकता हूँ और अगर ऐसे case में protect करता हूँ तो I won't be liable for that offense मेरे को private defense मिलेगा यह चीज जान लखिएगा अब एक सवाल है मेरा आपसे कि आप देखेंगे इसका जो first part लिखा है उसमें लिखा है कि आप आपको private defense मिलता है against any offense affecting the human body human body के against होने वाले किसी भी offense के case में आपको private defense मिलता है लेकिन जो second part है जो बात करता है offenses against property उसमें specific offenses हैं उसके बारे में प्रुप्रियेशन नहीं मिलेगा उसको आप चेक करेंगे तो आपको criminal misappropriation नहीं मिलेगा आपको breach of trust नहीं मिलेगा उदर पे उन cases में private defense की बात नहीं लिकिन 97 क्यों नहीं है in cases में private defense इसको आप मुझे कल बताईए चारे जबाब मैं एक बार में आपको नहीं दूँगा इसके बारे में सोचिएगा ओफेंस अगेंस प्रॉपर्टी पढ़िएगा ज़रा फिर इस बात को समझने की कुशिश करिएगा कि उन अब देखिए यह तो गए 97 इसके बाद आपन आते हैं 98 पर कि आपको प्राइवेट डिफेंस किसके अगेंस मिलता है और इसके अगेंस हो रहा हो या फिर फिर आता है 98 अब 98 आपको बताता है कि आपको उन आक्स में भी डिफेंस मिलेगा जो ओफेंस नहीं है लेकिन वो एक्स ओफेंस क्यों नहीं है क्योंकि वो general exception की category में आते हैं देखिए 98 राइट of private defense against the act of person of unsound mind etc when an act which would otherwise be a certain offense is not that offense by reason of the youth otherwise worked offense होता लेकिन अभी नहीं है क्यों नहीं है because of the youth youth बोले तो 7 साल तक का बच्चा 82 में जो पढ़ा ना कि 7 साल तक का बच्चा कुछ भी करेगा offense नहीं होगा अब मालनी जो एक 5 साल का बच्चा एक loaded gun लेके आपके पीछे दौड़ रहा आपको गोली मारने के लिए अगर वो गोली मार भी देगा तो क्या वो एक offense है? Dancer is no एक पागल आपके पीछे चाकू लेके दौड़ रहा है और वो आपको चाकू मार भी देगा तो क्या वो offense है? Dancer is no तो as per 97 तो आपको private defense नहीं मिलना चाहिए क्योंकि 97 कहता है कि आपको private defense तभी मिलेगा जब आपके against offense कमिट हो रहा हूँ बट ये दोनों लोग तो offense कमिट करने के लिए क्यों पेबली नहीं है उसे intoxicated person कर रहा है जो कि involuntarily intoxicated हो या उसे कोई 7 साल तक का बच्चा कर रहा है या उसे कोई 7 से 12 साल तक का बच्चा कर रहा है जिसके पास sufficient maturity नहीं है ऐसे acts में भी आपके पास right of private defense भोगा ये बात express करता है 98 कोई पागल आपके पीछे चाकू लेके दॉड रहा आप उसकी जान ले सकते हैं अपने private defense में भाले वो मार भी देता तो offense नहीं होता I hope that is clear So this is 98 इसके बाद देखिए 99 acts against which there is no right of private defense Now this is very very important 99 बहुत important है ये actually limit बताता है right of private defense की limit की कहा कहा applicable नहीं है इसका जो first paragraph है और second वो उतना important नहीं है first paragraph deals with कि अगर कोई officer है अगर कोई public servant है जो अपने official duty में कोई काम कर रहा है good faith में तो उसके against आपके पास right of private defense नहीं होगा second paragraph बताता है कि अगर public servant के order पे कोई दूसरा वेक्ती act कर रहा है वहाँ भी आपके पास private defense नहीं होगा लेकिन इसका जो third और fourth paragraph है यह बहुत ज़्यादा important है तो third देखिए there is no right of private defense in cases in which there is time to have recourse to the protection of the public authorities आपके पास उन cases में private defense नहीं होगा जहां आपके पास समय हो public authority का recourse लेने की public authority की help लेने का समय हो वहाँ पे private defense applicable नहीं होगा अगर आपके पास sufficient समय कि आप police के पास जा सकते है तो आपको खुद सिंगम बनने की जरुरत वहाँ पे नहीं है फंडा समझे private defense का जो jurisprudence है वो यह है कि private defense एक natural right की तरह आपको दिया गया है क्योंकि हर human being के पिछे एक police वाला लगवाना संभव नहीं है और भाई यह human instant है कि मेरी body के against कुछ भी होगा तो automatically I'll resist that मैं उसको रोकूंगा यह मेरा natural right है जिसको recognize करता है IPC की ठीक मैं अपनी property और अपनी body के against होने वाले offense इसको रोकूंगा इस principle पे based है यह लेकिन जहां आपके पास समय है यह उन cases के लिए जहां पास समय नहीं आपके पास समय authority के पास जाने का तो वो करो खुद hero नहीं बनना होदर last point देखिये extent of which the right may be exercised this is very very important the right of private defense in no case extends to the inflecting of more harm than it is necessary to inflict for the purpose of defense आप इपने आपको defend करने में उतना ही force लगाएंगे जतना defense के लिए जरूरी है right of private defense is not for retaliation retaliate करने के लिए नहीं है defend करने के लिए है जैसे मान लीज़े किसी वक्ती ने आपको एक ठपड लगा दिया ही बदले में आपने भी एक छिपका दिया तो आपने चो बदले में चिपका दिया है इस प्राइवे दिए सब्का लिए नो is no, that is retaliation, that's not protection, that's not defense, हाँ, कोई आपको थपड़ मार रहा है, आपने उसका हाथ पकड़ लिया, that is private defense, क्योंकि वो reasonable force है जो आपने अपलाय किया, अपने को protect करने के लिए, जब already एक किसी ने लगाई दी, आप क्या protect करो है, इस बात समझ रहे हैं, यह बहुत important है, दोनों बाते हैं, जहाँ authority के पास जाने का समय हो, वहाँ आपको नहीं करना है, और आखरी वाला कहता है, जितना जरूरी है force, उतना ही लगाना है, उससे जादा नहीं, जैसे माल लीजे कोई एक लाठी लेके आपको पिटने आ रहा है, आप बंदुक निकाल क लगोली मार देते हूं, that is not right of private defense, आपको private defense में यह right नहीं मिलता है, आपको proportionate force apply करना है, जितना danger है, उतना ही force आपको apply करना है, यह जरूर ध्यान रखिये, इसके बाद आईए section 100 पे, this is also important, when the right of private defense of the body extends to causing death, 100 बात करता है कि कब आप अपनी body को protect करने के लिए asylum की death cause कर सकते हैं, वो कौनसी circumstances हैं, जिसमें आपका right of private defense, इस extent तक जाता है, कि आप किसी वक्ती की जान भी ले सकते हैं private defense में, कब जब offense body के against हो रहा हो, तो body के against offense हो रहा हो, उसमें आप जान कब ले पाएंगे, यह 100 में दिया है, साथ situations हैं इसमें, दो इसमें technicality भी है, first clause में है, such an assault as may reasonably cause the apprehension that death will otherwise be the consequence, अगर आपके against ऐसा assault हो रहा है, जिसमें आपको apprehension है कि आपकी death हो सकती है, in that case आप भी सामने वाले की जान ले सकते हैं, कोई वक्ती चाकू लेकर attack कर रहा है, बिलकुल जान से मारी देगा, ऐसे में आप भी उसको मार सकते हैं, अपने को protect कर करने के लिए, but 100 is also subject to 99, ये ध्यान रखिएगा, ये बात clearly 100 में mention है, section 100 is also subject to 99, कहने का मतलब अब ये बोल दिया कि जहाँ death का apprehension हो वा जान ले लो, मतलब सीधे जान मतले लो, 99 तो अपलाए होगा, force उतना ही अपलाए करना है, जितना जरूरी है, causing death should be the last resort, I hope that is clear, second जहाँ apprehension हो, grievous hurt का, अगर आपको apprehension है, grievous hurt का, तो भी आप जान ले सकते हैं, but again, it is subject to 99, तीसरा है, assault with the intention of committing rape, अगर आपके ओपर कोई assault किया जा रहा है, जिसमें विक्ति का intention है, rape commit करने का, वहाँ भी आ, death cause कर सकते हैं, फोर्थ है, assault with the intention of gratifying unnatural lust, जो 377 के offences है, unnatural sexual intercourse, को ये क इसमें ये संभावना हो कि इसके बाद आप बच नहीं पाएंगे, इसके बाद आपको भागने का मौका नहीं मिलेगा, इस तरीके का wrongful confinement तो वहाँ भी आप जान ले सकते हैं, और 7thly वाला अलग से आइड हुआ है, 2013 में acid attack, अगर कोई acid attack कर रहा है और उसमें संभावना है grievous hurt होने की या death होने की, वहाँ पे भी आप जान ले सकते हैं वेक्ति, अब एक difference जो है, वो आप ज़रा देखिए, clause 1 और 2 में लिखा है apprehension, ऐसा assault जिसते reasonable apprehension cause हो, और third से लेके, आगे के जो clauses है, 3, 4, 5, इन में लिखा है, assault ऐसा होना चाहिए, जिसमें intention हो वेक्ति का, rape commit करन करने का, या unnatural lust gratify करने का, या kidnapping, या abduction करने का, you should also understand what is the difference between these two things, though अपन उसको अभी discuss नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अभी अपन pre-focus है, बस इतना ध्यान रखिए कि वो जो intention है, उसको proof करना मुश्किल है, मैं आपको पहले ही मैंसरियां पढ़ाया था कि intention is the highest degree, उसको proof करना अब हमें ऐसा apprehension था, मुझे एक reasonable apprehension था, कि ये वे केसा कर देगा, clause 1 और 2 इसी case में आपको अधिकार दे देते हैं, जान लेने का, लेकिन 3 से 5 तक तब अधिकार मिलता है, जब आप ये proof करें, कोट में, आपका act justified, death cause करना तब ही justify होगा, जब आप ये proof करें, कि उस वेक्त दे रहा था, इससे related, so 100 is very important, इसके बाद 101, 102 बहुत important नहीं है, 101 बस ये ही बताता है, कि बाकी इन 100 के साथ situations को छोड़ दिया जाए, तो बाकी जो भी हान आपको cause होने वाला है, आप body के events, उसमें आपको इस दूसरा force इस्तेमाल करिये, death के अलावा, ये 101 बताता है, 102 बतात defense of the body commences, as soon as a reasonable apprehension of danger to the body arises from an attempt or threat to commit the offense, though the offense may not have been committed, and it continues as long as such apprehension of danger to the body continues, तो भाई, apprehension कैसे cause हो सकता है, attempt से भी cause हो सकता है, threat से भी cause हो सकता है, ज़रूर है कि वो वक्ती act करी दे, भाई, कर देगा फिर क्या difference करोगे, attempts से, threat से भी, reasonable apprehension cause हो सकता है, ये आपको 102 बताता है, ठीक, नहीं भाई, हरशा, रेप में modesty बिल्कुल नहीं आएगा, दोनों में बहुत difference है, degree का difference है, offenses में, आप हर sexual harassment को या हर sexual offense को आप रेप consider नहीं कर सकते हैं, expressly rape है, और unnatural sexual intercourse, ये इसमें include नहीं माना जाएगा, इसी की तरह 100 के साथ आपको देखना होता है, 103, hundred बात करता है, कि कब आप a silent की death cause कर सकते हैं, जहां आपकी against offense हो रहा हो, body के against, property के against offense हो रहा हो, तब आप किन circumstances में वक्ति की जान ले सकते हैं, ये दिया है 103 में, 103 किसकी बात करता है, offense against property में कब आप a silent की जान ले सकते हैं, इसे प्रॉपर्टी से रॉपरी क्या होता है एकस्टॉर्शन प्लस वॉइलेंस समझ रहे हैं आप बॉडी को भी हाम होने की संभावना तो वो है फिस्ट में सेकेंड हाउस ब्रेकिंग बाइनाइट रात में कोई आपके घर में घुसरा है तो यहां पे भी संभावना है और ह वहां भी प्राइवेट डिफेंस में जान ली जा सकती है और फॉर्थ ली है थिफ्ट मिस्चीफ हाउस प्रेसपास और इसमें बहुत क्लेरली उन्होंने लिखाए ऐसी सरकम्स्टांसिस में जहां बॉडी को भी हाम होने की संभावना हो वहां व्यक्ति की जान ले सकते हैं इसके बाद 104 क्यता है कि दूसरा कोई हाम आप कर सकते हैं अगर 103 में आपका केस पॉल नहीं कर रहा है तो आप जान तो नहीं ले पाएंगे लेकिन दूसरा रीजनेबल फोर्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं आपनी बोटी को प्रेट करने के लिए 105 बताता है कब राइट और प आपको डेट का थ्रेट है डेडली असॉल्ट है आपके अगेंस डेडली असॉल्ट मतलब कि आपकी जान जाने की संभावना है ऐसे में अगर सिच्वेशन ये है कि आप अपने को प्रोटेट अगर करने के लिए फोर्स इस्तेमाल करते हैं तो उसमें पॉसिबिलिटी है कि किसी इनोसेंट को भी आप हाम कॉज कर सकते हैं इन दाट केस 106 गिप्स यू पावर तो यूज दाट फोर्स भले ये संभावना है कि उस भीड में हर वेक्ति उसकी जान लेना नहीं चारा था कुछ इनोसेंट लोग भी आसपास खड़ेते लेकिन सिच्वेशन ऐसी है कि अगर भीड को नहीं रोका तो वो मेरी जान तो ले लेंगे और ये भी रिस्क है कि जब मैं भीड पर गोली चलांग तो किसी और को भी लग सकती है तो 106 मुझे ऐसे case में भी right of private defense exercise करने का अधिकार देता है that's why it is important illustration based question इधर आता है 106 में ठीक case का नाम एक लिख लिए जिए private defense से related वैसे तो बहुत सारे cases है private defense में सारे तो अपन बात भी नहीं कर पाएंगे इसमें कहा गया था कि right of private defense जो है यह बहुत narrowly constitute नहीं होना चाहिए थोड़ा liberal meaning इसका लिया जाना चाहिए क्योंकि social purpose को सर्व करता है यह इसलिए और बाकी बहुत सारे cases है बिलकुल अरुन कुमार वर्से बहुत सारे cases है जिनमे guidelines laid down है basically guideline किस चीज़ की है 99 की जो बाते हैं कि आपको उनी cases में private defense इस्तिमाल करना है जहाँ आपके पास authority के पास जाने का समय नहीं है या पिर वहाँ private defense इस्तिमाल कर रहे हैं तो आपको reasonable force apply करना है जो apprehended danger है जितना उतना ही force आपको apply करना उससे जादा आपको नहीं करना है एक example से इस बात को समझ लीजिए hundred का example दे रहा हूं death cause करने वाला मान लीजिए एक पांच floor की building है और इसका जो top floor है चौथा floor है पांचपा floor है whatever यहाँ पे एक flat है जिसमें एक judiciary की aspirant एक देदी रहती है और यह देदी भयानक तयारी कर रही है जोडिशरी exam की रात के देड़ बजे के लगभाग इनका study table लगा हुआ है इधर पर यह बैठी हुई है यहाँ एक खिड़की है study table लगा हुआ है study table पर लाम्प जल रहा है किताब खुली हुई रखी हुई है वह पूरा माहूल है की भयनक तयारी चल गई है उस किताब के बीच में एक mobile phone र reply आया chat का एक नजर इनकी इस खड़की पर जाती है जैसे यह सखड़की को देखती है यहां कि अंजान व्यक्ति खिड़की से रात के समय अंदर आने की कोशिश कर रहा है दी दी एकदम डर जाती है कि अपना लेंप उठा के उसको फेक के मारती है या कुछ और उनके टेबल पर रखा होता है फेक के मारती है इसको लगता नहीं है यह साइड में हो जाता है वो चीज निक गया उसके बाद वो कूद के अंदर आ जाता है व्यक्ति खिड़की से उनके रूम में अब यह दी दी क्या करती है कि इनके पास एक डेकोरेटिव वास्था बड़ा सा हेवी सा यह वो उठाती है और एक इसके सिर पे उस स्ट्रेंजर व्यक्ति के सिर पे तेजी से मारती है यह भी प्राइवेट डिफेंस है तेजी से मारा वो व्यक्ति नीचे गिरा अनकॉंशिस होके अब जैसे ही वो अनकॉंशिस होके नीचे गिरा उठने की हालत उसके दिखने रहे फिर भी यह क्या करती है वास उठाके और दो चार बार मार देती है फिर पे उसके वो अल्रे वो तो इस नेचर का है कि समभावना है हो सकता रेप कमेट करने आया हो या हाउस ट्रेस पास है बाइनाइट तो क्या प्राइबेट डिफेंस मिलेगा नहीं मिलेगा आपने एकसीड कर दिया क्योंकि भाईया जब वो अनकॉंशेस होके गिर गया यहां पे खतम हो जाना से यह अब आपको एमिनेंट डिंजर नहीं था लेकिन फिर भी आपने लगा दिया अब वो समझ चाहिए थी किताब लेके आप वर्ट से आप कर रही थी आपने क्लास देख ली होती मुबाइल में यह वाली तो आप ऐसी हरकत नहीं करते हैं लेकिन आपने तो निप्टा दिया भ अब गचाहिए प्राइबट और एवा एप्रेहिंशन है उसको और उसने जो मार है अथ एस दो बहुत केस्ट चाहिए कितना force required है उतना imminent danger होना चाहिए that's about right of private defense and I hope that is clear to everyone yes or no पता दो भाई yes चलिए आगे बड़ते हैं abitmen भी करा हूँ आज मैं उसके बाद ही जाएंगे घर abitmen कर लेंगे आज कोशच करेंगे abitmen conspiracy कर लें abitmen conspiracy दोनो क्या विचार है आपका कि दिक्कत नहीं है न कि अभी बता दो कि चलिए कि चन्वीर करें ज्यादा हो जाएंगा कि अगला चैप्टर चैप्टर फाइव ऑफ अबेटमेंट देखिए एक सुसाथ सिंप्ली एक सुसाथ सिंप्ली डिफाइन करता है गृ को अबेटमेंट का मतलब बताता है विचार यह पी ओषिप्टर जिर्फ पर चैप्टर स्व्थ अदूंदी qiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiiihiiiiiiiiiiiiiiiiioossiiiiiiiiiii निसाइब करने के लिए मैं आपको बहיानक कर दू कि इस बार उत्तर प्रदेश निकाल ही देना है और आप निकालाते हैं क्या यह अबबबबन तो है यह offense नहीं है द्यान रखना लेकिन यह instigation है और abatement instigation के थूफ होता है कि क्लियर सेकेंड चीज़ है conspiracy conspiracy भी हो सकता है conspiracy conspiracy भी abatement में आता है दो और दो से जादा लोग मिलके conspiracy करते हैं और उसके pursuence में अगर कुछ act कर देते हैं तो is also considered as abatement लेकिन हमारे पास conspiracy के separate प्रोविजन भी है अगला chapter 5a तो उसका जरा difference समझ ले ना इधर कि conspiracy अलग से क्यों दिया है अलग chapter में 5a में अलग से क्यों दिया 120a में अलग से क्यों दिया conspiracy जब इवेटमेंट में अल्रेडी हो रहा था वो इसलिए दिया बेटा क्योंकि इधर पर conspiracy के साथ कुछ act होना जरूरी था pursuence में ओवरटाक्ट सिर्फ agreement से conspiracy पनिशेबल नहीं बनता था इसमें सिर्फ agreement से कुछ act होना जरूरी था अगर मान लीजे दो लोगों ने मिलके सिर्फ यह अग्रिमेंट किया है कि अपने कॉफेंस कमिट करेंगे दाट वॉसके लिए अलग से चेप्टर एड करा और जरा आप उस पर आईए उस चेप्टर पर आईए जरा बेरिट में तो आप देखेंगे कि यह जो इंसर्ट किया गया है यह उनने सो तेरा में करा गया है चेप्टर 1913 में समस्या ब्रिटिशर्स को यह हो रही थी यहाँ पर कि जो एक्स्ट्रीमिस्ट थे जो करांतेकारी थे वो ऐसी योजनाय बनाते थे कि ट्रेन लूटेंगे काकोरी में अब उन्होंने कुछ एक्शन नहीं लिया उस प्लान के एक्जिक्यूशन के लिए सिर्फ प्लान क किया अगर आपने सिर्फ प्लान किया तो आप इसमें नहीं फसर रहे थे क्योंकि यहाँ तो क्लॉस्ट्टू कहता है कुछ एक्ट भी होना चाहिए इसलिए बच जाते थे इसलिए अलग से चप्तर बना दिया कॉंस्पिरेसी और यहाँ अगर आपने अग्रिमेंट ही किया है ओफेंस करने का तो भी पनिशेबल है अब उसके भी बात करेंगे तो सेकेंड चीज़ समझे कि कॉंस्पिरेसी से भी हो सकता है तीसरा इंटेंशनल एडिंग से हो सकता है इंटेंशनल एडिंग, आप इंटेंशनली एड करते हैं, एड मतलब हेल्प करते हैं, मदद करते हैं, जैसे माल लीजे मैं सडक पे जा रहा हूं, दो गाड़ियों का एकसिडेंट हुआ, दोनों भाई बाहर निकल के लड़ रहे हैं, और भायानक बातें चल रहे हैं उदर की मैं यह कर दूँगा, वो कर दूँगा, थोड़ी बहुत मार पिटाई चाली होती है, मैं वहीं बगल में खड़ा था, मैंने पत्थर उड़ा के आथ में दे दिया, मैंने खोल दे सिर खोल दिया, उसने उड़ा के सिर खोल दिया, so that is also considered as abitment, मैंने act of abitment कर दिया, अब यह abitment कब punishable हुआ, कब नहीं, वो अपन आगे देखेंगे 108 बता रहा है, मैंने आपको का का, 107 सिरफ define कर रहा है, abitment के act को, तो यह तीन चीज़ों से abitment हो सकता है, यह एक important सवाल होता है, आपने facilitate हिया, चीक है, इसके बाद देखिए 108 पे आते हैं, अब 108 जो है, यह बहुत important है, यह बताएगा कि abitment कब offense होगा, अभी हमने पढ़ा act of abitment होगा, क्या, अब यह abitment कब offense होगा, punishable कब होगा यह abitment, तो 108 देखिए, a person abits an offense, 108 क्या बताता है, a person abits an offense, क्योंकि abit तुम्हें आपको exam crack करने के लिए भी कर सकता है, भाई आप पढ़ दो, तो इस बेरोजगारी से निजाद मिल जाए, इसलिए मैं कहता हूँ, बैट के IPC का वीडियो देखो, आ बैट कितनी भी होती है, आप वेरोजगार है, इससे जादा ही मिलेगा, तो वेड़ा उसके लिए पढ़ा ही कर लो ना, आपको इसमें इंटरस्ट होगी, कुतनी होती है, जाज की से लेगा, जित्ती भी है आपने लिए तो बढ़ी आई है, क्योंकि अपन तो वेरोजगार अगर मैं आपको इंस्टिगेट कर रहा हूं पढ़ने के लिए वो भी act of abitment है, but that's not an offense, 108 केता है, person abits an offense, आगे देखिए, a person abits an offense, who abits either the commission of an offense, or the commission of an act, which would be an offense, if committed by a person capable by law of committing an offense with the same intention of knowledge as that of the abitter, simply पहला paragraph समझीएगा, 108 का, 108 केता है, a person abits an offense, कब कहा जाएगा कि वेक्ती ने offense का abitment किया है, जब भी वो abit करता है, किसी भी offense का commission, अगर आप abit करते हैं, किसी offense का commission, तब आपका abitment एक offense होगा, otherwise वो नहीं होगा, ये abitment offense कब बनेगा, जब आपने abitment किस चीज़ का किया है, commission of offense का abitment किया, जैसे, instigate मैंने पढ़ाई के लिए किया, तो वो abitment है, बट offense नहीं है, बट मैंने आपको instigate किया, चोरी करने के लिए, मैंने आपको instigate किया, मडर करने के लिए, in that case, it will be considered as an abitment of an offense, उस case में मेरा abitment जो है, वो offense हो जाएगा, यह आपको 108 बताता है, 108 का जो first paragraph है, उसका जो letter portion है, वो आपको यह बताना चाहरा है, कि first portion तो कह रहा है, कि जब आप commission of offense abit करेंगे, तभी आप liable होंगे abitment के लिए, punishable होगा आपका abitment, लेकिन इसका later portion यह बता रहा है, अगर आपने कोई ऐसा act भी abit किया है, जो अभी तो offense नहीं है, offense क्यों नहीं है, क्योंकि किसी ऐसे वेक्टी ने किया है, जो offense करने के लिए capable ही नहीं है, लेकिन आपने ऐसे चीज़ abit करी थी, जो अगर कोई competent वेक्टी करता, तो वो offense होता, जैसे मान लीजे, मैंने एक 5 साल के बच्चे को एक चाकू दिया, और बोला बेटा, वो अंकल खड़े, उनकी जान लिलो जाके, चाकू मार दो उनको, अब ये बच्चा भले चाकू मार देगा, जो act मैंने abit किया है, क्या ये commission of offense है, so the answer is no, क्योंकि बच्चा तो कुछ भी करे, offense नहीं है, 82 में पढ़ लिया, लेकिन मैं abitment के लिए guilty होंगा, ये बात 108 के later portion में है, करेक्ट शालिने, किसी पागल व्यक्ति को भी मैं abit करता हूँ, offense commit करने के लिए, उसको तो defense 84 का मिलेगा, but I am liable, explanation बहुत important है इदर, पहला explanation illegal omission के inclusion को बताता है, कि मानलीजिये, मेरी duty नहीं है, ये कुछ करने की, बट जिस वेक्ति के duty है, उससे मैंने illegal omission करा दिया, तब भी offense होगा, जैसे मानलीजिये, explanation 1 थोड़ा समझी ज़रा, कि मानलीजिये, मैं और मेरा friend एक बीच पे बैठे है, मेरे friend वहाँ lifeguard है, उसकी responsibility है, वहाँ को ये डूबे तो उसको बचाने की, क्या मेरे responsibility उसको बचाने की, अगर मैं उसको नहीं बचाऊँगा, तो illegal omission होगा, क्या, मैंने फिछली class में बताया, ये illegal omission नहीं है, क्योंकि मैं legally bound नहीं हूँ, उसको बचाने के लिए, लेकिन मेरा जो friend है, वो बचाने के लिए bound है, अगर वो नहीं बचाएगा, तो it will be an illegal omission, मैं अबेट करता हूँ, उस अपने friend को ऐसा illegal omission करने के लिए, यहाँ भी मैं अबेटमेंट के लिए liable होंगा, भले ही वो मेरी legal duty नहीं थी बचाना, उसके बाद भी मैं illegal omission अबेट करने के लिए liable होंगा, मैं इस offense के लिए liable होंगा, I hope this is clear, explanation 1, explanation 2 भी उतना ही important है, to constitute the offense of abitment, it is not necessary that the act abitment should be committed, or that the effect requisite to constitute the offense should be caused, यह explanation 2 और इसी के साथ में आपको बता देता हूँ, 110, 111, 113, सब का crux यह है, अगर आप सब को readout करेंगे, जिस वक्ती नहीं abit किया है न, वो अपने abitment के लिए liable है, बहले इस सामने वाला गत्ती कुछ और करा हूँ, वो कुछ नहीं करेंगे, वो कुछ नहीं करते हैं इसके बदने, लेकिन finally आप commit नहीं कर पाई, death नहीं हो पाई, तो आप attempt to murder के लिए liable है, बट मैं तो इस case में भी abitment of murder के लिए liable हूँ, क्योंकि abitment के लिए ज़रूरी नहीं है कि final commission, प्लस इसी में 2-3 बतें और समझ लीजे, जो 110, 111, 113 पढ़के आपको समझ माएंगी वो यह, पेसंजर वहां के बैठता है, और मैं उस पेसंजर से केता हूँ, भी यह, वो मेरा बैग रखा है उपर, उसमे एक mobile phone है जरा निकाल के दे देना, और मैं इस से चोरी करवा लेता हूँ, अब उसका क्या intention है, इस बात से मेरे offense पेट नहीं पड़ेगा, अब यह जो नया पेसंजर आ रहा है, जिसको नहीं पता कि वो back किसका है, वो तो इस belief में, वो उस बात को खोल रहा है, और उसमें से phone निकाल के दे रहा है, क्योंकि उसको यह belief है, कि वो back मेरा है, तो उसने जो act किया, वो तो theft नहीं है, क्योंकि उसका intention dishonest नहीं है, बट मेर मैंने तो इसी intention से करवा है, तो मैं मेरे उपर वह liability होगी, जो मेरा intention है, मैं तो उसे के लिए लागा हूँ, इसमें liable हूँ, irrespective of the intention of the other person, जिसको मैंने अबेट किया, ऐसे ही, इसमें कुछ आपको ऐसी चीज़ें भी मिलेंगी, जहां यह दिया हुआ है, कि मैंने अबेट क किया कुछ और, और करके आप कुछ और आ गए, जैसे मालीजे, मैंने किसी को अबेट किया, कि जाओ उस घर में चोरी करो, अब यहां मैं हर consequence के लिए liable हूँ, जो probable consequence है, मेरे अबेटमेंट का, अगर मैंने अबेटमेंट कुछ और किया है, और वो कुछ अतरंगी ही करके आ in that case, अगर उसने जो consequence produce किया है, वो probable consequence नहीं है, मेरे अबेटमेंट का, in that case, I am not liable for that, जैसे मैंने किसी को चोरी करने भेजा, अब वो घर में चोरी करने गया, वहां एक महिला थी, इसने रेप भी कमिट कर दिया, और सामान भी चोरी करके आया, तो मैं सिर्फ अबेटमेंट इसने जिस तरीके से अबेटमेंट उसको किया, उसका probable consequence है, जो वो तिर्फिया है, I hope you are getting this, that is the crux, probability plays an important role, अगर कोई लेना देना नहीं है, मेरे अच्टर उसके अच्टर उसके अच्टर नाट के सामाग लाए बिए, बस यही इनका crux निकलेगा, इसके बाद आते है, 108, this is बाहा है, in that case also you are liable for the abatment, यहां लेका है, person abates an offense within the meaning of this court, who in India abates the commission of any act, without and beyond India, commission बाहर होना है, illustration दिया है, A in India instigates B a foreigner in Goa to commit a murder in Goa, अब यह illustration उस समय का है, जब Goa was not a part of India, अब तो बारत का ही पार्ट लगता नहीं है, Goa अब भी भी भारत का पार्ट, लेकिन हो गया है, अब तो यह illustration अब उतना वाजिब नहीं रहा, जैसे माल लीजे मैं किसी वेक्ति को instigate करता हूँ कि England में जाके किसी का murder कर आओ, तो भी मैं abatment के लिए liable हूँ, विलकुल 108 में, section number पूछा जाता है, कि भारत के बाहर act commit कराने का abatment अगर भारत में किया गया, तो किस section में 108A ज़रूर ध्यान रखिए, इसके बाद आते हैं अपन, 109 और 114 यह बहुत important है abatment में, इनको जरा समझ लेना, 109 और 114, देखिए 109 के essential अगर आपके लिए मैं summarize करूँ, तो इसको समझेगा, 109 उन offences पे applicable है, जिन offences का expressly abatment का punishment नहीं दिया, जैसे IPC का 511, वो गिन offences के attempt पे applicable है, जिन offences के attempt का अलग से provision नहीं है punishment का, जैसे आप देखेंगे waging war against the state, उसका abatment का भी punishment दिया हुआ है, ठीक, तो कुछ ऐसे offences है, जिनके abatment के लिए expressly punishment prescribed है, वो तो वहाँ से गवन होंगे, लेकिन 109 ऐसे offences की बात करता है, head note पढ़ि express provision is made for its punishment, तो 109 वहाँ applicable है, जहाँ express कोई provision नहीं है, no express provision, abatment का, plus act is committed, act is committed in consequence, मैंने abat किया और वो याक्ट आपने कर भी दिया, मैंने आपको theft के लिए abat किया, आपने theft कर भी दिया, और theft के abatment का अलग से provision नहीं है, तो हमारा act किस section से govern होगा, मेरा abatment किस section से govern होगा, 109 से, आपको तो punishment मिलेगा, theft के punishment वाले section में, मेरे को मिलेगा 109 में, उसका punishment 109 में दिया है, क्या punishment है, whoever abates any offense shall, if the act abated as committed and consequence of the abatment and no express provision is made by this court for the punishment of such abatment, be punished with the punishment provided for the offense, आपको same punishment मिलेगा, जो offense के लिए है, same, जो आपको theft का मिलेगा, मेरे को भी बोल मिलेगा, अगर consequence में वो offense हुआ है, तो, नहीं हुआ है, तो 109 applicable नहीं है, उसके लिए आगे, दूसरे punishment के provisions है, important इसमें, बाकी नहीं है, जैसे 115 से आप देखेंगे, 115 से यही सारी कहानी है, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या नहीं हो, abate करने के बाद, आप scene of crime पे मौझूद है, आपकी presence में, वो offense हो रहा है, जिस भी व्यक्ति को आपने abate किया, वो आपकी presence में, वो offense कमिट कर रहा है, आप भी वहाँ present के, और फिर उस व्यक्ति ने, जिसको आपने abate किया, उसने वो particular offense कमिट किया है, 114 कहता है, in that case, it will be deemed that you have committed the offense, it will be deemed that you have committed that offense, आप नहीं वो offense किया, उसको तो सजा मिलेगी, जिसने किया, बट आपने, जिसने abate किया है, अगर वो scene of crime पे मौझूद है, तो ये माना जाएगा, as if you have also committed the same offense, चार्ज बनेगा, मान लिजे मडर किया है, तो 302 का इसी दे, इसलिए मैंने कहा था 34, जैसे का principle, 114 भी constructive liability है, जिसको मैंने अब murder करने के लिए abate किया था, अगर मैं भी मौझूद था वहाँ, murder होते समय, तो माना जाएगा, मैंने भी murder किया, उसकी liability मेरे उपर constructive liability मैंने पढ़ाया था आपको concept, ये उसी की तरह है, difference क्या है, 34 और 114 में, 34 में आप participate करते है, active participation है, इसम participation भले ही ना हो, लेकिन abate किया था आपने पहले और फिर आप scene of crime पे मौझूद थे, तो आप 114 में चले जाएगे, भले ही आपने कोई active participation ना दिखाया हो, तब भी आप चले जाएगे, 114, same offense के लिए आप charge हो जाएगे, so this also creates constructive liability, देखिए जरा, whenever any person who is absent, would be liable to be punished as an abitur, is present when the act or offense for which he would be punished in consequence of the abitment is committed, he shall be deemed to have committed such act or offense, यह माना जाएगा कि आपने ही वो offense commit किया है, I hope that is clear, समझ महा है, 109 और 114, 109 में presence जरूरी नहीं है, यह उनकी बात करता है जाएगे, express provision नहीं है, और act commit हुआ है consequence में, तो 109 में जाएगे, 114 केता है, आपने कोई offense commit करवाया है, abit करक और आप वहां मौजूद थे, in that case it will be deemed that you have committed the offense, you have yourself committed the offense, छीक, चल ये, ये होगे abitment, जैसा मैंने कहा है, बाकी provision उतने important नहीं है, एक बार रीड गर सकते है, अपनी समझ के लिए, बस कि किसका क्या punishment, पनिश्मेंट से question जनरल नहीं करते नहीं कि क्या punishment है, ये कभी नहीं So, that's about abitment, इसके बाद बात करते हैं conspiracy, conspiracy भी करवाई देता हूँ, अब मैं abitment के साथ साथ, है ना, चलिए, so conspiracy देख लेते हैं 5A, जैसा मैंने आपको बताया, बाद में add हुआ, फोड़ा सा ध्यान से समझना इसको, है ना, conspiracy को, 120A को, तो क्यों add हुआ, क्यों कि भाईया, व वहाँ पर कुछ act होला चाहिए था, agreement के बाद, ज़रूरी था तब punishable था, इसलिए अलक से 120 आट की आगे और यहां किया कि मेर agreement is punishable, बट यहां पर भी थोड़ी कहानी है जरा उसको देखते है, definition of criminal conspiracy, when two or more persons agree to do, or cause to be done, an illegal act, तो देखिए, कैसे कैसे हो सकती है conspiracy, किस बात का agreement illegal act को करने का, an illegal act, when two or more persons agree to do, or cause to be done, an illegal act, or an act which is not illegal, by illegal means, such an agreement is designated a criminal conspiracy, तो आप agreement कर रहे हैं, या तो कोई illegal चीज़ करने का, या फिर कोई ऐसी चीज़ जो अपने आप में illegal नहीं है, not illegal, but, by, illegal means, लेकिन आप उसको कर कैसे रहे हैं, illegal means के थुरू, इसको अधी मैं बताता हूं, जरा फेले इस पर आईए, अब आप ये बताईए, illegal act का मतलब कहां से खोजोगे, illegal का मतलब कहां डूंडोगे या IPC मा, तो कि यहां लेका है, illegal act, illegal का मतलब कहां डूंडोगे, जब प बता भाई, इसक्षिन 43 पर जाना पड़ेगा, illegal का मतलब ढूंडने के लिए, कि कब कोई चीज illegal होगी, जाना पड़ेगा, सेक्षिन 45 पर, तो जाए, 43 पर, और 43 आपको बताएगा, कि कोई चीज illegal कब होगी, कब होती है illegal, या तो offense हो, या तो, offense हो, या तो, अच्छा, offense इदर लिख लेता हो, या फिर prohibited by law हो, prohibited by law हो, या फिर civil action का ground हो, civil action का ground हो, तीनों में से कुछ एक है, तो वो act कैसा माना जाएगा, illegal माना जाएगा, या फिर आप क्या कर रहे हैं, एक्ट illegal नहीं है, लेकिन illegal means से करने हैं, जैसे मान लीजिए, आपके घर पे कोई कब्जा कर लेता है, unlawful तरीके से, किसी ने कब्जा कर रखा आपके घर पे, आपको अपना घर खाली करवाना है, अब देखें, घर खाली करवाना कोई illegal act तो है नहीं अपने आप में, क्योंकि घर आपका है, तो घर खाली करवाना illegal act नहीं है, लेकिन घर खाली करवाने का सही तरीका है, कोट जाईए आप, इसकी conspiracy, इसका agreement भी अगर आपने किया है, तो वो भी criminal conspiracy माना जाता है, as per this first part of the section, ठेक, लेकिन अब आगे पड़ ये, जो प्रवाईजो लिखा है ना, this is very important, provided that no agreement, except an agreement to commit an offense, shall amount to a criminal conspiracy, unless some act besides the agreement is done by one or more parties to such agreement in pursuance thereof, पहले तो हमने ये बता दिया कि ये सब criminal conspiracy, इन सब का agreement, सर्फ agreement करना criminal conspiracy माना जाएगा, किस-किस का, किसी ऐसी चीज़ का, जो अपने आप में illegal नहीं है, लेकिन आप उसको illegal mean से कर रहे हैं, या फिर किसी भी illegal act, जिसमें ती रोची से आती है, तो इनका agreement criminal conspiracy माना जाएगा, लेकिन प्रवाइजो कहता है, कि अगर offense का agreement है, ये specifically सिर्फ एक पार्ट, ये offense, इसके अलिए प्रवाइजो कहता है, provided that no agreement except an agreement to commit an offense shall amount to a criminal conspiracy, unless some act is done, सिर्फ इसका जो agreement है, offense commit करने का जो agreement है, सिर्फ ये अपने आप में punishable होगा, बाकि के जो agreement है, चाहे वो prohibited by law कोई act करने का हो, किसी civil action कोई taught करने का agreement हो, या फिर कोई ऐसी चीज जो अपने आप में illegal नहीं है, लेकिन आप illegal means से करने का agreement कर रहे हैं, इन तीनों agreement के cases में criminal conspiracy तभी होगी या punishable तभी होगा agreement, जब कोई overt act हो, बदले में, वैसे ही, abitment की तरह है, जो 107 में था, सिर्फ offense का अगर आपने agreement किया है, मेडल करने का, थिफ्ट करने का, whatever, any offense, तभी सिर्फ वो अपने आप में agreement punishable है, अब इन तीनों cases में, mere agreement is not punishable, अपन क्या करते हैं, ये वाला तो देख लेते हैं, प्रवाईजों पढ़ने के बाद, मगर हम काई बार इसको छोड़ देते हैं, हम illegal act के ये तीन division छोड़ देते हैं, ऐसा मत करिये लेकिन आप, क्योंकि इस बार आप तैरी कर रहे हैं, क्योंकि PCSJ की एलेक वाली है, तो जड़ा concept में पढ़ेंगे अपन, बात समझे रहो न, हमेशा ये लगता है कि सिर्फ इसमें applicable है वो provisor, कि यहां आपको over attack की ज़रुवत नहीं है, बट क्योंकि clearly लिखा है कि सिर्फ offense में mayor agreement punishable होगा, सिर्फ offense में mayor agreement punishable होगा, और illegal act is not just an offense, उसमें ये तीनों चीज़ें हैं, इसलिए इस बात को थोड़ा सा दन से समझ रहा है, चीज़ेंगे, इसके बाद 120B में इसका punishment दिया है, section number याद रखिएगा, punishment punishment रसा मेंने कहा, पूछा नहीं जाता है, एक provision और ध्यान रखिएगा, 196 का subsection 2, CRPC, ये किसका बता रहा हूँ, 196 subsection 2 of CRPC, वो conspiracy के offense के cognizance पे एक सेफ़गार्ड है, कि specific conspiracies के लिए आपको state government या concerned government की permission चाहिए होती है, ये एक सेफ़गार्ड है, कोगनिसंस लेने पे ध्यान रखिएगा, so that's the whole connection, ठीक, I hope that is clear, सेफ़गार्ड मतलब एक्दम सीधे उठा के अंदर नहीं कर दिया जाएगा, आपको, that is safe guard, की कोगनिसंस लेने के पहले, permission लेनी पड़ेगा, चलिया, I hope that is clear, that's all for conspiracy, chapter 6 of offenses against the state, और अभी ऐसा था कि जैसे general exception था, उसमें सारे के सारे provision important है, बटाबा आगे ऐसा नहीं है, पूरे पूरे चेप्टर हैं जो important दो है, जिसमें साब को कुछ नहीं पढ़ना, क्योंकि जनरली वो exam में, पूछे नहीं जाते हैं, हाँ हाँ, आयांज, contract टीप ये भी होगा, मेरे भाई, pre का, पूरा syllabus उत्तर प्रदेश का, जीके का, law का, additional जो add हो गया है law में, additional acts जो add हो गये हैं, सब कुछ मतलब सब कुछ, ठीक है, जैसा मैं आपको पहली बताया है, कि जो दूसरे जो additional gk वाले हैं, उनका already है, एक बार आप उत्तर प्रदेश की जो playlist है, इस चानल पे, उस playlist पे जाईए, आपको already भी, जो already lives conduct हो चूँके, वो भी आपको मिल जाएंगे, तो उनको भी साथ साथ आप brush up करते चलिए, आपको तो जादा मेनाथ करनी ही पड़े हैं, तो कि जज तो आपको बनी है, चलिए chapter 6 पे आते हैं, this is of offenses against the state, जैसा मैंने पहले भी डिसकस किया है, IPC में जो offenses हैं, को अलग-अलग category में डिवाइड किया है, इसे लिए अलग-अलग chapter बना दी है, offenses against property अलग, offenses against body अलग, offenses against state अलग, offenses against religion अलग, इस तरीके से अलग-अलग categories है, अगली category जो है, इसमें हम offenses पढ़ने जा रहे हैं, जो स्टीट के अगेंस होते हैं, चैप्टर नंबर ध्यान रखिएगा सबसे पहले, इसके बाद section आजाएं 121, देरिक निकाल लेजे भाई और pen copy भी रखिए, क्योंकि सांथ साथ में कुछ-कुछ additional चीज़ें भी आपको बताते जा रहा हूं, जो पूछी जा सकती हैं prelims में, so 121 is waging or attempting to wage war, और abating waging of war against the government of India, government of India के against, अगर आप war wage करते हैं, युद्ध छेड़ते हैं, तो that is an offense under 121, एक बात ध्यान रखना, 121 में सिर्फ waging war नहीं है, waging war है, इसका attempt है, इसका abitment भी है, ये सारी चीज़े हैं, so ये ध्यान रखिएगा, कि जो 121 है, इसमें waging war है, इसका attempt भी है, और इसका abitment भी है, abitment का भी punishment है, कल हमने abitment में provision पढ़े थे, वहाँ हमने देखा था, ऐसे offenses जिनके एक्सप्रेस, ऐसे offenses जिनके लिए express provision नहीं है, abitment का, उन पे कौन सा section applicable होता है, 109, अगर offense हो गया है, abitment के consequence में, और express provision नहीं है, abitment को punish करने का, तो 109 में punish होते हैं, लेकिन जिसे waging war है, इसका expressly abitment का भी दिया हुआ है, 121 में ही, इसके बाद देखिए 121 A, this is again important, इसी चीज़ की conspiracy का punishment है, यहाँ से सिरफ section के question आते हैं, section ध्यान रखिएगा, 121 A में, waging war की ही, conspiracy को punish किया गया है, 121 में पहले waging war, उसका abitment और उसका attempt, फिर 121 A में उसकी conspiracy, और 122 में उसकी preparation, तो ध्यान रखिएगा, waging war की preparation भी punishable है, waging war की भी preparation punishable है, decoity की भी preparation punishable है, जबकि generally preparation punishable, नहीं होती crime में, IPC में लेकिन यह ऐसी चीज़ें हैं, जबकि प्रपरेशन भी punishable है, तो 122 देखिए, collecting arms etc with intention of waging war against the government of India, government of India के against war wage करने के लिए, आप अगर arms collect कर रहे हैं, लोगों को इखटा कर रहे हैं, that is also punishable under 122, यहां से सिरिफ section, section नहीं में भीए बास, इसके बाद सीधे आजाईए 124A पर, 122 के बाद सीधे आजाईए 124 that is sedation, यहां भी ध्यान रखिएगा, sedation के section में है, आपको पता है कोई भी व्यक्ति, अपनी speech से, अपनी writing से, hated या contempt करता है, government के against, उसे sedation कहा जाता है, प्री के लिए बस इतना ही important है, किस section में sedation है, और इस से related landmark judgment, सबसे important judgment, sedation से related कौन सा आप जानते हैं, बताइए, सबसे landmark judgment, sedation से related, आप कौन सा जानते हैं, that is very important because, केदारनाथ वर्सेज शेट, 1962, this is one of the most important judgments, regarding 124A, के इसको जरूर ध्यान रखियेगा, 124A, that is sedation, इसमें है, केदारनाथ, वर्सेज स्टेट, that is 1962, this is very important, इसमें sedation के, स्कूर्ट को discuss किया गया था, इस provision के, 124A की constitutional validity को लेके, हमेशा सवाल रहा है, क्योंकि यहाँ पर यह कह रहे हैं, कि अगर आप सरकार के against, अब आप provision पढ़ेंगे, तो आपको समझ माएगा, कि यह बड़ा ही वेग है, मतब बहुत certainty के साथ, offense को define नहीं किया है, जिसे देखिये, यहाँ लिखा है, whoever by words, either spoken or written or by signs or by visible representation or otherwise, brings or attempts to bring into hatred or contempt or excites or attempts to excite disaffection towards the government established by law in India, shall be punished with imprisonment for life to which fine may be added. तो अगर आप अपनी speech से, अपनी writing से, hatred या contempt पैदा करते हैं, सरकार के against, that will amount to sedition. अब इसमें कोई certainty नहीं है, किस तरीकी की speech होनी चाहिए, क्या होना चाहिए, ये बहुत बताया नहीं है, explanation दिये हैं, 1, 2, 3, और उसमें बताया कि अगर आप policies को, या administrative action को criticize कर रहे हैं, तो that won't amount to sedition automatically, जब तक आप hatred पैदा ना करें, बड़ उसके बाद भी बहुत clarity नहीं है, इस पे हमेशा बवाल रहा है, इस provision को लेकर, कि आप जानते हैं, current controversy भी थी, currently भी इसके उपर काफी developments है, थोड़ा बहुत उनके बारे में भी आपको जानना चाहिए, लेकिन अगर landmark की मैं बात करूँ, तो केदार्नाथ बहुत landmark है, इसमें ये कहा गया था, कि जो 191A है, constitution का, जो speech और expression का right देता है, उसमें reasonable restrictions हैं, कि reasonable ground पे, आप speech and expression को restrict कर सकते हैं, and 124A was held to be constitutional, कि भी ठीक है, इससे आप restrict कर सकते हैं, लेकिन अप current developments इससे काफी different हैं, फिलाल तो इतना ही important है, ये landmark judgment और section number आप ध्यान रखियेगा, इसके बाद इस chapter में, और कुछ पढ़ने की जरूरत आपको नहीं है इस पूरे chapter में, इसके बाद जो अगला chapter है, that is chapter 7 of offenses relating to the army, navy, air force, ये पूरा chapter relevant नहीं है for any prelims examination, generally इससे questions नहीं पूछे जाते हैं, पूरा chapter आप छोड़ सकते हैं, सीधे आजाईए chapter 8 पे, of offenses against the public tranquility, this is important, इसके बारे में हमने पहले भी बात की है, जब मैंने आपको constructive या joint liability बताया था, common intention पढ़ाया था section 34, तो मैंने साथ में 149 भी correlate करके आपको बताया था, constructive liabilities से related, जितने provision हैं, मैं सब पढ़ा चुका हूँ आपको फिलाल, 34-38, basically 37, 37 वहां तक हमने पढ़ा, 38 भी हमने पढ़ा, उसके बाद 149 भी पढ़ा, और 114 भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, I hope that whole concept is clear in your mind, clear है ना भाई साब वो concept, पूरा constructive liability के क्या difference है, 34 में, 37 में, 149 में, 114 में, यह मैं आपको detail में पिछली classes में, बता चुका हूँ, 34 के, एक एक essential पे discussion हुआ था, इसलिए time लिया था, उसको समझाने में मैंने, because that was conceptual, अभी जो अपन provision पढ़ रहा है, इन में ज्यादा concept नहीं है, इन में चीज़ें याद रखनी है, all right, शालिनी, clear, तो इस chapter में सीधे 141 देखिए, section number important है, section बहुत important है, कि unlawful assembly होता क्या है, so unlawful assembly कोई भी ऐसी assembly, जो पाँच या पाँच से ज़्यादा लोगों की है, और उसका object, common object, यहाँ जो लिस्टेट चीज़ें है, इन में से कोई एक common object होना चाहिए, an assembly of five or more persons is designated, an unlawful assembly is the common object of the persons, composing that assembly is, five or more person की कोई भी assembly, जिसका common object इन में से कुछ एक हो, मैंने आपको 149 के समय यह common objects बताए थे, क्या-क्या है, आप criminal force या assault के थूँ, government को आटाना चाह रहे हैं, या आप किसी law के execution को resist कर रहे हैं, आप mischief या criminal trespass या उसके जैसे, उससे similar offenses commit करने का common intention है आपका, ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई है, इन में से कोई भी common intention के साथ, एक assembly form होती है, तो that assembly is unlawful assembly, अब थोड़ा यहां section के structuring को समझना, 149 सिर्फ क्या करता है, आपको unlawful assembly, unlawful assembly को define करता है, बस, बताता है कि unlawful assembly क्या होगी 141, 142 majorly इसको offense बनाता है, इसको offense बनाता है 142, अचा 141 का explanation भी देखिए, वो भी important है, explanation में लिखा है 141 के an assembly which was not unlawful when it assembled, may subsequently become an unlawful assembly, एक assembly जब इखटी हुई थी, तब unlawful नहीं थी, बाद में unlawful हो सकती है, जैसे for example, 20 लोग इखटा हुए peaceful protest करने के लिए, शांती से धरना देने के लिए 20 लोग इखटे हुए, अभी ये assembly, unlawful assembly नहीं है, क्योंकि इस unlawful assembly का common object, जो यहाँ listed है, इसमें से कुछ एक नहीं है, लेकिन लेटर आन वो peaceful protest जो था, वो जो शांती पूर्ण धरना था, वो बावाल में बदल जाता है, ये लोग missive करने लगते हैं, प्रापर्ट्री अपरटी तोड़ने लगते हैं, तो जब वो assembly constitute हुई थी, उस समय पे unlawful नहीं थी, बट लेटर और इट में बिकम unlawful, ठीक, ये explanation क्यों दिया है, इसका significance आपको दो मिनट बाद समझ में आगए, जो बहुंट 142 पढ़ेंगे, तो 142 देखिए, being member of unlawful assembly, ये आपने आप में एक offense है, पहले 141 में बता दिया, कि unlawful assembly होती क्या है, 142 बताता है कि इस से related offense, अगर आप भी किसी unlawful assembly के member बनते हैं, सिर्फ member होने से ही आप guilty हो जाते हैं, एक offense के लिए, जिसको हम कहते हैं, being member of unlawful assembly, जो 142 में दिया है, देखिए, whoever being aware of facts, which render any assembly an unlawful assembly, intentionally joins that assembly, और continues in it, is said to be a member of an unlawful assembly, कोई भी ऐसा वेक्ति जिसको पता है, यूँ कि उसको object इन में से कोई एक है, ये जानते हुए भी, अगर आप intentionally ऐसी assembly को join करते हैं, तो आप offense commit करते हैं under 142, आप member बन रहे हैं unlawful assembly के, या मान लीजिए, आप उसमें लिखा है, या फिर आप उसमें continue करते हैं, ये क्यों लिखा है, 141 का explanation, अभी मैं आपको बताया, मान लीजिए, 20 लोग इखटा हुए थे, peaceful धरना देने के लिए, लेकन अब वो, भाई मैं भी मान लीजिए, उसमें member था उस 20 में, peaceful धरना चल रहा था, तक तक अपन महाथ थे, जैसे अब वो assembly क्या करने लगी, बवाल करने लगी, property अपर्टी तोड़ने लगी, मैंने अपने आपको असेंबली से, अगर withdraw कर लिया, तो तो मैं बज्जा हुआ, क्योंकि अब मैं, जब वो assembly, unlawful assembly बनी, तब मैं उसका part नहीं ही, लेकिन अगर, जब वो peaceful assembly, unlawful assembly हो गई है, अगर उस समय पे भी, मैं उसका part रहता हूँ, मैं उसमें continue करता हूँ, तो मैं guilty होंगा, section 142 के अंदर, इसलिए लिखा है, who becomes the member, or continues, in the unlawful assembly, ठेक, that is 142, तो ये एक offense है, जिसका punishment दिया है, 143 में, so 142 offense बताता है, being member of unlawful assembly, और 143, उसका बताता है, punishment, इसलिए अपन देखते हैं, कि section 34, वो जो एक सवाल, मैंने आपको उस दिन भी, discuss किया था, कि section 34, common intention is a, rule of evidence, whereas 149 common object, includes an offense in itself, इसमें एक offense, already हो चुका होता है, कौन सा, being a member of unlawful assembly, आप जैसे ही, उस unlawful assembly के member, बनते हैं, आप एक offense commit कर देते हैं, इसके बाद सीधे, देखिए 146, सीधे आ जाईए, 146 की तरह, when force or violence is used, by an unlawful assembly, or by any member thereof, in prosecution of the common object, of such assembly, every member of such assembly, is guilty of the offense of rioting, देखिए भाई, तो riot या rioting क्या होता है, यह जो 146 में जो offense दिया हुआ है, यह तब होता है, जब कोई भी unlawful assembly का व्यक्ती, अब unlawful assembly क्या होगी, यह तो आपको यहीं पता चलेगा, 141 में ही defined है न, तो 5 या 5 से ज़्यादा लोग, जिनका common object, जो listed है, उसमें से कुछ एक है, जब इस assembly का कोई भी member, अगर, इस assembly का कोई भी member, अगर violence करता है, अपने common object को अचीव करने के लिए, तो वो कौन सा offense हो जाता है, वो rioting हो जाता है, जैसे ही force या violence इस्तेमाल हुआ, common object को अचीव करने के लिए, उस assembly का हर member, उस assembly का हर member libel है, for the offense of rioting, और इसका punishment दिया है 147 में, section number बहुत important है, section number बहुत जादा important है, 46 और 47 दोनों, इसमें define है और punishment किदर दिया है, चीख, so that is 146 और 147, इसके बाद आजाईए सीधा 149, तो ये मैं आपको पहले discuss कर चुका हूँ, आपके साथ, इसको मैंने 34 के साथ correlate करके, आपको समझाया है, दोनों का difference भी बना आपको समझाया है, तो इसको अब रिपीट नहीं करेंगे, इसके लिए आपको पहले वाली IPC की क्लास देखनी है, 149 को आप comparison with 34, इसके बाद इस चेप्टर में, जो provision important है, वो देखिए 153, 153 आप मात कर सकते हैं, that is a bit important, event only giving provocation with intent to cause riot, if rioting be committed, अगर माल लेजे, कोई व्यक्ति rioting provoke करता है, कोई ऐसा illegal act करता है, जिससे riot provoke हो, उच्साता है किसी को, ये rioting करने के लिए जो 146 में है, तो ऐसा व्यक्ति punishable होगा, under 153, दो अलग तरीके से इसका punishment है, अगर आपने किसी को उच्छाया है, riot करने के लिए, अगर बदले में rioting होती है, तो अलग punishment है, नहीं होती है, तो अलग punishment है, लेकिन punishment दोनों cases में है, जैसे abitment में हमने कल पढ़ा था, कि मैंने तो abit कर दिया, अब भले offense हो या ना हो, मैं abitment के लिए liable हूँ, यह हमने वहाँ पढ़ा था, उसी की तरह 153 है, बस section में क्या दिया है, यह ध्यान रखना है आपको यहां से, that's it, इसके बाद 153A, यहां से वहिया question आते हैं, प्रिलिम्स में इन sections को, जहन में बिठाना पड़ेगा आपको धन से, so 153, इसके बाद 153A, और इसके बाद 153AA, और फिर 153B, यह जो provisions आप देख रहे हैं, यह सारे के सारे important हैं, जो मैंने यहां लेके, 153 क्या है, went only, जानते हुए, जान बूच के कोई provoke करता है reorting, तो 153 में punishable है, 153A देखिए ज़रा क्या है, मैं headnote से आपको पूरा content उसका समझा दूँगा, promoting enmity between different groups on ground of religion, race, place of birth, residence, language, etc., and doing acts prejudicial to maintenance of harmony, कोई भी वेक्ति अगर enmity promote करता है, नफरत पैदा करता है, किस के बीच में दो different groups, किस बेसिस पे different group, religion के ground पे, religious groups के बीच में enmity promote करता है, या provoke करता है कोई व्यक्ति, या फिर मान लीजिए, तो अलग-अलग जगाओं के residence, place of birth के आधार पे, जो तो अलग लग जैसे आप देखते हैं, कि महराश्टा और बिहार और महराश्टा और यूपी के बीच में आप लड़ाई करवा रहे हैं, वहाँ के लोगों के बीच में आप enmity या harmony को disturb कर रहे हैं, that is also there, इसके अलाबा, लेंगवेच के आधार पे जो different groups हैं, उनके बीच में आप इस तरीके की harmony disturb कर रहे हैं, ये सारे acts कहाँ punishable हैं, दो different groups के बीच की harmony disturb करना punishable है 153A में, अब इसमें जो आप अलग-अलग इसके subsection में, जो आप different-different clauses यहाँ देख रहे हैं, A, B और C, उनको मैं brief में आपको बता देता हूँ कि यह क्या है, A में सबसे पहले लिखा है कि आप यह जो disharmony कर रहे हैं, या जो harmony disturb कर रहे हैं, यह या तो written words के थुरू कर रहे हैं, spoken words के थुरू, words में आप basically कर रहे हैं, B कहता है commits any act which is prejudicial, B कहता है आप कोई act commit करके इस harmony को disturb कर रहे हैं, पहले वाले में आप बोल के या लिख के disturb कर रहे हैं, B में आप कोई act commit करके कर रहे हैं, और C इसका कहता है कि आप लोगों को घटा करके, कोई mass drill या कोई organize करके कोई किस तरीके की चीजें, आप इस harmony को disturb कर रहे हैं तो तीनों तरीके से अगर आप different groups के बीच की harmony disturb कर रहे है that is punishable under 153A इसके बाद आईए 153 AA 153 AA कहता है punishment for knowingly carrying arms in any procession or organizing or holding or taking part in any mass drill or mass training with arms ये basically violation है 144 CRPC का ये थोड़ा सा आपको दिखना पड़ेगा ये जो है ये basically किसका violation है 144A of CRPC CRPC का 144A है उसमें लिखा हो कि जो DM है DM एक order pass कर सकता है कि कोई भी वक्ती किसी mass drill में arms लेके नहीं आएगा ये order निकल सकता है DM कोई भी mass drill rally-vally निकल रही है उसमें weapons लेके नहीं आ सकते plans लेके नहीं आ सकते ये order DM pass कर सकता है 144A CRPC में अब कोई वक्ती अगर इस order का खुलंवन करता है इस order को violate करता है तो वो that punishable है 153A sorry 153 AA of IPC में जो order pass हुआ है CRPC में अगर उसका कोई वक्ती violation करेगा तो उसका punishment दिया है 153 AA में I hope that is clear to everyone इसके बाद 153B देखिए 153B को थोड़ा समझ ले न मैं आपको ऐसे ही उसका पूरा मतलब बता देता हूँ हिट नोट देखिए imputations, assertions, prejudicial to national integration आप इस तरीके के imputations या assertions लगा रहे हैं जिससे national integrity disturb हो integration जो है उससे prejudicial हो integrity मतलब जो एकता है उसको अखंडता जो है basically उसको आप disturb कर रहे हैं देश की कैसे करते हैं आप यह point देखिए A, B, C जो इसमें अलग-अलग clauses हैं यह अलग-अलग बातें बताते हैं यह कोई रख्ती करता है तो वो 153B में punishable है थोड़ा सा difference ध्यान रखना 153A का और 153B का ठीक 153 में आप दो different groups के पीच में disharmony promote कर रहे हैं या harmony disturb कर रहे हैं बोल के कोई act करके या drill वगेरा organize करके लेकन 153B किसी से related है national integration से related यहां जो लिखा हुआ है whoever by words either spoken or written or by science or by visible representation इन में से किसी भी mode से आप करते हैं makes or publishes any imputation that any class or of person cannot by reason of their being member of any religious racial language और regional group और caste और community bear true faith and agents to the constitution of India as by law established or uphold the sovereignty and integrity of India देखिये थोड़ा से समझना 153B में जो ये अलग-अलग clauses हैं A, B और C तो A ये कहता है कि अगर आप किसी व्यक्ति पे ये imputation लगा रहे हैं कि क्यूंकि वो व्यक्ति एक particular religious group को belong करता है क्यूंकि वो particular व्यक्ति किसी particular language को बोलता है किसी particular class या community या group को belong करता है इसलिए उसका faith नहीं है भारत के सम्विधान में अगर आप किसी वक्ति पे ये assertion या imputation लगा रहे हैं कि क्यूंकि वो एक particular community group या class को belong करता है इसलिए इसका सम्विधान में विश्वास नहीं है देश के अगर ये imputation आप किसी पे लगा रहे हैं तो that is punishable under 153 B clause A इसके बाद जो B लिखा है ये कहता है कि अगर मान लीजिए कोई एक particular व्यक्ति क्योंकि वो एक particular group या community या class को belong करता है इसलिए उसे इस देश का नागरिक होने का अधिकार नहीं है उसका जो citizenship का right है वो ले लिना चाहिए अगर ये assertion या imputation किसी पे लगाया जाता है तो that is punishable under clause B of 153 B और जो C है इसके बाद वो feelings hurt करने से related है C makes or publishes any assertion, counsel, plea or appeal concerning the obligation of any class of persons by reason of their being members of any religious, racial, language or regional group or caste or community and such assertion, counsel, plea or appeal causes or is likely to cause disharmony or feeling of enmity or hated or ill will between such members and others तो A वाले में आपने पहले क्या किया कि आपने ये बोला कि क्यूंकि एक वेक्ति एक particular group को या community को बिलॉंग करता है इसलिए इसका भारत के संविधान में विश्वास नहीं है वो punishable A में B में आप कह रहे हैं क्यूंकि वो particular group community को बिलॉंग करता है इसलिए इसकी नागरिक्ता लेनी चाहिए ले लेनी चाहिए और C में आप कहते हैं क्यूंकि एक वेक्ति एक particular group या community को बिलॉंग करता है उस community के against एक particular community class या group के against आप बाकी लोगों को भड़का रहे हैं उन दोनों के बीच में hatred या enmity फैला रहे हैं इल विल के साथ आप दोनों के बीच की harmony disturb कर रहे हैं एक particular group के बारे में आप नफरत फैला रहे हैं बाकी की जंता में that's what C says alright so that is punishable under clause C of 153 B ये है पूरा 153 B का offense प्री में question बनने के chances काफी ज़ादा होते हैं इदर इन सबसे सारे provision आपको ध्यान रखने हैं और यह याद रहेगा इसके बाद सीधे आजाईए 159 पे बीच में कुछ नहीं पढ़ना है सीधे आईए 159 पे एफरे this is important this is very important एफरे बहुत important है so देखिये जरा एफरे में है when two or more persons by fighting in a public place disturb the public peace they are said to commit an एफरे दो या दो से जादा लोग जब लड़ाई करते हैं public place में और public peace disturbed करते हैं इस लड़ाई से that is एफरे 159 तो मन लीजे गाडियों की अकर होगे accident होगे अब वो दोनों लड़ने लगे और सड़क पे जाम लगा दिया उन्होंने that can be दो या दो से जादा लोग fighting करें fighting मतलब mere abusive words का exchange नहीं यहाँ पे fighting से मतलब है थोड़ा बहुत लड़ाई होनी चाहिए और public place होनी चाहिए और इस वज़े से public order disturb होना चाहिए तब वो offense बनता है एफरे का section याद रखियेगा बहुत जादा important है 159 एफरे section number important है essential important है दो या दो से जादा लोग होने चाहिए fighting होनी चाहिए public place होना चाहिए और public order disturb होना public peace disturb होना चाहिए public peace disturb होना चाहिए तब जाके एफरे कमेट होता है that is under 159 और एफरे का punishment दिया है 160 में so that section is also important 159 is important 160 is also important that's all for this chapter इसके बाद अगले chapter पर आईए 9 of offenses by or relating to public servant अब देखिए इस chapter में कौन से offenses दिये है जो public servant कोई offense कमिट करता है या public servant से related offenses के बारे में इस chapter में बात करी गई है बहुत ही limited provision यहाँ पर हमें पढ़ने है सबसे पहले देखिए 166A 166A देखिए ज़रा public servant disobeying direction under law यह important है 166A इसलिए ध्यान रखिएगा whoever being a public servant A है knowingly disobeys any direction of the law which prohibits him from requiring the attendance at any place of any person for the purpose of investigation into an offense or any other matter A जो है वो यह कह रहा है कि कोई public servant जिसे prohibit किया गया है कि वो किसी पर्टिकुलर व्यक्ति की attendance require नहीं करा सकता किसी पर्टिकुलर प्लेस पे अगर उसके बाद भी वो public servant किसी व्यक्ति को बुलाता है so that is an offense under section 166A यह कब हो सकता है कैसे हो सकता है CRPC में आपने इसका जिक्र देखा होगा कोई मजे आप में से बता सकता है CRPC के किस प्रोविजन में police officer, in charge investigating officer witness को बुला सकता है किसी भी व्यक्ति को बुला सकता है थाने पूछताच के लिए case related investigation के दौरान CRPC में कौन सा प्रोविजन है 160 162 162 तो उसके बारे में evidentiary value के बारे में statement जो दे दिया आपने उसके उसको sign नहीं करना evidentiary value उसके बारे में attendance आप require करा सकते है और examine कर सकते है CRPC में पंदरा साल तक के बच्चे को आप थाने नहीं बुला सकते है यह यह भी दिया हुआ है अगर इसके violation में आप किसी वक्ति को बुला लेते हैं तो that is an offense under 166 A ऐसे ही भी है knowingly disobeys to the prejudice of any person any other direction of the law regulating the manner in which he shall conduct such investigation वह भी प्ब्लिक सर्वेंट इसको investigation का पावर है और उसके लिए particular proper method दिया हूँ एक investigation कैसे करना है अगर investigation से related provisions का वो violation करता है investigation process में वो जो investigation का procedure है अगर उसका violation करता है तो that is an offense under clause B इसके बाद clause C है और clause C कहता है कि अगर कोई officer जिसको information दी जा रही है sexual offenses की CRPC 154 में 154 CRPC बोले तो FIR अगर कोई FIR लिखवाने आया है sexual offenses की C कहता है sexual offenses की FIR लिखाने अगर कोई वक्ति आया है और वो वक्ति refuse वो police officer refuse करता है वो public servant refuse करता है इस information को लिखने से then it is an offense under clause C of 166 A so I hope this is clear to all of you इसका punishment है rigorous imprisonment for a term which shall not be less than 6 month कम से कम 6 मेने का rigorous imprisonment और maximum 2 साल तक का imprisonment इसके लिए दिया गया है section number ध्यान रखियेगा कौन-कौन से offenses अकिन-किन आक के लिए पनिश किया जा सकता है यह ध्यान रखियेगा 166 B भी important है 166 B भी important है 166 B है punishment for non-treatment of victim यहां भी CRPC का एक प्रोविजन है CRPC का प्रोविजन है 357 C 357 of CRPC 357 C of CRPC जो है यह कहता है कि कोई भी acid attack की विक्टिम या रेप की विक्टिम अगर किसी अस्पताल पहुँचाई जाती है चाहे वो private hospital हो चाहे वो government hospital है उन्हें तुरंट उसका treatment करना है without any delay उन्हें तुरंट उसका treatment करना है अगर इसका violation कोई hospital करता है तो उस hospital का जो in charge है उसको सजा मिल सकती है 166 B में विक्टिम को अगर आपने treatment नहीं दिया तुरंट तो that is a punishable offense under 166 B of IPC इसके बाद सीधे आजाईए 9A of offenses relating to election पूरा chapter skip मार सकते है जनरली ये पूछा नहीं जाता इसके बाद chapter 10 पे आईए of contents of the lawful authority of public servant public servant की lawful authority का अगर आप contempt करते हैं तो उससे related offense बैसे कि समझे लीजे इस chapter में है क्या public servant कोई order देता है भाई वो public servant है authorized ये कुछ-कुछ order पास करने के लिए उसका अगर आप violation करेंगे उससे related offenses चेप्टर में डिसकस हुआ है जैसे माल लेजे कोई public servant attendance require कराता है आपकी वो आपको बुलाता है समन दे के कोई भी public servant attendance require करा रहा है और आप पहुच नहीं रहे हैं आपको बुलाया है आप पहुच नहीं रहे है और आप उसको ले जाके दे नहीं रहे हैं इसके बाद मार्क कर रहे हैं इसके बाद सीधे आप मार्क कर सकते हैं 188 जनरल यह प्रविशन बहुत इंपोर्टेंट नहीं था लेकिन कोविट के पास जिब से यह contentment और उससे लेटेट ओडर आने लगे तो 188 वाजन नूज आट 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 ता इसके बाद मार्क करते हैं in that case it is punishable under section 188 तो 188 भी आपको मार्क करना है that is also important यह है about this chapter इसके बाद आईए यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट चेप्टर नहीं रहा था लेकिन अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं 191 और 192 they are quite important पहले अपन 191 की बात करेंगे उसके बाद 192 की बात करेंगे 191 है giving false evidence देखे चेप्टर समझे चेप्टर 11 of false evidence and offenses against public justice परजी evidences देते हैं जूटी गवाही देते हैं यह offense है इधर परजरी जुसको कहते हैं जूटी गवाही देना वह offense है 191 है giving false evidence जब आप false evidence देते हैं यह थोड़ा सा confuse करता है इसके जो illustration है वो थोड़े से confusing है और यहां से illustration based question बनते हैं application based fact दिया रहता है पूछते हैं यह false evidence है यह नहीं थोड़ा सा इस बात को समझना कि कब evidence false होता है कब नहीं होता इस बात को थोड़ा समझना जैसे मान लीजिए एक example से मैं आपको बताता हूं मान लीजिए मुझे as a witness quote में बुलाया गया और एक व्यक्ति की handwriting मुझे दिखाई गई जिसकी handwriting से मैं परिचित हूं ठीक या मान लीजिए आप अगर इस scratch course पटेंड कर रहे हैं आप मेरी handwriting से परिचित हैं आप जानते हैं कि कितनी सुन्दर और खुबसूरत handwriting मेरी है मान लीजिए कोई offense या कोई भी case चल रहा है जिसमें यह सवाल है कि लिटर लिखा हुआ है वो मैंने लिखा है या नहीं वो मेरी handwriting है या नहीं आपको ऐस a witness बुलाया जाता है अब आपने जितनी बार मुझे लिखते देखा है आपका एक belief आपके पास एक reasonable idea है मेरी handwriting को लेक जब आप ऐसा witness जाते हैं और आपको वो कागस दिखाया जाता है आप उसको properly examine करते हैं and to the best of your knowledge and to the best of your belief आप उसको देखते हैं और आपको अंदाजा लगता है कि हाँ यार यह वो सरकी handwriting है क्योंकि इतनी वायाद तो हमने और कहीं शायद देखी नहीं है तो यह board पे लिखत पता चलता है कि वो जो paper पर handwriting थी वो मेरी नहीं थी सच यह है कि वो handwriting मेरी नहीं थी अब आप बताईए क्या आप liable होंगे for giving false evidence यस और नहीं बताईए क्या आप liable होंगे for giving false evidence इस केस में so the answer is no यह false evidence नहीं है because false evidence is about your belief सच्चाई से मतलब नहीं कि fact क्या है आपका belief क्या था आपको अगर पता है कि इस बारे में मुझे किसी चीज के बारे में आपको जानकारी नहीं है फिर भी आप वो बात बोल रहे हैं court में खड़े होके तो वो false भले ही वो fact सच हो वो भी giving false evidence में आता है बाले ही आप सच बोल रहे हो लेकिन बिना जानकारी के जैसे मान लीजिए मुझे court में as a witness बुलाया गया और मुझसे पूछा गया कि Saturday के दिन ये वेक्ति कोई particular वेक्ति है ये वेक्ति भुपाल में था क्या अब मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है कि ये वेक्ति Saturday को भुपाल में था या नहीं मैं court में गवाही दे देता हूं कि हाँ साब ये तो Saturday को भुपाल में था मुझे बताए ये प्रूफ भी हो जाता है कि वेक्ति भुपाल में था ये सच्छा ही है कि वो भुपाल में था Saturday को बट मैंने बिना जाने ये statement court में दिया am I guilty of giving false evidence तब वो statement में दे रहा हूं in that case it is false evidence बस यही illustration यहां दिये हूँ है इस section में इसलिए थोड़ा सा कई बार confusion हो जाता है इदा है ठीक तो देखिए provision कहता है whoever being legally bound by an oath or by an express provision of law to state the truth आप सच बताने के लिए bound है और being bound by law to make a declaration upon any subject makes any statement which is false या तो false statement दे रहे हैं and which he either knows or believes to be false आपका believe भी होना चाहिए कि वो false है और does not believe to be true या at least यह आपको जानका रही है नहीं कि यह सच है या नि जिसे मैं आपको दूसरा example बता है न मुझे पता ही नहीं वो set it up हो पाल में है या नि फिर भी मैं statement दे रहा हूं in that case also it is false evidence यही बात explanation 2 में भी clearly mentioned है यही बात जो मैंने आपने किस बिलीफ में वो statement दिया है that is more important वो decide करेगा कि आपने false evidence दिया है या नहीं आप उसके लिए liable है या नहीं I hope that is clear to everyone yes or no अगया बाइस समझ में 91 92 पे आया पन येस ओल्राइट चलिए 992 देखिए फेब्रिकेटिंग false evidence अब देखिए giving false evidence क्या है जब आप ऐसी कोई testimony दे रहे हैं फेब्रिकेटिंग false evidence है जब आप फरजी evidence produce कर रहे है थोड़ा एक बार पहले इसको ब्रीफ में समझ लीजिए कि फेब्रिकेटिंग false evidence होता क्या है फेब्रिकेटिंग और false evidence का मतलग आप कोई document क्रेट कर रहे है나 आप को voir एलेक्ट्रोनिक क्रेट कर रहे है या आप ऐएसी circumstances क्रेट कर रहे है जिसमें किसे भी lawfully authorized व्यक्ति को यह लगे कि किसी particular वेक्ति ने offense क्मिट किया है आप ऐसी circumstances क्रेट कर रहे है बिसिकली आप false evidence create कर रहे हैं इसको आप एक particular day पर absent थे, फिर भी मैंने वहां present लिख दिया, इस intention थे कि कभी इस register को, माल लिजे आप को offense कर रहे हैं, इस register को present किया जाए, तो ये belief हो कि आप उस दिन present थे class में, that is fabrication of false evidence, या फिर आप ऐसी कोई circumstances create कर रहे हो, जैसे माल लिजे मेरे पास एक चोरी का phone है, वो चोरी का phone में, आपके bag में डाल देता हूं, मेरे पास जो चोरी का phone है, वो मैं आपके bag में डाल देता हूं, मुझे पता है, अभी police आने वाली सर्च करने की वो चोरी का phone किदर है, और इस intention से, इस knowledge के साथ, मैं वो phone आपके bag में डाल रहा हूं, कि जब police आएगी, तो आपके bag को, सब एक बार पढ़ लेते हैं, definition तो यह रंडरस्टांड, whoever causes any circumstances to exist, or make any false entry in any book or record, or electronic record, or makes any document or electronic record, containing a false statement, कोई भी document या electronic record आप बना रहे हैं, जिसमें false statement है, intending that such circumstance, false entry, or false statement may appear in evidence, in a judicial proceeding, इस intention के साथ, कि यह जो मैं फरजी entry कर रहा हूं, या circumstance exist कर रहा हूं, यह is an evidence use हो जाए, judicial proceeding में, और in any proceeding taken by law, before a public servant, as such, or before an arbitrator, and that such circumstance, false entry, or false statement, so appearing in evidence, may cause any person, who in such proceeding is to form an opinion upon the evidence, to entertain an erroneous opinion, और जिस भी वक्ति को उस particular case में कोई opinion frame करना है, वो एक erroneous opinion frame कर ले, गलत opinion frame कर ले, आपके बारे में, इस intention के साथ, अगर मैं ऐसा कुछ कर रहा हूं, ऐसी circumstances create कर रहा हूं, या ऐसी कोई entry कर रहा हूं, तो that is called fabrication of false evidence, which is 192. So 191 is giving false evidence, 192 is fabrication, और 193 में इसका punishment है. Section number याद रखिएगा punishment का, बस punishment for false evidence, 193 में इसका punishment है, इसको ध्यान रखिएगा. शाले नहीं कहा रही है कि साथ बहू साजे सित्तकपूर के सीरियल में, हाँ बिलकुल, उसमें जो होता है ना कि एक जो खतरनाक सी बहू होती है, वो ऐसी हरकतें करती है कि किसी के खाने में कुछ मिला देती है, ताकि लगे कि जो दूसरी वाली बहुए उसने किया है, that is basically fabrication of false evidence, इसके बाद देखिए, mark करिए सीधे 195A, सीधे एक provision इसके बाद mark करिए 195A, threatening any person to give false evidence, अगर आप किसी वक्ति को false evidence देने के लिए threat करते हैं, तो वो offense है 195A में, that's it, इतन ही important है, नहीं तन्वीर में, बहुत time से तो नहीं देख पाँ, बट इतना तो यार इतना चीके तो अपना तेज है, इस तो पता ही है मुझे, इस समय परस web series ही देख पाता हूं, मैं, इसका लावट, कुछ और देखने गाना, तो मन होता है, न समय है, so 195A is threatening any person to give false evidence, इसलिए मैं आपको कल जो expiatory theory बताई थी, वो ग्यांसर्ग वसेपूर के example से बताई तो अब मेरा test समझी गए हूंगे, इसके बाद भाई, कोई provision important नहीं है, यहाँ, सीधे आप आजाई है, section 228 पे, इसके बाद आप सीधे आजाईए, section 228 A पे, बागी कुछ important नहीं है, as generally pre में नहीं पूछे जाते हैं, but 228 is very important, disclosure of identity of the victim of certain offenses, basically sexual offenses के जो victim है, उनकी identity reveal नहीं करना है, बिना court की permission में, sexual offenses के cases की proceedings को publish नहीं करना है, this is important, 228 क्या कहता है, victim sexual offenses के, या फिर उसकी proceedings बिना court की permission के publish नहीं करना है, आप देखते हैं, news channel वाले, real name बताने लगते हैं, that is an offense, under 228 A, बस यही क्रक्स से इसका इतना ही ध्यान रखिएगा कि क्या दिया हुआ है, that's it, 212 बहुत important नहीं है, मात आप कर सकते हैं, harboring से related है, but बहुत important नहीं है, ऐसे तो फिर क्या है कि 212 भी है, अगर harboring offender आप कर रहे हैं, तो harboring की definition हम पहले ही पढ़ चुके हैं, 52 A में, offender को harboring करना 212 में, फिर 216 भी पढ़े लीजी अगर 12 पढ़ रहे हैं तो, harboring offender who has escaped from custody, बहुत ज्यादा important वो नहीं है, 228 ज्यादा important है, इसके बाद अगले chapter पर आईए, that is chapter 12, यह importance है, 230, 31 और 32, यह important है, of offenses relating to coin and government stamp, coin से related और government stamp से related offense है, कुछ provision इसमें important है, इस chapter में, वो specific provision में, यहां लिखते जाता हूं, सबसे पहले तो 230, बहुत ज्यादा important है, 230, coin define करता है, यहां से सिरफ section नहीं, अंदर का content, coin के क्या essential है, और Indian coin क्या होगा, और इसके illustration भी equally important है, यह बहुत important है, इसके illustration, so देखिए, 230, coin is metal used for the time being as money, पहला essential क्या हुआ, coin is a metal, और कैसा metal, which is used as a, which is used as money, and stamped and issued by the authority of some state or sovereign power, साथ में यह stamped भी होना चाहिए, और किसी authority से issue होना चाहिए, यह सारे essential आपको याद रखने है, coin के, metal होना चाहिए, for the time being, money की तरह use होना चाहिए, वो ज़रूरी नहीं कि आज भी वो पैसे की तरह use हो रहा हू, कभी भी use हुआ हो money की तरह, metal होना चाहिए, पैसे की तरह use हुआ होना चाहिए, stand होना चाहिए, और issue होना चाहिए, किसी sovereign authority से, यह सारे essential फुल्फिल होंगे, तब वो coin माना जाएगा, coin, Indian coin कब बन जाएगा, Indian coin भी 230 में ही define है, सारी चीज़े सेम है, metal होना चाहिए, time being के लिए, money की तरह use हुआ हो, stand हो, और issue किया हो by the government of India, भारत सरकार ने अगर issue किया है, तो वो Indian coin है, पहले coin को बताया है, कोई भी sovereign power issue करे, और बागी के essential फुल्फिल होंगे, तो वो coin है, Indian coin कब हो जाएगा, वो जो भारत की सरकार ने issue किया है, तो वो Indian coin हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, दोनों चीज़े define है और coin के essential से भी question आता है, प्लस इसके illustration तो बहुत ज़्यादा important है, illustration देखिए A, codies are not coin, codies समझते हैं, वो जो dialogue मारा देता हैं कि दो बड़े की आउकात ने हैं तुमारी, क्योंकि codies are not considered as money, या coin नहीं मानी जाती codies, इसके बाद B देखिए, lumps of unstammed copper, though used as money are not coin, lumps of unstammed copper, अब देखिए ये metal भी है, ये पैसे की तरह इस्तेमाल भी हुआ है, फिर भी ये coin नहीं माना जा रहा है, क्यों, because it is unstammed, और essential में क्या लिखाता, it should be stamped, इसलिए B में जो दिया है, ये coin नहीं माना जाएगा, और इन illustration से जहसे हमें बार-बार कह रहा हूं, यहां से question बनते हैं, C देखिए, medals are not coin, in as much as they are not intended to be used as money, जो medal होते हैं, gold medal, silver medal, bronze medal, they are not considered as coin, क्योंकि पैसे की तरह used नहीं होते, D, the coin denominated as the company's rupee is Indian coin, इसको ध्यान रखना, इसमें confusion हो जाता है, C और D में, ये basically काम खराब करते हैं, illustration C और D, C कह रहा है, companies rupee, जो पहले East India company ने जो introduce किया था, वो भी coin माना जाता है, क्योंकि कभी वो used हुआ था, as money, इसलिए वो coin माना जाएगा, similarly E जो है, D के बाद, the farukhabad rupee, which was formerly used as money, under the authority of government of India, is Indian coin, भले वो आज इस्तेमाल नहीं हो रहा हो, लेकिन farukhabad rupee, जो कभी इस्तेमाल हुआ था, पैसे की तरह, वो भी coin माना जाएगा तो यह ज़रूरी नहीं है कि वो coin आज इस्तेमाल, जैसे पहले होता था था न, 10 पैसे, 5 पैसे, 20 पैसे, 25 पैसे, जो आज पैसे की तरह इस्तेमाल नहीं हो रहा है, लेकिन वो भी coin माने जाएगे, so that is 230 coin, इसके बाद, 231 में है counterfeiting of coin, आप counterfeiting हम already पढ़ चुके हैं, तो coin क कि जो counterfeiting होती है, वो 231 में punishable है, अगर उसकी किसी भी process में आप पार्ट लेते हैं, participate करते हैं, तो वो 233 में offense हो जाएगा, counterfeiting कौन से section में है, जरा बता दीजी, counterfeiting कौन से section में है, IPC के, 28, that's correct, तो वो मैं आपको already समझा चुका हूँ कि counterfeiting होता क्या है, exact resemblance जरूरी नही 231 में, और counterfeiting Indian coin का punishment दिया है, 232 में, इसलिए ये तीनों section बहुत important है, 230 coin और Indian coin दोनों को define करता है, 231 counterfeiting coin को punish करता है, 232 counterfeiting Indian coin का punishment बताता है, अलग से, ये तीनों section याद रखिएगा, इसके बाद जो आपको पढ़ना है, वो है सीधे 255, 255 देख लिजे इसके बाद, 255, Government stamp की counterfeiting punishable है, 255 में, बस इतना याद रखना है इदर, और ये हो गया आपका एक और chapter, complete, यहां से बस यही सब पूछा जाता है, परीम, इसके बाद आते हैं, अपने next chapter पे, that is, एक chapter आप देख रहा है, of offenses relating to weights and measures, सिर्फ chapter का नाम और number ध्यान रखिएगा, बस इस से ज़्या relating to weights and measures, as such, इसमें से सदल, जनरली प्रीमें नहीं पूछे जाते, सीदे आजाईए, next chapter पे, that is, chapter 14, of offenses affecting the public health, safety, convenience, decency and morals, अब समझना, एक chapter हमने अभी पढ़ा, 141 से जो section स्टार्ट हो रहे है, public tranquility के against offense, यह है public safety और health के against, public tranquility, basically public peace, public order से related है, यह public health से related है, nuisance और इस तरीके की चीज़ें basically इधर पर है, so, 268 में public nuisance है, public nuisance is an offense, अगर private nuisance आप कर रहे हैं, तो वो taught है, individual को समस्या हो रही है, individual की property के साथ आप nuisance कर रहे हैं, that is a taught, civil action होगा, लेकिन जहाँ आपने public nuisance किया, that is, an offense under 268, a person is guilty of a public nuisance who does any act, or is guilty of an illegal omission which causes any common injury, कोई common injury हो, जिससे danger हो, या फिर annoyance हो, public हो, और to the people in general who dwell or occupy property in the vicinity, आप कोई ऐसी हरकत कर रहे हैं, आप को ऐसा act कर रहे हैं, इससे common injury cause हो, damage हो, या annoyance हो, आप public सड़क पे कचरा फेक दे रहे हैं, इससे injury भी हो सकती है, annoyance भी हो सकता है, उदर रहने वाली जनता को, आपने एक महले के एक prominent जगे पे मान लीजिए, अपने घर का पूरा पूरा कचला, जिसमें बहुत बदबू आ रही है, वो लाके फिक दिया है, that is an offense under 268, आप inconvenience cause कर रहे हैं, आप annoyance cause कर रहे हैं, वहां की जनता को ऐसा करके, जिक तो that is an offense under 268, पूरा किसमें जान रखिएगा, बस, इसके बाद 269 है, नगलेज़न टाफ likely to spread infection और disease, dangerous to life, अगर आप negligently कोई ऐसे आट करते हैं, जिससे कोई disease spread हो सकती है, which is dangerous to life, COVID is the best example, मान लेज़े, आप COVID से सफर कर रहे हैं, आपको पता है, डिडली डिजीज है, उसके बाद भी आप train में ट्रावल कर रहे हैं, तो जहां आप negligently spread कर रहे हैं, वह offense under 269 में, यही काम अगर आप malignantly कर रहे हैं, चीक, उसके बाद करेंगे, 272, इसके बाद माग करें सीधा, 272, adulteration of food or drink intended for sale, 271 बहुत important नहीं है, लेकिन क्योंकि disobedience to quarantine rule है, इसलिए थोड़ा बहुत significance हो जाता है, बैसे यह vessel-vessel से related था, कि पहले इधर सो दर ship जो जाते थे, आप उसमें कोई ऐसे disease लेके आएं हैं लोग, 272 है, adulteration of food or drink intended for sale, this is very important section, whoever adulterates any article of food or drink, so as to make such article noxious as food or drink, intending to sell such article as food or drink or knowing it to be likely that the same will be sold as food or drink, shall be punished with this punishment, देखिए basically 272 का offense क्या है, आप किसी भी food item को adulterate करते हैं, उसमें कुछ mix करते हैं, या किसी drink के item में जिससे वो noxious हो जाता है, noxious मतलब not fit for consumption, इस तरीके का, जहरीला कुछ मिला देते हैं, जैसे आप देखते हैं कि synthetic paneer आजकल चल रहा है, है ना, देवाली के time बहुत clips और videos आपको मिलते हैं, नकली मावा मिल रहा है, है ना, poisonous है, ये सारी चीजें 272 में हैं, कई बार इसमें सवाल पूछ ले जाता है MCQ में, कि एक विक्ति जो दूद बेचता है, वो दूद में पानी मिला के बेचता है, तो क्या वो 272 में punishable है, पता ये, क्या एक विक्ति दूद में पानी मिला के बेच रहा है, तो क्या वो 272 में punishable है, क्या वो adulteration है, तो इसके जवाब के लिए आपको ये समझना पड़ेगा कि क्या पानी मिलाने से noxious हो रहा है food, not but for consumption, तो ऐसा generally नहीं होता, पानी मिलाने से ये चीज नहीं होती, तो this cannot be, or this may not be an offense under 272, इसके बाद देखिए 273, sale of noxious food or drink, तो 72 उसको adulterate करने पर punish करता है, कि आप उसमें mixing कर रहे हैं ऐसी चीज की, 73 सेम चीज कहता है बस, कि आप sale कर रहे हैं, आपको पता है कोई चीज noxious है, which is not fit for consumption, फिर भी आप ऐसी चीज बेच रहे हैं अगर, तो आप 273, जो ऐसी चीज बना रहा है, वो 272 में punishable है, जो उसको बेच रहा है, वो 273 में है, अगर expiry date निकल गई है किसी food item की, उसके बाद भी आप दुकान पर बेच रहे हैं, तो that is a punishable offense under 273, इसके बाद देखिए 274, adulteration of drugs, अब adulteration of drug में थोड़ा difference है, 272 के comparison में, adulteration of drug में ये लिखा हुआ है कि आप किसी भी drug, medicine में अगर आप कोई मिलावट करते हैं, और उस मिलावट की वज़े से उस medicine की efficacy कम हो जाती है, efficiency कम होती है, तो वो offense होगा 274 में, अगर आप किसी भी drug में, किसी medicine में adulteration करते हैं, और उससे उसकी efficiency कम होती है, तो वो 274 में punishable है, इसलिए अगर मान लिजए आप किसी को कफ सिरफ बेच रहे हैं पानी मिला के, तो वो हो जाएगा offense 274 में, क्योंकि उससकी efficiency कम हो जाएगी, ऐसे 275 is sale of adulterated drug, बहुत important नहीं है, 72, 73, 74 ज़्यादा important है, 276 is sale of drug as a different drug और preparation, बताके बेच रहे हैं, जैसे आपको ध्यान होगा, covid के time एक injection बड़ा famous हुआ था, remedy saver नाम था, शायद, if I am not wrong, science ones अपनी बहुत अच्छी नहीं है, इसलिए गलती हो जाए, तो थोड़ा देख लेना, तो remedy saver था, शायद वो injection जो बहुत popular हुआ, अब मान लीजिए, कोई medical वाला, कोई भी local injection remedy saver, बताके बेच देख किसी को, तो that is an offense under 276, ठीक, इसके बाद देखिए, 277, falling water of public spring और reservoir, किसी public spring और reservoir के पानी में आप ऐसी मिलावट करें, जिससे वो fit for consumption, या जो भी उसका use है, वो उसके लिए fit ना रह जाए, किसी कोई में आप कुछ गंदगी फिक दें, मिला दें, किसी नदी में आप कुछ गंदगी मिला दें, यह सारा punishable किसम है 277 में, इसके बाद देखिए 278, making atmosphere noxious to health, अगर आप बातावरन को noxious बना रहे हैं health के लिए, so that is punishable under 278, और यह सरफ fine से punishable, आप देखेंगे 500 रुपे का fine, तो मान लीजे, आप ऐसी गाड़ी चला रहे हैं, जिससे बहुत ज़्यादा pollution हो रहा है, पेट्रोल और डीजल की जगे, आप kerosene डाल के गाड़ी चला रहे हैं, तो ऐसे में जो pollution आप create कर रहे हैं, you may be liable under 278, फटा के फोट रहे हैं, उससे भी आप atmosphere noxious बना रहे हैं, you may be liable under 278, कोई भी ऐसी activity जिससे आप atmosphere को noxious बना रहे हैं, that is 278, हां correct, water pollution is 277, इसके बाद 279 भी बहुत important है, rash driving और riding on a public way, किसी भी public way पे आप rash या negligent driving कर रहे हैं, तो वो punishable है 279 में, negligent कब होगी आपकी driving, यह द on any public way, in a manner so rash or negligent, as to endanger human life, इस तरीके से चला रहे हैं, जिससे human life endanger हो, और to be likely to cause hurt or injury to any person, या फिर किसी विक्ति को injury या hurt होने की संभावना हो, shall be punished with this, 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 तो rash driving क्या होगे, जहां आप इस तरीके से चला हैं, जिससे human life endanger करें, या किसी वक्ति को injury या hurt होने की संभावना हो, उस punishable हो सकता है, क्या drink and drive 279 में punishable होगा, necessarily, अगर आप पी के गाड़ी चला रहे हैं, अरे, शुती गरी है, सलमान खान, सलमान भाई के बारे में, ऐसे comment आप publicly नहीं करें, तो बहतर है, बहुत fan following है, सलमान भाई की, तो क्या necessarily, अगर कोई alcohol consume करके गाड़ी चला रहा है, तो वो 27 279 में आजाएगा, राष ड्राइविंग में, बताएगे, यह नहीं आएगा, तो इन माई ओपीनियन, इस नोट 279, इस नोट 279, हार ड्रिंक अंड्राइव 279 में है, क्योंकि राष और नेगलेजंट की बात चल रहे है, अब मानलीजे, कोई रक्ती ड्रंक है, स्लाइटली ड्रंक है, लेकिन पाइलेट है भाई, एकदम आराम से चले जा रहा है, साइड में, कॉर्नर पकड़के, तीस की स्पीड में, एकदम आराम से, दूर से कोई दिखता है, तो ब्रेक मार देता है, इतने सज्जनता से अगर कोई जा रहा है, तो क्या वो 279 में पनिशेबल हो, तो क्या आप उसको rash or negligent driving कहेंगे, नहीं, तो कि उसकी driving ऐसी नहीं है, जिससे किसी human life endanger हो, या injury या hurt होने की संबाबना हो, आप भर्ट समझेंगे, इसलिए वो necessarily 279 में नहीं आएगा, दो, drink and drive is a separate offense अंटर मोंडर मोटर वहिकल है, मोटर वहिकल में अलग से punishable है वो, एक quantity हो पंचायत वाला जो ड्राइवर था, जो जीप लेके आया था, नशा मुक्ती की आपने पंचायत का सीजन टू देखा है, तो नशा मुक्ती की जीप लेके एक आता है, और वो खुद भयानक पिया रहता है, लेकिन confidence भाई को पूरा होता है, कि अपन तो चला लेंगे, लेकि 20 mg पर 100 ml, यह सब ज्यान कितना है, प्रोविजन नहीं आज है, लेकिन यह ज़रूर पता, काम की बात अपने को पता है, बहुत बढ़ी ऐसा ही होना चाहिए, है ना, गुद, चलिए इसके बाद आ जाईए सिधे 279 के बाद, 292, this is very important again, 292 बहुत इंपोर्टेंट है, सेल 293 बोट आर इंपोर्टेंट, 292 थोड़ा समझ लीजिये, for the purpose of subsection 2, a book, pamphlet, paper, writing, drawing, painting, representation, figure, or any other object, shall be deemed to be obscene, if it is lascivious or appeals to the prurient interest, or if it affects, or the effects of any one of its items, if taken as a whole, such as to tend to deprave and corrupt person, पहले देखिए, थोड़ा समझना इसके structure को, 292 का जो structure है, इसका जो subsection 1 है, ये बता रहा है कि कोई भी चीज़ obscene कब होगी, कब आप किसी object या किसी चीज़ को obscene कहेंगे, ये obscene को define करने का एक प्रयास है, ये obscene को define करने की एक कोशिश है, कि कोई भी चीज़ obscene कब कही जाएगी, और बहुत सही ये चीज़ शालीने ने यहाँ पे दी है, हिकलिन टेस्ट, इस obscene को चेक करने के लिए, या determine करने के लिए, कि कब आप किसी चीज़ को obscene कहेंगे, इसके लिए बहुत जादा important है, जान रखिएगा, हिकलिन टेस्ट, केस का नाम है, क्वीन वर्सेज हिकलिन, इसमें define किया गया था, वाट इस obscene, यहाँ पे भी, subsection 1 में, obscene को define करने के लिए, चीज़ हैं थी हुई है, lascivious appeals to prurient interest, prurient interest मतलब sexual desire, यह sexual interest को जो provoke करे, ऐसी कोई भी चीज, obscene generally, मानी जाती है, आप depend करता है, कि वो किस context में use हुई है, इससे related बाते हैं, और भी acts हैं, जैसे representation of women's act, indecent representation of women, एक separate act है, वहाँ भी इस तरीके की definition और वहाँ भी एक क्वशिश है, obscene को define करने की, जो lascivious यह sexual interest यह desire को encourage करे, उस तरीके की चीज़ों को obscene माना जाता है, तो ध्यान रखियागा, 292 के subsection 1 में बताया है, की obscene क्या होगा, फिर इससे related offense बताये हैं, subsection 2 में, कि कब obscene content में deal करना, या किस-किस तरीके से obscene content में deal करना punishable होता है, यह बताया है, subsection 2 में, इसका जो A, B, C, D, E आप देख रहे हैं clauses, A कहता है कि अगर आप इस obscene content को बेच रहे हैं, या distribute कर रहे हैं, तो वो act punishable है, B कहता है, अगर आप ऐसे obscene content का import, export या transport कर रहे हैं, वो punishable है, C कहता है, अगर आप किसी ऐसे business से profit earn कर रहे हैं, जिसमें obscene चीजों की dealing होती है, तो वो C में punishable है, अगर आप किसी obscene content को advertise कर रहे हैं, या promote कर रहे हैं, in that case, D में punishable है, और E कहता है, इन सारी चीजों में से किसी का आप attempt कर रहे हैं, तो वो E में punishable है, इसका मतलब obscene content के साथ किसी भी तरीके की dealing यहाँ punish करी गई है, subsection 2 में, I hope that is clear, और इसके अलावा, इसमें exceptions भी दिये हैं, कि कहां exception होंगे, कहां यह offense नहीं माना जाएगा, brief में मैं आपको बता दू, art, science, religious, इन सब चीजों के लिए अगर use हो रहा है, या फिर monuments, ancient monuments हैं, वहाँ जो obscene representation है, it won't be considered as an offense, उसको अलग से exception में रखा है, जैसे art के लिए कोई इस तरीके की चीज़ बना रहा है, obscene, तो that won't be considered as an offense under 292, religious purposes के लिए अगर ऐसी चीज़ें use हो रहे ही करी जा रही है, that won't be an offense, science के लिए, जैसे मानली जी, एक किताब है कोई science की, जिसमें sexual organs के बारे में बताया है, क्योंकि उनकी functioning पढ़ानी है, बच्चों को वो सारी चीज़ें, उस purposes के लिए अगर use करा गया है, ऐसा कोई content, तो 292 में punishable नहीं होगा, वो exception की category में आता है, I hope that is clear, इसके बाट 293 देखिए, this is equally important, section number याद रखिएगा, सेम चीज़ें, जो obscene content है, उसकी sales से related, the only difference is, कि यहाँ young person को आप sale करते है, जो sale at sector of obscene objects to young person, 292 में किसी को भी sale कर रहे हैं, या फिर आप किसी भी तरीके का profit earn कर रहे हैं, जो सारी activities मैंने बता ही, हर चीज़ punishable है 292 में, लेकिन 93 specific है, किसी young person को अगर आप obscene content sale करेंगे, तो वो 293 में punishable है, थोड़ा सा और grave offense है, यहाँ पर young person कौन होगा, यह भी सवाल पूछा जाता है, तो 20 साल तक का बच्चा, बच्चे भूते कहा है, अज कल 20 साल के, बट यहाँ लिखा है, whoever sells less to hire, distribute, exhibit or circulate to any person under the age of 20 years, यह ध्यान रखिएगा, अंडर the age of 20 year, young person माना गया है, 20 साल तक के बच्चे को अगर आप कोई ऐसा obscene content sale करते हैं, तो that will be considered as 293, इसके बाद 294 भी mark करिये, that is also important, 294, obscene acts and songs, whoever to the annoyance of others, does any obscene act in any public place, किसी public place में कोई व्यक्ति obscene act करता है, या फिर कोई obscene गाना गाता है, इस तरीके कोई words recite करता है, यह सब punishable है 294 में, जैसे कई बार यह question raise होता है, कि public place में, अगर एक couple है, वो kissing में involved है, तो will it be considered as an offense, तो that can be considered as an offense under 294, आपने देखा होगा अभी recently कहीं case हुआ था, शाद हरिद्वार में था, कि husband और wife, they were having bath in the river और कुछ obscene act उन्होंने किया, तो public ने पिटाई कर दी, can it be an offense, तो that can be an offense under 294, इसके बाद 294A, that is also important, 294A, सिरफ section याद रखिये, keeping lottery office, whoever keeps any office or place for the purpose of drawing any lottery, not being a state lottery, कई states में state खुद कंड़ करता है, जिसके केरला में आपने देखा होगा, सरखारी lottery, वो valid है, जहाँ state कंड़ नहीं कर रहता, वहाँ अगर आप lottery का office maintain कर रहे हैं, that is punishable under 294A, करला में आपने देखा होगा ना, एक auto driver था, शाहद उसकी भैनक lottery लगी थी, 25 वच्चेस करोड की शाहद, मेरे खाल से, 25 करोड की थी, शाहद, है ना, so keeping lottery offices, offense under 294A, इसके बाद देखिए, next chapter, that is chapter 15 of offenses relating to religion, religion से related offenses है, chapter कफी important है, pre के लिए section बहुत इदर से पूछे जाते हैं, इसलिए section याद रखिएगा, एक एक करके, सबसे पहले है 295, so 295 is injuring और defiling place of worship with intent to insult the religion of any class, 295 basically आपको बताता है, अगर आप किसी religious object को, या कोई भी ऐसी चीज, जिसे एक religious group sacred समझता है, उसको destroy करते हैं, damage करते हैं, जिससे उस group की feelings hurt, या affect हो, in that case you are committing an offense under 295, आपने कोई मंदर तोड़ दिया, आपने कोई मज़द तोड़ दिया, आपने कोई मजार तोड़ दिया, आपने कोई गुरुद्वारा तोड़ दिया, कोई चर्च तोड़ दिया, उससे एक कोई sacred चीज हैं, उनको damage है, defile कर दिया, ये सारे act punishable हैं under 295, इसके बाद 295A देखिए, this is also important, so 295A में है, deliberate and malicious acts intended to outrage religious feelings of any class by insulting its religion और religious belief, इसको जारा ध्यान से समझिएगा, 295A में कई बार confusion होता है, कि बिना intention के भी 295 को offense हो सकता है, क्या, तो थोड़ा language देखिए इसकी, whoever with deliberate and malicious intention, clearly लिखा एदर, whoever with deliberate and malicious intention of outraging the religious feelings of any class of citizen of India, by words either spoken or written or by signs or by visible representation or otherwise, insults or attempts to insult the religion or the religious beliefs of that class shall be punishable, कब punish होगा, जब आप with deliberate and malicious intention कोई ऐसा काम कर रहे हैं, जिससे आपको पता है कि religious feelings जो है, वो hurt होंगी, deliberate and malicious intention होना चाहिए लेकिन ऐसा काम करने के पीछे, आप news में देखते होंगे ये सारे चीज़ें, कि बहुत जल्दी इन पे बवाल आजकल हो जाता है, अगर religion से related कोई भी चीज़ किसी ने करी, जैसे अभी recently एक movie आई थी with the name Kali, जिसमें smoking करते हुए depiction हुआ था, goddess Kali का, उस पे बहुत बवाल हुआ, तो वहाँ ये है कि भाया किस context में और किस intention से आपने किया है, 295 एके तहट अगर इस act को लाना है offense में, तो ये proof करना पड़ेगा कि malicious और deliberate intention था, religious feelings को hurt करने का, अभी भी चल रहा है, ये बिल्कुल thunder web series, that's also correct, है न, that's also correct, अभी पठान को लेके भी कुछ चल रहा है, पता नहीं है, बॉलीवोड में least interested हो गया है, इसलिए मुझे बहुत जानकारी नहीं है, उस controversy की, इसके बाद देखिए 296, अगें 296 is very important, disturbing religious assembly, कोई भी religious assembly है, prayer के लिए खटी हुई है, उसको अगर आप disturb कर रहे हैं, that is an open tender 296, whoever voluntarily causes disturbance to any assembly, lawfully engaged in the performance of religious worship, और religious ceremonies, shall be punished with this punishment, section number के question आते है, punishment, punishment important नहीं है, यह सारे section यहाद रखना है, 295 में आप injure कर रहे हैं, defiling कर रहे हैं, destroy कर रहे हैं, damage कर रहे हैं, किसी भी religiously sacred object को, या उस से related चीज़ को, 295A में आप कोई ऐसा representation कर रहे हैं, visual, जहाँ आपका intention है, किसी की religious feelings को outrage करना, 296 में आप किसी religious assembly को disturb कर रहे हैं, जो worship या prayer के लिए खटा हुई है, किसी ceremony के लिए खटा हुई है, 297 is equally important, section number का question अगर पूछे जाना है, इस chapter से, तो सबसे आदा संभावना है, 297 पूछे जाने की, trespassing on burial places, etc., whoever with the intention of wounding the feelings of any person, or of insulting the religion of any person, or with the knowledge that the feeling of any person is likely to be wounded, or that the religion of any person is likely to be insulted thereby, commits any trespass in any place of worship, कहां trespass कर रहे हैं, place of worship पे अगर आप trespass कर रहे हैं, place of burial पे अगर आप trespass कर रहे हैं, शम्शान बगेरा, जहां पे भी अन्तिम संस्कार किया जाता है, या लोगों को दफनाया जाता है, religion-wise अलग-अलग practices हैं, तो worship की place पे या इस तरीके के जहां last rites perform किये जाते हैं, 298, uttering words etc with deliberate intent to wound the religious feelings of any person, whoever with the deliberate intention of wounding the religious feelings of any person, utters any word or makes any sound in the hearing of that person or makes any gesture in the sight of that person or places any object in the sight of that person shall be punished with this punishment, अब देखिए, 298 में क्या है, कि आप कोई ऐसी बात बोल रहे हैं, कोई ऐसे word आप utter कर रहे हैं या फिर आप कोई ऐसा gesture बना रहे हैं, जिससे किसी व्यक्ती की religious feelings hurt हों, in that case आप offense commit कर रहे हैं 298 का, यहां section सारे याद रखना है, 295, damage or destroy करना है, religiously sacred चीजों को, 295A में कोई representation है, जो आप malicious intention से कर रहे हैं, with the intention of outraging religious feeling, 296 में है religious assembly को disturb करना, 297 बहुत ज्यादा important है, trespass on place of worship और place of burial, और 298 कोई ऐसे words utter करना है, ऐसा gesture बनाना, जिससे religious feeling या sentiment hurt हो या insult हो, that is very very important, ठीक, दोनों में आएगा अक्रती, दोनों में cover हो सकता है, unnatural sexual activity में भी आएगा, 397, 297 बहुत बोटी, कि dead body के साथ rape अगर कोई commit करता है, तो वो दोनों में आएगा, 297 में तो cover होगा ही वो, dead body के साथ कोई भी ऐसी चीज़ जो demean करें, वो आएगा इदर 297, so that's all for this chapter, और इसके बाद जो अगला chapter है हमारा chapter 16, of the offenses affecting the human body, इसमें सबसे पहले है, of offenses affecting life, life को affect करने वाले offenses की बात है, जिसमें culpable homicide or murder है, 299 और 300 और जैसा मैंने आपको बार-बार बताया है, देखो, आज का जो पूरी class अभी तक हमने पड़ी है, इसमें कोई concept वाली चीज नहीं थी, except giving false evidence, वो थोड़ा सा समझने लायक था, इसलिए वहां मैंने आपको बताया, बाकी सब provision है, simple-simple, plain-plain, तो वो आपको याद करने है, constructive liability समझने वाली चीज थी, abitment समझने वाली चीज थी, conspiracy समझने वाली चीज थी, वो हमने समझे, जहां कुछ समझने के लिए नहीं था, उसको हमने सिरफ provision read किया, section number note down के pre-K सीदे-सीदे सवाल बनते हैं, लेकर आप जो हम पढ़ने जा रहे हैं, Offenses Against Property में भी concept है, और इधर तो भयानक concept है, आप जानते ही हैं, अगर आप log graduation कर रहे हैं या कर चुके हैं, Culpable homicide and murder is one of the most complicated topic of IPC, इसको मैंने कहा था मैं separately deal करूँगा, that is culpable homicide and murder, थोड़ा बत तो आप सब जानते ही हैं, culpable homicide and murder के बारे में ऐसा तो है नहीं कि आप लोग अंजान है, इन टर्म से या इस particular concept से ऐसा तो I hope नहीं है, उसको अपन देखते हैं थोड़ा की, और intricacies क्या है या basic distinction जो आप कई बार समझने में miss कर देते हैं उसका, उसको थोड़ा सा आप को, देखिए, तो before I begin to the section, इस topic के लिए especially, सीधे अपन section पर जाएं और एके करके उस language को पढ़के interpret करें, इसके पहले I would like to tell you a few things about this particular topic, इसमें क्या है, क्या चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं, देखिए, अभी हमने IPC में कुछ basic concepts पढ़े और कुछ अलग-अलग offenses भी हमने पढ़े, offense against state हमने पढ़ा, offense against religion हमने पढ़ा, इस तरीके से कुछ specific category of offenses पढ़े, अब हम पढ़ने जा रहे हैं, offenses against human body, और उसमें भी क्या category, offense affecting human life, यह किसके तहत offense है, किस category के अंडर इसको classify किया गया IPC में, offense affecting human life, life, life threatening या life taking offenses जो है, उनकी हम बात कर रहे हैं, अब यहाँ पर आप terminology एक देखते हैं, culpable homicide, तो यह culpable homicide का मतलब क्या है, सबसे पहले तो हमें यह जानना चाहिए, कि यहाँ homicide का मतलब क्या है, So, what do you understand by the word homicide? What do you understand by the word homicide? Homicide का मतलब होता है, killing of a human being by a human being. Homicide is killing of a human being by a human being, that's homicide. एक इंसान दूसरे इंसान की जब जान लेता है, that's homicide. हर्षा कहना है, पढ़ा तो कई बार है, बट समझ नहीं आया. All right, let's hope इस बार आजाए, I'll try my best कि इस बार आजाए. तो कोई भी वेक्ति जब दूसरे वेक्ति की जान लेता है, that is homicide. अब यह homicide कल्पेबल कब कहलाती है, इसको समझना है आपको. Now, what do you understand by the term, culpable homicide? What do you understand by the term, culpable homicide? तो culpable homicide मतलब illegal killing. तो culpable से मतलब which is not legal, which is illegal. या not justified, unauthorized. Which is wrong in the eye of law, that is culpable homicide. अब यह जो culpable homicide है, यही offense है basically. हम जो एक perception में चलते हैं कि culpable homicide एक अलग offense है, murder एक अलग offense है, ऐसा बिल्कुल नहीं है. unjustified killing जो है human being की, वो या तो IPC में culpable homicide है, या फिर वो है death by negligence. Death by negligence एक अलग category of offense है, उसके बारे में भी मैं बात करूँगा, आज के ही lecture में. और एक जो दूसरी category हम पढ़ रहे है, that is culpable homicide. अब इस homicide का ही एक type हो जाता है murder. इस बात को थोड़ा समझना है, पहले इसके ना, जो structural framework है IPC में, पहले आपको culpable homicide का वो समझना पड़ेगा. देखिए जैसा मैंने आपको कहा, कि murder कोई अलग चीज नहीं है. Murder is a kind of culpable homicide only. इसलिए पहले मैंने आपको बताया, homicide का मतलब क्या है? Killing of a human being by a human being. फिर हमने देखा, culpable कब हो जाएगी वो homicide? जब वो justified by law नहीं है. तब वो homicide, culpable homicide हो जाएगी, जब वो unlawful है. चीक, lawful हो सकती है क्या homicide? बिलकुल हो सकती है. जस्टिफाइड हो सकती है, excusable हो सकती है. जनरल exceptions में आपको पहले ही पढ़ा चुका हूँ. अगर आप किसी वेक्ति को मारते हैं अपने private defense में, तो वो culpable homicide नहीं होगी. It will be justified by law or it is excusable by law. लेकिन culpable कब होगी? जब वो authorized नहीं है या illegal है. तब वो culpable homicide होगी. अब ज़रा इस structuring को समझेगा आप IPC के, कि इस culpable homicide को किस तरीके से divide किया गया है, क्या पूरा curriculum है, कहा definition दी हुई है, उस structuring को थोड़ा समझते हैं. सबसे पहले तो without opening the barret, आप थोड़ा इदर पर ये समझेगा, कि section 299 जो है IPC का, ये define करता है word culpable homicide, या उस act को बताता है, कब एक act culpable homicide माना जाएगा, ये बताता है 299. Culpable homicide क्या होगा, कब एक homicide को हम culpable homicide कहेंगे, या आपको बताया 299 में. फिर 300 ने बता दिया, when culpable homicide amounts to murder, चीक, so culpable homicide amounting to murder को बता दिया. कब एक culpable homicide murder amount करेगी, ये किस section में बताया गया है, section 300. अब अगर इसके punishment की अपन बात करें, इसको मैं अलग color से लिपता हूँ, 302 punishment बताता है, culpable homicide amounting to murder का, और 304 punishment बताता है, culpable homicide not amounting to murder का. थोड़ा सा इन चीज़ों को अराम से सुनियेगा, अपना दिमाग पूरी तरीके से खुला रखके, थोड़ा से समय दीजेगा और मुझे, अप्रोक्सिमेट 10-12 मिनिट्स या 15 मिनिट्स का समय आप मुझे दीजेगा, जो जो बाते में एके करके आपको बता रहा हूं, उसको समझेगा, तो शायद वो जो हमेशा से आपके जहन में एक confusion है, इन चीज़ों को लेकर, शायद वो आज हम clear कर पाएं. तो देखिए, जो structuring है पहले IPC में किस चीज़ की definition दी है, किस चीज़ का punishment दिया है, कहां दिया ये बात समझना जरूरी है. डिफाइन किन-किन चीज़ों को किया गया IPC में, तो उसके लिए हमने देखा, सबसे पहले उन्होंने culpable homicide को define किया. यहाँ कोई categorization नहीं है section 299 में, कि culpable homicide amounting to murder, not amounting to murder, nothing. सिर्फ उन्होंने एक act define किया, क्योंकि culpable homicide क्या है, कोई भी illegal killing of a human being by a human being. उसको उन्होंने simply define कर दिया है, इस particular section में, जो है 299, सिर्फ culpable homicide बता दिया, कब एक act culpable homicide होगा. That's it. इसके बाद section 300 में, इन्होंने बता दिया कि, कब एक culpable homicide murder होगी. क्योंकि देखिए, murder कोई अलग चीज नहीं है. Murder एक species, या फिर एक type है, culpable homicide का ही. तो कब culpable homicide murder होगी, ये बता दिया 300 में. अब जरा मुझे आप अपना prudence लगा के ये बताईए, कि अगर मैंने आपको ये बता दिया, कि कौन से act culpable homicide होते हैं, और आपको ये बता दिया, कि कब culpable homicide murder बन जाती है, या कौन से culpable homicide murder होती हैं. तो क्या मुझे आपको ये बताने की जरूरत है, कि कौन से culpable homicide murder नहीं होती हैं. क्या ये चीज अलग से expressly define करने की जरूरत है, अगर मैं आपको broad category बता दूँ, इस structure को इधर भी समझेगा. ये मैंने आपको बता दिया, ये culpable homicide है, ये पूरा, और मैंने आपको इसमें ये भी बता दिया, कि कौन से culpable homicide जो है, वो murder होंगी 300 में. जो मैंने ये आपको 299 में बता दिया. यहां मैंने आपको बता दिया, कौन से, पहले मैंने आपको बता दिया, कब एक आक culpable homicide की काटेगरी में आएगा, ये मैंने आपको 299 में बता दिया, फिर मैंने आपको बता दिया, कब एक culpable homicide murder की काटेगरी में आएगी, ये मैंने आपको section 300 में बता दिया, तो जो बच्चा वो सब क्या हो गया यह जो पूरा यह जो पूरा कार्यकरम चल रहा है यह क्या है यह पर मेलेुद कल यह क今 समझ में आया को स्फ्रॉणिंग या कभेगा कन यकिंपर लो जिसे माल लीजे आप एक institute जोइन करते हैं, अब आप सब उस institute के student है, जैसे आपने एलेक जोइन किया अपनी preparation के लिए, तो आप सब एलेक के student हैं, मैंने यहाँ आने के बाद आपको यह समझा दिया कि जज कैसे आप बन सकते हैं, क्या करना पड़ेगा, what it takes, क्या करना पड़ जाएंगे, आप जज नहीं बन पाएंगे, I hope that is clear, तो यह IPC ने structuring करेंगे, इस चीज की, आपको culpable homicide define कर दिया, फिर बता दिया कौन सी culpable homicide murder होती हैं, तो जो not amount into murder है, वो automatically clear हो जाएंगे, या कई जागे expressly भी बता दिया जाएगा, कि यह वाली नहीं होंगे, वो उसका अल 1999 में define किया गया है, world culpable homicide को, यह दो तरीके की होती है, culpable homicide amounting to murder, culpable homicide not amounting to murder, यह किसलिए किया गया, punishment के purposes के लिए, क्योंकि आप यहाँ दो section देख पा रहे हैं, punishment से related, 302 में murder punishable है, 304 में वो culpable homicide punishable है, जो murder नहीं होती, अब थोड़ा सा एक, दूसरे structure की तरफ अपन चलते हैं तो अब आप यह समझिए, कि यह जो, culpable homicide है, यह दो तरीके की है, एक है आपकी, amounting to murder, और एक है आपकी, not amounting to murder, कि उसको 299 में define कर दिया, इसको 300 में define कर दिया, इसको जरूरत ही नहीं है करने की, यह बात आप समझ गए, इसलिए उस structuring में आपको कहीं definition नहीं मिलेगी, इसकी, आपको कहीं इसकी definition नहीं मिलेगी, not amounting to murder, पनिश्मेंट जरूर मिल जाएगा, तो जब culpable homicide murder amount करती है, इसको पनिश कर दिया आपने 302 में, और जब नहीं करती है, तो पनिश कर दिया आपने 304 में, तो आपने आपको समझ माया है, तो आपन आगे बढ़ते हैं, एक-एक करके, अब मैं आपको difference बताऊँगा कि culpable homicide एक general act है, फिर उसके कुछ specific version है, जो murder बनते हैं, इतना समझ में आ रहा है, एक बार confirmation दे दो yes, और no लिखके, जो भी है, ये दोनों बातें clear हैं आपके, किस चीज की definition है, किसकी नहीं है, किसका punishment है, किसका नहीं है, yes, all right, चलिया, अब हम बढ़ते हैं, आगे, अब आजाते हैं, अपने sections की तरफ, आप अपने barret में भी देख सकते हैं, यहां भी देख सकते हैं, exactly वही चीज़ें लिखी हैं, exactly वही चीज़ें लिखी हैं, जो आप barret में देख पा रहे हैं, अभी मेरा suggestion ये रहेगा, कि इस तरह ज थोड़ दीजे थोड़ी गर के लिए इस पे आउंगा अगले फाइंट साथ मिनिट के लिए इस पोर्शन को छोड़ीए सिर्फ इस पे नजर डालिए क्योंकि अभी हमें सिर्फ यह देखना है कि कभी का इकल्पेबल हो में साइड होता है वो स्ट्रक्ट्रिंग हमने देख ल मैंने आपको पहले ही मेंसरिया पड़ा दिया था आईपीसी का जो पहला लेक्चर है उसमें हमने मेंसरिया के बारे में बात करी है मैंने हम आपको इंटेंशन समझाया है मैंने हम आपको नॉलेज समझाया है और निग्लिजेंस भी समझाया है तीनों चीज़े मैं आपको बता चुका हूँ तीनों के बीच का difference I hope आपके जहन में बिल्कुल clear है और आपको यह भी पता है कि एक offense constitute करने के लिए act के साथ-साथ state of mind भी guilty होना चाहिए mind भी guilty होना चाहिए दोनों का combination offense बनता है general rule यह है तो यहां देखिए कि यहां लिखा है 299 अपन देख रहे हैं कि कोई भी act culpable homicide कव होता है इसका मतलब क्या हुआ हो सकती है क्या बिल्कुल नहीं हो सकती है अगर माल लेजे मैंने किसी वक्ति को चाकु मारा वो जिन्दा बच गया मरा नहीं वह हो सकता है कभी नहीं कि पहली लाइन में पहली लाइन में यह लिखा हुआ है बहुत क्लिए क्लियरली अपने वीडियो की quality 720 पर जाये या उससे बेटर है अगर अगर अवैलेबल उस पर जाई आप कम quality में देखेंगे तो देर में भी अगर अगर का नेचर क्या था या उस आपका को करते समय आपका state of mind क्या था यह decide करेगा कि आपने culpable homicide किया है नहीं सुर्फ किसी वक्ति की death cause करने से वो culpable homicide नहीं हो जाएगी ये भी देखना पड़ेगा कि किस state of mind में आपने एक वक्ति की death cause करी है तो यहां लिखा है if the act by which the death is caused is done सबसे पहले है with the intention of causing death आपका intention होना चाहिए death cause करने का जिस act से आपने एक वक्ति की death cause करती है वक्ति की जान ले ली है उस act को करते समय आपका intention जान लेने का ही होना चाहिए अगर ऐसा है तो आपने culpable homicide commit किया है अभी अगले आठ से 10 मिनट अपने जहन से मडर रढ़ा दीजिए तो अगर आपका intention है किसी वक्ति की जान लेने का और आप उस intention के साथ एक act करते हैं जिससे सामने वाली वक्ति की death cause हो जाती है तो आपने culpable homicide commit किया है यह कहता है 299 और उसका first जो class उसमें दिया हुआ है first point जो है यह state of mind state of mind का है आपका intention है अब मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से समझा चुका हूँ पहले की classes में motive intention का difference intention knowledge का difference intention क्या होता है desire to produce a particular consequence जब आपको याक करते हैं इस इक्छा के साथ कि इसका यह particular consequence होना चाहिए या मुझे यह consequence produce करना है इस इक्छा के साथ जब आपको याक कमिट करते हैं तो कहा जाता है you have done the attack intentionally आपने उस intention के साथ किया मैं किसी वक्ति को गोली मार रहा हूँ with the intention of causing death of the other person मैंने उसकी जान लेने के लिए act कमिट किया है तो यह intentional है intention प्रूफ करना मुश्किल होता highest degree है आप जानते हैं बहुत अच्छे से मैंसरिया कि highest degree है intention कैसे प्रूफ होता है लेकिन intention देखा जाएगा कि मेरी जगे मैंने किसी वक्ति की अपने act से जान ले ली है अब अगर prosecution को यह प्रूफ करना है कि मेरा intention जान लेने का ही थे उस act के पीछे तो prosecution को यह प्रूफ करना पड़ेगा या prosecution यह प्रूफ करेगा कि मेरी जगे कोई भी ordinary person होता और उसे एक वक्ति की जान लेनी होती तो वो भी उतना ही act करता या उतने ही efforts करता जितने मैंने किये मैंने जो efforts किये किसी वक्ति की जान लेने में कोई भी prudent person होता और उसे जान ही लेनी होती किसी की तो वो भी इतने ही effort करता that's how intention is determined. जैसे आप एक reasonable distance से किसी के sir में गोली मार रहे हैं तो उसके बाद आप ये बोल सकते हैं कि कि आप हमारा intention नहीं था इसकी जान लेने का नहीं बोल सकते हैं जान ल MID को नहीं बोल सकते हैं अगर किसी वेक्ति को दूसरे वेक्ति की जान लेनी होती किसी भी prudent person को किसी भी reasonable व्यक्ति को तो वो इतने effort करता कि सिर में गोली मारता आपने भी वाई किया है तो फिर आपके लिए यह बहुत मुझके लिए प्रूफ करना है कि हमारा intention नहीं था क्योंकि आपके समझ में आ रहा है कि आपकी desire का अब देखो किसी के दिमाग में camera लगा के तो court देखनी लेगा कि आपका क्या intention था क्या नहीं था आपके act से ही पता चलेगा आपके conduct से ही पता चलेगा इसलिए intention को कई बार design of the act भी कहते हैं intention को क्या कहते हैं design of the act क्योंकि वो उससे पता चलता है कि आपने कितने effort किये आपकी जगे कोई भी reasonable बंदा होता तो इतने effort मारता किसी की जान लेने के लिए जगते आपने किये इस तरीके से प्रूफ होगा कि आपका intention था जान लेने का so that is the first point under 299. I hope that is clear. I hope that is clear to everyone. कि अगर आपका intention proof हो गया तब तो आप culpable homicide के लिए libel होगे in first place. इसके अलावा अगर मालने चे prosecution intention proof ना कर पाए क्योंकि intention मैंने कहा highest degree होती है mensorya की. तो और भी लिखा है इसके अलावा जिस act से आपने एक जगती की death cause करी है वो act या तो आपने death cause करने के intention से किया हो या फिर और with the intention of causing such bodily injury as is likely to cause death या तो फिर आपका intention क्या होना चाहिए causing such bodily injury मान लीचे prosecution ये प्रूफ नहीं कर पाता है कि आपका intention death cause करने का है. in that case prosecution may prove कि आपका intention क्या cause करने का था bodily injury cause करने का intention था और ये भी प्रूफ करना पड़ेगा कि आपने जो bodily injury cause करी है intentionally जो आपने bodily injury cause करी है वो bodily injury कैसी है वो bodily injury likely to cause death है likely का मितलब होता है probable हो भी सकती नहीं भी हो सकती थी उससे death but मेरे किसमे तो हो गई है culpable homicide की बात अपन तभी कर रहे है जब मेरे आप से किसी वक्ति की death हुई है लेकिन death होने के बाद check क्या किया जा रहा है क्योंकि मेरा death cause करने का intention proof नहीं हुआ तो मैंने जो body कि या जिस intensity की bodily injuries मैंने दिये है क्या वो लाइकली थी death cause करने के if the answer is yes कि मैंने जो body injury दी है इससे किसी ordinary person की death हो सकती है probability हो भी सकती नहीं भी हो सकती 50-50 chance है अगर इतना sufficient act मेरा है ऐसी bodily injury मैंने करी है in that case I am liable for culpable homicide जैसे मान लीजे for example जहां मुझे एक वक्ति की जान ही लेनी थी intention ही था जान लेने का तब तो reasonable distance से aim करके मैंने उसको गोली मार दी लेकिन मालने चाहे मुझे किसी वक्ति की जान नहीं लेनी है जान लेने का intention नहीं है मुझे एक वक्ति को पीट रहा है बस अब मैं एक baseball का बैट लेके जाता हूँ और बेरहमी से उस वक्ति को पीटता हूँ almost उसकी पूरी body को मैं मारता हूँ उससे मैं यह नहीं लेकता कहां लग रहा है बस मैं को पीट रहा है और मैंने तबियत से बैट उठाके पिटाई गरी एक वक्ति की और random मैंने उसको मारा है bodily injuries दी है माल लीचे अगर consequence में उस वक्ति की death हो जाती है तो फिर यह तो प्रूफ हो गया कि मेरा intention bodily injury cause करने का था तभी मैं baseball का बैट लेके एक वक्ति को पीट रहा था bodily injury का intention प्रूफ है अगर माल लीचे prosecution यह नहीं प्रूफ कर पाता कि मेरा intention जान लेने का था मेरा था ही नहीं जान लेने का intention पीटने का intention था तो bodily injury तो ठीक है कि मैंने bodily injury दी और consequence में death हुई अब देखा जाएगा कि वो bodily injury likely to cause death थी या नहीं अगर वो probable injuries थी जिससे किसी अगर भी विक्ति की जा सकती थी in that case also I am liable for causing culpable homicide so second point क्या state of mind बताता है यह आपका intention तो है but intention death cause करने का नहीं है bodily injury cause करने का है और वो जो bodily injury वो likely है to cause death likely to cause death I hope that is clear तो यह है second clause इसके बाद आते हैं पन तीसरे clause अब मान लीचे मैंने किसी को bodily injury भी cause नहीं करी या मेरा वो intention नहीं है bodily injury cause करने का भी intention नहीं है in that case 299 says a person commits culpable homicide if the act by which the death is caused is done with the knowledge अब intention ही नहीं सिर्फ knowledge है with the knowledge that the act is likely to cause यहाँ पे भी क्या है मैंने एक act commit किया है यह तो है कलपेबलों में side की मैंने एक act commit किया है और मेरे act से किसी वक्ति के death हो जाती है अब यह देखा जाएगा intention मल लीजिए प्रूफ होई नहीं पा रहा है ना तो मेरा intention किसी की जान लेने का था उस act को करने के पीछे ना मेरा intention bodily injury cause करने का था तो फिर यह देखा जाएगा कि मैंने जो act किया क्या उस act को करते समय किसी भी reasonable विक्ति को यह knowledge होता कि इससे death cause हो सकती है likely to cause death क्या death cause हो सकती है इस the answer is yes the name again libel for culpable homicide अगर मैं कैसा act करता हूँ जिसमें मेरी जगा कोई भी गत्ति वो act commit करता तो उससे यह knowledge होता कि इसससे death हो सकती है हर जगा likely इसमें भी likely है इसमें भी likely है this is probable probability की बात है this is probability हो सकती है death तो इस तरीके के कोई भी आप में इस knowledge के साथ कर रहा हूँ in that case also I am libel for culpable homicide कैसे होते है या जैसे मान लीजे राश ड्राइबिंग मैं आपको पहले भी पिछली क्लास में यह चीज़ बताई है कि मान लीजे मैंने एक नहीं एक SUV गाड़ी खरी थी अच्छी कोई बड़ी सी और क्योंकि पैसे खर्च करें तो मज़े लेने हैं गाड़ी अब Saturday को एक ठीक ठाक से एरिया में जहां रीजनेबल भीड होती शाम के 6-7 बजे के आसपास मैं एकदम तेज स्पीड में 120-130 की स्पीड में क्योंकि भाई आप पैसे खर्च करें आपने महंगी गाड़ी पर तो आप वसू लेंगे वह मैं ना किसी की जान लेने का ना तो इंटेंशन ना मेरा इंटेंशन किसी को बोडिली इंजरी कॉस करने का है बहुत ही सज्जन वक्ती हूं मैं एकदम अहिंसावादी लेकर आप क्योंकि पैसे खर्च करें थे गाड़ी पर तो उसके मज़े तो लेने थे तो इसलिए मैं र करती की डेथ कॉस हुई क्या इसमें डेथ कॉस करने का इंटेंशन था आंसर इस नो क्या इसमें मुझे नॉलेज था की सारी क्या इसमें मेरा इंटेंशन बोडिली इंजरी कॉस करने का था आंसर इस नो मैं बिल्कुल डिजायर नहीं कर रहा था ऐसा कोई भी इंटेंशन क होता है when you desire a particular consequence मैं तो कुछ नहीं कर रहा था मैं तो मझे लेना चार रहा था बस गाड़ी के that was the scene तो ना तो यहां death cause करने का intention है ना यहां body injury cause करने का intention है but as a prudent person I have that knowledge as a prudent person I have that knowledge कि मेरे इस act से death हो सकती है likely है और हो गई हमारे case में in that case I am again liable for culpable homicide अब इस बात को थोड़ा समझीएगा यह जो likely वाली चीज में बोल रहा हूं probable था कि वह भी पूड़ेंट परसन होता है उसको इतना knowledge होता है कि यह से जान भी जा सकती है किसी वाथी कि तो यह आपका knowledge knowledge क्या होता है awareness of the consequence जैसे intention क्या होता है desire to produce a consequence आप चाहते हैं वो consequence producer knowledge में आप अच्छी चाहते नहीं है but as a prudent person आपको पता होता है कि यह consequence हो सकता है मेरे आख का that's what knowledge means and that's what the difference between intention and knowledge is intention में आप चाहते हैं वही consequence produce करना knowledge में आप चाहते नहीं है but आप चाहते हैं as a prudent person कि यह हो सकता है that's knowledge तो उस knowledge के लिए भी आप culpable homicide के लिए liable हो सकता है I hope that is clear to everyone yes or no ये तीनों बाते समझ में आई आए आपके कब आपका act culpable homicide में आएगा कब आपका culpable homicide कहा जा सकता है सबसे पहली requirement है आपके act से किसी वक्ति की जान जानी चाहिए death होनी चाहिए किसी वक्ति की फिर देखा जाएगा कि जिस act से आपने वक्ति की जान ली है उसको करते समय क्या आपका intention था if the answer is yes you are liable for culpable homicide if the answer is no फिर देखेंगे क्या bodily injury cause होई है if the answer is yes आप bodily injury cause होई है देखा जाएगा कि आपने intentionally bodily injury cause करी है और जो bodily injury आपने intentionally cause करी है उसके consequence में death होई है और हो जो bodily injury आपने intentionally cause करी थी वो bodily injury likely थी अब यह कौन बताएगा वो likely थी या नहीं दोक्तर बताएगा obviously intensity देखके जो आपने घाव दिये हैं उसको उस bodily injury से दोक्तर बताएगा है कि और मान लीजे आपने bodily injury दी ही नहीं intentionally आपने कोई bodily injury भी नहीं दी है तो knowledge में भी आप आ सकते हैं अगर आपको knowledge है in that case also आप liable हो सकते हैं for culpable homicide I hope that is clear to everyone तो यह हो गया भाई साब आपका culpable homicide है भी अभी सिर्फ culpable homicide की बात करी है murder की बात नहीं करी है अब उसकी करूं मान है इसलिए मैंने कहा था पहले इतना समझना थोड़ा जरूरी इसको एक बार जहन में बढ़ा लेंगे आप प्रपरली तो फिर आगे आपको problem नहीं होने वाली है तो knowledge से भी आप guilty हो सकते हैं सरूरी नहीं कि आपका intention knowledge मतलब awareness of your act consequence of your act मैं कोई काम कर रहा हूं as a prudent person मेरे को पता है आप यह नहीं बोल सकते कि साहब मैंने तो सोच ही नहीं थे मुझे तो पता नहीं था मेरी जगे कोई भी reasonable person होता उसकी नजर से हमेशा दिखा जाएगा चाहा intention या knowledge मेरी जगे कोई पड़ा यह कब एक आप इस सरकल के अंदर आएगा अब हो सकता है इसी में से कुछ मढ़र भी हो क्योंकि हम अभी कौन सा सरकल पड़ रहे हैं यह वाला अभी अपन पड़ रहे थे एक बार फिर से इसको में ड्रॉ कर देता हूं यह तो कि आज यह करके ही जाना है इसको आज खतम ही करके जाना है मैंने आपको यह बता दिया कि कब एक आप इस सरकल में आएगा अभी अपने बस इत्ता बड़ा है अब जैसा हमने देखा पनिश्मेंट वाले सेक्शन में 302 कहता है कल्पेबल होमिसाइड अमांटिंग टू मडर को पनिश करता है 304 पनिश करता है कल्पेबल होमिसाइड अमांटिंग टू मडर को और डिफाइन आप क्या कर रहे है 299 में सिर्फ कल्पेबल होमिसाइड तो उसके बाद सेक्शन 300 रखा गया है और अब 300 बताएगा कि इस कल्पेबल होमिसाइड की काटेगरी में तो आपका आट आगया है लेकिन कब वो एक मडर बनेगा यह आएंगे आपके मडर बने डाएंगे अब आपन देखेंगे कब एक कल्पेबल हमिसाइड मडर होगा एक बात जरूर ध्यान रखना किसी भी आट को इस काटेगरी में आने के लिए मडर के अंदर आने के लिए किसी भी आपको इस बड़े सर्कल में आना पड़ेगा पहले तो उस आपको कल्पेबल हमिसाइड के एसेंशल फुल्फिल करने पड़ेंगे उसके बाद ही वो मडर बनेगा यस और नो यस और नो यह बात समझ में आई आपके अगर आप इस सर्कल को देखेंगे किसी भी आपको मडर बनने के लिए पहले कल्पेबल हमिसाइड होना इसलिए मैंने कहा था कि मडर इस अकाइंड ओफ कल्पेबल हमिसाइड ओनली यह बात मैं सब कहां से ड्रॉ कर रहा हूं सब बेरट से कर रहा हूं एक चीज़ बता हूं कैसे क्या आ रहा है अब आईए ज़र आप 300 पर कि यह आपका सेक्शन 300 सेक्शन 300 कहता है सब्जेक्टू सर्टेन एक्सेप्शिंज इसको फिलहाल प्राद देजे अच्छे एक्सेप्शन को बात अपन पढ़ने जा रहा है उसके कुछ एक्सेप्शन है उनका आपन बात मेरें आएंगे क्या लेखा है? इंडिपेंडेंट आक्ट नहीं है आसśmy Öन सभा है अगर आपने elect for judiciary admission लिया है तो आप यहां के broadly आप इस institute के student हो गए, अब अगर आप कुछ और additional चीज़ें fulfill कर दें, थोड़े सी दम लगा दें तो आप judge बन जाएंगे, अगर आप judge बन जाएंगे, इसका मतलब यह कि आप elect के student नहीं रहे, नहीं, क्योंकि judge तो यहां का student ही बन homicide is murder, if the act by which the death is caused, और वैसी बात है, death to cause होगी, क्योंकि murder क्या है, culpable homicide में ही क्लियर नहीं लिखा था, विल्कुल क्लियर नहीं लिखा था कि death cause होनी चाहिए, act by which death is caused, तो वो तो रहे गए, अब यह जो बात लिखी है, culpable homicide is murder, this is very important, फिर लिखा है, if the act by which the death is caused, is done, कैसे कि आपने किस state of mind में किया तो लिखा है, with the intention of causing death, same, exactly same, आप दोनों देखिए, कोई difference नहीं है, with the intention of causing death, इधर पे भी है, तो अगर मैंने किसी विक्ति को 3-4 फिट के distance से बंदुक लेके aim करके गोली मारी, और उसकी death cause कर दी, यह प्रूफ होता है कि मेरा intention ही था death cause करने का, मेरे conduct को देखके समझ में आ रहा है कि मेरा intention death cause करने का था, अब आप बताइए वो किस category में जाएगा, वो culpable homicide हो या murder हो, ब matter head, बताइए था, नजरीन ने कि इलस्ट्रेशन दिया है, विटा दाटाइस, transfer of malaise, थोड़ा सब्र जरूरी है, इसलिए मैं कहता हूं, थोड़ा रुकी है, वह दागे निकल गया, तो भाई साब, यह act जो मैंने आपको बताया है, कि 3 feet के distance से aim करके एक व्यक्ति को को पोली जिस act से एक व्यक्ति की जान लिये, उस act को करते समय मेरा intention था जान लेने का, यह act culpable homicide भी है और murder बन गया, यह मैं क्यों कहा रहा हूं, क्योंकि 299 जनरल ही culpable homicide को define करता है बस, फिर हमें पता चलता है कि यह act यह वाला particular culpable homicide murder में आगा, कौन सा वाला, जिसमें intention है, आपने homicide में भी है, वो culpable homicide है, और वो किस nature की culpable homicide है, culpable homicide amounting to murder है, वो culpable homicide कैसी है, amounting to murder, वो murder बनेगी, ठीक, अब आप एक बात समझेगा सारा, आपके जहन में शायद यह सवाल आएगा, कि साब जब intention कोई भी आप act करते हैं, जहां आपका intention death cause करने का होता है, और आप कहरे हैं कि व इदार ही लिख देते हैं इदार लिखने की क्या जरूरत है, यह जो सेम बात दोनों जगे आप अपने बेरक में भी देखेंगे, 299 में भी सेम sentence लिखा और 300 में भी सेम sentence लिखा है, इसका purpose क्या है, दो जगे क्यों लिखा आपने, एक जगे ही लिख देते, भारत वाले बना अब इस बात को जरा समझी है, इस चीज से related बहुत मित है, कोई कहता है, इंटेंशन दोनों में लिखा है, लेकिन डिगरी का डिफरेंस है, और भाई डिगरी का डिफरेंस कहा हो जाएगा, जब सेम sentence है, सेम टर्म है, इंटेंशन तो इंटेंशन नहीं रहागा, डिगरी का लिख के चाले गए, उन्होंने सोचा था कि मारत के लोग समध्दार समझ लेंगे, इंटेंगे, समझ में नहीं आया है, तो ऐसा नहीं होगा, अब अपन बिजजद ही नहीं कराएंगे, मैं सम्झा हूँगा, दोनों जगे पर लिखने का परपस यह है, क्योंकि मैं आपसे क्या बार-बार क्या रहा हूँ, कल्पेबल हॉमिसाइड ही मढर है यहां क्या लिखा है, यह जो sentence अगर इस intention वाले sentence को यहां नहीं लिखा जाता, तो यह बात गलए हो जाती, जो यह लेकि कैनी है, कल्पेबल होमिसाइड हो जाईड सर्फ मढर, फिर वह हो अगशे की जान लेने का था वो एक सिर्फ murder होता वो culpable homicide नहीं होता अगर 299 से यह हटा दिया जाए तो फिर यह सरकल जो हमने बनाया था यह सब खतम इन सब का मतलब नहीं निकलता यह जो मैंने बनाया है अब आप यह चाह रहे हैं अगर वो intention वाला point murder से हटा दिया जाए 300 से हटा दिया जाए तो आप यह चाह रहे हैं कि कोई act murder में तो fall करे मगर इस हरे circle में fall ना करे बात यह हो जाती फिर जो कि possible नहीं है क्योंकि murder is a form of culpable homicide only इसी लिए वो पहला clause लिखा औ कोई act यहां हो के या कोई act यहां हो के place हो के murder हो सकता है कि यहां place हो के नहीं हो सकता उसको यहां आने के लिए murder में आने के लिए इस circle में भी तो आना पड़ेगा बैटा 299 में भी तो आना पड़ेगा इसी चकर में same चीज लिखी कि जब आपका intention है किसी व्यक्ति की जान लेने का और इस intention के साथ आप एक act कमिट करते हैं जिससे व्यक्ति की जान लेते हैं वो culpable homicide है और कैसी culpable homicide है? culpable homicide amounting to murder. murder को अलग चीज नहीं है. culpable homicide का ही एक type है. उसको हम कहते है culpable homicide amounting to murder. जो culpable homicide murder amount कर जाती है उनी को murder कहते हैं. तो भाई उस white circle में आने के लिए यहां दोनों लिखे गए हैं दोनों में कोई difference नहीं है. और चाहिए भी नहीं difference. क्यों difference चाहिए भाई आपको? Just because कि आप जब से law college में गए हैं आपने सुना है what is the difference between culpable homicide and murder? इसलिए आपको difference चाहिए. ऐसे नहीं है. होना भी तो चाहिए कुछ. उसी दा तो type है वो. चीक. इसलिए दोनों चीज़ें यहां लेखी हैं. क्योंकि यह सिर्फ culpable homicide को बता रहा है. यह कोई category 299 कोई categorization में जाही नहीं रहा है. मैंने आपको अभी बता है कि 299 कोई categorization में जाही नहीं रही है. यह तो 299 तो सिर्फ culpable homicide को define करता है. बहुत ही सीधा साधा बच्चा है 299. वो सब लफडे में पढ़ी नहीं रहा है. यह वो बच्चा है जो चुपचाप IPC पढ़ रहा है. उसको इससे मतलम नहीं UP देंगे क 36 गड़ देंगे. दोनों में काम आएगा. अपन categorization में नहीं जा रहे. क्लासिफिकेशन में जाई नहीं रहे. 299 ने तो simply बता दिये यह है. अब आप देख लो किस तरीके का. यह जानने के लिए कि वो culpable homicide किस तरीके का होगा? आपको पढ़ना पढ़ेगा 300. क्योंकि 300 बता दिया है कि culpable homicide क्या होता है और कौन सी culpable homicide murder होती है. तो फिर यह बताने की जरूरत नहीं है कि कौन सी culpable homicide murder नहीं होगी. और उसके लिए फिर से एक बार इस चितर पर आप आईए. तो थोड़ा बेहतर और एक बात में आपको कन्वे करूँगा. अब इधर ही देखना. इधर पार्ट में डिवाइड कर देता हूँ. एक ये पार्ट हो गया, एक ये पार्ट हो गया और एक ये पार्ट हो गया. तीन पार्ट हो गया. पहला, दूसरा, तीसरा. ये मैंने क्यों किया? पहला वो एक जिससे बंदे की death होई है और परसन का intention था death cause करने का. दूसरा वो जहा intention था bodily injury cause करने का और तीसरा वो जहां knowledge था. इन्हें तीन तरीके से हो रहा है भीया, culpable homicide, yes or no? इन्हें तीन तरीके से हो रहा है. तो यहां मैं लिख देता हूँ, ये कौन सा है? जहां आपका intention है. intention क्या cause करने का? death cause करने का. ये पहला clause हो गया 299. तो जितनी भी culpable homicide है, जिसम सारी कि सारी कलपवλbe homicide murder है, तो ये सारी कि सारी कलपवल homicide जो है, ये वाली, ये क्या है? murder है. इसारी कि सारी कलपवल homicide, ये पूरा murder है. यहां कोई distinction नहीं हो. और 300 में भी लिखा है, 299 में भी लिखा है, पर पर ये क्तियर है, मयरी रहान से. तो कि culpable homicide को ही murder होना है, murder होने के लिए इसके बाद आते हैं अपन second वाले की बात करते हैं, second वाला क्या है culpable homicide में, आपका intention हոना चाहिए, किस बात का intention होना चाहिए तो भाई साब bodily bodily injury cause करने का intention होना चाहिए और यह bodily injury कैसी होनी चाहिए तो उसमें लिखा है likely likely होनी चाहिए death cause करने यह है दूसरा पूरा अब likely एक बड़ी category है जा संभावना है मैंने क्या उससे हो भी सकती है नई भी हो सकती है दोनों करेगी कि संभावना थी हो सकती है यह संभावना होनी चाहिए संभावना होनी चाहिए कि हो सकती थी और मेरे केस में हो गई है तो वह act palpable homicide बना अब ज़रा समझिए second point 300 में क्या लिखा है इसको ध्यान से पड़िए तो यहां लिखा है with the intention of causing such bodily injury यहां पर भी देखिए intention क्या है bodily injury cause करने का यहां भी क्या था intention bodily injury cause करने का यहां भी intention bodily injury cause करने का लेकिन difference कहा है as the offender knows to be likely to cause the death of the person to whom the harm is caused यहां likely नहीं है यह बहुत broad category थी likely में हर probability आती है यहां थोड़ा सा specific हो गया आपका intention तो bodily injury का ही है वो ही जो मैंने example बताया था अब जो मैंने आपको एक example बताया था कि एक baseball का बैट लेकर मैं randomly एक वक्ति को पिटता हूँ वहां पे मेरा intention bodily injury cause करने का तो है लेकिन वो bodily injury कैसी है likely जरूरी नहीं कि हर case में death होती होती इस तरीके का की bodily injury मैंने cause करी जहां थोड़ा specific हो गया यह कह रहा है bodily injury as the offender knows जिसने वो offense किया है उसको पता हो कि इस वक्ति की तो death हो ही सकती है special knowledge की बात करता है जैसे मान लीजिये मुझे पता है एक वक्ति है जो अल्रेड़ी वीक है अभी अभी विमारी से उठा है मान लीजिये वो अल्रेड़ी बहुत वीक है हो गया जिस आप से मैंने वक्ति की death cause करी है अगर वहां मेरा intention proof हो गया death cause करने का तब तो मैं पहले clause में guilty हो गया murder के लिए simple it is लेकिन हो क्या रहा है मेरा intention proof नहीं हो पा रहा है कि मेरा death cause करने का intention है उस case में समझ यह सारा क्या हो रहा है तो यहां पर आप वो जो person है उसके बारे में मेरे पाँ special knowledge है यह clearly लिखा है offender knows to be likely to cause the death of the person to whom जिसको मैं वो injury दे रहा हूँ मेरा intention तो bodily injury cause करने का ही है लेकिन वो जो injuries में जिस वक्ति को दे रहा हूँ मुझे पता है कि इसकी death हो सकती है क्योंकि उसकी disease का या किसी vulnerability का knowledge is special knowledge है ऐसे case में अगर मैं उसको ऐसी injury भी दूँगा which is likely to cause death तब भी मैं किसके लिए liable होंगा अगर consequence में death हो गई तो murder यह वाली culpable homicide भी क्या हो जाएगी murder हो जाएगी तो कि 300 में आ जाएगी और मैं liable अब हो जाऊँगा 302 के था है murder के charges लग जाएगी दोनों में difference समझगे यहां likely है simple होने के chances थे और हो गई है यहां मेरे को special knowledge था उस्वक्ति के बारे में offender के पास special knowledge होना चाहिए ऐसे है अगर आपने death cause करी है gravity बढ़ गया आप थोड़ा सा difference को आप समझते चलना in clauses से आपके act की intensity आपके guilty mind की intensity बढ़ रही है special knowledge था कि वह वल्नरेबल विक्ति निपट जाएगा फिर भी आप ऐसी हरकत कर रहे हैं तो अब आप सिर्फ अब आप सिर्फ culpable homicide के लिए liable होंगे अब आप culpable homicide amounting to murder के लिए liable होंगे तो यह act आपका किदर जाएगा तो उसको ज़रा समझ यहां पर कि जो चीज़े 300 माएंगे में अब यह एक ब्रॉड काटेगरी किया 2.299 इसमें हम एक सब काटेगराइज़ेशन कर देते हैं जिसमें मैं लिख दे रहा हूं special knowledge तो यह है culpable homicide भी क्योंकि likely की जो broad category है कि मैंने एक एक व्रक्ति की जान ले ली है इसमें likely था जान लेना likely था death cause होना उस broad category में भी act आ रहा है लेकिन थोड़ा सा ज्यादा specific हो गया यह थोड़ा सा ज्यादा specific हो गया इसलिए इसी part में यह act आ गया और यहां में liable हो गया क इसके अंदर 300 के अंदर है ऐसे इसका जरा third point पढ़िए third point जो है यह भी bodily injury cause करने की बात करता है with the intention of causing bodily injury same है intention है bodily injury cause करने का है to any person and the bodily injury is now this is very important and the bodily injury is sufficient in the ordinary course of nature to cause death यहां पर भी मेरा intention किसी रखती को एक bodily injury cause करने का ही है लेकिन वो जो bodily injury मैंने cause करी है वो कैसी है यहां जो likely थी probability death cause करने के लिए probability थी वो यहां कैसी है certain है sufficient in the ordinary course to cause death अगर sufficient है मेरी bodily injury to cause death in ordinary course of nature in that case I am liable not only for culpable homicide but culpable homicide amounting to murder जैसे मैंने आपको वो example दिया था कि एक baseball से random body parts पर मैं मर रहा हूँ एक वक्ति को मेरा intention bodily injury cause करने का ही है और randomly मैंने पिटा ही करी है तो मेरा act कैसा मेरी bodily injury कैसी थी likely to cause death death हो गई culpable homicide तो हो गया मुस से अब अपने को देखना है क्या culpable homicide amounting to murder है मान लेजे एक baseball का बैट लेकर एक वक्ति के पास मैं जाता हूँ body injury cause करने का intention है मेरा और उसके सिर्पे सिर्पे कम से कम दस बार मैं मारता हूँ और अच्छे से एक तम पूरे force पूरी ताकत लगाके दस बार में उसके सिरी सिर्पे मारता हूँ और सर खोल देता हूँ उसका इससे उस वक्ति की death हो जाती है अब आप ज़रा बताईए यह मान लेजे बेसबॉल की जगे थोड़ा और क्लारिटी के लिए अपन ले लेतने का आईरन रॉड बढ़ यार मवी सा लोहे कावो में लेकर गया हूँ और वह मारी है मैंने सिर्प एक वक्ति पूरा सिर्प खोल दिया उसका अब आप बताईए इंटेंशन तो बॉडिली इंजरी कॉस करने का ही है क्योंक बताईए कैसी है इसंट इंट सफीशंट इन ओर्डिनरी कोर्स अगर वक्ति रजनिकान से तो बात अलग है बाकि नॉर्मली किसे भी वक्ति के टेथ हो जाएगी और किसे भी और्डिनरी परसंट की टेथ हो जाएगी उसके सिर्फ पर आट जस आप आरन रोड मारेंगे तो तो जहां इस तरीके की इंटेंशनली कॉस करी अब मेरा आक्ट जो है वो सिर्फ इसमें ना के सिर्फ इंटेंशन लाइकली में आके कहां चला जाए एक काटेगरी और बना लेता है यहां मैं लिग देता हूं सफीशंट सफीशंट इन ओर्डिनरी पोर्ट्स तो यह कल्पेबल होमिसाइड भी है बट कल्पेबल होमिसाइड कैसी है यह अमांटिंग टूम अडर है तो कि इसमें सर्टेनिटी ज़्यादा है आप एक डिफरेंस देखेंगे यहां तो आपको समझ में आएगा इसमें सर्टेनिटी जादा है इधार कारेकरम लाइकली वाला था आपने जिस बॉडिली इंजरी से जान ली है लाइकली था तो वो सिर्फ कल्पेबल होमिसाइड था जहां ज्यादा सर्टेन हो गया कि आपको स्पेशल नॉलेज ऑफ इंडर के बारे में या आपने जो बॉडिली इंजरी कॉस करिए वो सफीशन्ट एंडी और और नरी कोर्स तो वो क्या हो जाएगा अब वो मडर की काटेगरी में भी आगे इसका मतलब यह नहीं कि वो कल्पेबल हमेसाइड नहीं है कल्पेबल हमेसाइड तो पहले होना उसे तभी वो मडर कहलाईगी विकाज 300 की पहली लाइन में ल अब आते हैं आखरी वाले पॉइंट पे जहां आपने एक आक्ट किया है उस एक्ट से किसी व्यक्ति की जान ले ली है अब देखा जाएगा कि वह नॉलेज किस इंटेंसिटी का है किस डिगरी का है अगर यह कहा जाए कि नॉलेज है विच इस लाइकली टो कॉस देथ तो हो गया लेकिन अभी वह मडर नहीं हुआ अगर सिर्फ इतना ही है लाइकली ही है तो वह मडर नहीं होगा मडर कम होगा तो इसके लिए फॉर्थ पॉइंट पढ़िए विद्धी नॉलेज आक्ट इस सो इमिनेंटली डेंजरास अब देखिए नॉलेज कैसा है यहां नॉले इस बात का नॉलेज था यहां नॉलेज कैसा हो गया जहां मैं कोई असा अक कमेट कर रहा हूं जिसमेरा इंटेंशन तो नहीं है किसी वक्ति की जान लेने का लेकिन सर्टेनिटी है नॉलेज है मुझे कि इस आक्ट विल इन ओल प्रोबेबिलिटी इट मस्ट कॉस डेट मैं जो एक कर रहा हूं इससे डेथ होने की पूरी संभावना है फिर भी अगर मैं वो एक कमिट करता हूं so that will be considered as murder under clause 4 भर्शा ने लिखा राश ड्राइविंग बड़ देर विल डिफरेंस बट्वीन डिग्री जहां आपके सामने एक व्यक्ति खड़ा है और उसके उपर आप चड़ा दे रहे हैं सीधे ले जाके that may come within this category यहां knowledge हो रहा है जहां line of action में victim आ रहा है जहां likely है वहां सिर्फ यह है अब एक बात समझे ज़रा यहां पर highest degree of knowledge required is that's correct कि भाई आपका certainty के सांथ पता होना चाहिए कि इस act से death हो जाएगी जैसे भीड है आपने उस पर गोली मार आपने गोली चला देखे आप illustration पढ़ेंगे वेरट में ऐसा illustration दिया है a fire a person fires a cannon on a mob without any justification a person fires on a mob without any justification गोली मार देता है कोई बीड में देखे इंटेंशन का पूट प्रूफ होगा चंडरली ज़रा आप किसी particular वेक्ति को एम करके गोली मार रहा है तो आपका intention तो उसकी जान लेने का बीड वाले illustration क्यों दिये है knowledge में क्योंकि आपको यह समझना है कि हाँ intention नहीं है अगर वेक्ति का intention प्रूफ हो गया तो उसके इंटेंशन कैसे नहीं है हम उसको पहले close में क्यों ले जा रहे है कि साब आपका तो intention ही death cause करने का था अगर मुझे पूरी certainty के साथ यह knowledge है कि मैं जो act commit करने जा रहा हूँ it must in all probability cause death तो फिर यह कैसे होगा कि मेरा intention नहीं कैसा हो सकता है practically कि मेरा intention नहीं है फिर भी मुझे knowledge है कि in all probability I am going to cause death of somebody इस सवाल ने मुझे काफी परेशान किया कि law college में जब थोड़ा बहुती है समझ में आया था IPC किताबें पढ़ी बहुत सारे illustration cases धूंडे हर जगा बड़ा ही ordinary सी बात लिखी है a person fires on a mob a person fires a cannon on a mob without justification यह बात कुछ समझ ने करने को law पढ़ने अपना आया ही थे क्योंकि साइन्स अपने बसका बिल्कुल नहीं था दस भी ग्लास में छोड़ दिया था क्योंकि यह जो इस ग्लास में भरा है यह है अब इसमें कहां है hydrogen के दो अपने को ज्यादा आपने समझ माइक सामने दिखना चाहिए तब ही थोड़ा दिमाग में तो इस चीज से काफी मैं काफी टाइम परेशान रहा इस सवाल को लेकर क्योंकि इसका कुछ बढ़िया मिला नहीं कि कैसे कोई बिना अगर आपने देखी हो तो मिरजा पूर का निर्जापूर का जो पहला सीजन है उसमें ऐसा इंसिडेंस मैंने देखा अगर आपने देखा होगा तो तो पूल आपके कालीन बहाया और अखन्डा नंतर पार्टी उनके एक बेटे हैं फूल चंतर पार्टी तो मुन्या वया कि पापा की कट्टे व्ट्टे की फैक्टरी है है यही सारा काम वो करते हैं लगते हैं के बंधुक लेकर जाते हैं और कहीं भी गोलिया बरसाथ में दोस्तों के साथ q q q सबक और इसे मस्ती सब्सक्राइब उनको बहाराच जाती हुई दिखती है can प्रॉबलम है कि डांस करते करते वह इतना जाधा इन्वाल्व हो जाते हैं कि उन्हें होश ने रहे था कि वह क्या कर रहे हैं। वह अपनी बंदोग निकालते हैं और पर वह यह उंकल से डांस करवाते हैं। एक अंकल उनको इंटराप्ट करते हैं क्योंकि वो थोड़ी बत्तमीजी भी कर रहे थे उस वारात में बिन बुलाए थे, डांस कर रहे थे, बत्तमीजी कर रहे थे, अंकल उनको इंटराप्ट करके बोलते हैं okay, कौन हूँ तुम? तुम किसकी तरफ से Pew? लड़की की तरफ से वो या घड़की वालों की तरफ से तो मुन्ना भईया तो बंदुक निकाल लेते हैं करते हैं हम इनकी तरफ से हैं और अंकल से कहते हैं आप डांस करो रहेते गरोशन बाला उनसे डांस करवाते हैं और खुट डांस में इतना इंवॉल्व हो जाते हैं व इसका डिसायर नहीं है किसी को बॉडिली इंजरी देने की ज़न देने की फिर भी कोलियां बरसा रहा है वो वेक्ति सड़कते। कि वेक्ति का नॉलेज हो उसको नॉलेज हो कि इन पर प्रभाइबिलिट इस गॉस्टेथ लेकिन इंटेंशन एपसेंट हो इसी वेब सीरीज में अगर आप आपके देखेंगे तो एक बुड़ु भी यह जो बहुत ही इंफ्लुएंस्ट है इन से मुन्ना बहिया के जीवन से वो हमेशा एड्मार करते हो वैसा बनना चाते हैं और यह भी जाके कालिंग भी यह कि जाएंग में जब पहली बार शामिल होते हैं तो इनको बंदुक दी जाती है यह भी पागल हो जाते है पिस्टल देखके और रात के समय अधर उदर गोली चलाते है इस शहर में वो भी से खोशी में गोलियां बरसा रहें यह जो चीज है यह एक्चुली पॉसिबल है यहाँ पर लाइकली है यहाँ पर सर्टेनिटी है नॉलेज में कि डेथ होनी है इन ओल प्रोबैबिलिटी मस्ट कॉस्ट जहां यह हो गया वहां अप लाइबल हो गया किसके लिए अब कल्प करेगी मड़र यह हमने यहां देख लिया अब मुझे बताइए ऐसे आक्ट्स जो 299 की काटिगरी में तो आ रहे हैं लेकिन 300 में नहीं आ रहे हैं वो सब कहां पनिश होंगे तो वो सब होंगे 304 में कल्पेबल होंगे 304 में जैसे ही लाइकली वाला कि माल नीचे मैं एक सलक कि मैं सडक पर जा रहा हूँ 120 की स्पेड में ठीक ठाग क्राउड़ सडक है किसी की जान जा सकती है अगर मैं ऐसे मैं वक्ती को उड़ा देता हूं तो मैं culpable homicide के लिए तो liable हूँ, लेकिन क्या मैं culpable homicide amounting to murder के लिए liable हूँ, क्या in all probability I had knowledge, then the answer is no, नहीं, वो सिर्फ culpable homicide था, murder की category में नहीं आया, ऐसे जितने भी acts होंगे, वो सब punished कैसे होंगे, वो सब क्या कहलाएंगे, वो सब कहलाएंगे, culpable homicide not amounting to murder, यह जो मैंने आपको ब बता दिया, likely है सिरफ, और मैंने किसी वक्ति की जान ले ली है, मैंने एक आक्ट से वक्ति की जान ले ली है, बट मेरा आक्ट ली था, death cause करने के लिए, probability थी, वो certainty के category में नहीं पहुचा, तो मेरा act culpable homicide तो है, लेकिन वो amounting to murder नहीं है, इसका मिकले वो के लिए, वो है, culpable homicide इसको अलग से डिफाइन करने के जरुवत नहीं थी, सीधे punishment बता दिया, 304 में punish होगा, that's it, ऐसे bodily injury वाला समझ लीजिए, जो second clause था, 299 का, कि मैंने एक baseball का बैट लेकि एक टिक्ति को randomly मारा है body पे, और उसकी death cause हो गई है, अब इसमें, ना तो में murder के second clause में गया, जहां special knowledge of offender के पास, कि इसकी तो death हो सकती है, ना तो में उस category में गया, ना मेरा, मेरी जो bodily injury है, वो इस category की है, कि it is sufficient in the ordinary course of nature to cause death, उस category में भी मैं नहीं जा रहा हूँ, इसका मतलब क्या हुआ, मेरा act culpable homicide तो है, but it doesn't amount to murder, वो भी कहा punishable होगा, वो किस तरीके की culpable homicide होगी, वो होगी culpable homicide not amounting to murder, और उसका punishment किदर मिलेगा, 304 में मिलेगा, so that's how this whole concept is, culpable homicide, ये दो तरीके की है, amounting to murder, not amounting to murder, जो culpable homicide murder amount करती है, उन्हीं को अपन murder के अत्त, इसको बताया गया है, 300 में, define किया गया, और punish किया गया है, 302 में, इसको बताने की ज़रुत ही नहीं, सीधे punishment बता दिया 304, क्योंकि जो एक culpable homicide हो गया है, बट murder नहीं बन पाया, वो हो गया, culpable homicide, not amounting to murder, और उसका आपने बना दिया, punishment अलग से, अब बताईए ज़रा, कि ये कहानी समझ में आई या नहीं, तो अपना आगे बढ़े हो और, अब थोड़े से, चोटे मोटी चीज़ें आप और हैं, अ आल राइट, येस, आल राइट, आल राइट, चलिए, खनवे हो गई है बात, काफी हत्तर, संपुर्ण रूस रूप से समझ गया है, क्या बात है, बहुत बड़ी है, अल राइट, आल राइट, आल राइट, चलिए, अब हम कहां पहुँचेंगे, देखिए, ये तो clear हो ग लिखा है, subject to certain exceptions, culpable homicide is murder, अगर इन में से किसी एक काटेगरी में आता है, तो, घ्यान से सुनना मेरी बाद, subject to certain exceptions, culpable homicide is murder, if done with any of these, कैना अगा मतलब, अगर एक act इस काटेगरी में आया है, तो वो क्या होता है, murder, except certain circumstances, इसका मतलब ये है, कि अगर act in specific certain exceptions की काटेगरी में आ रह है, तो भले ही वो 300 के essential भी fulfill कर दे, तब भी वो culpable homicide murder नहीं होगी, घ्यान से सुनना फिर से इस बात को, यहां लिखा है, subject to certain exceptions, culpable homicide is murder, if this, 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 this applies to that act, इसका मतलब क्या हुआ, कि अगर वो act exception की काटेगरी में है, तो भले ही वो यहां fall कर जाए, तब भी वो culpable homicide murder नहीं होगी और अगर culpable homicide murder amount नहीं कर रही है, तो वो culpable homicide कैसी होगी, वो culpable homicide होगी, culpable homicide not amounting to murder, वो culpable homicide कैसी होगी, culpable homicide not amounting to murder होगी, I hope that is clear, तो अब हम देखते हैं वो certain exceptions, वो circumstances, जिसमें fall करने की वज़े से, एक ऐसा act जो murder हो सकता था, इसके essential भी fulfill कर रहा है, लेकिन वो culpable homicide murder नहीं बन रही है, क्योंकि वो exception में fall कर रही है, इसलिए वो क्या होगी, वो सिर्फ और सिर्फ culpable homicide not amounting to murder के लिए punish होगी, क्या है ये circumstances, उसके लिए bear act पर आ जाईए, अब वापस अपने bear act पर आईए, और निकालिए ज़रा 300, और section 300 में जैसा मैंने आपको भी बताया, except in the cases here and after accepted, culpable homicide is murder if this happens, और exception कहां दिया है, तो आप देखिए इसमें दिया है नीचे सारे illustrations बताने के बाद murder के exception 1, when culpable homicide is not murder, कब culpable homicide murder नहीं होगी, और अगर culpable homicide murder amount नहीं कर रही है, तो वो culpable homicide कैसी है, तो वो culpable homicide है, यह बादी, not amounting to murder, बल्ले वो 300 के essential fulfill कर रही है, तब भी वो murder नहीं होगी, तो क्या है यह exceptions, अचा, before we move on to this particular thing, जरा cases में एक दो important है लिख लेजे, सबसे पहले तो R versus Bovinda, one of the most leading cases on the difference of culpable homicide, not amounting to murder and amounting to murder, अब देखिए, general parlance में क्या होता है, not amounting to murder को ही कह दिया तो वो किसको reflect कर रहा है, किसकी तरफ indicate कर रहा है, इस वाली culpable homicide की तरफ, टेक्निकली यह बात नहीं है, technical मैंने आपको aspect पूरा समझा दिया, समस्या यह होती है कि लोग culpable homicide किसलिए refer करते हैं, term, not amounting to murder के लिए, जबकि IPC ने 299 में सिर्फ culpable homicide define किया है, categorization में नहीं गया, but in general prevalence क्या होता है, not amounting to murder को अपन बोल देते हैं, culpable homicide, और amounting to murder को अपन बोलते हैं, murder, इसलिए confusion create होता है, तो अब यह जो distinction है, इसके बारे में detailed discussion है, R versus Govinda में, that is important, cases तो बहुत सारे हैं, इसमें, तो सब के बारे में तो शायद अपन बात नहीं कर पहेंगे, बढ़ाएक आप आपको reference के लिए रहना चाहिए, प्रलिम से पूछा जाता है, कौन सा case से related है, कौन सा नहीं है, तो R versus Govinda, 1876, this is one of the most important judgment, काफी important है, इसके अलावा, जो यह distinction वाली बात है, इससे related और भी cases है, रयावर्पु, पुनाया, पुनाया versus state of आंधर प्रदेश, यह भी important है, अगर आपके पास universal का बेरेक्ट है, तो उसमें पीज़े यह दिये हुए cases, आंधर प्रदेश versus रयावर्पु, पुनाया, that is also important, अज़िस हम ने कहा, cases तो इतने हैं, कि आप देखने बाटेंगे, तो cases ही देखते रह जाएंगे, हाँ, correct, जो आप cases बता रहे हैं, बिल्कुल ठीक है, और थोड़े बहुत इसके बारे हमें important cases, जानने भी चाहिए हमें, ठीक, चलिए, अब अपना आते हैं, exceptions की तरफ वापस, तो 300 के जो exception आप देख रहे हैं, यहां लिखाया exception 1 में, when culpable homicide is not murder, culpable homicide is not murder if the offender, is deprived of the power of self-control, by grave and sudden provocation, causes the death of the person who gave the provocation, or causes the death of any other person by mistake or accident, तो देखिए, culpable homicide कब murder amount नहीं करेगी, तो उसके लिए लिखा है, जब वेक्ती, culpable homicide, murder amount कब नहीं करेगी, जब एक वेक्ती, grave and sudden provocation में act करता है, तब उसके द्वारा करी हुई culpable homicide, murder amount नहीं करेगी, भले ही, वो 300 के essential fulfill कर दे, अब इस exception को भी थोड़ा सा, इसकी कहानी भी थोड़ी सी, समझ लिजे थू देस, जो हमने ये section पड़ा, कि अगर आपका act इस category में आ गया, तो वो murder होगा, वो murder के essential fulfill कर रहा है, लेकिन exception क्या बता रहा है, कि भले ही आपका act इस category में आ रहा है, भले ही आपका intention था death cause करने का, आपने एक act commit किया, उस एक बत्ती के death cause कर दी है, आपका intention था death cause करने का, उसके बाद भी, आप murder के लिए liable ना होके किसके लिए liable होंगे, only for culpable homicide, and that is culpable homicide, not amounting to murder, क्यों ऐसा होगा, क्योंकि वो act जो आपने commit किया, वो कैसे किया, वो आपने grave and sudden provocation में किया, वो act आपने grave and sudden provocation में किया है, तो आप इसके लिए liable ना होके, सिर्फ और सिर्फ culpable homicide के लिए liable होंगे, I hope that is clear, आप देखिए grave and sudden provocation, कि जो कहानी इस से rated case है, बहुत important, I hope आप सबने सुन रखा है, आप जानते है, कौन सा case है, KM Nanavati versus state of Maharashtra, 1962, और इसी case थे India में jury system भी खताम हुआ था, ये भी आप I hope जानते होंगे, KM Nanavati versus state of Maharashtra, 1962, and this is one of the most important cases, अब देखिए grave and sudden provocation क्या हो, तो भाई अगर grave and sudden provocation में वेक्ति उस heat of moment में अपना self-control use कर देता है, जैसा इस case में हुआ था, इस case में एक Navy officer होता है, जो most of the time sailing पे रहता है, एक दिन वो घर वापस आता है, तो उसकी wife उससे ये confess करती है, कि उसकी wife का किसी दूसर परसन के साथ illicit relationship है, अब ये जो केम ननवत्ती साब होते हैं, तुरंद रियाक नहीं करते हैं, ये अपनी कुछ routine की activities करते हैं, for some time, office जाते हैं सब करते हैं, और उसके बाद ये बंदों के लेके जाते हैं, उस वेक्ति के घर, जिनके साथ इनकी wife का illicit relationship है, और वाँ जाके उसको मार देते हैं, जान ले लेते हैं, अब इनको prosecute किया गया मडर के लिए, जूरी ने तो इनको बोल दिया कि साब इनकी गलती नहीं है, सवाल ये था कि क्या इनको grave and sudden provocation का exception मिलना चाहिए, यहां आपको दो चीज़ें देखनी होती है, एक तो वो provocation कैसा होना चाहिए, ये grave होना चाहिए, now what do you understand by grave, so like grave is a question of fact, fact to fact vary करेगा, this can be a grave reason to kill someone, that can be a grave provocation, कि उसकी wife का illicit relationship है, this can be a grave thing, but क्या ये sudden है, तो केम नानवत्ती में कहा गया ता है कि ये sudden नहीं था, जो उसने मडर किया वो प्लांड था, जो उसने मडर किया वो प्लांड था, जो उसने मडर किया हुआ मडर में था, ये well-planned मडर था, इसलिए वो इस category में नहीं आएगा और ये exception नहीं मिलना चाहिए, ये exception कब मिलेगा, जब grave भी हो और sudden भी हो, अब इस पे भी अलग कहानी है कि कब sudden होता है, कब नहीं उत्ती detail में फिलहाल नहीं जाएंगे, क्योंकि this is for prelims examination, foundation की जब classes ह नहीं लोग करते हैं, तो उसमें इस से भी और अभी तो मतलब, culpable homicide murder में दो दिन लगते हैं मझे पढ़ाने वा, क्योंकि इसी तरीके से और इतिनी detailing के साथ ही, ये समझ में आता है, otherwise थोड़ी problem होती है, बट एक जो major portion था, जो समझने लायक आपको होता है, जो हमेशा आप problem face करते थे उससे related, वो मेरे खेल clear होगे, grave and sudden provocation को आप simply ये समझे, grave तो question of fact है, क्या grave है, क्या नहीं, court will decide in individual case, sudden भी होना चाहिए, sudden का मतलब हमेशा तुरंत नहीं होता, sudden का मतलब basically ये है, कि उस व्यक्ति को self-control मेंने का मौका नहीं मिला, वो because of that provocation, उसके effect में हो, और फिर अगर वो death cause करता है, तो he may not be liable for murder, instead he'll be liable for, ऐसा नहीं कि उसको छोड़ दे रहा है, ये कोई general exception नहीं है, 300 में जो exception है, ये कोई general exception नहीं है, कि आपकी कोई liability नहीं होगी, यहाँ पे सिर्फ इतना होगा, कि instead of murder, you'll be liable for not amounting to murder, that's it, 302 की जगे, 304 में punish होगे, बास, इस स्या अपनी duty कर रहा है, that cannot be a ground of provocation, कि एक वक्ति के पास, एक police officer के पास arrest warrant है आपके नाम का, वो आपको किसी function में से party में, आप माल लीजे, new year की party कर रहा है, अब एक police officer आपके नाम का arrest warrant उस party में लेके आता है, आपको दिखाता है, कि चलो हमारे साथ, आप मना करते है, वो आप मे जाता है, arrest करते हुए, अब माल लीजे, इस act, अब grave तो act है, then this can be a ground of provocation, अब इससे आप engraved होते हैं, इससे आप grave provocation में आते हैं और आप उस police वाले की जान ले लेते हैं, तो कि आपको grave incident provocation का exception मिलेगा, the answer is no, क्योंकि अलग से यहां बताया गया, कब वो applicable नहीं होगा, तो वो नहीं होगा, कोई right to private defense exercise कर रहा है, तब भी आप उसको ground नहीं बनाएंगे grave incident provocation का, likewise, तो this is one exception, grave incident provocation, इसके बाद second exception देखिए, second exception जो है, वो बात करता है कि कोई वक्ति अगर right of private defense में act कर रहा है, और अपने right of private defense को वो exceed कर देता है, देखिए, मैंने आपको private defense जब पढ बताया था, एक भायानक, जुडिशरी की भायानक तैरी करने वाली दीदी का example मैंने आपको बताया था, जो एक study table पर लेंप जला के रात को दिड़ बजे, मोटी सी IPC की किताब लेके बैटी है, लेकिन किताब के अंदर चल रहा है mobile phone उनका, तो उनका मैंने पूरा आपको example बताया था कि कैसे उनका act right of private defense में आ सकता है, कब वो किसी की जान ले सकती है to exercise her right of private defense, अगर माल लेचे वो unjustified है, कि आपको उतना force, मैंने वो भी example बताया था, कि कहा right to private defense नहीं मिलेगा, अगर right to private defense आपको मिल रहा है, as per the provisions, तो तो absolutely आपकी कोई liability नहीं, आप absolutely उस criminal liability से बाह cause करिए, तो instead of libel, being libel for murder, you will be just libel for culpable homicide, not amounting to murder, वहाँ आपको 302 का punishment ना देखे, 304 का दिया जगा, देखे, क्योंकि exception में तो नहीं आ रहा, जंदल exception में तो नहीं आ रहा, क्योंकि strictly private defense फॉलो नहीं हुआ है, आपने अपना power exceed कर दिया, जहां नहीं था, वहाँ भी private defense उस कर ल होता है, हमने 76 पढ़ा था, general exception में, कि कोई भी ऐसा person जो bound है by law, वो कुछ करेगा तो absolute defense है, लेकिन हमने ये भी पढ़ा, अगर वो अपना power exceed करता है, और किसी की death cause कर देता है, अगर वो entitled नहीं 76 का defense claim करने के लिए, उसने power exceed करके किसी की जान ली है, तो वो murder के लिए libel नहीं कि अगर माल लिजे आप किसी वक्ति की जान लेते हैं, एक sudden quarrel में, अचानक लड़ाई हुई और आपने एक sudden fight में, heat of passion में आपने किसी की जान ले ली, ऐसे ही लड़ाई हुई sudden quarrel और sudden fight में आपने किसी वक्ति की जान ले ली है, कोई पहले से आपका intention नहीं था, planning का element basically absent house case म आप exception 4 में fall करेंगे, और भले आपने intentionally जान ली हो, यह proof हो जा या फिर आपने ऐसा act किया है, जिसमें certainty दिख रही है, knowledge की, जो मैंने fourth point बताया है, 300 का, उसके बाद भी आप murder के लिए liable नहीं होंगे, आप liable किसके लिए होंगे, not amounting to murder, यह चौथा exception है, कि मान लीजे जैसे exception 4 क्लेम करके, not amounting to murder के liable होगा, this is exception 4, exception 5 बड़ा ही interesting है, और यह कहता है, कोई भी ऐसा वक्ति जो 18 साल है, उससे उपर का है, अगर वो खुद आप से कहता है, कि हमारी जान ले लीजे, या वो उस risk को लेने का consent देता है, अब इससे रिलेट एक 87 provision हमने पढ़ा था, जिंदल exception में, लेकिन 87 यही चीज़ थी, कि व्यक्ति ने consent दे दिया है, उस risk को लेने का, यह उस harm को लेने का, व्यक्ति 18 साल से उपर का है, लेकिन वहाँ दो चीज़े लिखी थी, जिस पर 87 applicable नहीं है, death और grievous hurt, उस case में applicable नहीं है, तो अगर आपने किसी ऐसे व्यक्ति कि जो 18 साल या उससे उपर का है, उसका consent लेके उसकी जान ली है, तो 87 का difference तो मिलना नहीं है, इसलिए general exception तो है नहीं, बट वो murder नहीं होगा, instead of that वो होगा, culpable homicide, not amounting to murder, यह 5 exceptions, यहाँ दिये हुए section 300 के, और वो जो line लिखी थी, subject to certain exceptions, वो exceptions यह है, कि भले 300 की काटेगरियों, भले वो culpable homicide इस nature की है, कि वो murder के essential fulfill कर रही है, उसके बाद भी आप liable होंगे, not amounting to murder के लिए, ठीक, इसके बाद आजाएए, अब यह होगा, आपका 300 और उसके exceptions, और exceptions के बाद अब अपन आते हैं, अगले section की तरफ, that is 301, this is also important, 301, इसको कहते हैं, transfer of malays, 301 को क्या कहते हैं, transfer of malays, this is also an interesting concept, तोड़ा पड़ते हैं, अर्शा कहना है, सरे question 2, हाँ, बिल्कुल, पूच सकती हो, अब आप टाइप कर दो, I'll answer that, देखे, 301 देखते हैं, तब तक, culpable homicide by causing death of person, other than person, whose death was intended, जान लेने किसी और किती, ले किसी दूसरे के लिए, ऐसे case में क्या होगा, क्या आप liable होंगे, death cause करने के लिए, तो 301 कहता, आप ठीक वैसे ही liable होंगे, जैसे आपने उस व्यक्ति की जान ली हो, जिसको मारने का आपका intention था, एक बार बाकी का content-based का पढ़ लेजे, amounting to murder, amounting to murder का, simply यह कहा गया है, कि अगर आपने कोई ऐसा act किया है, जहां आपका intention है, knowledge है, किसी एक particular व्यक्ति को मारने का, और आपने एक act commit किया, लेकिन उस आप से death किसी दूसरे ही बंदे की हो जाती है, जिसको मारने का ना तो आपको intention था, ना तो knowledge था, ऐसे case में, आप ठीक वैसे ही liable होंगे, जैसे आपने उस व्यक्ति को मारने का, आपका intention है, knowledge था, एक example से समझे, माल लेजिए, A को जान लेनी है, B की, A की जान लेने के intention से, sorry, B की जान लेने के intention से, A shoot करता है towards B, उसकी तरफ aim करता है, और shoot करता है, लेकिन होता यह है कि B वहाँ से हट जाता है जैसा ही यह गोली चलाता है B तो वहाँ से हट जाता है लेकिन उसके पीछे खड़ा हुआ था C और इस C को गोली लगती है और इसकी death हो जाती है चीक अब आप ज़रा बताईए कि A C के context में कैसे liable है क्या C की death के लिए A liable है मारना चाता था यह B को जान से लेकिन B वहाँ से हट गया नीचे बढ़ गया C को गोली लग गया और C मर गया अब आप बताईए क्या A C की death cause करने के लिए liable है तो 301 कहता है yes A ठीक उसी तरह liable है जैसे उसने B को मारा हो तो B को मारने के लिए अगर यह murder के लिए liable होता तो इस case में B C को मारने के लिए भी murder के लिए ही liable होगा इसको कहते है transfer of my life आपका जो guilty mind था वो किसको मारने का था B को मारने का था लेकिन गल्ती से C मर गया तो आपका जो मैलाई से वो transfer हो जाएगा आपका जो guilty mind है वो presume कर लिए जाएगा इसके लिए इसको कहते ही transfer of my life इस provision को and that's how you will be liable A will be liable in the same manner as if he has caused the death of B I hope that is clear अब इसके आगे एक सवाल है मेरा आप से इसी concept को लेकर अब मान लीजिए A को B की जान लेनी है इसे death cause करनी है B की इसी लिए एक poisonous chocolate A एक chocolate में poison मिलाता है और वो chocolate देता है B को खाने के लिए ताकि इसकी जान चली रहा है लेकिन B को वो chocolate पसंद नहीं है सस्ती लेकर आया थे और भाई खाता महंगी चोकलेट ये लेकर आये थे dairy milk इनको चाहिए fresh or rosher वो कुन सी होती है महंगी वाली वो ही फेरर और रोशर तो फेरर और रोशर चाहिए इनको तो भाई लोग इनको चोकलेट खाने था और ये गरीब लेकिन आया डेरी बाई इसने वाई सब ये तो खाते नहीं ये क्या करता है वो poison मिली होई चोकलेट ये दे देता है C को और B इस बात से अंजाने की वो poisonous है उसे पता नहीं है उसने दे दी C को C ने वो चोकलेट खाई और C ने पड़ गया ठीक C ने चोकलेट खाई और C ने पड़ गया अब मेरा सवाल यहां से शुरू होता है जैसे आप DJS VJS का एक्जाम देने जाएंगे तो जो आप पढ़के जाते हैं वो तो सवाल में लिखा रहता है ये बड़ी समस्था है DJS जैसे एक्जाम जिन में थोड़ा application based और उस तरीक है conceptual सवाल पूचे जाते है बेरट मिलता में अब भाँ जो अपन पढ़के गाये थे बाकी स्ट्रेट के एक्जाम के लिए वो तो सवाल में दे दिया वो सवाल ही वहां से चालू हो रहा है तो मेरा सवाल यही है कि ये तो TK301 ने बता लिए अब आप मुझे यह बताईए इसकी ज़ादी अगर केस ऐसा है कि ये जो A है इसको जान लेना था B की ये poisonous चॉकलेट B को देता है और B को ये बात पता है B को यहाँ ये बात पता है कि इसमें poison है वो identify कर लेता है कि जहरेली चॉकलेट है poison है और यह जानते हुए कि उस चॉकलेट में poison है, यह वो poisonous चॉकलेट किसको transfer कर देता है, तो यह वो poisonous चॉकलेट खाने को दे देता है C को. और C तो एकदम बैठा है यह भोका कि कुछ भी मिल जा है अपन तो खा ले हैं. यहां भी जानते हुए चॉकलेट देता है C को कि यह poisonous है और C उस चॉकलेट को खाके मर जाता है. अब ज़र आप मुझे यह बताईए कि A की liability C के context में क्या है? क्या A liable है यहां भी C की death cause करने के लिए? Yes or no? Yes or no? बताईए भाई तो दिमाग लगा हुए क्या 301 के तहट A liable है C की जान लेने के लिए? So the answer is no. यहां A की liability C के context में नहीं बैठेगी जान लेने की. कारण समझला, यहां हम कर रहे थे. क्योंकि यहां A का ही मैला, A का जो guilty mind है. A का guilty mind था B को मारने का और क्योंकि यह नहीं मरा C मर गया तो A का ही guilty mind transfer कहा होगा? यहां C के act के लिए, C की death के लिए. इसलिए वहाँ A liable है. लेकिन यहां जो A का guilty mind है वो B को मारने का था. अब यहां A guilty mind add हो गया, इधर B का भी guilty mind है, यहां भी innocent था. यहां B का malice आ गया, जैसे B का guilty intention आ गया, A की वो chain यहां खतम हो जाएगी. एक ही वो chain यहां पे खतम, A की liability यहां खतम, तो A liable होगा attempt to murder के लिए, यह attempt to culpable हो में side, description में पर नहीं जाते हैं. और B liable होगा for causing death of C, यह इसका alagmalize, A का transfer नहीं हुआ क्योंकि B का guilty mind आ गया इस act में, इस chain में. तो A की liability इधर खतम, अब B की चालू towards C, और B liable होगा for the death of C. I hope this is clear, कि दान रखियेगा. और जैसा मैंने कहा, DJS, VJS में, इसे सवाल आते हैं, कि जो पढ़के गए वो तो question में लिखाए, उसके आगे सवाल है. चलिए. परी के हिसाब से इतना बहुत है, अभी तो इसमें बहुत कुछ है और, क्वाजा, क्वाजन, यह सब भी हैं उसमें, आप, में स्वैंस के लिए कभी तायर करेंगे, तो कभी बात करेंगे, नर्मली foundation में हम लोग उन चीज़ों को deal करते हैं, अभी बहुत कुछ है, इसमें मतलब, काफी कुछ है, पढ़ने के लिए. चलिए, इसके बाद, 301 के बाद आते हैं, अपन 302 पे punishment for murder, murder का punishment दिया है, simply इदर वो पहली बता चुका हूँ, 303 life convicts की बात करता है, इसके बारे में एक चीज़ ध्यान रखियेगा, अगर universal का बेरेक्ट follow कर रहे हैं, तो footnote में दिया है, otherwise लिख लिजे, मिटू versus state of Punjab 1983, 30 303 को unconstitutional declare कर दिया गया है, this is important, यह case कभी भी पूछा जा सकता है, इसलिए इसको भी ध्यान रखियेगा, इसके बाद 304 punishment बताता है, culpable homicide का, जैसे 302 बताता है, culpable homicide amounting to murder का, 304 बताता है, culpable homicide not amounting to murder का, इसके बाद आजाए, 304A, now this is very important, अभी हमने दो चीज़ें पढ़ी, death से related, अगर आप offense affecting human life अपन पढ़ रहे हैं, तो हमने 299 में पढ़ लिया, culpable homicide, 300 में पढ़ लिया, murder, और इससे हमें यह समझना है कि, एक होता है, culpable homicide amounting to murder, एक तीसरी काटेगरी भी है, जिसको हम कहते है, death by negligence, और यह मैंने आपको मेंसरिया जिस दिन पढ़ाया था, पहली क्लास में IPC की इस सीरीज की, उसमें भी यह बात समझाई थी, कि negligence as a state of mind, सिर्फ death cause करते समय ही liable या consider होता है IPC में, not otherwise, तो अगर आपने गल्ती से, sorry, with negligence मतलब, negligence मतलब, lack of due care, अगर आपने किसी की जान ले ली है, इसमें वो ही यह respiratory है, 304A, respiratory का मतलब, बचा कुछ आएगा, ऐसे acts जो culpable homicide में नहीं आ रहे, जो 299 में ही नहीं आ रहे, लेकिन death cause हुई है, और 299 में फॉल नहीं कर रहे तो अव्वेसी बात है, वो 300 में तो जाएगा नहीं, वो act यहाँ आ सकते हैं, 304A में, जो 299 में नहीं आते हैं, 299 में जो least degree required है, में सिर्या की, वो है knowledge, तो knowledge से भी कंग, अब आपको knowledge भी नहीं था, act करते समय की death हो जाएगी, यहाँ merely क्या है, negligent है, जिसे जो medical negligence के cases होते हैं, जिसे मान लिजे एक doctor है, एक doctor ने किसी बंदे को operate किया, एक surgeon है, उसने operation किया, किसी वक्ती का, मान लिजे appendix का operation किया, वो appendix तो निकाल के भेग दिया, लेकिन अपनी एक कैची उसने, किसी के पेट में छोड़ दिया और stitches लगा दिया, अब उस कैची से पूरा infection हुआ और उस वक्ती की मान लिजे death हो जाती है, तो क्या आप इसे 299 में ले जाएंगे, क्या आप ये कहेंगे, कि जिस आक्ट से वक्ती की death होई है, उसमें doctor को knowledge था, that his act is likely to cause death, तो भाया knowledge नहीं था, knowledge होता तो वो गरीब केची छोड़ता ही न अंदर, knowledge नहीं था उसे, that was lack of due care, इसको हम केते हैं negligence, ऐसे cases आते हैं 304P में, जहां lack of care, knowledge है तब तो वो 299 में जाए, knowledge नहीं है, this is nearly lack of care, so it will be 304E, इसके बाद आईए 304B, this is again very important, pre में तो बहुत पूछा जात है 304B, essential पूछे जाते हैं, section number भी बहुत important है, 304A में है dowry death, और इसके essentials भी पूछे जाते हैं, चिक, तो देखिए dowry death क्या होता है, when the death of a woman is caused by any burns or bodily injury or occurs otherwise than under normal circumstances, तो देखिए cause of death क्या होना चाहिए, किन circumstances में death हुई है, ये पहला essential है, किन circumstances में हुई है, caused by any burns or bodily injury, ठीक, चल के हुई है death या किसी bodily injury से हुई है, या फिर कोई abnormal circumstances में death हुई, पहला essential ये है, कि death कैसे होनी चाहिए, burn से, bodily injury से या फिर otherwise than normal circumstances, मतलब abnormal situation में हुई हो किसी, within 7 years of her marriage, second essential क्या हो जाएगा, 7 साल के अंदर death हुई हुई, and it is shown that, soon before her death, she was subject to cruelty or harassment by her husband or any relative of her husband, for or in connection with any demand for dowry, आखरी है, कि death होने के पहले, उस woman को cruelty or harassment का subject बनना पड़ा हो, उसके उपर cruelty, harassment हुआ, किस ती से related, demand of dowry से related, अब यहाँ tricky question बनता है, प्री में, उसमें ये तो लिख देते हैं कि abnormal situation में death हुई हो, या body injury या burns की बज़े से death हुई हो, 7 साल के अंदर हुई हो, ये भी essential है, फिर एक option tricky ये बना दिया जाता है, कि she was subjected to cruelty or harassment immediately before her death, सिर्फ इत्ता लिखा है कि subjected to cruelty or harassment, तो वो dowry death का essential complete नहीं है, dowry death के लिए क्या चाहिए, she would have been subject of cruelty or harassment in connection with demand of dowry, तहेच की मांग से related cruelty or harassment होना चाहिए, क्योंकि cruelty or harassment सिर्फ तहेच की मांग से related नहीं होता, ये भी आप आगया है, किसी में देखें, तो ये जो cruelty है, harassment से related होना चाहिए, dowry की demands से related होना चाहिए, 7 साल के अंदर death होनी चाहिए, और abnormal situation में death हुई होनी चाहिए, in that case this offense is known as dowry death, तहेच, punishment punishment generally नहीं पूछा जाता, फिर भी subsection 2 में एक बार देख लिजेगा, क्योंकि minimum punishment है, इसमें prescribed, बस इसलिए बाकि generally punishment important नहीं होते ही, so that is dowry death, इसके बाद 305 मार्क करिए, abitment of suicide of child or insane person, सेर्व section number का question generally पूछा जाता है, किसी बच्चे को या किसी insane person को अगर आप, कि अगर आप abitment करते हैं, suicide का, देखिए, abitment हमने पहले पढ़ा, और हमने वहाँ पढ़ा कि किसी offense के abitment का specific provision नहीं है, तो 109 में punishable हो जाएगा, लेकिन ये कुछ specific provision, ये abitment of suicide को punish कर रहा है 305, लेकिन abitment of suicide आप किसे कर रहा है, किसी child को या फिर person of unsound mind को, child मतलब under 18 years of age, यहाँ child का मतलब क्या होगा, under 18 years, consent के purposes के लिए child का मतलब क्या होता है, 12 साल, ये सब भी ध्यान लखना, इस तरीके के भी प्रीमस अवाल, पूछा जाते हैं, 306 भी मत कर ये, बहुत important है, परी के लिए, abitment of suicide, this is also very important, किसी व्यक्ति को suicide भरने के लिए, बहुत करते हैं, 306 में punishable है, 307 attempt का punishment बताता है, murder का attempt, successfully हो गया, death cause हो गई, तब तो वो murder है, death cause नहीं हुई, सिर्फ attempt है, 307 में punishable है, इसके बाद 308 attempt to commit culpable homicide, यह उसके लिए है, culpable homicide not amounting to murder, उसका attempt आपने किया, तो 308 में punishable है, इसके बाद 30 309 है, attempt to commit suicide, section number important है, यहां बस, so attempt to commit suicide 309 में है, लेकिन mental health care act 2017 का जो है, उससे decriminalize किया गया, punishment देने की बचाए, उस व्यक्ति को rehabilitation की जरुवत है, counselling की जरुवत है, जो suicide attempt कर रहा है, एक तो गरीब जीवन से वसी परिशान हो के कोई suicide attempt करा उसने, और वो उस attempt में भी फेल होग पर्टिकलर परसर, इसलिए उसे अच्छी counselling की जरूरत है, therapy की जरूरत है, ना कि उसे punish करें आप उसके में, और यह वश्वास उट जाएगा, उसको जीवन से उटा हुए, अब तो उसने किया attempt हो, फिर आप उसको सजा भी देंगे उसके लिए, तो फिर तो अगली बार व कोई शुगर देगा, पॉईजन समझ के, यह अपने attempt में discuss करेंगे है, हर्शा, जो आपका सवाल है, कि पॉईजन समझ के शुगर किसी को देता, इस पर मैं brief discussion करूँगा, attempt में, इस part of another topic, 511 जब पढ़ाऊँगा तब थोड़ी सी बात इसकी करूँगा, दो वह ही है, detail अटेंट का देखना यह particular question का, तो अलक का जो mobile app है, उसमें जो free content for judiciary एक batch है, जिसके lectures आप सबके लिए accessible है, वहाँ मैंने attempt पढ़ाया है, IPC के जो introduction वाले lecture, उस live classes वाली list में आपको मिलेगा, वहाँ पे आप देखेंगे attempt का पूरा lecture है, उसमें बहुत detail में की illustration पे discussion है, अगर आपको उसको बहुत अच्छे से समझना इस concept को, इस शोघर वाले को, तो आप वो भी देख सकते हो, you'll get your answer there, बाकि यहाँ भी attempt की में बात करूँगा, ब्रीफ में, उसमें भी अपना आइंगे, 511 पर इसके बात देखें, 310 बहुत जादा important है, प्रलिम्स के लिए मार्क कर robbery और child stealing, by means of or accompanied with murder, तो ऐसा व्यक्ति जो खुद यह काम करता है या associated है किसी के साथ, किसके लिए, for committing robbery और child stealing, और यह कैसे commit करते हैं, robbery और child stealing, by means of death, by means of or accompanied with death, कि robbery करते हैं और मार भी डालते हैं, इनको कहते हैं ठग, जो कहीं पर जाके robbery भी commit करते हैं, और death भी cause करते हैं, या फिर child stealing करते हैं, बच्चा चोराते हैं, और जान भी ले लेते हैं लोगों, साथ में, उनको कहते हैं ठग, और ठग होने का punishment 311 में दिया है, section number दोनों ध्यान रखेगा, और ठग होता कौन है, वो भी ध्यान रखेगा, इसके बाद है 312, causing miscarriage, simple offense है, miscarriage का मतलब आप cause करते हैं, 312 में punishable है, 313 उसी का एक variant है, इसको भी mark कर लेजे, causing miscarriage without woman's consent, बिना woman के consent के अगर आप miscarriage cause करेंगे, तो वो 313 में punishable है, थोड़ा सा severity बढ़ रही है, तो obviously punishment बढ़ जाएगा, that's it, 314 भी आप mark कर सकते हैं, death caused by, act done with intention to cause miscarriage, अब आपने कोई act commit किया with the intention of causing miscarriage of a pregnant woman, और उस woman की ही death हो गई, in that case it is punishable under 314, बस इसके आगे के sections बहुत जादा और important नहीं है, 312, 13, 14, बस ये 3 section ध्यान रखिएगा, that's it, करती का डाउट इसर चाइड स्टीलिंग को किड्नापिंग क्यों नहीं रखा है, और किड्नापिंग तो ही है, किड्नापिंग तो separate offense है ना, ये ठख actually एक अलग variety है, मतलब इस तरीके के gangs already operate हो रहे थे, जो जान ले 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 थे, किड्नापिंग में आप सिर्फ किड्नाप कर तो कि वह एक अलगी specific offense की बात कर रहे हैं, specific तरीके की बात कर रहे हैं, इसके बात देखिए next, अब अगली category पर आते है, off herd, अब 319 से एक अलग कहानी चालू होती है, अभी हम पढ़ रहे थे, offenses affecting human life, अब थोड़े कम डिगरी के, human life affect नहीं हो रहे हाथ पर तोड़े इसमें majorly हाथ पर तोड़े जाएंगे, इसमें as such human life affect नहीं होगी बहुत ज़ादा, आपके पास है, notebook आपके पास है, pen आपके पास है, क्योंकि बीच बीच में कुछ जो relevant cases है, उसकी भी मैं बात करता हूँ, उनके बारे में भी आपको मैं बता देता हूँ, है ना, तो वो additional information भी आप note-down करते जाहिएगा, इसलिए pen और copy भी आप अपने साथ रखें वाइल अ classes, so 319 hurt की अगर आपन बात करें, whoever causes bodily pain, disease or infirmity to any person is set to cause hurt, देखें हर्ट कोई भी छोटा से छोटा हाम हो सकता है, बाडी को, जिसमें आप किसी भी व्यक्ति को bodily pain, disease या infirmity cause करते हैं, आप किसी व्यक्ति थपड मार देते हैं, that is hurt, ठीक, यहां से start हो जाएगा, इतने कम, इतन करते हैं, तो that will be considered as hurt, and this is one of the most slightest offense, which is offense against human body, human body against जो भी offenses उसमें, सबसे खम डिगरी का offense hurt ही consider हो सकता है, क्योंकि यह बहुत ही light offense है, यह इसमें, कोई भी slight harm जो आप human body को करते हैं, वो consider हो जाता है, क्योंकि बाकी के grave offenses के लिए specific category है, वो hurt ही हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि उनके specific category, specific provision है, इसलिए वो जो इससे grave nature की जो injuries होंगी body को, वो सारी उन particular sections में डीन होती है, इसलिए hurt बचता क्या है, leftover चीज़ हैं, जो बहुत serious nature की injuries होती है, सर्फ वो यहाँ पे normally बचती है, So that is hurt for you, section याद रखिएगा, यहाँ से section के बहुत question आते हैं, 319 से लेके 326 B तक, 319 से लेके 326 B तक, पूरी sequence है sections की, एक के बाद एक अलग-अलग चीज़ें, अलग-अलग punishment बताए हैं, यहाँ से pre में किसी भी section को पुछा जा सकता है, और थोड़ा से chronology है, इसके बीच में उसको समझ लोगे, आप तो easily आपको यह provisions याद हो जाएंगे कि किस provision में क्या चीज़ है, चीज़, तो 319 is hurt, उसके बाद 320 में दिया है, grievous hurt, hurt कब grievous बन जाएगा, तो 320 आपको कुछ specific circumstances या situation बताता है, जिसमें यह जो specific nature of hurt है, यह कुछ अलग तरीके के hurt है, जिने हम कहते है है, grievous hurt, जो 320 में mention है, जितने तरीके के hurt, 320 में mention है, सिर्फ वो grievous hurt कहलाएंगे, इसके लाबा कोई और hurt, grievous hurt नहीं होगा, 320 देखिए, the following kinds of hurt only are designated as grievous, सिर्फ यह following जो hurt से, यही grievous माने जाएंगे, सबसे पहले इसमें है, emusculation, emusculation का मतलब होता है, weak कर देना body को, या फिर emus emusculation का मतलब होता है, जो reproductive organ है, उनको damage कर देना, एक व्यक्ति की जो reproduction की शमता है, उसको अगर damage या injure आप करते हैं, that is called emusculation, second है permanent privation of the sight of either eye, कोई एक आप थोड़ देते हैं, आप किसी व्यक्ति की that is grievous hurt, इसके बाद permanent privation of the hearing of either ear, कोई एक कान, permanently disable कर दे रहे हैं, सुनने की शमता खतम कर दे रहे हैं, किसी के कान की, इस degree का अगर आप hurt cause कर रहे हैं, तो it will be considered as a grievous hurt, इसके बाद fourthly में देखिए, privation of any member or joint, joints जो होते हैं, आपके body में या members या अलग अलग उसको तोड़ देते हैं, that is also grievous hurt, इसके बाद swiftly a destruction or permanent impairing of the powers of any member or joint, अगर आप किसी व्यक्ति क कोई member या joint permanently disable कर देते हैं, that is also grievous hurt, इसके बाद है, seventhly में, sorry, sixthly में permanent disfiguration of the head or face, किसी व्यक्ति के head या face को आप permanently disfigure कर देते हैं, that is also considered as grievous hurt, seventhly में fracture or dislocation of a bone or tooth, किसी व्यक्ति के आप हड़ी तोड़ देते हैं, आप तोड़ देते हैं, that is also considered as grievous hurt, तो यह साथ, यह जो specific cases दिये हैं, या लग-लग तरीके के जो hurt दिये हैं, यह सारे क्या designate है, यह सब designated as grievous hurt, क्योंकि इसमें जो injury का, जो intensity है, वो जादा है, आपने हड़ी तोड़ दी किसी की, आपने permanently act तोड़ दी किसी की खरब कर दी, किसी का ear की capacity खतम कर दी, आपने सुनने की, यह सब is a grievous, तो थोड़ा सा इसको आप ध्यान रखिएगा और थोड़ा सा careful आपको पढ़ने की जरुरत है, ठीक, यह आपको सारी चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखनी है, और यह जो बहुत सारे comments है, thank you so much for appreciating these efforts, और we would love कि इस live chat के साथ-साथ session end होने के बाद, अगर आप comment box में औ और लोगों को यह बात बताए, that these sessions are helpful for you, so it will be good for us as well, और जैसा मैं आप से हमेशा कहता हूं, एक चीज़ का appreciation हमें MP ADPO की जो हमने पूरी सीरीज चलाई थी, वहां से मिल रहा है कि कुछ लोगोंने मुझे messages कि आप इस कितनी लंबी चोड़ी chat यहाँ चल रही है, यह से लिए को cover करने का सूचा है, और उसके लिए हम लग काम कर रहे है, यूपी के लिए हमने उलड़ी launch कर दिया है, and we have committed to you, कि 30 जनवरी के पहले पहले हम पूरे law के subject यूपी के और पूरा GS आपको पढ़ाएंगे यही यूट्यूब पे, इसके similar mode में हमने MP ADPO का पूरा course करवाय था, पूरे 32 आपको पढ़ाये थे, पूरा MPK GK की live classes यहां हुई थी, और उसके बाद free test आपको app पे मिले थे, same हम अभी भी करेंगे, लेकिन एक बात जो मैं कहना चाहता हूँ, जो आप सब समझते हैं, इसमें कोई नई बात नहीं बता रहा हूँ, the only thing कि हम realize नहीं करते हैं, I am बॉल भी लूँ कि मैं सिर्फ आपके भले के लिए पढ़ा रहा हूँ और यहो ऐसा कुछ नहीं है, I'll be brutally honest about this, ऐसा आप भी नहीं सोचते हैं, आप भी यहां इसलिए बैठे हो बटा क्योंकि आप lecture attend करके जज़ बनना चाहते हैं, और जज़ आप इसलिए भी बनना चाहते ह सब्सक्राइब कुछ गलत नहीं है इसमें कुछ गलत नहीं है उसके लिए जो इंपुट चाहिए वो इमानदारी से अगर दे रहे हैं अभी इंटेवु सेशन्स भी चल रहे हैं मत्यप्रदेश के वह हमेशा से इंटेवु सेशन्स अमलों के फ्री होते हैं उसके लिए भी ये कई बार एक्रेशेशन मिलता है तो अगर इंटर्वी प्रग्राम भी चला रहा हूं तो भाई मैं क्लियरली बोलता हूं कि मैं इसलिए चला रहा हूं कि जिस बच्चे ने यहां प्रिपेर किया अगर उसको हमा और करवाएं वीडियो को लाइक और यह सेल्फ इंटरेस्ट सब्का है एक सब्सक्राइब मैंने सुना है यूट्यूब कोई कहता है हम तो बस बच्चों की भलाई चाते हैं और इसमें मुझे कुछ गलत नहीं लगता अगर आपकी भलाई के साथ थोड़ी भलाई मेरी भी ह जाएगी तो there's nothing wrong with it. That's what I feel. और मुझे इसमें कुछ गलत नहीं है और मुझे इसमें कुछ गलत नहीं है और इसमें कुछ गलत नहीं है कि इंटरव्यू के लिए इंटर्व्यू की लिए चल रहा हूँ इसमें बड़े हिसेट करते हैं यह बोलने में यह एकसेप करने में कि यह हमें एक respectable salary चाहिए इसमें कुछ गलत नहीं है. हमेशा black and white नहीं हो सकता कि या तो आप society कोई help कर लो या आप खुद की कर लो. अगर आप खुद का interest सो चरह हो तो आप मतलब ही हो सा बिल्कुल नहीं है. There can be a balance of both. कि भाई साब मैं थोड़ा भाला, मैं अपना भी भाला चाहता हूँ और मैं आपका भी भाला चाहता हूँ, this is also acceptable, this is also, यह भी इमानदारी है. कि अगर किसी course का कोई paid course है, अगर मैं किसी सा fees ले रहा हूँ, और इमानदारी से वो effort दे रहा हूँ, जो मुझे देना चाहिए, तो मुझे लगता है, this is also fine, इसमें कोई परेशान ही नहीं है, यह सब बाते आप खुर भी समझते हैं, आप सब रोज यह सब चीज़ें देख रहे हैं, और यह आप समझते हैं, सारी बाते हैं, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है, आगर आगर उसमें दोनों का से बच जाओगे, जैसे मैं जतने paid course चलते हैं, हमारे online, हमारा पूरा foundation course है, और अगर आप compare करेंगे online courses में, शायद आपको fees थोड़ी जादा लगे, बट मैं एक चीज़ जरूर अश्यार करता हूँ कि जब आप class attend करेंगे, तो it will feel कि उसके पीछे effort बहुत है, बहुत महनत ह होती है बहुत पढ़ने के पहले, और वो इमानदारी से की जाती है, और मुझे लगता है, वो करके भी, मैं यह कह सकता हूँ कि हम इमानदार हैं, हम fees paid course भी चला रहे हैं, इसलिए मैं बिल्कुल clearly यह चीज़ एक्सेप्ट कर लेता हूँ कि हम कुछ selflessly नहीं करते हैं, तो कि मैं खलको किसी कोई paid course में launch करता हूँ, तो कोई मेरे ऊपर यह question raise ना करते हैं, कि भाई आप कहांगी समाझ सेवा, इसलिए मैंने कभी कहा ही नहीं कि मैं समाझ सेवा कर रहा हूँ, I am very clear on this, कि मैं बिल्कुल ऐसी कोई भला ही नहीं कर रहा हूँ कि आप भी उस उसमें मत रहे आप बिल्कुल मुझे बहुत अच्छा लगता है पूरी टीम को कि आप effort को appreciate करते हैं, कि हम इमानदारी से पढ़ा रहे हैं, हम शिद्दत से पढ़ा रहे हैं, we are grateful to all of you for recognizing these efforts, चीक है, और जिसा मैंने कहा है, कुछ नहीं होता है, है ला, और ये बात आप सब समझते भी हैं, लेकिन फिर भी कई बार इतना manipulate हम हो जाते हैं चीजों में, कि हमें साल होने लगता है, यसा होता कुछ नहीं है, तो ग्रीवियस हर्ट मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया, कि क्या है ग्रीवियस हर्ट, इतने तरीके के हर्ट जो यहां mention है, इसमें से कुछ भी अगर किया जाता है, तो intensity बढ़ रही है, ग्रीवियस हर्ट, अब एक बात और समझना ग्रीवियस हर्ट के बारे में जो बहुत important है, वो यह कि ग्रीवियस हर्ट कब माना जाएगा, कब नहीं माना जाएगा, इस से related, अभी जो voluntarily causing hurt और voluntarily causing ग्रीवियस हर्ट अपन पढ़ेंगे, वहाँ एक चीज़ बहुत important आएगी, और 320 में एक illustration commonly पुछा जाता है, question commonly पुछा जाता है, कि अगर दो women लड़ रही है, अपस में एक दूसरे के चेहरे पे blade मारती है, एक blade का mark छोड़ दिया है चेहरे पे, so will it be considered as grievous hurt or not, क्या आप उसको grievous hurt मानेंगे या नहीं मानेंगे, here the question is whether the mark is permanent or not, तो कि यहाँ जो लिखा है permanent disfiguration of head or face, permanent disfiguration होना चाहिए, और अगर permanent disfiguration है, तो वो grievous hurt माना जाएगा, और generally यह consider किया जाता है, कि इस तरीके के जो weapon से कुछ आप mark करते हैं, तो वो एक अच्छा खासा impression छोड़ता है, for quite a long duration, that's why it is considered as grievous hurt, तो उसको माना जाता है generally grievous hurt, चाहिए, इसके बाद आपना आते हैं, voluntarily causing hurt, अब इस जारा sequence को समझते जाना, यह बहुत जादा important है, वेको 319 hurt, 320 grievous hurt, सिर्फ define किया है, 319 में सिर्फ hurt को define किया है, 320 में grievous hurt को define किया है, अब 321 आपको बताएगा voluntarily causing hurt, और 322 आपको बताएगा voluntarily causing grievous hurt, क्योंकि जो offense है, वो voluntarily causing grievous hurt है, गलती से आपने कर दिया तब नहीं है, voluntarily cause करना है, कब कहा जाएगा कि voluntarily आपने cause किया, तो उसके लिए हमने general explanation में voluntarily भी पड़ा है, voluntarily का मतलब भी मैंने आपको clearly समझाया है, उस class में की voluntary का मतलब क्या है, section में एक एक term उसके लिए लिखा है, यहाँ expressly define किया गया, voluntarily causing hurt क्या होगा और grievous hurt क्या होगा उसको देखते, so 321 देखिए, voluntarily causing hurt, whoever does any act with the intention of thereby causing hurt to any person, or with the knowledge that he is likely thereby to cause hurt to any person, and does thereby cause hurt to any person, instead voluntarily to cause hurt, तो कब कहा जाएगा कि आपने voluntarily hurt cause किया, जब आपका intention of hurt cause करने का, यह आपको knowledge हो कि आपके act से किसी वक्ति को hurt cause हो जाएगा, तब ही होगा, voluntarily causing hurt, otherwise hurt, voluntarily causing hurt वो नहीं होगा, ठीक तो intention या knowledge चाहिए, जैसे माल लेजिए, अब ऐसा क्यों, voluntarily causing hurt अलग से क्यों नहीं क्यों नहीं क्यों नहीं कलती से भी हो जाता है, और मैंने आपको पहले clearly बताया था, negligence जो है, state of mind, वो सिरफ सिर्फ death cause करने में consider होती है, IPC में, state of mind, negligence as mensuria, सिर्फ death के लिए होती है, आप देखिया, hurt में भी लिखा है, knowledge and intention होना चाहिए, तो नहीं मैंसे कुछ नहीं हो, hurt cause कर दिया, तो you're not guilty for voluntarily causing hurt, वो voluntarily causing hurt की category में नहीं आएगा, जैसे मान लीचे मैंने देखा नहीं, और मैं पीछे-पीछे ऐसे चले जा रहा हूँ, पीछे कोई खड़ा था, मैं किसी से सामने बात कर रहा हूँ, गलती से उसको मेरा पैर लग गया, या लग गया वो गिर गया नहीं चे, this is not voluntarily causing hurt, क्योंकि ना तो यह intentional है, यह बात घ्यान रखियेगा, इसके बाद आते हैं, 322, voluntarily causing grievous hurt पे, whoever voluntarily causes hurt, if the hurt which he intends to cause, और knows himself, to be likely to cause, is grievous hurt, and if the hurt which he causes, is grievous hurt, this said voluntarily to cause grievous hurt, यह जो definition है न, इसमें एक बहुत important बात convey हो रही है, जो आपको समझना जरूरी है, आपका intention या knowledge भी, grievous hurt cause करने का होना चाहिए, और आपने जो act किया, उसका consequence भी grievous hurt ही होना चाहिए, तब ही माना जाएगा, कि यह voluntarily causing grievous hurt है, otherwise वो voluntarily causing grievous hurt नहीं है, जैसे मान लीजिए, मेरा intention किसी व्यक्ति को सिरफ एक थपड मारने का है, और normal जैसे generally अपन किसी को एक थपड मारते है, बस वैसे, और वो ही मैंने मारा, लेकिन उस थपड के consequence में उस गत्ति का दाट तूड गया, अगर बहुत reasonable force के साथ मैंने मारा है, जनरली किसी के साथ ऐसा नहीं होगा, कि उसका दाट तूट जाए, हट भी तूट जाए, ऐसा नहीं होगा, ऐसा थपड था, normal साबो, तो मेरा intention या knowledge किया है यहाँ, hurt cause करने का, hurt cause करने का नहीं है, भले consequence में grievous hurt हो गया है, तो इसको voluntarily causing grievous hurt नहीं कहा जाएगा, क्योंकि voluntarily causing grievous hurt तब होता है, जब आपका intention knowledge भी grievous hurt cause करने का हो, और actually जो आपने consequence produce किया है, या जो आपने cause किया है, वो भी grievous होना चाहिए, तभी voluntarily causing grievous hurt होगा, otherwise यह voluntarily causing grievous hurt नहीं माना जाता, यह बात ध्यान रखिएगा, भले मेरा intention grievous hurt cause करने का था, लेकिन वो consequence में produce नहीं कर पाया, तो भी वो voluntarily causing grievous hurt नहीं होगा, जैसे मान लीजिये, मैंने तो इस intention से एक व्रक्ती को पंच मारा था, कि आज इसके दाथ तोड़ दूँगा, लेकिन वो भाबा राम देव का मंजन करता था, या वो toothpaste यूज करता था और उसका दाथ तूटा नहीं, मैंने मारा तो, लेकिन दाथ तूटा नहीं, तो सिर्फ वो hurt है, भले intention वो था, क्योंकि दोनों चाहिए, voluntarily causing grievous hurt के लिए, आपका intention knowledge भी, grievous hurt cause करने का होना चाहिए, और जो consequence आपने produce किया, वो भी same होना चाहिए, तब grievous hurt माना जाएगा, voluntarily causing grievous hurt, otherwise नहीं यही बात explanation में लिखी है, clear करने के लिए, same चीज जो मैंने आपको समझाई, यही बात explanation में भी अलग से लिखती गई है, so this is voluntarily causing grievous hurt, इसके बाद देखिए 323, आप punishment की कहानी चालू होगी इदर से, और यह सारे section important है, प्री के लिए, punishment for voluntarily causing hurt, तो हमने पहले 321 में define कर दिया कि voluntarily causing hurt क्या होगा, और 323 में उसका punishment बता दिया, जैसा मैंने कहा, punishment important नहीं होता जन्रली, इसलिए उसको याद करने की कोशिश भी मत करियेगा, इतने punishment है कि दिमाग खराब हो जाएगा, हो नहीं पाएगा और कोई मतलब नहीं है, section number जरूर पूछा जाता है, यह जरूर आपके लिए important है, तो 323 याद रखिएगा punishment for voluntarily causing hurt, और इसके बाद आप grievous hurt का नहीं आएगा punishment, यह थोड़ा से sequence में difference है, इसलिए थोड़ा सा आपको समझना है, अब जो आएगा 324 में, वो है आपका voluntarily causing hurt by dangerous weapon और means, अब एक तो offense है, voluntarily causing hurt, दूसरा है, voluntarily causing hurt by dangerous weapon और means, dangerous weapon और means से मतलब, किसी sharp object से आपने hurt cause किया, चाकू से, तलवार से, या जला के किया, किसी burning substance से, कोई chemical से, इस तरीखे के कोई चीज इस्तिमाल करी है, आपने कोई weapon weapon उस किया है, और फिर hurt cause किया है, तो वो थोड़ा सा जादा gray है, इसमें उसका punishment भी थोड़ा बढ़ेगा, और उसको, उसका punishment बताया गया है, 324 में, तो थोड़ा सा इस structuring को आप जरूर समझीएगा, या इस structuring को जरूर आप थोड़ा सा, ध्यान लखिएगा, कौन सा hurt से related है, 319 पहले hurt define करता है, 321, Voluntarily causing hurt, फिर Voluntarily causing Grievous hurt, और फिर Voluntarily causing hurt का एक punishment, यह है Voluntarily causing hurt by dangerous weapon, और उसके बाद 25 से चालू होगा, punishment for Voluntarily causing Grievous hurt, इदार आ जाते हैं, 325, punishment for causing Grievous hurt, 325 में है, फिर 326 में similar, जैसा 324 था, वैसा 326, Voluntarily causing Grievous hurt by dangerous weapon, सब कुछ same है उसमें बागी, और इसके बाद 2 additional provision, जो आपको ध्यान रखना है, 326 A और 326 B, they are equally important, बहुत जादा important है, यह दोनों provision भी, so 326 A है, Voluntarily causing Grievous hurt by use of acid, इसेक्टरा, यह 2013 के amendment से add हुआ है, आप जानते हैं, acid attacks related, कई सारे changes IPC में किये गए थे, तो 2013 में, एक specific, अब दो acid attack पहले भी, Grievous hurt में cover होता था, Grievous hurt by dangerous weapon या means में, लेकिन आप उसके लिए, specific बना दिया गया, और punishment harsh रहे दर, minimum punishment भी है इसके लिए, इसे लिए separate provision बना दिया, अगर आप acid फेक के किसी के उपर, Grievous hurt cause करते हैं, तो this is punishable under 326 A, 326 B है, voluntarily throwing or attempting to throw acid, यहां आपने acid फेका, लेकिन Grievous hurt cause नहीं हुआ, जहां cause हुआ वो 326 है, जहां सिर्फेका या attempt किया, 326 B, separately alux those coffins, बनाया गया है, और 2013 के amendment से यह, add हुए हैं, इसके बाद अब और भी variants है, इसके सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो याद रखने लायक है, वो इतने provision है, और यह sequence आप जरूर याद रखिएगा, लक्षमी वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया, बहुत important picture भी बनी है, लक्षमी, she was an activist, जिसने acid फेका के बाद, काफी awareness फेला ही, इस चीज को लेकिए, बहुत significant था, जैसे rape laws पूरे change हुआ, अभी अपन पढ़ेंगे, sexual harassment अलग से आड हुआ, बहुत ही significant था, वो पूरा episode जो था तेरा का, so 326 भी तक पढ़ना है, यह सारे आपको याद रखने है, उसके बाद एक और provision मार्क कर लिए, जो कई बार प्री में पूछा गया है, 336, 336 मार्क कर लिए, कई बार प्री में, पूछा गया है, act endangering life और personal safety of others, कोई ऐसा act जिससे आप life endanger करें, दूसरे वक्ति की, या safety endanger करें, दूसरे लोगों की, that is punishable under 336, बस section number से सवाल पूछा जाता है, इसके बाद अपना आते हैं, कि important topic की तरफ, जैसे ये hurts से related था, अब अगला है, of wrongful restraint and wrongful confinement, सीधे आ जाईए section 339 पे, और 339, wrongful restraint की बात करता है, और 340 बात करता है, wrongful confinement की, क्या difference है, दोनों में ये समझना जरूरी है, provision important है, illustration based question आते हैं, so wrongful restraint की आप definition देखें, अगर 339 में तो इधर लिखा है, whoever voluntarily obstructs any person, so as to prevent the person from, underline कर लीजे, from proceeding in any direction, आप एक व्यक्ति को किसी भी direction में जाने से, अगर रोकते हैं, जहां जाने के लिए वो entitled है, जहां जाने के लिए वो lawfully, जिसका उसका right है कहीं जाना, wrongful restraint under section 339, किसी भी direction में जहां जा सकता है, वो इसके बाद जरह देखिए, आप 340, wrongful confinement, whoever wrongfully restraints any person, in such a manner as to prevent that person, from proceeding beyond, underline करेंजे, from proceeding beyond, certain circumscribing limits, is said wrongfully to confine that person, अब दोनों के बीच का difference समझे, wrongful confinement केता है कि आप एक व्यक्ति को, एक limited circumscribing limit में क्याद कर देते हैं, that is confinement, wrongful restraint, किसी भी एक direction में जाने से रोकते हैं, जा जाने के लिए, वो entitled है, जैसे मान लिजे एक व्यक्ति का ये घर है, उसका house है, एक public road है जहां आने की, वो व्यक्ति गाड़ी से इस direction में आ रहा है, और यहाँ पे कोई एक unlawful obstruction लगा के, मान लिजे बंडारा बंडारा चल रहा है दर, या कुछ और कारेक्रम, जो की lawful नहीं है, जिसकी कोई lawful कातब होता है, permission, permission लेके तरिया, otherwise unlawful, तो मान लिजे यहाँ पे आपने एक obstruction लगा दिया, यह वक्ति यहाँ से जानी, he is lawfully entitled to go from here, और उस रास्ते पे जाने के लिए entitled है, उस direction में जाने के लिए, बड जा नहीं सकता, अब यह wrongful confinement है, या फिर wrongful restraint, so the answer is, it is wrongful restraint, क्योंकि एक particular, किसी एक direction में जाने से रोका है, वो पीछे आ सकता है, वो वापस आ सकता है, वो इधर जा सकता है, वो इधर जा सकता है, यह सब उसके पास option है, बस इस direction में नहीं जा सकता, तो partial restraint जाने होता है, that is called wrongful restraint, और जहाँ आप चारों तरफ से उसको बंद कर देते हैं, that is wrongful confinement, जिसको कहते हैं, circumscribing limit में कैद कर दिया, that is what is given in 340, जिससे आपने किसी कमरे में बंद कर दिया, जाने का एसकेप करने का कोई reasonable means नहीं है, that is wrongful confinement, लेकिन 8 direction में जाने से रोप दिया, that is wrongful restraint, कुछ questions आते हैं, इसमें illustration based, थोड़ा सा ध्यान दिजेगा, जिसे आनली जे ये एक घर है, इसका ये gate है, एक किराइदार इसमें रहता है, और मानली जे उसने किराया नहीं दिया है, लेंडलोड सो उसकी बन नहीं रही है, कुछ problem है दोनों के बीच में, वो जो tenant था, वो एक दिन घर से बाहर गया, अपना लॉक लगा के इस डोर में, उस घर के, टिनेंट जो है कहीं बाहर गया, अब लेंडलोड ने ये बात नोटेस करी, वो आया, उसने ताला तोड़ा और अपना एक लॉक लगा दिया इधर पे, टिनेंट बाहर है, लेंडलोड आके अपना लॉक लगा दिता, अब जब टिनेंट वापस आता है, तो वो इंटर नहीं कर पाता है घर में, अब बताईये क्या है, रॉंग फुल रिश्टरेंट है कि कन्फाइनमेंट है, कि कुछ नहीं है, बताईये, नजरीन का डाउट है कि अमेंडमेंट की डेट याद रखनी चाहिए या नहीं, यह याद रखी है बैस इतना बहुत है, टेट थोड़ा मुश्किल भी है और पूछे जाने की संभावनाई भी काम है, ठीक है, आज जी रॉंग फुल रिस्टरेंट है, अगर टेनेंट घर में कोई खुस पारा है क्योंकि मकान मालिक न अपना ताला लागा दिया है, तो अगर टेनेंट कमरे के अंदर है और फिर मकान मालिक ने बहार से दरवाजा लगा दिया है, लॉक कर दिया है, यह ध्यान रखियेगा, जी, यह स्ट्रेशन बेस्ट भी कुश्चिन आ सकते हैं और यह भी आ सकते हैं, जी, 341 और 342, माल लिजिए आपने किसी वक्ती से लिफ्ट मांगी, एक एक्जाम्पल और समझिएगा, यहां रिस्ट्रेंट और कन्फाइन्मेंट का, माल लिजिए, यहां अपनी गाड़ी से जा रहा था इस डिरेक्शन में, बी यहां खड़ा था, और बी ने एसे लिफ्ट मांगी, इसने गाड़ी रोकी इसके पास, बी ने कहा भाई मुझे इस पॉइंट पे छोड़ देना, आप, मुझे आप इस पॉइंट पे ड्रॉप कर देना, एक्स पॉइंट पे, चिक, ए ने बुला, आओ, बैट जाओ गाड़ी में, यह बैठ है इसके साँ, अब यह जाता है, और एक्स पॉइंट पे रोकता नहीं है गाड़ी, जबकि B को यहीं उतरना था, वो ले जाता है उसको यहाँ, और जाके उतारता है आगे, यह पॉइंट पे जाके उतारता है, जबकि उसको उतरना था, एक्स पॉइंट पे, अब अब बताईए, यह जो इत्ती देर, बी इसकी गाड़ी में बैठा रहा, अब एक ही, क्या यह wrongful confinement हो सकता है, या क्या यह wrongful restraint है, बताईए, यह wrongful restraint होगा, या confinement होगा, कि गाड़ी में बिठा लिया है, जो destination है, वहाँ उतारा नहीं, आगे ले रहे, इस इस रॉंग फॉल confinement, क्योंकि वो गाड़ी में है, अब वो कहीं जा नहीं सकता उस गाड़ी में से, आपने उसको circumscribing limit में कैद कर दिया है, और यह जो आप उसको एक direction में ले जा रहे है, यह उसकी wish के against ले जा रहे है, उसको आपने गाड़ी में कैद कर रहे है, for that time duration, वह थोड़ी देर के लिए हो, but it will also be considered as wrongful confinement चलिए है, तो section सारे याद रखिएगा, 339, 40, 41, 42, punishment के section भी यहाँ याद रखिएगा, wrongful confinement के, इसके बाद सीथे आजाएए, of criminal force and assault, section 349, criminal force important है, force important है, सबसे पहले 349 में force को define किया है, उसके बाद criminal force प्याएए है, so 349 talks about force, और 350 talks about criminal force, अब देखा भाई, 349 में जो force को define किया, वो सिर्फ है कि act बता रहे है, force क्या होगा बस यह बता रहे है, इससे ज़्याद है कुछ नहीं, 350 आपको बताएगा कि कब criminal force है, कब नहीं होगा, punishable क्या होगा, criminal force punishable होगा, सिर्फ force punishable नहीं होगा, so देखिए, force की जो definition है, वो बहुत ही, आप पढ़ेंगे, तो बहुत ही complex है, मैं आपके लिए एक बार read कर देता हूँ, दो उसको read करने कोई बहुत मतलब नहीं है, मुझे आपको एक एक करके, उसके essentially समझाने पढ़ेंगे, आपको बार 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 रिखा है, causes motion, change of motion, secession of motion, यह तीन टर्म आपको बार बार repeat होते देखेंगे, तो पहले तो इसका मतलब समझ लीजिए, motion cause करने का मतलब, किसी चीज को motion में लाना, जैसे मेरे पास यह mouse है, यह अभी motion में नहीं है, मैं इसको फेकूँगा किसी के उपर, तो यह motion में आएगा, माल लिजे, किसी ने यह mouse वहाँ से फेका, already motion में था, मैंने इसको रोक दिया, that is, secession of motion, change of motion, इस direction में आ रहा था, मैंने उसका direction change कर दिया, मैंने उसकी speed change कर दिया, that is, change of motion, यह सब इसमें कबर होगा, चिक, तो सबसे पहले इसमें यही बात समझना है, cause of motion, change of motion, secession of motion, तीनों चीज़ें यहां आती है, किस चीज़ का motion काॉज कर रहे हैं, या आप change of motion काॉज कर रहे हैं, तो इसमें लिखा है, a person is set to use force to another, if he causes motion, change of motion, or secession of motion, to that other, or if he causes to any substance such motion, या तो आप व्यक्ति का motion काॉज कर रहे हैं, या change कर रहे हैं, या seize कर रहे हैं, कोई वक्ती दौड के आ रहा है, आपने उसको पकड़ लिया, secession of motion, एक वक्ती दौड के एक direction में जा रहा था, आपने उसको धका दे दिया, दूसरे direction में change of motion, वक्ती खड़ा है, आपने उसको धका दिया, that is causation of motion, या pause करना motion, तो ये आप किसी वक्ती के साथ करें, तो भी वो force है, डिरेटली आप उस वक्ती के उपर apply कर रहे हैं, तो भी वो force है, कैसे कर रहे हैं, उसके लिए जो नीचे first, second, third दिया है, वो भी देखते जाहिए, तो किसी की body के साथ ये काम मैं कर रहा हूँ, कि मैं उसका motion pause कर रहा हूँ, या seize कर रहा हूँ, या change कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ, फर्स है, बाइज ओन बोडिली पावर, तो automatically उसकी body motion में आ जाएगी, तो मैं किसी substance का या किसी चीज का motion कॉज़ कर रहा हूँ, इससे व्यक्ति motion में आ रहा है या उसका motion रुक रहा है, that is also force, bodily force से भी कर सकता हूँ, या किसी substance के थू भी कर सकता हूँ, third देखिए, by inducing any animal to move to change its motion or to seize, किसी animal को move कराके, आपके उपर कुट्ता छोड़ दिया मैंने, आप भागोगे, अब खड़े हो, तो आपका मैंने motion कॉज़ किया है, बट अपने bodily force से नहीं, एक animal को motion में लाके, मैंने आपका motion कॉज़ कराया है, so that also amounts to force, that's the definition of force, कि आप ग्रप्ती का motion कॉज़ कर रहा है, या सबस्टेंस का कर रहा है, और या तो मैं किसी सबस्टेंस का motion कॉज़ करके, आपके इतने नियर ले आता हूँ, उस सबस्टेंस को या उस चीज़ को, जिससे आपकी bodily feeling affect हो, या तो वो डारेक्ट आपकी body में टाच हो रहा है, या फिर किसी ऐसी चीज में टाच हो रहा है, जो आपने पहन रखा है, या कैरी आप कर रहे हैं, जिससे मैंने ये जाकेट पहन रखा है, आप मान लिज़े पानी फिखते हैं, आप एक सबस्टेंस का मुशन कॉज करते हैं, या अपने को समझ में नहीं आया है, इसमें कहां हाइड्रोजन और और उक्सिजन, इसलिए पन लौ पढ़ने आ गए, इसलिए मैं कोशच करता हूँ कि लौ पूरा समझ में आया है, तब तो मतलब इदर आने का, मैं एक डेस्टर उठागे फेट के मार रहा हूँ आपको, आप बैट केरी कर रहे हैं, मैंने बैट में पत्थर मारा, उससे भी आपका बाडिली फीलिंग अफेट होगा, तो ये फोर्स है, अभी ये कोई ओफ्टेंस नहीं है, 349 सिर्फ आपको बता रहा है, कि फोर्स उता क्या है, यही बातें भयानक अंग्रेजी में इदर लिखिए हूँ ये तरिपूर नहीं है, बड़ ऐसा कुछ भी नहीं है, जो आप समझ नहीं सकते उन टर्म्स से, और कोशिश मेरी जब से ये क्लासे स्टार्ट की हैं हमने, यही है कि आपको ये सीखना चाहिए कि कैसे हमें इंटर्प्रेट करना है, टर्म्स को कैसे पढ़ना है, यह बहुत बड़ा एक इंपॉर्टन अस्पेक्ट लॉका है, जिसे आपको सीखना चाहिए, इसके बाद आप देखिए क्रिमिनल फोर्स, यहां मैं वो चीज शाहिए थोड़ी और अच्छे से आपको समझा पहूँ, जो मैं कहा रहा हूं कि वर्ट्स को इंटर्प्रेट बहुत आपको अच्छे से करना है, अब देखिए क्रिमिनल फोर्स क्रिमिनल कब हो जाएगा, फोर्स तो अपन ने समझ लिया, यह फोर्स क्रिमिनल कब हो जाएगा इस बात को जरा समझ जिये, तो 350 पे आईए क्रिमिनल फोर्स, whoever intentionally uses force to any person, without that person's consent, in order to the committing of any offense, or intending by the use of such force to cause, or knowing it to be likely, that by the use of such force, he will cause injury, fear or annoyance to the person to whom the force is used, is said to use criminal force to that, अब आप एक बार क्रिमिनल फोर्स डं से पढ़िये जाए, कि यह क्रिमिनल फोर्स है क्या, हमने force तो पढ़ लिया, वो क्रिमिनल कब होगा, तो उसके लिए लिखा है, whoever intentionally uses force to any person, without that person's consent, बिना उसके consent के आप intentionally force use करते है, in order to the committing of any offense, कोई offense commit करने के लिए, और intending by the use of such force to cause, or knowing it to be likely, that by the use of such force, he will cause injury fear, या तो आपका intention offense cause करने का है, offense commit करने का है, force को use करके, या फिर आप व्यक्ति को annoy करना चाह रहे हैं, force use करके, या फिर आप injury cause करना चाह रहे हैं, या fear cause करना चाह रहे हैं एक व्यक्ति को, by the use of force, in that case you are liable for criminal force, उसको अपन कहते हैं criminal force, अब इसमें भी ना, इस definition को एक बार आप देंग से पढ़ेंगे, तो इसमें भी एक चीज है technical, जो मेरे ख्याल आपको समझना चाहिए, तो आपको शायद ये समझ में आएगा, कि ये IPC या law कोई भी हो, जिसको आप इतना आसान या उसकी इंट्रिकेसी में बिना जाए पढ़ लेते हैं, ये उतना हैं नहीं, जैसा कुशाहन ने लिखा है, force plus intention knowledge, देखते हैं एक illustration के थुरू में आपको यही बात समझाना चाहरू, क्योंकि I am pretty sure कि आपने से misinterpret किया है, 90% लोग criminal force को misinterpret करते हैं, normally, let me give you an example for this, माल लिजे, ये एक सडख है, इस पे एक व्यक्ति चला आ रहा है अपनी गाड़ी लेके, ये एक गाड़ी है उसकी, इसमें व्यक्ति बैठा हुआ है यहां, और इस direction में ये अपनी गाड़ी लेके चला आ रहा है, और जैसा आप जानते हैं, कि मेरी handwriting के साथ मेरी drawing भी बहुत अच्छी है, तो थोड़ा सा उसको ध्यान ना देके, मतलब उससे आप complex film ना करें, आप ध्यान दें इस interpretation पे, section के, वो interpretation ज्यादा ज़गोंगी है, ये व्यक्ति इस direction में चला आ रहा है, एक दम बड़िया स्पीड है, रीजनेबल 40-45 की मधुर संगीत उसकी कार में चल रहा है, और वो अराम से चला जा रहा है, एक व्यक्ति यहां से आ रहा है, एक बाइक के उपर, एक बाइक लेके एक व्यक्ति यहां से आ रहा है, ये वो व्यक्ति है, ये है A और ये है B, बी जो है से यहां चला आरा हका स्पीड में वो चला रहा है कि चांप माहुल three Harmon में चला जा रहा है कारले कि उसे कोई मतलब नहीं है बढ़िया संवीच सुनते हुए और उसे यह जानकारी नहीं है, उसने नोटेस नहीं किया, यहां से कोई वक्ती आ रहा है, यह उस वक्ती नहीं किया, इसने बहुत ही आराम से अपनी गाड़ी का शीशा नीचे किया, अपनी मुंडी बाहर निकाली, और वहां से वो स्पिट करता है, विमल खारा था वो, उसन सी पॉइंट ऑफ टाइम पे और भाई ने जो विमल खाया था और जो बाहर थूप दिया है यह लगता है इसके चहरे पर कि और जो वहां की जगे पूरी शकल केसरी हो जाती है इदर इस वक्ति अब बताईए जरा मुझे कि ए ने जो यह किया ए ने जो यह करत किया है क्या यह क्रिमिनल फोर्स है इस पर थ्री फिफ्टी क्या यह थ्री फिफ्टी में आएका यह नहीं आएका जरा समझ के बताईए इंटर्पेटेशन मैं आपसे कहा था कि 90 लोग करते हैं इस प्रोपेशन को इसलिए बता रहा हूं कि कर्मिनल फोर्स है या नहीं है कि आप में से बहुत सारे लोगों ने कहा है और कुछ ही है जो कह रहे हैं येस ठीक है कुछ कह रहे हैं बिल्कुल है है कि आप सब जानते हैं दड़ाइ बिलॉंग टू भुपाल और बड़े अतरंगी लोग भुपाल में रहते हैं ऐसे ही मैं एक बार ओफिस के लिए घर से आहरा था ये एक्जांपल एक्चुली मेरे जहन में ऐसे आया कि मैं एक बार खुद आहरा था ओफिस और मैं बहुत ही और आँथि और ये इसे ही में और उचल झाम में और या तो फॉसका ड्राइवर और उसने इत्दम से ब्रेक लगा दिया मुझे मैं इत्दम आया वह सर्प्रेस प्रब्लम हो रही मतलब चलती गाड़ी में गेट कॉलता है मुझे लगा कुछ पता नहीं क्या हो गया इस भाई को उसको इतनी चिंता है कि कहीं अगर मैं ग्लास नीचे करके बाहर थुकूंगा तो मेरी गाड़ी गंदी ना हो जाए इसकी उसने गेट खोला लेकिन उसको यह चिंता नहीं है भाई को क्यों सड़क गंदी लिए इसलिए वह पाल शेकेंड आता है इंद्वर फस्ट आ जाता है तो यहीं समस्या है वह पालियों के साथ है और वह जब इंसेडेंस मेरे साथ हुआ को इंसे दिन मुझे फांडेशन की क्लास में क्रिमिनल फॉर्स पढ़ाने थू तो तो अब जो आप लोगों ने जवाब दिया कि य क्रिमिनल फॉर्स है भी गर्मिन फॉर्स नॉटा है क्यों है क्रमिनल फॉर्स कि पहली लाइन में लिखा है दो अनुख करती यह वह उम उस पर चले जाते हैं जबकि intention word दो बार लिखा इस definition में, पहले ही intention अलगे, बाद में अलगे, उसको दोड़ा समझे न, यहां जो लिखा है whoever intentionally uses force, तो सबसे पहली requirement है कि आप किसी व्यक्ति के against intentionally force इस्तेमाल करें, तभी आप liable होंगे criminal force के लिए otherwise नहीं, आप intentionally force use करें किसी व्यक्ति के against, इसलिए ल कि आप intentionally जब किसी व्यक्ति के against force use करते हैं, वहां criminal force start होगा, otherwise नहीं होगा, और फिर आगे जो लिखा है न, in order to the committing, और वो force जो आपने intentionally use किया है, उसका purpose क्या है, वो आगे बताया गया है, but primary requirement का है, कि आपका जो force use हुआ है, वो कैसा होना चाहिए, intentional होना चाहिए, इस व्य व्यक्ति ने जो force use किया, वो जो, क्योंकि हमने अभी 349 में पड़ा, कि आप किसी substance का भी motion cause करते हैं, तो that is also force, तो उस भाई ने ये जो spit किया है, ये जो force use किया है, ये उसने intentionally उस व्यक्ति के against use नहीं किया है, पहली requirement ही missing है, उससे ये जरूर हो सकता है, कि उसको ये knowledge होना चाहिए था कि इससे किसी को annoyance हो सकता है, injury हो सकती है, injury तो क्या ही होगी, annoyance तो होगा बट इससे, लेकिन बाट साब पहली requirement है कि intentionally force use होना चाहिए, किसी person के against, फिर ये देखा जाएगा कि आपने वो force क्यों use किया, अब फिर आगे लिखा है, without that person concern, in order to the committing of any offense, किसी offense को commit करने के लिए किया है, और intending by the use of such force, उस force को use करने के पीछे आपका intention था, to cause, or knowing it to be likely that by the use of such force, या फिर आप उस force को use करके, इन में से कुछ एक करेंगे, या तो आप annoyance cause करेंगे, fear cause करेंगे, या injury cause करेंगे, किसी वक्ती को, ये बात की चीज़ है, primary requirement पहली line में लिखा है, intentionally force use कर इसी लिए ये criminal force नहीं है, annoyance होगा बिलकुल, आपको knowledge भी हो सकता है कि अगर आप किसी वक्ती के उपर split करेंगे तो उसको annoyance होगा, लेकिन ये तब जब पहले आप force use कर रहे हो intentionally, मैं ये पानी आपके उपर फेक रहा हूँ, अब अगर मुझे knowledge है कि ये पानी फेकने से कि बालकनी में खड़ा हूँ, और बस fraction of second के लिए मेरे दिवान में पानी फेकना था, मैंने बस बिना देखे समझे, नीचे पानी फेक दिया, वो किसी वक्ती के उपर गिरिया, that's not criminal force, क्योंकि मैंने ये substance का motion cause किया है, जो मैंने force use किया, ये मैंने intentionally नहीं किया किसी वक्ती क against, that is negligence, that is negligence, ये intentionally नहीं है, I hope that's clear, so that's what criminal force is, चलिए आगे बढ़ते हैं, अचा इसके illustrations कुछ important है, जैसे एक illustration G है इसका, G आप मां करियेगा पढ़ियेगा जरूर, मान लेजे एक वक्ती नहा रहा है, उसके सामने एक bucket में पानी भरा हुआ है, और वो अपने उपर पानी डाल रहा है, आप उबलता हुआ, खौलता हुआ पानी लाके उसकी bucket में अगर मिला देते हैं, that is also criminal force, क्योंकि आपने खौलता हुआ पानी substance का motion cause किया, और उसके sufficiently near ले इस तो illustration थोड़े जरूर इसके पढ़िएगा, यहां से illustration based question बनते हैं, इसलिए मैंने भी आपको यह चीज illustration के थरू समझाईए, क्योंकि यहां से illustration based question बनते हैं, प्रिलम से सामने, इसके बाद 351 बहुत simple सी चीज है, 351 यह है कि आपने actually force use नहीं किया है, लेकिन आपने अपनी हरकत से, आपने कोई ऐसी हरकत की है, जिससे आप सामने वाले विक्ति के demand में यह apprehension create करते हैं, कि आप force use करने वाले हैं, सो criminal force की prior stage होती है, assault IPC में, जैसे मैं यह पानी आपको दिखा रहा हूँ कि यह पानी फिट दूँगा, जैसे as assault, apprehension cause करना है, that you are about to use criminal force against the other person, यहां लिखा है, whoever makes any gesture or preparation, intending or knowing it to be likely, that's a gesture or preparation will cause any person present to apprehend that, he who makes the gesture or preparation is about to use criminal force, आप अपनी हरकत से क्या कर रहे हैं, apprehension create कर रहे हैं, किसी रप्ती के mind में, कि आप criminal force use करने वाले हैं, that's what we call assault 351 में दिया है, यहां भी illustration based question बनते हैं, इसे लिए 350, 351 दोनों important है, section wise भी आपको याद रखने हैं, illustration जरूर पढ़िएगा 351 के भी, इसके बाद सीधे माक करिए 354, assault or criminal force to women with intent to outrage her modesty, अब आप देखिए, हमने पढ़तो लिया criminal force और assault, इनका punishment कैसे दिया है, 352 में दिया है, कि बिना किसी grave provocation के, अगर आप किसी वेक्ती के उपर criminal force use करता है, असॉल्ट करते हैं, तो वो punishable है, बाके generally criminal force और assault, specific purposes के लिए जब यूज होता है, उन purposes के लिए जब आप criminal force और assault use करते हैं, उसको IPC में अलग अलग तरीके से punish किया गया है, कि किस purpose के लिए आपने criminal force use किया है, असॉल्ट यूज किया है, इसमें important है 354, Assault और criminal force to women with intent to outrage or modesty, किसे women की modesty outrage करने के लिए, जब आप criminal force और assault use करते हैं, that is punishable under 354, now what do you understand by modesty of a woman, और उसको outrage करने का क्या मतलब है, modesty जो term है, यह आगे भी IPC में आपको मिलेगा अभी, and this is important to understand, modesty का मतलब होता है, हर woman का एक sense of safeguard होता है, या perseverance होता है, अपने sexual organs को लेके, अपने sexual body parts को लेके, अपने body को लेके, एक sense of sanity woman को होती है, कि कोई इसके साथ interfere ना करे, हर woman की यह expectation है, कि कोई भी व्यक्ति, उनकी body को unnecessarily, unpleasing तरीके से touch ना करे, यह जो sensitive woman की होती है, इसको कहते है, modesty, इसके साथ interference कहलाता है, outraging the modesty of women, देखिए, rape, rape तो अलग है, sexual offense अलग है, outraging the modesty का मतलब, body के साथ किसी भी तरीके का intervention, जो pleasing ना, woman के लिए unpleasing जो होता है, क्योंकि हर woman का, एक sense of, centity होता है, अपने body parts को लेके, एक, प्रोसरवरेंस की एक चीज होती है, कि इसके साथ कोई interference ना करे, cases इस पे यह भी है, कि ऐसी woman जो conscious में नहीं है, उसकी भी modesty होती है, जैसे एक 3 साल की बच्ची, शायद वो conscious नहीं है, अपनी body है, अपने parts को लेके, body parts को लेके, still यह society की responsibility है, कि उसकी modesty प्रोटेक्ट होनी चाहिए, इसलिए moral, ethics सब सिखाए जाते हैं, और इसलिए sexual harassment के अलग-अलग अब offenses हैं, पॉक्सों आप दिखते हैं, बड़ा strong act है, तो यह सारी चीज़े हैं, so modesty, outraging the modesty of women, मतलब यह जो body की एक safe feeling है, उसके साथ जहाँ interference होगा, by criminal force or assault, that is punishable under 354, ठीक, हाँ, that's correct शालिनी, इसकी की लजज़ा भंग करना, यह that is very correct, इसके बाद आ जाई है, 354 A से लेके D तक, सारे section important हैं, 2013 के amendment से add हुए है, इसके पहले IPC में, expressly sexual harassment का offense define नहीं था, विशाखा guideline बहुत important है, है न, sexual harassment of women at workplace, विशाखा वर्सस state of Rajasthan, बहुत important case था, जिसमें guidelines laid down करी गए, पहली बार एक attempt हुआ, by the Indian judiciary, sexual harassment को define करने का, और वहीं से उठा के, यह amendment किया गया है, और यहाँ पे definition दी हुई है, proper की sexual harassment का act क्या होता है, और उसमें क्या-क्या चीज़े include होती है, तो 354 A से D तक, सब important है, ठीक हैं, और sexual harassment of women at workplace, अच्छा, all right, UP की syllabus में, all right, मैंने तो आपको पहले बताया, वो जो JS वाले additional laws है, वो already मैं YouTube पे पहले पढ़ा चुका हूँ, RJS के syllabus में पहले से था, वहाँ मैंने classes ली है, UPPCSJ की जो playlist है, लेक के channel पे, उसमें भी आपको वो सारे videos मिल जाएंगे, तो अगर वो भी पढ़ना है आपको detail में, तो उसको भी एक बार देखिए, आपको help you, और इनी से related test भी आपको app पे अब मिलेंगे, IPC का शायद आज upload हो गया हुआ है, अल हो जाएगा, 298 तक, IPC के दो test आपको मिलेंगे, तो अगर आपने 298 तक जो मैंने आपको पढ़ाया है, वो revise कर लिया है, तो आप app क्या जो एक free test वाला section है, उसमें जाएंगे, आपको IPC का test मिल जाएगा, जहाँ UP का और 36 गड़ का free mock डला हुआ है, यहाँ पे आपको IPC का यह test भी मिल जाएगा, ठीक, तो 354 यह बात करता है, sexual harassment and punishment for sexual harassment, sexual harassment होता क्या और उसका punishment, यह को punishment or punishment important नहीं है, 2013 में जब यह amendment हुआ था, तो उसके immediately बात जो exam हुए थे 14-15 में, वहाँ तो यह भी पूछा जाता था कि कौन सा offense cognizable है, कौन सा नहीं है, इल्मे से, कौन सा available है, कौन सा नहीं है, क्युकि उस सामें latest amendment था, अब इसका इतना significance नहीं बचा है, कि आप यह भी याद रखें कि कौन सा cognizable, non-cognizable है, या punishment क्या है, रख सकते हैं, तो अच्छी बात है, बट I won't say कि उस पे आप जाईए, क्योंकि मुश्किल है, इतनी सारी चीज़े याद रखना मुश्किल है, इसलिए जो substantive बात है, पहले उसको आप धान, दीजिए थोड़ा सा, तो 354 यह sexual harassment बताता है, देखिए, अब man committing any of the following acts, जब एक man इन में से कोई act करेगा, तो वो sexual harassment होगा, इस से हमें क्या पता चलता है, man के अगीन sexual harassment नहीं हो सकता, ठीक है, man करेगा, तो ही वो sexual harassment होगा, a man committing any of the following acts, physical contact and advances involving unwelcome and explicit sexual overtures, और a demand or request for sexual favors, और showing pornography against the will of a woman, और making sexually colored remarks, shall be guilty of the offense of sexual harassment, तो sexual harassment कौन commit कर सकता है, एक man कर सकता है, इन में से कोई भी act करके, physical contact कर रहा है, advances कर रहा है, sexual favors के demand कर रहा है, वो भी sexual harassment है, या फिर pornography show कर रहा है, women की will के against, that is also sexual harassment, या sexually colored remark भी sexual harassment है, recently भी आपने cases वगेरा देखे होंगे, जिसमें ये कहा गया कि, इस तरीके की terminology, जो आप एक किसी वेक्ती ने women को item बोला था, that was also considered as sexually colored remark, थोड़ा सा वेग है, sexual harassment बहुत specific नहीं है, इसलिए it is subject to interpretation, बस ये ध्यान रखिएगा क्या क्या चीज़े आती हैं और 354A में ये दिया हुआ है, कुशान का डाउट है सर्चेप्टर वाइस टेस्ट एक्जाम तक रहेंगे, बिल्कुल रहेंगे, यूपी का जब तक नहीं हो, in fact 36 गड़ तक रहेंगे, आप एक बैच में अल्रीडी आर्ड हो जाते हैं मोबाइल आपके, फ्री कंटेंट फोर जुडिशीर, उसमें आप देखोगे, तिरसाल पुराने लेक्शर भी आज भी अवेलेबल है, बहुत पुराने पुराने टेस्ट हैं, तो वो आप दे सकते हैं, इसमें कोई परशानी नहीं, अब इसका पुराने आगे के सब सेक्शन पर बताया है, बहुत इंपॉर्टन नहीं है, जैसा मैंने कहा, 354B पर आजाईए, और यूज ऑफ क्रिमिनल फोर्स तो विमन बिट इंटेंट टो इस्रॉब, इधर पर बस सेक्शन नमबर याद रखिएगा, C है वोयरिजम, 354C, वोयरिजम क्या होता है, किसी वोयरिजम को ऐसी अवस्था में देखना, ऐसी सिचुएशन में, ऐसी सर्कम्स्टांसिस में देखना, जहां वो एक्स्पेक्ट करती है, जहां एक्स्पेक्ट करती है, कि उसे कोई देखना, ऐसी सिचुएशन में उसे देखना, या उसकी इमेज या वीडियो काप्चर करना, इस वोयरिजम 354C, ठीक, सेक्शन नमबर याद रखिएगा, होता क्या है, यह याद रखिएगा, इसके बाद आजाएए, D, stalking, stalking होता है, follow करना किसी को, तो यहाँ लिखा है, any man who follows a woman, and contacts or attempts to contact such women, to foster personal interaction repeatedly, despite a clear indication of disinterest by such women, women ने clearly आपको एक्तम धुद्कार दिया है, उसके बाद भी आप मन नहीं रहे हैं, पीछे पड़े हुए हैं, पार-बार कंटाट करने की कोशिश करने हैं, that amounts to stalking, इसलिए law सिर्फ exam निकालने के लिए ने, जीवन में भी बहुत जरूरी है, क्या नहीं करना है, यह आपको यहाँ पता चलता है, भगयनक विजजदी, already woman कर चुकी है, या कोई उसके बाद भी आप मान नहीं रहे हैं, तो that may amount to stalking, और इसका जो clause 2 है, that is also important, monitors the use by a woman of the interest, sorry, internet, email, और any other form of electronic communications, आप अगर किसी woman के internet के usage को monitor कर रहे हैं, that also, that may also amount to stalking, cyber stalking इसको कहते हैं, इसके लिए जो term use होता है, वो cyber stalking, कहा जाता है, कि आप किसी women के internet usage को monitor कर रहे हैं, that is also an offense of stalking, चाहिक है, तो यह जो आप अच्छे खासे IPC के lecture छोड़के, और Insta पे रणकियों की profile scan कर रहे हैं, that may amount to an offense, cyber stalking, इसलिए मैं कहता हूँ, उसकी बज़ा है, यह लेक्चर अटेंड कर लो, तो जीवन में कुछ ज्यादा भला आवो पाएगा, ठीक है, एक डाउट है सर, CRPC evidence आप ही पढ़ाओगे, जी, बिल्कुल, CRPC evidence मैं ही पढ़ाता हूँ, यह जितने major subject हैं, वो मैं ही पढ़ाँगे, IPC evidence, CRPC, CPC, यह मैं पढ़ाँगे आपको, इस सीरिज में भी, ठीक है, IPC evidence, CPC, CRPC, तो मैं पढ़ाँगे आपको, इसके बाद देखिए, यह तो होगे आपका stocking conference, अब बहुत जादा, जैसा मैंने कहा ना, punishment, cognizable है, यह सब बहुत relevant नहीं रहे गया, आप सिर्फ इतना जरूरी है, clause याद रखिए, कहा है, कि section में section याद रखिए, होता क्या है, brief में पता होना चाहिए, that's it, ठीक, इसके बाद आजाएए, बहुत important offenses की तरफ, kidnapping, abduction, slavery, enforced labor, pre में बहुत important हैं यह, so 359 kidnapping, 363 kidnapping from India, 361 kidnapping from lawful guardianship, एक बहुत important topic discuss करने जा रहे हैं, थोड़े से technicalities इसमें भी है, जो आपको समझनी चाहिए, being a law student or a law graduate, so देखिए भाई, kidnapping की अब अपन बात करने जा रहे हैं, kidnapping IPC में जो है, वो दो तरीके से दी हुई है, इसका जो kidnapping का जो classification है, एक होता है आपका kidnapping from India, और दूसरा होता है, kidnapping from lawful guardianship, kidnapping from India, kidnapping from lawful guardianship, kidnapping, पहले तो 359 में बताया है, कि दो तरीके की होगी, यह बात जो मैंने आपको बताई, कि kidnapping IPC में दो तरीके की होगी, यह 359 में लिखा है, क्लियर लिए है, kidnapping is of two kinds, kidnapping from India, and kidnapping from lawful guardianship, फिर 360 में डिफाइन किया गया है, kidnapping from India को, this is 360, और 361 में बताया गया है, kidnapping from lawful guardianship, ठीक, पहले देखते हैं, kidnapping from India क्या होता है, so kidnapping from India is, whoever conveys any person beyond the limits of India, without the consent of that person, or of some person legally authorized to consent on behalf of that person, is said to kidnap that person from India, किसी भी व्यक्ति को बिना उसके consent के, अगर आप भारत के बाहर कनवे करते हैं, ले जाते हैं, किसी व्यक्ति को इंडिया से बाहर ले जाते हैं, बिना उसके consent के, that will amount to kidnapping from India, या फिर वो व्यक्ति खुद consent देने के लिए, authorized नहीं है, entitled नहीं है, तो उसके बिहाफ पे जिसका consent valid है, उसके consent के बिना आप ऐसे व्यक्ति को अगर भारत से बाहर ले जाते हैं, so that amounts to kidnapping, kidnapping from India basically क्या है, जिसमें आप किसी व्यक्ति को भारत के बाहर ले जा रहे हैं, ये तो simple है, इसके बात है, kidnapping from lawful guardianship, इसको जड़ा समझिएगा, kidnapping from lawful guardianship किस-किस की हो सकती है, तो three category of person यहाँ पे दिया, तीन category बताई है लोगों की, जिनकी kidnapping from lawful guardianship हो सकती है, कौन-कौन है वो, तो देखिए 361 जड़ा बेहर रिट में, whoever takes or entices any minor, under 16 years of age if a male, अगर male है, तो under 16 years, अगर female है, तो under 18 years, या फिर लिखा है, person of unsound mind, ऐसे कौन से तीन category of people है, ऐसी कौन से तीन classes है लोगों की, जिनकी kidnapping from lawful guardianship हो सकती है, तो male up to 16, female up to 18, and person of unsound mind, इन तीनों की सिर्फ kidnapping from lawful guardianship हो सकती है, बाकी किसी के नहीं, बात की होगी तो kidnapping from India होगी, अब जब Bollywood की picture में आप देखते हैं, कि 22 साल की heroine kidnap हो रही है, और वहाँ होता है कि kidnap हो गई है, विलन ने kidnap कर लिया है heroine को, and let's say her age is 22, so is it kidnapping as per IPC, is it technically kidnapping, the answer is no, अगर उसे भारत में ही एक जगे से दुसरी जगे ले जाया गया है, किसी 22 साल के विक्ति को, let it be a male or female, किसी 22 साल के विक्ति को बिना उसके consent के भारत में ही एक जगे से दुसरी जगे ले जाया गया है, तो ध्यान रखना है इस पर IPC is not kidnapping, तो किटनापिंग दो ही तरीके की है, या तो भारत से बाहर ले जाओगे, किटनापिंग होगी, या फिर ले जाओगे, और ले जाओगे, और ले जाओगे, male up to 16, female up to 18, या परसन अपन्सांट में, किटनापिंग फ्रॉम लॉफल गार्जन शिप पर ही, बिसिकली अब अपन डिसकॉशन करेंगे, ये जो 361 है, इसमें जरूरी क्या है, टेक्स और एंटाइस, थोड़ा इसको समझ ले ना, टेक्स मतलब, आप ले जा रहे हैं किसी को, एंटाइस मतलब लालच दे रहे हैं, आप फिजिकली शायद मूव नहीं कर रहे हैं बच्चे को, लेकिन आप एंटाइस मतलब लालच दे के लिए लाएं, आपने आइसक्रीम दिखा दी, चोपलेट दिखा दी एक बच्चे को और हूँ आपके पीछे पीछे चल दिया, और अगर आपने ऐसा करके उसे उसके लॉफुल गाजिंशिप से बाहर किया है, तो दाट आट में अल्सो अमांट तो किट्नापिंग धान रखियेगा, इधर गेल्टी माइंड नहीं है, मैंने में सरिया पढ़ाते समय भी आपको बताया था, यहाँ इंटेंशन मैटर नहीं करता, यह जिस वक्ती पर किट्नापिंग ने चार्जिज लगे हाँ, उसका नॉलेज मैटर नहीं करता इधर, आप ने यह एक कमिट कर दिया, तो यू में भी लाइबल फॉर किट्नापिंग फ्रम लॉफुल गाजिन से, तो 361 जो है दो टर्म यूज कर रहा है, टेक्स और इंटाइस और यह जो सारी चीज लिखिये, आप उसको कहा ले जा रहे हैं तो, गाजिन की कीपिंघ से बाहर ले जा रहे हैं, तब किट्नापिंग फ्रम लॉफुल गारजिन्शिप होगा? अब यह सबसे बड़ा सवाल आता है कि यह कीपिंग उफ लॉफुल काजिन्शिप क्या होगा? किपिंग by इंचल किषीज को पता है जैसे एक बच्छा चोब उस्पोजफी उठाखे ले जाता है , एक 1-10 साल चामी घॉ क्छ प्राइटी मिल्यों कॉछी से पाइर ले गया है vacation कि यूद किडनापिंग फ्रॉम लॉफल को इस सारे जॉडिंघो गे। जुच्या कि लिए के बाधन देन लॉफल जाना है आपको पाधन कि तो इसके लिए मृटिपल जज्च्मेंट्स है कि बनद अगा चैपट में ऑफेटिन districts तब तक ऐगा किड्नैपिंग नहीं हो सकती इस बात को जरा ध्यान से समझना एक एक इंग्जाम्पल से आपको मैं समझा देता हूं केस है एक बहुत इंपर्टेंट उससे आप जरा इसको समझिएगा कि वर्दराजन वर्सेस स्टेट अफ मैड्रास आपने सुना होंगा केस का नाम स्टेट ऑफ मैड्रास 1962 वर्दराजन का कैस बहुत इंपर्टेंट इसके लिए नारायन वर्सेस स्टेट आफ मैड्रास वर्दराजन के थोड़े से पाइक समझना तो आपको यह कीपींग एफ लॉप्लाजन समझ में आएगा वर्द राजन में होता ही है, there was a girl who was let's say around 16 years and there was a boy जो इसका नेबर था, he was around 20 or something. अब यह जो लड़की है, इसका attraction था towards that boy. और इन दोनों की बात्चेत भी होती थी, यह बात में इस लड़की की family को जैसे पता चलती है, तो इस लड़की को वर्मिंग दते हैं कि अब तुम इस लड़के से बात नहीं करोगी. लेकिन यह जो लड़की है तो शारुक खान काजोल की भयानक fan थी, और इसे तो एकदम भयानक मुहबबत हो गई थी इस लड़के से. और यह उस बात को मानती नहीं है, she still continues talking to that guy. अब इसकी जो family members हैं, इसके जो parents हैं, यह क्या करते हैं, इस लड़की को भेज देते हैं अपने relative के यहां, एक relative के यहां बेज देते हैं, रहने के लिए, 90's की पिच्चरों में यही होता था, कि वो कहीं, मामा, चाचा, मौसी कि यहां भेज दिया जाता है, वहां चली जाती हैं, यहां जाके एक तिन इन relative के घर से वो बिना बताए, बिना बताए वो relative के घर से market जाती है, और market जाके इस लड़के को phone करती है, और call करके उसको बुलाती है market, यह लड़का तुरंट वहां पहुंचता है, और यह दोनों वहां से भाग जाते हैं, उसके बाद यह कुछ kidnapping के charges लगाए गए, तो court ने यह held किया, कि जब यह लड़की relative के घर से नकली, बिना उनको बताए, बिना उनके knowledge के, तो यह keeping of lawful guardian से बाहर हो गई, उनके keeping से खुद बाहर हो गई पहले, उसके बाद इस लड़के के साब गई एक चीज यह, दूसरी बात क्योंकि इनका टेले kidnapping में takes or entices है, या फिर इसने खुद बोलाया और खुद यह साथ में गई है, this is also different, यह दोनों बातें अलग है, इसलिए वर्दराजन में इसको guilty नहीं माना गया था for kidnapping, ऐसे ही जो मैंने आपको दूसरा बताया, जै नारायन versus state of हर्याना, इसमें भी यह कहा गया कि लड़की अपने parents के keeping से खुझ बाहर हो जाती है, keeping कब तक है, जब तक उनको पता है कि आप कहा है, उसके बाहर आप होते हैं, तो आप keeping से बाहर है, अब आपके kidnapping नहीं हो सकते, क्योंकि kidnapping, यह कौन से kidnapping है, ध्यान से सुलना इस बाद को, यह कौन से kidnapping है, यह kidnapping from lawful guardianship, तो आपकी lawful guardianship से kidnapping हो, इसके लिए ये जरूरी है कि पहले आप lawful guardianship में हो अगर आप उस guardianship से already बाहर हो चुके हैं, उनकी keeping से आप already बाहर हो चुके हैं, तो फिर आपकी kidnapping from lawful guardianship नहीं हो सकती जैसे एक बच्चा अक्मान लीजे एक मेले में खो गया है, parents को पता नहीं कहा है ऐसे में कोई उसको उठा के ले जाएगा ना तो it won't be kidnapping from lawful guardianship because वो keeping से already बाहर हो चुका है ये multiple cases में बताया गया है keeping से अगर और ज्योंकि अब यहीं से एक सवाल और बनता है प्रीका, kidnapping is not a continuing offense, ये ध्यान रखियेगा kidnapping और abduction में पूछा जाता है कौन सा offense, continuing offense है तो kidnapping is not a continuing offense abduction is, क्यों नहीं है kidnapping continuing offense रटने की जरुरत नहीं है इसे लिए कर रहो समझे लो तो रटने की जरुरत नहीं पड़ेगी कि kidnapping है, continuing offense ये abduction बात यह है कि ये lawful guardianship साप एक बाहर बाहर हुए उनकी keeping साप एक बाहर बाहर हुए खत्ब जैसे मान लेजे for an example एक बच्चे को gang 1 ने kidnap किया और उन्होंने अपने promise में रखा, C को kidnap करके ये घर से lawful guardianship से ये kidnap करके ले आए और उन्होंने अपने पास रखा है, अब एक दूसरी gang को पता चलता है कि यारी तो पैसे वाला रखा है इससे तो बढ़िया इसके घर से फिरोती मांगी जा सकती है तो gang 2 जो है दूसरी gang है, वो यहां से इस बच्चे को उठा लेती है अब ये जो gang 2 ने इस बच्चे को लेके गए है, will you call it kidnapping from lawful guardianship, then the answer is no, because the child was already out of keeping of lawful guardians वो lawful guardians के keeping से already बाहर था इसलिए gang 2 ने जो किया वो kidnapping from lawful guardianship नहीं है इसलिए kidnapping को offense वहीं end हो जाता है, जहां व्यक्ती या बच्चा keeping of lawful guardians से बाहर हो जाता है, तो ये एक ही बार होगा, एक बाहर हुआ हुआ बस, अब उसको चार अलग-अलग लोग लेके भागें, तब भी वो kidnapping from lawful guardianship नहीं होगा that's why kidnapping is not a continuing offense I hope that is किया शालेनी का कोई doubt है एक बार देख लेता हूँ, सरिफ a girl age 16 and she herself agreed to come with a stranger then क्या ये kidnapping है मैंने बताया शालेनी कोट ने ये हिल्ड किया है कि जब तर taking clearly समझ में ना है कि लेके गया है तब तब नहीं होगा और यसे बहुत सारे cases है जिसमें ये हिल्ड हुआ है कि वो खुद गई है उसने बस accompany किया है किसी को that may not be termed as kidnapping वो kidnapping नहीं है और जैसा मैंने कहा एक बार आप lawful guardianship से बाहर हो गए kidnapping और खताम हुदर बस उससे आगे नहीं होगा उससे आगे नहीं होगा एक यह बार होगा इसलिए मैंने कहाँ वो जो आप्रोच है ना MCQ याद करने वाली वो थोड़ा मुझे समझ नहीं आता है किटनापिंग फ्रम लफल गाजञञशेप बट अब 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 आपक्शन होगा अभी आते हैं उस पर इसके बाद अपन आ जाते हैं अब दक्शन की तरह 362 देखिए अब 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 देफरेंस अमझ आएगा अब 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 आपक्शन बहुत ही सिंपल सी चीज है यहां लिखा है हुएवर अब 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 आपक्शन को मजबूर करते हैं एक जब से जाने के लिए आप एक व्यक्ति को जाने के लिए मजबूर कैसे कर सकते हैं से कंपल कर सकते हैं या फिर आपकिसी को मूफ करते हैं एक जगे से जाने के लिए पकड़ के ले जाएं पकड़ के लिए बंद करके तो यह बहुत ही बहुत ही ब्रॉड ओफिंस है इसका अपना कोई पनिश्मेंट नहीं एक बाद ध्यान देना है इसका पनिश्मेंट आपको मिल जाएगा 363 में पनिश्मेंट फॉर किड़नापिंग चाहे वो इंडिया से करिये चाहे लौकल गाजिंश्मेंट से उसका पनिश्मेंट है अब्दक्शन का अस सच कोई पनिश्मेंट नहीं है अब्दक्शन किस पर्पस के लिए किया गया है उन अलग अलग पर्पस के लिए किये हुए अब्दक्शन के पनिश्मेंट है सिर्फ अपने आप में पनि से नहीं होगा किस पर्फस के लिए किया तो आगे बहुत सारे प्रोविजन है जो अलग अलग पर्फस के लिए जब आप किड्नापिंग करते उसको पनिश करता है एक डाउट है लड़की 16 साल से कम की पेरेंस के अकॉर्डिंग तो तो 63 होगा बस हाँ बिल्कुल बिल्कुल तक अगर गर्ड़की है बिना गर्जन के आप ले जाना है तो आप ले जाना है तो आप लोफल गाजन के अगे इसलिए मैंने कहा है यह सब चीज़ें भी जीवन के लिए इस बारे मैं अगर जो गर्ल है अब तो एटीन यह वह खुद से बाहर हो गई तो फिर किटनापिंग के चकर से बच जाएंगे तो ऐसा करवाल हो कि पहले खुदी गाजनशिप से बाहर हो जाए फिर आप लेके भाग जाएं यह सब में आईडियास नहीं दे रहा हूं कोई मैं तो बस आपको आईपीसी के प्रावधान बता रहा हूं एक्जान के लिए वह जरूरी है कि अब्डेक्शन नहीं हो सकता हर्शा उसमें भाग के शादी करने में क्योंकि वह आपके कंसेंट के बिना जब होता है तब है यहां गाजन का कंसेंट मैंटर नहीं करता है अव इसके बाद आज आईए अब्डेक्शन आपके समझ में आ गया फोर्स से या फिर डिसट्फुल मीन से एक जगे से जाने को मजबूर आप कर रहे हैं किसी वक्ति को that will amount to abduction बहुत ही सिंपल और प्लेन अब यहां देखिए continuing नहीं हो सकता है क्योंकि माल नीचे मैंने किसी व और ऑफेंस हो रहा है इसलिए इसलिए इट मैं भी कंटिनोएं किटनापिंग फ्रॉम लॉफल गाजन शेप नहीं है वह फिन यह किसी इस स्पेसिफिक ट्रिटरी की बात नहीं कर रहा लोगजिग फ्रॉम अफल गाजन शेप उस टरीटरी की बात है कीपिंग आफ लॉफ ठीक तो अलसो इंपोर्टेंट नहीं नहीं शाली नहीं इसके बाद बाई जो सेक्शन है सिर्फ पनिश्मेंट अलग अलग तरीके के जैसा मैंने कहा हाराब्डकशन अपने आप में पनिशेबल नहीं है प्रफस के लिए कियां इसनव mêmes करेगा उसका पनिश्मेंट होगा जानी तोडह जाएक टराएक Key करके section मार्क कर लेए section आपको याद करने हैं यहांसे बहुत सारे बहुत सारे questions पूछे जाते हैं प्रीमेंग पनिश्मेंट दिया है किड़नापिंग का 363 में 363 में करिए किड़नापिंग और मेमिंग माइनर का मतलब होता है उसको फिजिकली इंजरीज देना उसको डिसेबल कर देना कोई फिजिकल बॉड़ी पार्ट उसके कुछ पैगिंग के परपस के लिए इसके बाद देखिए 364 बस इतना ही याद रखना है ब्रीफ मैंने आपको दे दिया सेक्शन का किड़नापिंग और अगर आपने मडर के परपस के लिए किसी वेक्ति की किड़नापिंग या अब्डेक्शन किया है तो दाट इस पनिशेबल अंडर 364 बहुत जादा इंपोर्टेंट है पूछे जाने के बहुत जादा चांसे होते हैं 364 A में किड़नापिंग फॉर रेंसम एड्सेक्टरा फिर अथी के लिए जब किड़नापिंग की जाती है वो 364 A में पनिशेबल है पैसे मांगी जाते हैं किड़नाप करके इसके बाइद 366 भी माग कर सकते हैं तो बहुत इंपोर्टेंट नहीं है बट फिर भी सेफ साइट आप इसको भी याद रखिए 366 किड़नापिंग और अब्दक्शन और इंडूसिंग वुमें टू कंपेल हर मैरेज शादी करवाने के लिए किसी को अब्दक कर रहे हैं व अधारा साल तक क्यों उसकी किड़नापिंग या उसको प्रक्यॉर किया जा रहा है फॉर दी पर्पस ऑफ इलिसेट इंटर्कोर्स इन पर्पस इसके लिए अगर किसी माइनर गर्ल को प्रक्यॉर किया जा रहा है तो 366 में पनिशेबल है 366 भी उसी का एक वेरियंट है जहें किसी गर्ल को और यहां है अप टू 21 यार्स ऑफ इज 366 एज दोनों में याद रखना 366 में 18 साल तक 366 भी में 21 साल तक की लड़की कोई बाहर से जैसे प्रोस्टिटूशन के पर्पस के लिए नेपाल से लड़कियों को लाया जाता है बंगलादेश से यह सारी चीज बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है ठीक 368 बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है रॉम्फुली कंसीलिंग और कीपिंग इन कंफाइनमेंट खिटनाद और अबड़क्टेट परसन को छोपाना यहां से चाइल्ड की एज भी पूछी जाती है किस एज तक के चाइल्ड की बा इसको किड्नापिंग और अबड़क्टिंग चाइल्ड अंडर टेन इयर्स विद इंटेंट तु स्टील फ्रॉम इट्स परसन आप किसी दस साल तक के बच्चे को किड्नाप या इबड़क्ट कर रहे हैं इस परपस से कि आप उसके पास से कोई मुवेबल प्रपर्टी ले चाज आता है और बच्चे की एज भी तो द्यान लखेगा दस साल तक के बच्चे की बात है इसमें 370 बहुत इंपॉर्टेंट अपरी के लिए ट्राफिकिंग ऑफ परसन किस सेक्शन में दिया है 370 डीटेल है पूरा आप पढ़िएगा कुछ ऐसा नहीं है जो समझ मेना है ट्राफिक बिसिकली खरीद फरक होता है जो अपन ट्राफिकिंग समझते हैं यूमन बॉडी की सेल और परचेस उससे रेलेट सारे एक्ट पनिशेबल है किसी को ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं आप ऐसे ट्राफिक परसन को इधर से उधर ले जा रहे हैं उस तरीके का बिजनस कर रहे हैं हार चीज ट्राफिक इंग में आती है जनरली और कोई क्वेश्चन बनता नहीं है सेक्शन के अलावा 370 से बट सेक्शन नंबर बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन था इसके बाद 70 ए देखी एक्सपोर्टेशन ऑफ ट्राफिक बसन को किसी माइनर को जिसे ट्राफ माइनर है और उसका आप सेक्श्वल एक्स्पोर्टेशन अगर करते हैं तो यह सारे सेक्शन इंपोर्टन यहां से कुछ भी आप से पूछा जा सकता है जो मैं आपको बता रहा हूं इसके बाद 372 भी मार्क कर लेजिए सेलिंग माइनर फॉर पर्पॉस इस अफ प्रोस्ट में पूछा गया है अलग-अलग स्टेट के जोडिशुरी एक्जाम में तो 374 तो बहुत जादा इंपोर्टेंट है क्वेशन सिंपल आता है अनलॉफल कंपल्सरी लेबर कि सेक्शन में दिया है यह सवाल आप से पूछा जाता है तो भाई सेक्शन नंबर हमें याद रखन बता है और 376 इसके पनिश्मेंट बताता है अलग-अलग सरकम्स्टांस में पहले एक बात समझना यहां इस रेप की डेफिनेशन या इस ओफिनेशन को पढ़ते समय अगर आपके बेरेट में 2013 के पहले वाली डेफिनेशन 2013 के अमेंडमेंट के पहले जो रेप की डेफिनेशन में आप सब इसका बाक्राउंड मेरे ख्याल से जानते हैं जो निर्भया रेप इंसिदेंस डेली में हुआ था डेसंबर 2012 में उसके बाद काफी आउटरिच था भरत में सेक्शल ओफिन्स को लेके उसमें एक माइनर भी इन्वाल्ड था अक्यूस्ड था तो जवनाईल की तरह ट्राइल चला और वो जो ऑफिन्स था पहले रेप का जो ऑफिन्स था उसमें पेनस का पेनेट्रेशन जरूरी था अधर्वाइस जब तक वो सेक्शल इंटरकोर्स की तरह नहों तब तक रेप ऑफिन्स होता नहीं था और उस पर्टिकुलर इंसिदेंस म में आई झाव कि वो रेप की डेफिनेशन में तो आता ही नहीं था बाना कर रहा था कि दफिनेशन थी ऑर ex-day थे रेप की definition के, but अब इस definition को काफी comprehensive बनाया गया है, जो situations या circumstances है, देखिए, 375 की अपना भी definition पढ़ेंगे, तो आप एक बात समझेंगे कि इसको दो parts में divide किया गया है, जो A से लेके D तक आप देख रहे हैं, 375 में, 375 में, जो A से लेकर के D तक आप देख रहे हैं, A, B, C, D, ये उसका physical aspect बता रहे हैं, क्या physical act required है, rape commit करने के लिए, और इसके बाद आप नीचे देखेंगे, उस definition में, तो first, second, thirdly, fourthly, fifthly, ये जो चीज़ें लिखी हैं, sixthly और seventhly, ये वो circumstances है, जो first, second, third से लेके, seventhly तक लिखा हुआ है, ये वो circumstances है, कि किस circumstances में आपने ये physical act commit किया है, इस भी different करेगा, वो rape है यादे, physical acts ये required है, और वो किन circumstances में किये गए है, वो यहाँ दिया है, अगर in particular circumstances में वो sexual acts किये गए हैं, तब वो rape amount करेगा, otherwise नहीं करेगा, ये इसका पूरा वाइफर केशन है या division है, ठीक, तो ये जो मैंने आपको important बात बताई है, ये सबसे important है, 2013 मिट मिट के बाद कि आप penetration important नहीं है, आप clause A से लेके D तक देखेंगे, सबसे पहली चीज़ तो आप rape की definition में भी ये notice करिए, यहां लिखा है, a man is set to commit rape, अभी recently एक incidence हुआ था जिसमें शायद चार वुमन ने sexually harassed और raped a boy, a young boy, तो अब ये सवाल उठता है कि क्या rape वुमन कमिट कर सकती है, तो भाई इस definition में clearly mention है कि rape कौन कमिट कर सकता है, only a man can commit rape, तो ये भी एक constraint है, sexual harassment के जितने भी 354, a से लेकर, d तक हमने देखा, सब में ये लिखा है कि a man can commit, तो इनको कहते है gender biased offenses, ये gender neutral नहीं है, ये gender biased है, ठीक तो अब इस पे भी चल रहा है पूरा, एक third process कि इनमें भी changes की जरूरत है, इनने gender neutral बनाया जाना चाहिए, तो वो in process है, बहुत सारी चीज़े हैं, आप देख रहे है, law is always evolving, marital rape को लेके काफी अच्छी खासी debate देश में चल रही है, कि क्या हम, क्योंकि अभी यहाँ पर आप देखेंगे, एक्सपरस में लिखा है, कि अगर ये सारे acts, एक husband अपनी wife के साथ करता है, ये physical sexual acts, तो वो कभी rape नहीं है, अब उसमें चाहे consent हो या ना हो, इससे matter नहीं करता है, ये circumstances matter नहीं करता है, वो rape नही इदर पर prelims है, और वो वैसे भी ऐसे वागेरा के purposes के लिए जादा relevant है, तो देखेंगे, रेप का जो मैंने आपको बताया, A से D तक, इसको आप पढ़ेंगे, तो आप समझेंगे, कि ये जो पहले जो रेप का offense confined था, सिर्फ penetration पे, अब उसको काफी broad बना दिया गया है, oral sex इसमें आएगा, उस तरीके का sexual intercourse भी आएगा, जरूरी नहीं है कि proper sexual intercourse हो, तभी हो, तभी रेप माना जाए, तो ये A से लेके D तक के clauses आप पढ़ेंगे, तो ये बात आप पहले समझ लेंगे, कि आप वो पहले जैसा penetration important नहीं है, रेप के लिए, इसके बाद इसकी जो circumstances है कि किन circumstances में ये A से D तक लिखे हुए acts कमिट करे गए हैं, ये बहुत important है जरा इस पे आईए, under the circumstances, falling under any of the following seven descriptions, अब A से D तक लिखे हुए acts, आपने किन circumstances में किये हो, इन में से किसी एक circumstance में किये हो, तब वो रेप अमांट करेगा, पहला है against her will, वो में के will के against, अगर इन A से D तक में से कोई भी act कमिट किया गया, woman के will के against, then it will amount to rape, second है, without her consent, बिना उसके consent के, अब difference क्या है against will और without consent में, कभी आपने इस चीज़ को सोचा है, what is the difference between against will and without consent, तो भाई, against will में कहीना कही force का element आता है, या forcefully वो काम कर रहे हैं, बिन against will, और without consent के लिए आपको जाना पड़े section 90 पर, मैंने section 90 पड़ाते समय ही example आपको बताये थे कि कब consent valid नहीं माना जाएगा, section 90 में clearly लिखा है कि IPC में कहीं भी consent word आएगा, तो उसका जो interpretation है, उसका जो meaning है, वो आप कहां से draw करेंगे, section 90 से draw करेंगे, और वहां लिखा है कि अगर consent, sorry, consent अगर caused है, by misconception of fact, या फिर fear of injury म intended by this code, तो इसलिए मैंने कहा था कि वो जो false promise of marriage पे sexual intercourse किया जाता है, that amounts to rape, क्योंकि वो क्या है, misconception of fact में दिया हुआ है, क्योंकि false promise of marriage पे दिया हुआ consent है woman का, इसके लिए आप दोबारा लेक्चर को revise कर सकते हैं, अगर आप भूल रहे हैं तो चीज या आपने नहीं देखिय यह miss करिये तो, वहाँ मैंने clearly discussion किया, इसके बाद देखिये, without her consent के बाद लिखा है, thirdly with her consent, when her consent has been obtained by putting her, और any person in whom is untrusted and fear of death or heart, अगर आप उस woman को fear of death या hurt देते हैं, और elaborately और clearly समझाने के लिए यहाँ यह यह भी किया गया, किसी ऐसे वक्ति को death या hurt का fear दे रहे हैं, जिसम family member को, किसी relative को, आप यह threat दे रहे हैं, और फिर उसता consent obtain कर रहे हैं, for any of these sexual acts, that also amounts to rape, fourthly with her consent, when the man knows that he is not her husband, and that her consent is given, because she believes that he is another man to whom she is or believed herself to be lawfully married, जहां एक man को, एक वक्ति को यह जानकारी है, कि जो woman उसके सामने है या उसके साथ है, वो woman इस misconception में, वो इस belief में है, कि यह जो वक्ति है यह उसका husband है, जबकि सच्चाई यह नहीं है, वो उसका husband नहीं है, और यह वक्ति यह बार जानता भी है, कि यह misconception में है, कि मैं इसका husband ह करता है for any of these acts और वो act अगर वो करता है that also amounts to rape तो अगर किसी women ने misbelief में consent दे दिया यह समझ के consent दे दिया कि the other person is her husband in that case also it amounts to rape इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि अभी जब अपन offenses against marriage पढ़ेंगे ना उधर भी इस तरीके की चीज आईगी तो यह वाला जो पूर्थली है इसको जड़ा ध्यान रखिएगा फिफ्थली में देखिए with her consent when at the time of giving such consent by reason of unsoundness of mind or intoxication or the administration by him personally or through another of any stupefying or unwholesome substance she is unable to understand the nature and consequence या फिर ऐसी circumstances में आप कर रहे हैं जहां consent तो है लेकिन इन में से कोई act आप perform कर रहे हैं जहां वो जो वुमन है वो unsound mind की है या वो intoxicated है कहने का मतला वो nature समझने की हालत में नहीं है या अपना एक valid consent देने की हालत में नहीं है अब यह यह नहीं है कि intoxication voluntary होगा या involuntary यह विल्कुल ज़रूरी नहीं है कैसा भी हो सकता है लेकिन अगर intoxication की stage में अगर उसने consent दिया है तो वह valid consent नहीं है तो कुछ रूप करेगा मैंने पहले कहा है कि इस प्री में कैसे इस पर जैसा response होगा मैंने कोशिश करेंगे आपकी हर जगा मदद कर पाएं थोड़ी मदद आप भी करें इसके बाद आते हैं नेक्स सिक्स देखिए इस वेरी वेरी important this is really important with or without her consent when she is under 18 years of age this is very important अगर the woman is up to 18 years वहां उसका consent matter ही नहीं करता है वहां आप चाहे with consent करिये चाहे without consent अगर आपने ये act perform किया है with a woman who is up to 18 years of age it will amount to an offense of rape consensual sexual acts भी रेप होते हैं if the age of the girl is 18 years यह बहुत important है इसको इसलिए expressly ध्यान रखिएगा इसके बाद when she is unable to communicate consent है कि consent देने की हालत में नहीं unconscious है कोमा में है sleeping stage में है इस तरीके का है तो जहां consent देने की यह लिए capable नहीं है वहां भी रेप माना जाएगा इसके explanation के बाद जो explanation 2 जो है वो थोड़ा important है consent means an unequivocal voluntary agreement when the woman by worst gestures or any form or verbal or non-verbal communication communicates willingness to participate in the specific sexual act तो यह कहता है कि भाई यहां पर जो हम consent की बात कर रहे है वो कब होगा जब कुछ manifest हो कुछ express होना चाहिए if she is not saying anything basically explanation 2 यह बता रहा है कि अगर woman किसी sexual act के against expressly रिजस्ट नहीं कर रही है किसी sexual act को expressly resist नहीं कर रही है इसका मतलब यह नहीं होगा कि उसने consent दे दिया है for that particular sexual act क्योंकि वो physically resist नहीं कर रही है इसका मतलब आप यह नहीं निकाल लेंगे that she has consented for the prayer और consent है अगर woman deny करती है sexual act होने के बाद अगर woman deny करती है कि यहां consent नहीं था in that case the burden of proving consent is on the accused the burden is on the accused है उसको प्रूफ करना पड़ेगा कि consent था अगर woman ने deny कर दिया है यह ध्यान रखिए का बहुत important है यह point दर इसके बाद भाई साब exception भी important है exception one कहता है medical जो procedure है उसमें अगर इन में से कोई आग किया गया है for that purpose it won't be rape exception to बहुत important sexual intercourse or sexual act by a man with his own wife the wife not being under 15 years of age wife के साथ किये हुए यह acts कभी rape amount नहीं करेंगे जब तक wife की age 15 साल से जादा है 15 तक की wife है तो वो refund करेगा बट इसमें judgments है जिसमें यह कहा गया कि it should be considered as 18 यह जो 15 years है wife के लिए consensual sexual acts का it should be considered as 18 यह कई सारे judgments में कहा गया है यह discrimination नहीं होना चाहिए married और non married girl के साथ क्योंकि ऊपर आपने 6-3 में लिखा है कि कोई भी 16 sorry 18 साल तक की girl competent नहीं है consent देने के लिए वो consent के साथ हो यह बिना consent के दोनों किसमें रिप मना जाएगा तो wife के साथ married woman के साथ यह discrimination नहीं होना चाहिए और numerous cases जिन में यह कहा गया है कि हाँ recent भी है बिल्कुल correct और तो यह भी आप थोड़ा धान रखिए चीज़ अब आईए punishment पे यहाँ पनिश्मेंट में ना यह जो section का organization है यह important है यह specific 376 में specific section पूछे जाते हैं इसके और भी सारे 376 के यह सब आड़ भी हुए है तो उनको भी थोड़ा आपको ध्यान देना है punishment के अलग-अलग section पूछे जाते हैं पहले 376 की structuring समझ लीजिए 376 का जो subsection 1 है वो रेप के offense का punishment देता है simply जो आपने अभी रेप पढ़ा 375 ना उसके punishment को बताता है आपका 376 का subsection 1 subsection 2 जो है वो बाग करता है specific अलग category of rape की इसको आप पूरा अगर पढ़ेंगे subsection 2 को A से लेके जो N तक इसमें clauses है basically इसमें यह है कि जहां कोई person authority में होता है और वहां वो किसी woman का rape करता है तो वो थोड़ा सा और grave माना गया है थोड़ा सोवर serious माना गया है उसकी intensity बढ़ाई गई है या फिर इसमें लिखा है repeatedly कोई rape कमिट करता है तो उसके लिए थोड़ा थोड़ा enhanced punishment है थोड़ा ज्यादा punishment है वो subsection 2 बताता है जैसे आप COXO पढ़ेंगे बड़ा बहतरीन act है उसको भी मैंने deal किया हुआ है already YouTube के राजस्थान के syllabus में था MP ADPO में था UP में भी add हुआ है तो आपको उसको जरूर पढ़ना चाहिए बहुत ही well organized structured act है और 2013 के act से rape की definition यहाँ change करेगी comprehensive बनाए गए इससे पहले COXO में sexual acts के ल आपको देखना पड़ेगा तो आइए जरा इन सेक्शन पर क्रती का कहना सर गांग रेप की punishment को unjustified नहीं है even after so many cases unjustified मतलब काम है ऐसा जहना चाहरी हो क्रती unjustified से क्या मतलब है अपका को समझाइए तो कुछ opinion मैं अपना बता पहूं उस पर 376 देखिए तब तक सब्सक्राइब 376 है punishment of rape मैंने बता दिया दो पार्च में है 376 देखिए punishment for causing death और resulting in persistent vegetative state अगर आपने रेप कमिट किया है और consequence में victim की death हो गई है या वह permanently vegetative state में चली गई है permanent coma में चली गई है इस तरीके का कोई act हुआ है जैसे अरुना शौनबॉक का case था तो ऐसा अगर victim के साथ हो गया है after rape तो वह punish वाल है 376 A में और death penalty तक जीत दी जा सकती है रेप की death penalty नहीं है maximum बट इसकी है 376 A अगर रेप के बाद victim की death हो गई है permanent vegetative state में चली गई है victim in that case 376 A आएगा इसके बाद बाद में जो add हुआ है recent amendment से 376 A B this is very important 376 A B यह है punishment for rape on women under 12 years of age 12 साल तक की women पे अगर rape commit किया गया है तो उसका enhanced punishment है तो इनके punishment याद रखना संभव नहीं है जैसा हमें बार-बार कहा रहा हूँ बहुत important नहीं है बट अगर आपने बाकी चीज़ें already याद कर ली है और आप capable है उसको करने के तो कर लीजिए क्योंकि यह recent amendments है इन्हें में basically कहा है कि minimum punishments prescribed किये गया है इसलिए थोड़े important यह हो सकते हैं इसके बाद 376B यह हमेशा से important रहा है यह section number expressly पूछा जाता है sexual intercourse by husband upon his wife during separation तो जब भी judicial separation है husband और wife के बीच आप जानते हैं divorce के पहले judicial separation दिया जाता है तो उस separation के दौरान अगर husband rape commit करता है wife पे sexual intercourse करता है तो that is punishable under 376B यह section number expressly कई बार पूछा गया है कई सारे exams में तो थोड़े जादा important है इसको याद रखिएगा इसके बाद 376C sexual intercourse by a person in authority authority में कोई रखती है अब मैंने आपको बता है 376 के subsection 2 में भी ऐसी चीज़ है बट वो expressly rape amount कर रहा है यह जो बता रहे है 376C यहाँ sexual intercourse तो है बट वो rape नहीं है हो सकता है कि consent तो दिया है वो fear of injury में नहीं दिया है लेकिन किसी और influence में दिया है तो वो strictly rape नहीं है या पर पहले क्या होता कि sexual intercourse ही rape माना जाता था उसके अलाबा जो sexual acts से वो नहीं consider होते थे तो 376C basically कहता है कि person in authority कोई act commit कर रहा है बट वो 375 का rape amount नहीं हो रहा है in that case punishment दिया जाएगा under 376C बहुत ज्यादा important exam point of view से नहीं है gang rape ज्यादा important है 376D कई बार यह number पूछा गया है 376B बी कई बार पूछा गया है 376D बी कई बार पूछा गया है 376D बी कई बार बठीएगा that is also important तो इसका कई बार यह भी पूछ लिया जाता है minimum punishment भी कई बार पूछ लिया जाता है यहां इसके बाद देखिए 376DA यह भी recently added punishment for gang rape on women under 16 years of age 16 साल तक की गाल पे अगर gang rape commit किया गया तो DA में punishable है दीबी है punishment for gang rape on women under 12 years of age 12 साल तक की बच्ची पे अगर gang rape commit किया गया तो it is punishable under 376D तो कृती वो जो तुमारा था कि gang rape का punishment तो यह किया गया है इसलिए category of victim को divide करके यह किया गया है बट एक बात हमें सबको समझना बहुत जरूरी है मैं हमेशा कहता हूँ it is not just the intensity of punishment which is important for prevention of offense यह discuss किया था कि इससे क्या होता है कोई offense व्यक्ति कमिट करता है कोई व्यक्ति अगर मान लिजिए offender बनता है तो offense करते समय उसके जहन में आता भी नहीं होगा कि इस act का punishment क्या है उसके results कुछ अलगी होते है आपने अगर अपने college life में victimology पड़ी है penology पड़ी है थोड़ी बहुत chronology पड़ी है तो you will understand this कि penology एक subject था जिसमें punishment के उपर पूरा उसका पुराने जमाने में तो बहुत बयाने punishment होते थे कोई रेप कमिट करेगा तो उस व्रक्ति के private parts को injure कर दिया जाएगा ऐसे punishment तो उससे करेप कम हो गए नो ऐसा बल्कुल नहीं है क्योंकि रेप कमिट होने के reasons बहुत डिफरेंट है कही ना कहीं एक male अपना dominance दिखाना चाता तो offense is not just about intensity of the punishment इससे आप प्रटेट कर लेंगे ऐसा बिल्कुल नहीं है वाई साब आपका social background क्या है आपका economic background क्या यह सब matter करता यह सब चीजें एक वक्ति को offender बनाती है जिसे जितने भी male अभी मुझे सुन रहे हैं इस video को I am pretty sure आप में से किसी ने कभी rape commit नहीं किया है औ तो यह नहीं है कि punishment कितना हीनस है इसका या कितना grave punishment है आपकी moral values ऐसी नहीं है आपका social background ऐसा नहीं है कि आप इस तरीके की सोच रखें इसलिए आप rape commit नहीं करेंगे इसलिए बहुत सारे factor होते हैं इसे भी offense को खतम करने आप मिटाने के जैसे पिनलोजी वगएर आप पढ़ें भी बहुत ऐसा एक्जाम्पल है जो मुझे हमेशा याद रहता है मैंने आपके मेलोजी कभी college में बढ़ी थी तब मुझे ये बात बताई गी थिया मैंने कभी प करते थे अगर आप ठीक ठाक social background से ठीक ठाक families को आप बिलॉंग करते हैं तो आप जामते हैं कि एक बच्चा जो किसी भी normal family से होता है अच्छे social background से वो मनली जी किसी party में गया है अपने parents के साथ और उसमें कोई ऐसी चीज़ कर दिये जो से वहां नहीं करनी चालिए अगर उ अच्छ पनिश्मेंट नहीं थे उस बच्चे के लिए लेकिन इतने में वह अटेंटे होगे आप वो नहीं करेगा और वहीं आप ऐसे background में जो socially बहुत uplifted नहीं है economically educationally uplifted नहीं को जुकी बस्ती में आप देखेंगे एक mother होगी जो अपने बच्चे को वेरहमी से जाडू से रही है किसी बात के लिए किसी गलती के लिए और वो अराम से पिट रहा है और उसके बाद वो वहाँ से पिटने के बाद थोड़ी दूर जाएगा और फिर अपनी मदर को कुछ abusive words बोलेगा कि नॉर्मली होता है अब punishment किसका harsh था उस बच्चे का जिसको parents ने stare कर दिया या इ इससे क्या वो सुधर गया इसलिए सिर्फ intensity of punishment क्राइंग रोक देगी इस बिलकुल नहीं और यह सोचना आपकी जिम्मेदारी है at least being a law graduate आप लेमान की तरह मत सोचिए कि रिप कमेट हुआ अगले दिन चौराय पर लटका दो तो इसससे कुछ हो जाएगा इससे कुछ नहीं होगा आपको social values inculcate करनी पड़ेंगी education is not just about studying the subject moral values भी inculcate करना जरूरी है विद्ध्यारतियों में लेकिन यह तो तब हो पाएगा जब teacher teacher रहेंगे और student student teacher तो आजकल service provider हो गए हैं कि आप बताएगे क्या करें आपके लिए हम वो कर दें आपको दौर नहीं रहा कि इसके बारे में बात होगी बट यह बात आप समझेए कि punishment हर्ष होने से सिर्फ कि offense रुकेगा ऐसा बिल्कुल है कि अरे इसका मतलब यह भी नहीं है कि punishment बंद कर दो भाई यही तो समस्या है आज कि कि आप सिर्फ ब्लाक इन वाइट समझते हैं बीच में भी होता है ग्रे भी कुछ होता है यह बड़ी समस्या है यह ब्लाक इन वाइट की दुनिया मच जी जी को वाई थोड़ा रिजन लगाई यह दिमाज लगाई कि इस नॉट लाइक दाट कि आप punishment मैं यह नहीं कह रहा हूं कि punishment आप बंद करने लेकिन यह भी सच्छा ही है कि सिर्फ punishment हार्ष करने से crime रुक जाएगा तो यह भी गलत है कि there can be a balance से क्यों भाग रहे हैं आज की डेट में सब बैलेंस नहीं चाते कोई यह नहीं चाता कि दोनों चीज़ें हो सकते हैं इस टेंडेंसी को थोड़ा बदली इसके बाद आईए जड़ा अगले offense इसका ही अगला प्रोवेशन है 376E इसी sequence में अगला section देखिए वो भी बहुत important है 376E punishment for repeat offenders एक बार आपने रेप कमेट किया दुबारा किया तो वही क्योंकि intensity बढ़ी है तो punishment की degree भी बढ़ेगी तो यह जो सारे sections है ना अलग-अलग यह important है इन में से most important मैंने आपको पहली बता दी है जो amendment के थुआ है 2018 वो तो है ही उसके अलावा B और D दोनों बहुत important है इन से generally question पुछे रहे हैं इसके बाद है 377 unnatural offenses यह भी provision important है case आप सब जानते हैं जिससे इसका एक part in operative या unconstitutional हो गया है unnatural offenses so यह है whoever voluntarily has carnal intercourse against the order of nature with any man, woman और animal shall be punished with imprisonment for life nature के against जो भी sexual intercourse होंगे वो 377 में punishable है अब नवतेज सिंग जोहर वर्स यूनियन ओफ इंडिया 2018 का case है बहुत important है नवतेज सिंग जोहर वर्स यूनियन ओफ इंडिया जिसमें consensual अगर है sexual intercourse, homosexual acts जो basically है वो allow कर दिया गया है या अब वो criminal offense नहीं है allow का मितलब यह नहीं कि आप publicly कर लें private act तो private में अगर आप कर रहे हैं तो that won't be a punishable act criminal act नहीं होगा अब वो अगर consensual है तो लेकिन consent के बिना है अगर तब तो वो तब भी offense ही रहेगा इसके लिए case का नाम याद रखिएगा यह पूछा जाने की संभावनाएं बहुत होती है नफ्तेज सिंग जोहर वर्सेस union of india 2018 तो इस तरीके से हमारे offenses complete हो जाते हैं against body offenses against human body हमने पूरा पढ़ लिया है 378 देखिए चेप्टर है 17 of offenses against property हमने अभी बहुत सारी category of offense अल्रेटी पढ़ लिया है हमने offenses against human body पढ़े, हमने offenses against state पढ़े, हमने offenses against religion पढ़े, offenses against public trend quality पढ़ा, public health के अगेंस offenses पढ़े इसी sequence में एक major category है offenses against property, property against offenses होते हैं वो इस chapter में listed है, एक एक करके उनको देखेंगे जैसे हमने बताया, pre-oriented जो कुछ भी required है वो हम यहां करेंगे, इसके अलावा एक चीज़ और में आपको बता दूँ, कि आज जैन offenses को मैं deal करने वाला हूँ यह offenses against property जो हम पढ़ने वाले हैं, theft, misappropriation, criminal breach of trust, cheating और यह सारी बातें, robbery, decoity, इनके detailed lecture already इस channel पे हैं एक एक class में बहुत detail में इनको deal किया गया है, इनकी जो technical intercases है, थोड़ी सी जो technical, जैसे मैंने आपको constructive liability थोड़ा ज़्यादा समय लेके पड़ाया, culpable homicide murder, almost हमने एक class में सिर्फ यही subject पड़ा, यही topic करा, क्योंकि normally confusion रहता है, इसे लिए मुझे लगता, offense against property में भी कोष technical aspect है जिनको मैं already YouTube पे पहले deal कर चुका हूँ, इसलिए उतने detail में आज मैं नहीं जाँगा, है ना, उसके लिए already available हैं videos, इसी channel पे आप जाएंगे, videos section में आपको मिल जाएगा, robbery decoity का भी video मिल जाएगा, theft का, misappropriation का, breach of trust, यह सारी चीज़े मैंने उन दो videos में cover already करी है और वो conceptual guarantee लेनी है इन topic पे तो you can watch that videos and I'll ask the team to put the link of that videos in the description as well, तो यहीं से आप directly उस पे click करेंगे और वो videos आप detail में भी समझ लेंगे, चलिए, तो offenses against property में सबसे पहले है theft, 378 डिफाइन करता है theft को, अब यहां एक चीज़ समझना section बहुत सारे है, जैसे 378 डिफाइन कर रहा है theft को, 37 379 उसका punishment बताएगा और उसके बाद आगे उसमें अलग-अलग variants है, dwelling house में theft और ऐसे करके अलग-अलग और भी कई सारे variants के अगर आपने dangerous weapon लेके गए है theft करने, बस इनका purpose इतना है कि जैसे जैसे थोड़ी intensity बढ़ती है, थोड़ा punishment और grave होता जाएगा, वो सब exam point of view के लिए उतना important नहीं है, जो section offense define कर रहा है, इसके अलाबा जहाँ punishment है, बस, इतने ही section majorly important होते हैं, यहाँ, judgment writing बगएर आखे लिए ज़रूर वो significant होतना है sections, जिन में अलग-अलग category of offenses, उनी का aggravated form punish किया गया है, चिक 378 देखिये, theft, whoever intending to take dishonestly any movable property out of the possession of any person without that person's consent, moves that property in order to such taking is set to commit theft, और मैं यह class start कर, जितनी भी classes मैंने करी है, यह मैं zoom करके चल रहा हूँ कि आप, जो required material है, वो आपके पास है, आप बेरेक लेके बैठे हैं, IPC का एक pen or copy लेके बैठे हैं, तो बेरेक में आपको यह definition देखनी है, आप देखेंगे यहाँ जो essential है, theft के, उन मे सबसे पहले है, dishonest intention होना चाहिए, intending to take dishonestly any movable property, अब इस definition में जो major confusion लोगों को होता, या जो misunderstanding 378 की majorly है, वो यह है कि लोगों को लगता है, सब को यह students का यह confusion है, कि theft तभी commit होगा, जब property possession से बाहर जाएगी, बट ऐसा नहीं है, अगर आप इस definition को अच्छे से देखेंगे, तो वो जो दो aspect जिनकी बात हमने elements of crime वाली class में करी थी, एक physical aspect होता है, और एक होता है state of mind, तो यहाँ आप property जैसे ही move करते हैं, जैसे ही आप property move करते हैं, आप theft commit कर देते हैं, और यह property जो आपने move करी है, यह किस intention से करी है, तो वो इधर लिखा है, whoever intending to take dishonestly any movable property out of the possession of any person, आपका intention होना चाहिए किसी movable property को किसी व्यक्ती की possession से move करने का, लेने का, आपका intention होना चाहिए कि कोई movable property जो किसी दूसरे की possession में है, उस property को dishonestly लेने का intention, इस intention के साथ आप जब property को move करते हैं, तो it amounts to theft, इस बात को आपको एक illustration से समझना चाहिए, यहाँ पर आप illustrations देखिए, यह बहुत important है, theft की illustration, C illustration ज़रा देखिए, A meets a bullet carrying a box of treasure, he drives the bullet in a certain direction, in order that he may dishonestly take the treasure, अब यह point आप में test करिएगा जो इधर लिखा है, As soon as the bullet begins to move, he has committed theft of the treasure, जैसे ही वो bell गाड़ी move होती है, जिसमें एक treasure रखा है, एक विक्ति को दिखता है, गाड़ी में treasure रखा है, जैसे ही वो गाड़ी move करता है, वो theft commit कर देता है, त्योंकि dishonest intention है, उसका possession से लेने का, जैसे ही आपने उस intention के साथ property को move किया, उसी समय आपने theft commit कर दिया, जैसे for example, एक और example से इस बात को ज़रा समझीएगा आप, मान भीजे मैं आपके घर आपको पढ़ाने के लिए आता हूँ, और आपके study room में बैट के हम लोग पढ़ रहे हैं, वहाँ पे आपके table पे आपका एक iPhone रखा हुआ है, और मेरी नजर उस phone पे है, मुझ के ही room में किसी ऐसी place पे डाल देता हूँ उसे, जहाँ आपको उसको ढूंड ना पाए, और जब मामला थोड़ा ठंडा हो जाएगा, तब मेरा ये plan था कि मैं उसको ले जाएगा, अब जैसे ही मैं ये काम करता हूँ, उसके बाद आप ढूंडते हैं, मैं चला जाता हूँ, फोन ढूंडते हैं मिलता नहीं, आप police complaint करते हैं, police आती ही investigate करते हैं, पता चलता है कि मैंने ये काम किया था, मैं accept भी कर लगता हूँ, कि हाँ भाई मैंने चोरी के intention से इस phone को महा से उठा के किसी ऐसी bed bed के नीचे कहीं डाल दिया था, जहां मिले ना, अब अब बताईए क्य क्या ये act मेरा theft है, मैं लेकर नहीं गया हूँ, फोन अभी, मैं अभी phone लेकर नहीं गया हूँ, क्या ये theft है, theft होगा, yes, theft होगा, correct, क्यों, क्योंकि मेरा intention dishonest है, possession से लेने का, with that intention I have moved the property, उस intention के साथ जैसे मैंने property move करी, I have committed theft, मैंने वो theft commit कर दिया, इसलिए C illustration आपको दिया है और कई सारे ऐसे cases आपको मिलेंगे, जैसे case के fact ये थे कि एक lady एक train में travel कर रही है और platform पे एक वक्ती खड़ा है, जैसी platform से train चलती है, वो खड़की में हाट डाल के उसका necklace चुराने की कोशिश करता है, जैसे ही वो necklace लेने की कोशिश करता है, लेकिन क्योंकि वो lady जाग जा और property move करी गए, डेप्राइव किया गया, basically ये movement कैसा होना चाहिए, इतना sufficient होना चाहिए, कि इससे जो legally entitled वेक्ती है, वो डेप्राइव हो, भले ही थोड़े समय के लिए डेप्राइव हो, लेकिन डेप्राइव होना चाहिए, ये basic essence है, theft का, ठीक, that's how theft is committed, इसके बाद आप ये यहाँ, ये तो एक element हुआ, यहाँ क्या-क्या चीज़ें जरूरी है, तो भाई आपका intention होना चाहिए, dishonest possession से लेने का, property movable होनी चाहिए, dishonest intention क्या होता है, ये मैं आपको पहले detail में पढ़ा चुका हूँ, section 24 में Definder, इसलिए अब दोबारा उस चीज़ को repeat करने की जरूर explanation भी इसके important है, explanation 1 देखिये, सारे explanation इसके important है, यहाँ से illustration based question बनते है, majorly theft से, इसलिए थोड़ा समझना जरूरी है, तो जो basic बाते हैं, वो तो मैं आपको यहाँ समझाई रहा हूँ, बट इसके साथ साथ आपको, जैसा मैंने कहा, कि इसका detailed पूरा conceptual lecture भी है, अगर आप और clarity आप इस चीज़ों पर चाते हैं, एनके distinction पर तो यू शुट बाच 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 बच आज़े, इसके बाद एका इस इसके बाद एक इलॉस्ट्रेशन, sorry, explanation 1, अग जैस एक बाच चीज यह सब चीज़ थे थेफ्ट का subject नहीं है, इनकी चूरी नहीं हो सकती, बट बेद कियर as movable property, लेकिन the moment such thing is severed from earth, जैसे इसको earth से अलग कर दिया जाएगा, it will become a subject of theft, जब तक एक पेड लगा हुआ है जमीन में, तब तक वो theft का subject नहीं है, लेकिन the moment उस पेड को काट दिया जाए, जिस moment उस पेड को काट दिया जाएगा, it will become subject of theft, उसकी चोरी हो सकती है, इसके बाद देखिए, explanation 2, moving affected by the same act which affects the severance may be theft, explanation 2 इस बात को बताता है, कि जैसे ही आपने आपने जिस act से उस attached चीज़ को जो earth से attached है, जिस act से आपने उसको sewer किया है, अलग किया है earth से, वो act ही theft माना जा सकता है, तो अगर मान लीजिए मैं किसी के farmhouse पर जाता हूँ और वहाँ मेरा एक पेड चोराने का intention है, जो जमीन में लगा है, तो अभी तो वो पेड पेड theft का subject नहीं है, लेकिन मान लीजिए मैं उसको काटता हूँ, the moment the tree is cut, जैसे ही वो कट हो जाएगा, it will be a subject of theft, और in fact, जैसे वो पेड कटेगा, वो जो act complete होगा, severance का, जिससे वो पेड समें से अलग होगा, वो ही theft है, अब भले उसको मैं ले जाना पाऊं, अगर पेड सक्सेसफुली मैंने काट दिया है, that amounts to theft, ये conclusion है, explanation 1 और explanation 2 का, जैसे ही detach कर दिया मैंने, जिस act से मैंने attached चीज़ को detach किया, वो ही आपका theft का subject हो जाता है, ठीक, इसके बाद देखिए explanation 2, sorry, explanation 3, a person is said to cause a thing to move by removing an obstacle which prevented it from moving or by separating it from any other thing as well as by actually moving, तो भाई ये जो लिखा है कि आपको आप जैसी property move करते हैं, वैसी theft हो जाता है, तो movement का मतलब यह नहीं कि आप physically move करें, आप किसी भी तरीके से movement affect करेंगे, it will amount to theft, जैसे मान लिजी एक slope में कोई गाड़ी खड़ी हुई है, मान लिजी इस तरीके की एक सडक है और यहाँ पर एक गाड़ी खड़ी हुई है, और यहाँ पर पत्थर लगा हुआ है, उसे रोकने के लिए, अब आपने इस गाड़ी का movement cause करने के लिए अगर इस obstacle को remove किया, इस पत्थर को यहाँ से remove किया और यह गाड़ी अपने आप move होने लगती है और यह आपके पास आती है और intent बाकी essential अगर fulfill हो रहे हैं theft के, in that case it will be considered as a theft भले यह आपने physically move नहीं किया, क्योंकि explanation 3 कहता है कि आप actually move करिये या फिर अगर किसी obstacle के कारण वो रुकी हुई या आप वो an obstacle हटाते हैं, in that case also it amounts to movement, इसके बाद explanation 4 देखिया person who by any means causes an animal to move, is said to move that animal and to move everything which in consequence of the motion so caused is moved by that animal, यह explanation भी बहुत important है explanation 4, यह कहता है देखिये, animal भी theft का subject होते है, electricity का theft होता नहीं है, case का नाम लिख लीजिए, electricity is not a movable property, case का नाम लिख लीजिए, अवतार सिंग वर्सेज स्टेट, 1965, electricity is not a movable property, case का नाम लिख लीजिए, अवतार सिंग वर्सेज स्टेट, 1965, लेकिन जो animal होते हैं, they are subject of theft, अब यह जो explanation लिखा है, इसका एक illustration भी आपको मिल जाएगा, भी illustration आप देखेंगे, इसमें होता यह है कि एक विक्ति को एक कुट्टा चुराना है कहीं से, यह ना एक dog चुराना है, तो या तो मैं उसको actually physically move करूँ, तो भी वो theft है, या फिर मैं उसके पास जाता हूँ, और एक particular biscuit जो dog को पसंद आया, वो खाता है, वो लेके मैं अपने pocket में वहाँ जाता हूँ, और वो से smell करता है, मैं वहाँ से जैसे ही चलना चालू करता हूँ, क्योंकि वो मेरे pocket में वो biscuit रखा हूँ है, वो उसको smell करके, मुझे follow करते करते मेरे पास तक आ जाता है, so that will also amount to theft, अगर मेरा intention, मैं dishonest था तो, इसलिए भले मैं actual physical movement cause करूँ, या फिर इस तरीके से किसी animal का movement cause करूँ, that will also amount to movement and theft, छीक, इसके बाद, अब इसमें एक चीज और explanation 4 में, कि ऐसे animal के साथ, जो भी चीज move होगी, वो भी theft होगा, जैसे मान लिए जिए, ऐसे करके मैंने एक dog, मेरे पड़ोसी के पास एक dog था, जिसे चुराने का मेरा intention था, मैंने ये करके उसे बुला लिया, अपने पार, जब वो मेरे पास आया, तो मैंने देखा, कि उस dog के गले में, एक सोने की chain भी है, इसके जानकारी मुझे पहले नह बताईए, क्या थिफ्ट होगा इस chain के लिए, यस और नो, dog तो चुराने का intention था, इसलिए उसको move किया, बट साथ में chain भी move करी है, जो मुझे पता नहीं था कि है, पहले मेरे कुछ अनकारी नहीं थी उस chain के बारे माँ, क्या यहाँ भी थिफ्ट होगा, dog चुराने का intention था, उसका movement मेंने cause किया, जब dog मेरे पास आया, तो मैंने देखा कि, उसके गले में सोने की chain भी है, यह बात explanation में clearly लिखी है, अगर आप पढ़ें उसको डंग से, आपको तो पता नहीं है, बैग के अंदर का content क्या है, उसमें क्या रख है, उसमें पैसे है, कि उसमें laptop है, कि उसमें phone है, कि उसमें किताबें हैं, कि उसमें कुछ नहीं है, आपको नहीं पता, तो जब आप एक बैग चुराते हैं, कि आप सिर्फ बैग का theft कमिट करते हैं, उसके अंदर के सामान का नहीं, आप किसी का wallet चुराते हैं, wallet में आपको नहीं पता पैसे हैं किनी या कितने हैं क्या आपने पैसे का theft नहीं क्या किया तो जब भी dishonest intention के साथ आप कोई चीज मूव कर रहे हैं उसके साथ जितनी भी चीज़े मूव हो रही है चाहे आपको उसके बारे में पता हो या ना पता हो हर चीज के लिए आपने theft commit क चाहिए जिसकी possession में वो property है उसके consent के बिना यह होना चाहिए so explanation 5 कहता है the consent mentioned in the definition may be expressed or implied and may be given either by the person in possession or by any person having for that purpose authority either express or implied implied authority भी हो सकती है जैसे माली जी आपका friend है अब आपको पता है कि उसकी book आप ले जाते हैं पढ़ लेते हैं तो वो अगर आप लेके जाते हैं तो यह नहीं कह जाएगा कि आपने विदाउट इंपाल कि इंप्राइट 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 होता है अब जो इलस्ट्रेशन दिये हैं काफी ज्यादा important है इनसे questions बनते हैं जैसे ABC तो मैंने आपको बता दिया इसमें कुछ ऐसे इलस्ट्रेशन है जो यह बताते हैं कि जहां dishonest intention न आपने पास रखने के लिए उसे आपको देना है बापस ऐसे मैं अगर वो फोन नहीं दे रहा है और आप उससे छीन के लेंगे तो that won't be theft क्योंकि यहां आपका intention dishonest नहीं है कुछ और offense हो सकता है hurt cause किया हो आपने लेकिन मान लेजिए आपने अपना mobile phone repair के लिए दिया किसी शॉप पे और उसके जो lawful charges है आप वो पे नहीं कर रहे हैं वो मान रहा है आप पे नहीं कर रहे हैं तो भले ही वो फोन आपका है still you will be liable for theft क्योंकि theft is not about ownership theft is concerned with possession और possession अभी उस रखती की है जब तक आप उसके lawful charges पे नहीं कर देते हैं इसको कहते है right of lien उसके पास अधिकार है उस गुट्स को related थोड़ी बाते हैं कि क्योंकि वहाँ पे dishonest नहीं है आपका intention ठीक इसलिए वो theft नहीं है लेकिन आपने पैसे नहीं दिया है महां dishonest हो जाएगा intention क्योंकि आप जो mobile phone ले आ रहे हैं बिना पैसे दिये उससे आप उस वक्ति को wrongful loss calls कर रहे हैं और खुद को wrongful gain cause कर रहे हैं और इसी को हम dishonestly कहते हैं under section 24 एसे कुछ illustration आपको मिल जाएंगे इसके बाद एक illustration जो समस्या खड़ी करता है इदर वो है illustration D illustration D देखिए ज़रा A being Z servant and interested by Z with the care of Z's plate dishonestly runs away with the plate without Z's consent A has committed theft अब इस illustration को आप पढ़ेंगे और जब आप पढ़ेंगे criminal breach of trust तो शायद आपको थोड़ा सा confusion होगा कि यह breach of trust क्यों नहीं है ज़रा एक बार before we move on एक बार मैं आपको ब्रीफ कर दो तीन offenses ठीक है एक तो आपने देख लिया 378 में theft इसी के साथ थोड़ा सा correlate करके अपने को देखना है क्योंकि difference clear होना चाहिए तो इसी के साथ आप देखिए एक होता है dishonest misappropriation of property जो की दिया है 403 में चारसो तीन में दिया है misappropriation of property चेक और एक offense दिया हुआ है आपका criminal breach of trust पांसो सारी 405 में दिया है criminal breach of trust ये अलग-अलग तीन offenses है इन में basic difference क्या है थोड़ा इस चीज़ को समझिएगा ये जो misappropriation है न ये बहुती broad offense है ये सबसे broad offense है ये misappropriation जैसे मान लीजी अगर ये 403 है ये जो है 403 है तो अब इसमें एक circle आपका हो सकता है थिफ्ट का 378 का और एक circle आपका हो सकता है 405 का that is breach of trust थोड़ा सा difference आप समझिएगा यहां क्या है देखिए criminal misappropriation में इस बात से कोई मतलब नहीं है कि वो property आपके पास कैसे पहुची एक बार ज़रा definition पढ़ लिजे साथ में तो you will be able to correlate 403 की definition पढ़िए dishonest misappropriation of property यहां लिखा है whoever dishonestly misappropriates or converts to his own use any movable property shall be punished with imprisonment of this is the punishment offense कितना सा है यह whoever dishonestly misappropriates or converts to his own use any movable property किसी भी movable property को जब एक व्यक्ती dishonestly खुज के यूज के लिए इस्तेमाल करता है या फिर misappropriate करता है तो वो एक offense commit करता है dishonest misappropriation का दो मेंसे क्या कर रहे है आप या तो misappropriate कर रहे हैं या फिर अपने use के लिए convert कर रहे हैं और यह काम आप कैसे कर रहे है dishonestly कर रहे हैं dishonestly का मतलब क्या होता है जिसमें आपको intention किसी वेक्ति को लॉस कोज करने का है या आपका intention किसी वक्ति को रॉप्रीयेशन करने का है अगर इस intention के साथ आप कोई काम कर रहे है तो अगर मानलेजीए इन में से कुछ भी आप कर रहे हैं प्रॉपर्टी के साथ तो आप Misappropriation कमिट करना है यह बहुत ही ब्रॉड काटेगरी है ओफेंस अगेंस प्रॉपर्टी का यह बहुत ब्रॉड ओफेंस है जैसे मानलीजे आप सड़क पर चल रहा है आपको एक मुबाइल फोन मिला आपने वो मुबाइल फोन उठाया उसकी SIM निकाली उसमें अपनी SIM डाली और उस समय आपको यह पता है कि वो प्रॉपर्टी आपकी नहीं है अब फिर भी अगर आप उसको यूज कर रहे हैं तो this is dishonest conversion of that property for your usage आप उसको dishonesty अपने यूज के लिए कनवर्ट कर रहे हैं उस प्रॉपर्टी को in that case तो आप एक offense कमिट करेंगे जिसको हम कहते हैं अब dishonest misappropriation के ही अलग-अलग वेरियंट आप कह सकते हैं त्रिप्ट और ब्रिच तो कि dishonest misappropriation तो सब में होगा या conversion तो सब में होगा कुछ ना कुछ तो आप उस property के साथ करी रहे हैं अपने उसके लिए कर रहे हैं कुछ और कर रहे हैं इसलिए इस तरीके से भी देख सकते हैं कि misappropriation ब्रॉड है अब इस बात पर डिपेंड करेगा कि वह कौन सा ओफेंस होगा प्रॉपर्टी के अगेंस्ट वह इस बात पर डिपेंड करेगा कि वह प्रॉपर्टी आप तक कहुंची कैसे अगर वो प्रॉपर्टी किसी दूसरे वक्ति की पॉजेशन में थी और जब वो प्रॉपर्टी किसी दूसरे वक्ति की पॉजेशन में थी और जब वो उसकी पॉजेशन में थी तब ही आपका यह डिसॉनेस्ट इंटेंशन था कि आ प्रपर्टी औरेडी किसी व्यक्ति की possession में है तो वो specific misappropriation क्या हो जाएगा वो theft हो जाएगा अगर वो प्रपर्टी जिस व्यक्ति की है उसने खुद आपको दी है trust के साथ इसको कहते हैं जब किसी व्यक्ति ने अपनी प्रपर्टी आपको इंट्रस्ट करी है और फिर आप उस प्रपर्टी को misappropriate कर लेते हैं इसको हम कहते हैं criminal breach of trust इसको हम क्या कहते है criminal breach of trust तो mode of transfer of property ये decide करता है कि कौन सा offense है अगर उस व्यक्ति ने खुद भरोसे के साथ trust के साथ आपको वो property दी है या खुद के यूज के लिए convert कर ली है या misappropriate कर ली है या जो direction दिया गया था उसके अगेंस्ट उस property को आपने यूज कर लिया है तो आप कौन सा offense कमिट करते हैं in that case आप कमिट करते हैं breach of trust 405 इन सब में आप देखेंगे misappropriation तो हो रहा है लेकिन mode of transfer vary करता है तो misappropriation लगभगे इन सबके applicable है अब क्योंकि हमारे पास एक specific provision है उन cases को deal करने के लिए जहां property already किसी की possession में थी और आपने उस property को move किया है उसके लिए हमारे पास एक specific offense है जहां जिस वक्ति के property है उसने खुद आपको दिया था और फिर आपने misappropriate किया है उसके लिए हमारे पास ए उसमें कौन से cases आएंगे leftover cases आएंगे जो इन दोनों में नहीं जा रहे हैं वो इदार आएंगे जैसे मैं सड़क पर जा रहा हूँ वहाँ phone पड़ा मिला तो अब ना तो यह किसी की possession में है और ना यह किसी ने मुझे trust के साथ दिया है जिसको में entrustment कहते है ऐसा भी नहीं है तो यह जाएगा misappropriation में आप एक train में travel करने गए जब आप birth पे पहुँचे already किसी का कुछ सामान चूटा हुआ था आपने उठा के वो रख लिया that will be misappropriation क्योंकि ना तो वो किसी की possession में था उस समय तो theft नहीं है किसी ने आपको दिया नहीं है इसलिए होगा misappropriation innocently possession आपके पास आई है लेकिन फिर आपने convert कर लिया आपने उसके लिए तो भी misappropriation जैसे मान लीजिए आप एक class में पढ़ रहे हैं उसे इन क्लास में बैठके आप IPC पढ़ रहे हैं जहां और भी कई सारे बच्चे बैठते हैं आप गलती से किसी और का बेरेक्ट क्योंकि बेरेक जै है बेरेक्ट सबका यह जैसा ही दिख रहा इसलिए बस मेरा बेरेक्ट अलाग है जिसके बहुत ज्यादा तुक्ड़े होने वाले हैं क्योंकि इसको बहुत बार पढ़ा गया है तो आप लोग के जो बेरेक्ट हैं वो एक जीसे दिखते हैं तम नहीं इच्छा का च्छा क्य खोले ही आपने तबी सो मान लीजिए आप क्योंकि सबका एक जैसा है एक दिन आप गलती से किसी और का बेरेक्ट आपको नहीं पता है उस समय डिसने इंच्छन नहीं है आप अपना समझ के उस बेरेक्ट को अपने बैग में डालते हैं जबकि आपका बेरेक्ट अपके बै लेकिन क्योंकि innocently lie हुआ आप आपने dishonest intention के साथ move नहीं करी property लेकिन मान लीजिए जब आप घर लेके आते हैं जब आप यह realize कर लेते हैं कि that bear act is not yours उसके बाद भी आप सुचते हैं आप आ गया तो अपनी रख लेते हैं और फिर आप उस को अपने use के लिए रख लेते हैं तो आप कुंसा offense commit करते हैं criminal misappropriation of property I hope that is clear तो यहां पे भी इंट्रस्टमेंट नहीं था ना वो किसी की possession से आपने dishonestly लिया है आपने किसी की possession से dishonestly उसको move नहीं किया है वो innocently आप तक पहुचा है और इसलिए मैंने कहा कि जहां dishonest intention के साथ property move होती है वहां gift होता है जहां वेक् यह तो basic distinction है इन तीनों offenses का जो आपको समझना चाहिए जो बहुत जरूरी है आपके लिए अब आते हैं अपन theft के illustration पे एक बार दुबारा उस particular illustration पे जो D है अब D कह रहा है कि भाई Z ने इसका जो servant है जेड में अपने servant को एक प्लेट दी इंट्रस्ट करी clearly word क्या यूज किया गया है D illustration में A being Z servant and interested by Z with the care of Z's plate dishonestly runs away with the plate without Z's consent अब आप बोलोगे सर आप तो गलत पढ़ा रहे हूँ मतलब YouTube पे फिरी पढ़ा होगे तो गलत पढ़ा होगे क्या मैं कह रहा हूँ interestment में breach of trust होता है और यहां लिखा है कि जहां Z ने अपने servant को plate interest करी है और वो लेके भाग गया है तो यहां लिखा है कि वो theft है ऐसा क्यूं है इसके लिए पढ़ना है section 27 जो मैंने general explanation में आपको refer क किया था बस मैंने का था अभी इस पे ज़्यादा बात नहीं करूँगा जब theft पढ़ा हूँ तब करूँगा तो section 27 यह कहता है कि कोई property अगर एक master ने अपने servant को दी है उसकी custody तो वो possession अभी master की ही मानी जाएगी या एक husband ने कोई property अपनी wife को दी है तो उस पे possession husband की ही मानी ज study transfer कर दी है servant को दे दिया है लेकर इंटरस्ट कर दिया तो दे दिया है लेकिन possession किसकी है अभी भी master कियो फिर if the servant runs away तो वो कहां possession से बाहर लेके भाग रहा है वो क्या कर रहा है must भले उसी के पास है लेकिन 27 कहता है कि अगर servant के पास master की कोई चीज है तो possession उस पे अभी master की रह कि आप देखो कि कहीं possible नहीं हो पाया है judgments में भी इस चीज से बचा गया है और इसलिए इसको possession specific नहीं रखा हमने कहां यह जरूरी नहीं की possession से बाहर जाये हम कहारें किसी की possession में होना चाहिए और dishonest intention के साथ जब आप उसको move कर देंगे theft हो जाएगा मेरे खेल से आप इस illustration को समझ गया क्योंकि वह master की possession में है अभी इसलिए servant लेके भागा तो उसको हम theft करेंड इलस्ट्रेशन में आपको कुछ गलत नहीं बताया है मैं आपको कुछ गलत नहीं बताया है मैं आपको पहली काना बिना self-interest के मैं कोई काम करता ही नहीं है इधर य नहीं मनदर इस इधर पढ़ा रहा हूं जितना मैं अपने बाकी courses में पढ़ाता हूं and there's nothing wrong with that कल भी हमने इसके बारे में बात का रही है तो यह है D illustration इसमें normally confusion होता है बाकी तो आप पढ़ेंगे sorted सी चीजें एक wife वाला भी आपको ऐसा मिल जाएगा कि O illustration आप पढ़ेंगे N और O पढ़ेंगे तो same चीज wife के context में जो यहां servant के context में है same चीज wife के context में लिखी हुई है N में और O में तो उसको थोड़ा सा ध्यान रखके पढ़ना और बाकी जैसा मैंने कहा कि अगर बहुत ही detail में जाना है तो there are different videos for that as well अब देखें यह है आपका theft basically इसका punishment दिया है 379 म और CPC में पढ़ा हूंगा यस बाकि इस चीज से आप बेफिकर रही है अगर आपने jurisprudence की भी classes करें आप GSB पढ़ रहे हैं जो भी यहां पढ़ाया जाएगा या तो हम कोई काम नहीं करेंगे करेंगे तो quality के साथ करेंगे इस बात के लिए आप शॉर्ट रही है तो जो भ पूरा previous year analysis लिया है जो bootcamp एक वीडियो इस चैनल पर अल्रड़ी आप देखेंगे bootcamp for UPCSJ उसमें मैंने पूरा previous year analysis बताया है लौकर की subject से कितने सवाल किस year में पूछे रहे हैं आप देखेंगे jurisprudence का भी उतने importance है जितना CPCC, RPC, IPC का उतनी weightage मिला है questions को और आपने अगर कि उत्तराखंड का भी calendar आया है डेट आ गई है 30 April को prelims और शायद 23-26 में की date calendar में तो बहुत मतब ऐसा नहीं होता कि एकदम fix है बट हाँ tentative date है और यह तो इस रिपक्का है फिर क्या vacancy आ लिए है तो काफी similar से ले बस है उत्तर प्रोदेश का इसलिए अभी भी अगर आप म मजाक में चल रहे हैं कि अभी तो निवर मनाएंगे तो ठीक एक अगर दिन मना भी लिजे लेकर उसके बाद सीरियस हो जाएगे उसके बाद आप सीरियस हो जाएगे चीक चल यह तो पनिश्मेंट दिया है 379 में इसके बाद सीधे हमें आ जाना है अगले offense की तरफ तो इसी सीक्वेंस में जो अपन चल रहे हैं पहले मैं आपको पड़ा देता हूं misappropriation और misappropriation समझ में आ गया जो बचा कुछा है वो कुछ illustration मैं आपको बता देता हूं जिससे यह बाद जो मैं आपको कनवे करना चा रहा हूं जाधा अच्छे से कनवे हो जाएगी so dishonest misappropriation of property में जो illustration है उनको जड़ा आप देखिये illustration A 403 पर मैं आ रहा हूं सीदे 378 के बाद अभी extortion robbery भी करेंगे उसका भी comparison होगा theft के साथ but in offense इसको थोड़ा comparative approach के साथ पड़ोगे तो जाधा clarity आएगी so देखिये dishonest misappropriation के illustration A takes property belonging to Z out of Z's position in good faith believing at the time when he takes it that the property belongs to himself A is not guilty of theft but if A after discovering his mistake dishonestly appropriates the property to his own use he is guilty of an offense under this section यह exactly वो illustration है जो मैंने आपको अभी बेर्ट वाला example दिया कि आपने गल्ती से उठागे लेगा लेकिन बाद में आपके समझ माया है कि वो आपका नहीं है तर भी आपने रख लिया तो अब आपने theft नहीं commit किया क्योंकि आपने उस गेर्ट को dishonestly move नहीं किया था dishonest intention के साथ move नहीं किया था आपने कौन सा offense commit किया आपने किया आप इस अप्रोप्रोप्रेशन और इसी तरीके के illustrations और भी कई सारे यहां आपको मिल जाएंगे जैसे इसका जो explaining मैं important वाले बता रहा हूँ जहां पर थोड़ा सा जादा confusion होता है इसका आप explanation 2 के बाद जो illustrations दिये है ना उसका illustration number D देखिए जरा explanation 2 के बाद जो illustrations है उसमें D A C Z drop his purse with money in it A picks up the purse with the intention of restoring it to set but afterwards appropriates it to his own use A has committed an offense under this section या है आहारा है आप चपर जा रहे हैं सामने एक वेक्टफी जा रहा है आप देखते हैं उसके जब से पहले बाले आपने उठाया उस intention से नई फोन, लेकिन बाद में आपने उसे misappropriate कर लिया है, यह theft तो नहीं होगा, but this is criminal misappropriation, तो यह थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, थोड़ा बहुत confusion कई बार इसमें होता है, अब misappropriation का ही एक और variant है, which is very very important, कई बार सवाल section number पे पूछा जा चार सो चार देखिए, चार सो चार मैं आपको basically head note पढ़के brief कर देता हूँ, 404 कहता है, dishonest misappropriation of property possessed by a diseased person at the time of his death, एक व्यक्ति जिसकी मृत्य हो गई है, मरने से immediately पहले वो किसी property को possessed कर रहा था, थे कि dead body किसी property को possessed नहीं कर सकती, उसकी possession नहीं कही जाएगी किसी चीज पे, ल उस property को move करता है, ले लेता है, तो वो offense commit करता है misappropriation का, और कौन सा misappropriation क्योंकि ये dead body से ले रहे हैं, इसलिए ये misappropriation दिया है, इसी का एक variant 404, और क्योंकि थोड़ा ऐसा ज्यादा grave है, ये बताता है कि आपकी इंसानियत थोड़ी और नीचे गिर गई है, किसी living being के पास से आप सामान मारते हैं, that is fine, आप dead body, मतों fine थो नहीं है, ठीक है, लेकन अगर आप dead body से सामान उठाने हैं, जैसे आप सड़क पे जा रहे हैं, एक विक्ति का आपने देखा accident हुआ, आप accident हुआ तो आपको उसको hospital पहुचाना चाहिए था, लेकिन पहले तो आपने उसकी photo ली में नहीं है, जब तक कोई lawful वेक्ति, जो भी उसके legal years, family members, कोई भी ऐसा वेक्ति आके उन चीजों की possession नहीं लेगा, तब तक वो चीज possession में किसी की नहीं है, dead body से अगर आप वो चीज हैं या पहले उसकी possession में थी, और आप उस चीजों को अपने पास लेते हैं, misappropriate करते है तो यह normal misappropriation से थोड़ा ज़्या से थोड़ा ज़्या से थोड़ा ज़्या ग्रेव है, इसलिए उसके लिए एक specific section create किया आप लटस 404 और आप punish होंगे इस particular section में in that case, check, हाँ यह होता तो है लेकिन कोशिश करिए आप अपने अंदर इतनी इंसानियत बचा के रखें कि आप इसके बाद आईए 405 पर criminal breach of trust जो मैंने आभी आपको बचाया कि यहाँ property interest कर दी जाती है और फिर आप misappropriate करते हैं तो वो बनता है breach of trust ज़र एक बार read कर लेता है तो आपको clarity आ जाएगी whoever being in any manner entrusted with property or with any dominion over property dishonestly misappropriates or converts to his own use that property or dishonestly uses or possesses of that property in violation of any direction of law prescribing the mode in which such a trust is to be discharged or of any legal contract express or implied which he has made touching the discharge of such trust or willfully suffers any other person so to do commits criminal breach of trust अब इतनी सारी जो भारी अंग्रेजी इस definition में लिखी है उसको जरा मैं आपके लिए simplify कर दूँ लेकि हो यह रहा है यहाँ एक व्यक्ति ने अपनी property किसी दूसरे को interest करी है interest करने का मतलब होता है trust के साथ आप किसी को दे रहे है विश्वास के साथ आप अपनी चीश किसी क आपको दी है तो या तो आपने कुछ उसके related direction दिया हुआ कि उसको उस property का क्या करना है मान लेजे आपने उसको property दी थी कि यहाँ जाके यहाँ डिलिवर कर देना वो गयाप कर देता है या उसके violation में वो कोई use करता है आपने बोला था यह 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 use मत करना ऐसा मत करना है वो आपको उस property के साथ क्या करना है इसके लिए अगर कोई law है उसका आप violation करते है या फिर आपके और उस व्यक्ति के बीच में कोई contract है जैसे मान लीजे मैंने courier company को कोई समान दिया वो deliver होना था दिली और वो courier वाले ने खुद ही निपता दिया वो सामन तो आट इस also breach of trust ठी है उसके violation में आप उस property का यूज करते हैं in that case you are guilty of misappropriation criminal breach of trust in that case criminal breach of trust का offense कमिट करते हैं जैसे हमान लीजी आप एक प्रिच आपने वाल में गया baggage counter पे showroom के बाहर आपने बाग अपना उसको दिया आप अंदर काई shopping करते हैं वह बाग करता है इंट्रस्टमेंट की जब आप बागेज काउंटर पर आपना बाग समिट करते हैं आप अपनी property सामने वाले को इंट्रस्ट करते हैं वो लेके भाग गया that is breach of trust लोकर रूम में अपने अपना सामान रखा वो लेके भाग गया या वो अलाओ कर दे लास्ट लाइन आप पढ़ेंगे इस definition की तो यह भी संद्धा है कि वो खुद लेके ना भागे किसी और को दे दे या किसी और से चोरी कर बादे किसी और को अलाओ कर दे की जल्ली तूर लेके भाग जा that is also breach of trust and that is also that person has committed a breach of trust so this is criminal breach of trust misappropriation and theft I hope you understood the difference between the three offenses अब इसके बाद अपन बात करेंगे एक अलग category of offenses की अब बात की जाएगी theft extortion robbery की अब आईए जारा extortion पर तो where it मैं नेका लिए 383 अब अपन किस को compare करेंगे अब अपन compare करेंगे 378 theft 383 that is extortion चिक क्या difference है दोनों है और इसके बाद हम बात करेंगे 390 की robbery तो जड़ा समझना आप extortion क्या है कि कुशान का कहना है दोमीनियन मतलब आप अपना control उसको दे रहे है प्रपरटी का दोमीनियन मतलब control आप अपना transfer कर रहे है उस प्रपरटी का एक्स्टोर्शन के आई यह 383 whoever intentionally puts any person in fear of any injury to that person or to any other एक एक word का मतलब समझना इधर जरा कि कितने technically in definitions को frame किया गया है कितने carefully frame किया गया है कि कहीं कोई चीज छूट ना जाए so whoever intentionally puts any person in fear of any injury कोई वेक्ति दूसरे वेक्ति को एक intentionally एक fear देता है injury का चीज फियर ऑफ एनी injury किस को injury का fear उस व्यक्ति को injury का या किसी दूसरे व्यक्ति को injury का fear the fear of injury to that person कॉमा के बाद लिखा है और to any other and thereby dishonestly induces the person who put in fear और यह fear देखके आप उस व्यक्ति को dishonestly induce कर रहे हैं क्या करने के लिए in fear to deliver to any person any property or valuable security or anything signed or sealed which may be converted into a valuable security commits extraction एक व्यक्ति जब दूसरे व्यक्ति को threat देता है किस चीज का threat fear of injury का threat और यह threat देके आप उस व्यक्ति को induce करते हैं कि वह आपको कोई property deliver कर दे या फिर कोई valuable security कोई काज़ाद वगेरा दे दे कोई भी ऐसी चीज जिसको पैसे में बदला जा सकता है कोई भी ऐसी चीज आप deliver करवाते हैं तो आपको commit करते हैं offense extortion का जैसे हमने देखा theft में किसी के possession में property होती है आप उसको dishonestly move कर लेते हैं जैसे एक्स्टॉर्षन में आप क्या करते हैं खुद move नहीं करते एक्स्टॉर्षन में आप उस व्यक्ति को धंकी देते हैं और टो एनी अदर यह भी चलेगा और माल लीजे धंकी मैं दे रहा हूं लेकिन प्रपर्टी डिलेवर किसी और को करा रहा हूं मैं एक विक्ति को फोन करके कह रहा हूं कि अंकल आपने अगर मेरे आदमी को मेरे एक आदमी आपके घर आएगा या आपके घर के पास रता है लिए इस तरीके से फ्रेम किया गया है इस डेफिनेशन को ताकि यह चीज़े छूट ना जाएं यहां तो इक्स्टॉर्शन में क्या चाहिए और चाहिए और चाहिए और आप सामने वाले को इंड्यूस करते हों प्रपर्टी डिलेवर करने के लिए डाट इस अन आफिने इसमें नहीं है सिंपल इलस्ट्रेशन है इस जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि हमने बात करा इंजरी फियर और इंजरी आईपीसी में हमने पढ़ा था जनरल एक्स्प्लेनेशन में जरा बता दीजे सेक्शन कहां आपने पढ़ा है इंजरी और इंजरी का मतलब क्या होता है किस तरीके का हौना इंजरी कहलाता है तो सिर्फ स्रिखल नहीं आता क्योंकि यहां जो वाैos किया गया है that is injury and injury is defined under ipc under section 44 and injury में तीनु तरभी तरीके के हाम included है harm to body harm to mind property or repetition चार property or repetition इन चारू में से किसी भी चीज़ को आप हाम करते हैं तो वो कहलाता है इंजरी तो इलस्ट्रेशन जो लिखा हुआ है वो कुछ ऐसी ही बात बता रहा है कि एक विक्ति दूसरे को धंकी देता है कि अगर तुम मुझे पैसे नहीं दोगे तो मैं तुम्हें आरे अगेंस्ट डिफिमेटरी लिबल फब्लिश कर दूँगा लिबल होता है जब डिफिमेशन पर्मेंट फॉर्म में किया जाए इंप्रेरी फॉर्म में किया जाता है उसको स्लैंडर कहते हैं जब पर्मेंट मुझे धंकी देते हैं आप मेंसे कुछ लोग या कोई एक पर्टिकुलर परसन कॉल करके मुझे धंकी देता है कि सर मुझे वह टेस्ट सिरीस फ्री में दो और नहीं तो यूटूब के आपके अगेंस्ट चैंपेंट चलाऊंगा या फेस्बुक या इंस्टाग्राम के पो कि मैं आपको प्रपरिटी दूँ अब ये जो थ्रेट है या ये जो फियर है ये किस चीज को इंजरी का फियर है बॉडी को नहीं ये किसको है रेपिटेशन को इसलिए वो इलस्टेशन ये है कई बार उसमें कन्फिजन हो जाता है कि ये एक्स्टॉर्शन नहीं होगा इंजरी तो रेपिटेशन है बॉडी को ये है आपका इस्टॉर्शन पुनिश्मिंट का सिक्शन भी याद रखिएगा 3 8 4 इसके बाद आजाए रॉबरी पर अब मर्स नहीं राभड में एन एग्डरविटेड वर्म और इक्स्टॉर्शन तरिष्ट का एक्सटॉर्शन ये इसका जहां त्रम जहां त्रम में वोइलेंस हुआ अगर आपने hurt किया या फिर death cause कर दी या उसका fear दिया जहां आपने force use किया basically अगर मैं उसको summarize करूँ आप definition पूरी पढ़ेंगे अगर उसको summarize करूँ तो जहां आपने force इस्तेमाल किया यहां आपका theft आप सिरफ theft नहीं रहता वो बन जाता है robbery जैसे chain snatching जब होती है किसी के गले से एक chain snatch होती है तो ज़रा बताइए chain snatch करने में किया आप hurt cause करते हैं किसी के हाथ से आप घड़ी छीनते हैं तो क्या आप hurt cause करते हैं येस इसलिए यह आता है robbery chain snatching is robbery because आप उसमें hurt cause करते हैं ज़रा देखिए when theft is robbery theft is robbery if in order to the committing of theft or in committing theft or in carrying away or attempting to carry away property obtained by theft the offender for that end voluntarily causes or attempts to cause to any person death or hurt or wrongful restraint or fear of instant death or of instant hurt or of instant wrongful restraint ये सब करते हैं या इसका instant fear देते हैं और फिर आप अगर property लेते हैं तो वो क्या होता है आपका robbery होता है तो chain snatching में क्या होता है आप hurt cause करते हैं जटी in that case it is robbery extortion कब robbery बनता है तो थोड़ा सा ध्यान से इसको अब पढ़ेंगे when extortion is robbery extortion is robbery if the offender at the time of committing the extortion is in the presence of the person put in fear तो extortion के साथ क्या add हो जाएगा presence of offender एक चीज़ presence of offender offender वहाँ present है extortion वह phone पे भी commit कर सकता है लेकिन यह robbery कब बनेगा extortion offender present है दूसरा essential put in fear and commits the extortion by putting that person in fear sorry at the time of committing the extortion is in the presence of the person put in fear and commits the extortion by putting that person in fear of instant death, instant hurt or instant wrongful अगर आप extortion में देखेंगे तो fear of injury है लेकिन यहाँ जो fear है सबसे पहली चीज़ तो यह धान रखिए यह instant fear है या fear है of instant harm so इसको अपन केते हैं fear of instant harm और injury नहीं यह physical harm की बाद चल रही है wrongful restraint, hurt, death और कैसा instant अभी गोली मार दी जाएगे आप किसी को बंदुक दिखा के कहते हैं लाओ अपना wallet दो नहीं तो अभी गोली मार देंगे this is not extortion this becomes robbery क्यों? offender present है आपने instant fear of death दिया है और immediate delivery of property आगे आप देखिए तो समझ आएगा अगला क्या है? immediate delivery so आगे लेखा है in fear of instant death और of instant hurt और of instant wrongful restraint to that person or to some other person and by so putting in fear induces the person so put in fear and there to deliver of the thing extorted वहीं पे आप delivery करा लेखते हैं तो क्या आजाएगा यहाँ? immediate delivery of property delivery of property तो यह essential जहाँ extortion के साथ add हो गए यह चीज़ें जहाँ extortion में add हो गए presence of offender fear of instant hurt instant harm और immediate delivery अब वो सरफ extortion नहीं रहा भाईया aggravated form हो गया है that is robbery now ठीक? यह है robbery और robbery है deputy कब बन जाती है? वो 391 में दिया है so decoity 391 में दिया है the only thing is कि 5 या 5 से ज़ादा लोग जब मिलके decoity करते हैं या sorry robbery करते हैं या robbery का attempt करते हैं उसी को हम कहते हैं decoity 5 या 5 से ज़ादा लोग मिलके robbery करते हैं उसका attempt करते हैं that is decoity 391 section number इदर याद रखने हैं हमें यह सारे इसके बाद जो section number के question यहाँ से तो देखो illustration based सवाल बनेंगे इसके बाद अब section number वाले क्या क्या है तो सबसे पहले 378 याद रखना है theft की definition 379 theft का punishment 383 extortion की definition 384 extortion का punishment उसके बाद 390 robbery की definition फिर याद रखना है 391 decoity की definition फिर 392 में है punishment of for robbery 393 भी याद रखिएगा attempt to commit robbery यह section numbers पूछे जाते है 92 में punishment है robbery का 93 में attempt है robbery का और उसके बाद सीधे mark कर लिजे 95 395 punishment for decoity decoity का punishment और इसके बाद एक important provision mark करिए 399 बहुत ज़ादा important है 399 making preparation to commit decoity waging war की समय मैंने आपको बताया था waging war की preparation भी जनरली preparation punishable नहीं है IPC में attempt से punishment चाली होता है लेकर waging war में भी preparation punishable है decoity की भी preparation punishable है इसलिए यह जो section number है बहुत important है 399 making preparation to commit decoity एक सवाल है 383 में property की delivery must है ना ज़रा एक बात बताईए कि extortion में property की delivery होनी चाहिए क्या मतलब ज़रूरी है क्या की property deliver हुई हो माले जह मैंने आपको धंगी आपने मुझे धंगी दिवाई वाली क्या आपकी वेजजती करेंगे हम सब जगे अगर आप free में test series नहीं दोगे तो अब अगर आपने को कोई फरकी नहीं पढ़ता है मैंने पहली बाता दिया है आपने कोई फरक ही नहीं पढ़ता इस बात से क्योंकि आपन कभी कहते हैं कि हम कोई काम बिन आपने मतलब क्या करवाएं मैं आपको नहीं देता हूँ पिर जो प्रेटि याप मुझसे लेना चाहरे थे जो वेनिफिट आप मुझसे ले जाए मैं नहीं देता हूँ आपको वेनिफिट तो भी के extrusion नहीं कि आपने धंकी दिए कि इस सवाल के जवाब के लिए जो मैं आपको कहा ना मैंने डीटेज्ट लेक्चर अल्रेडी इस चैनल पर डाले हुए हैं इस्टॉर्शन के रॉबरी के थेफ्ट के मिस अप्रोप्रियेशन के उसको देखिए ज़रा एक बार जाए अराम से सवाल का जवाब नहीं मिलेगा इसमें हैं वो मैंने डील किया हुआ है और यह बहुत इंपॉर्टन सवाल है और अगर डेलेवरी एक बात और बता दूं अगर डेलेवरी रेक्वाइड नहीं है जिसा की मेजॉरिटी आप में से कह रहे हैं कि प्रपरटी डेलेवर हुई होई ज़रूरी नहीं है अगर माल तोर करिए और थोड़े व्यूज हमारे और बढ़ाईए उन वीडियो उसको देखिए जो डीटेज में दिए और अगर देखके मज़ा आ जाए वो वीडियो तर कमेंट जरूर कर देना बिना कमेंट कर मत जाना अगर यह बाद समझ में आ जाए जो आपके डाउट है वो अ होता है और चार सो गैरा उससे रिलेट ओफेंस बताता है अफोचा जाता है जसीटर चनरली जादाँ प्रुल यह फोक्रोले ऑपर चार सू दस or by extortion or by robbery and property which has been criminally misappropriated or in respect of which criminal breach of trust has been committed in सारे offences से जो property obtained हुई है वो stolen property है कौन-कौन से theft, extortion, robbery, criminal breach of trust, criminal misappropriation in offences से obtained property stolen property है is designated as stolen property whether the transfer has been made or the misappropriation or breach of trust has been committed within or without India but if such property subsequently comes into the possession of a person legally entitled to the possession thereof if then ceases it then ceases to be stolen property जब तक वो lawfully entitled वेक्ति से दूर है वो property चाहिए वो theft से उप्टें करी गई हो misappropriation से breach of trust से उन में से किसी से भी property उप्टें करी गई है वो stolen property है तब तक वो stolen property है जब तक वो property वापस किसी lawfully entitled वेक्ति के पास नहीं पाँचती तब तक वो designated है stolen property अब इस से लड़ ओफेंस 411 में है dishonestly receiving stolen property अगर आप dishonestly stolen property को receive करते हैं या retain करते हैं तो that offense is punishable इसके और भी variance है that is punishable under 411 बट जैसा मैंने का जादा important 410 है कहां इसके बाद आजाए ये 415 अगली category जो है offenses against property में that is cheating this is very important, cheating भी important है वही अच्छे कासे सवाल बनते हैं conceptual so cheating देखिए 415 whoever by deceiving any person अब जेगना थोड़ा सा difference है cheating में बात वही है कि property का transfer कैसे हो रहा है जो हमने पड़ा ना theft में 378 में अलग चीज कि किसे की possession में थी बिना consent के आपने ले ली फिर हमने पड़ा 383 इसमें आपने धंकी देखे ले ली विक्ति से property और robbery इनी के variants हो गए इसलिए उसके बात पर निदर नहीं करते हैं इसके बाद बात करते हैं 403 चाहे जैसे आई हो आपके पास property आपने misappropriate करी है खुद के उसके लिए करी तो misappropriation तो है यह बहाँ 405 हमने देखा यहां जिसकी property है वो खुद आपको दे रहा है भरोसे के साथ और आप उस भरस्यों को तोड़के उस property का इस्तेमाल कर रहे है उसके अगेंस आप प्रपर्टी के इस्तेमाल कर रहे है तो वह हो जाता है क्रमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट आप चीटिन आप देखेंगे 415 तो यहां आप व्यक्ति को बेवकूफ बनाके डिसीव करके उससे property लेते हैं जैसे extortion में आप fear of injury देके property ऑप्टेन करते हैं यहां पर आप प्रपर्टी ऑप्टेन करते हैं व्यक्ति को डिसीव करके बेवकूफ बनाके property ले लेते हैं आप 415 पढ़ेंगे तो आप समझेंगे आप किसी व्यक्ति को deceitful means से उसे बेवकूफ बनाके या तो उससे कोई property ले लीजिए वो भी cheating है या उस व्यक्ति से कुछ ऐसा करवा लीजिए जो वो otherwise नहीं करता जैसे आप एक फरजी mark sheet दिखा के किसी college में admission ले लीजिए that में also amount to cheating भले आप यहां property की delivery नहीं करा रहे हैं लेकिन आप क्या कर रहे हैं आप यहां पे एक व्यक्ति को कुछ ऐसा करने के लिए मजबूर कर रहे हैं उससे कुछ ऐसा करवा रहे हैं जो वो otherwise अगर आपने उसको deceive नहीं किया होता तो वो काम नहीं करता जैसे आप एक company के representative बनके आते हैं मालीजे मेरे पास Samsung का एक phone है आप Samsung के representative बनके फरजी आई-card वाई-card लेके मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि असर यह company जो है इस model को बंद कर रही है इसलिए यह phone आप मुझे दे दीजिए और कुछ दिनों में आपके address पेक नया phone आ जाएगा रसी दोसी दे दितने आपने मुझे डिसीव किया और मुझसे प्रापरिटी के डिलिवरी लिए अगर मालीजे लौफुली मैंने किसी को प्रापरिटी दिया उसके बाद वो अनलौफुली रीटेन करता है मुझे डिसीव करके वो भी चीटिंग है यह बाद भी आपको 415 मिलेगी जैसे आपने एक सर्विस सेंटर पर अपना फून मालीजे के पास जिशे कंपانी का फोन मैंने उसके सर्विस सेंटर पे वो ऑन के ऑक्ति ने जो वहां बैठा था इसने या पंपे का और और उसने फोलायी बोलाow to die कि कल आई इए अज Jis में थोड़ा टाइम लगेगा मुझे तक ही घू जाएगा उसके बाद उसने खोला उला उसको सही किया और वो फोन ठीक हो गया बढ़िया हो गया अगले दिन तो वह आप से कहता है कि आ रहे उसमें तो बड़ा आपको डिसीव करके प्रपर्टी आपसे ली नहीं है वो तो उसने आपने खुद दी थी और जन्लून काउज के चलते उसने एक दिन रखी लेकर आप वो क्या कर रहा है अब वो प्रपर्टी को रीटेन कर रहा है आपको डिसीव करके दाट ओल्सू अमांट्स टू अब इसके जो और आगे प्रविजन्स हैं वो भी इंपॉर्टेंट है 416 भी इंपॉर्टेंट है चीटिंग बाई पर्सोनेशन सेक्शन नंबर पूछा जाता है पर्सोनेशन होता क्या है यह बात समझे पर्सोनेशन वहीं है जहां आप अपने आपको कोई ऐसा परसन बता नहीं है वो अपने आपको बता रहे हैं 415 इस इस फ्रैक्चर को जरा समझना चीटिंग के 415 बहुत जनरल है हर तरीके की चीटिंग इसमें आएगी इसी का एक स्पेसिफिक वेरियंट आपका बन जाता है 416 जहां आप अपने आपको कुछ और बता रहे हैं जो आप है नही 417 में पनिश्मेंट है तीनों सेक्शन बहुत इंपोर्टेंट है 415, 416, 417 इधर कन्फ्यूज मत होना है सेक्शन नंबर पूछा दाता है पनिश्मेंट ऑफ चीटिंग अब क्योंकि हमने देखा एक्स्टॉर्शन जिसमें डिफाइन है अगले सेक्शन में पनिश्मेंट ह इस दर ऐसा नहीं है 415 में चीटिंग डिफाइन है उसके बाद 416 में चीटिंग बाए पर्सोनेशन बताया है और फिर 417 में पनिश्मेंट बताया है चीटिंग का तो इस बात को जड़ा थोड़ा सा ध्यान रखियेगा इसी की तरह चीटिंग का एक और वेरियंट बताया गया है 420 सीधे इसके बाद देखिए 420 है इसमें भी चीटिंग ही हो रही है एक स्पेसिफिक वेरियंट है 415 जनरल है यह उसके स्पेसिफिक वेरियंस है 420 में क्या है जहाँ आप किसी वक्ति को डिसीफ करके डिसॉनिसली या फ्रोडिलेंट्य प्रापर्टी डिलेवर करवाते हैं 415 दोनों को include करता है वो general बात बताता है कि property की delivery भी या किसी वक्ति से आप कुछ ऐसा करवाल ने जो वो नहीं करता तो दोनों case में cheating 415 तो general provision है उसके specific variants है और 420 जो common parlance में भी 420 यूज़ किया जाता है न वो actually यहां आप क्या करते हैं किसी वक्ति को deceive करके property deliver करने के लिए जा इसके बाद आज आईये 425 इसके बाद आज आईये 425 मिस्चीफ इस आलसो एन इंपॉर्टेंट ओफेंस तुबी स्टडीड इस चेक 425 देखिए मिस्चीफ जरब अब देखिए जो मैंने आपको पहले बताया था ना कि intention और नॉलेच जो state of mind है वो कई जगे यह हैं आप ज इदर पे knowledge भी है so 425 देखिए whoever with intent to cause और knowing that he is likely to cause intention हो करने का या आपको knowledge हो कि आप यह cause करने वाले हैं अपने act से whoever with intent to cause और knowing that he is likely to cause wrongful loss or damage to the public or to any person causes the destruction of any property or any such change in any property or in the situation thereof as destroys or diminishes its value or utility or affects its injuriously commits mischief करते हैं अप सक thinner than a present this we see basically है क्या आप इसमें प्रोपर्टीय का destruction करते हैं या प्रोपर्टी की value कम करते हैं अकने उन आक्प मिल्ठ एक्थे उसका एक्प्रोपर्टी इस्ट्रोई या डैमेज कर रहे हैं और यह जो आप डैमेज कर रहे हैं इसमें आपका इस damage को करने के पीछे या तो आपका property को जो आप destroy कर रहे हैं इस property को destroy करने के पीछे या तो आपका intention है किसी वक्ति को नुकसान पहुचाने का या इस property को destroy करते समय आपको knowledge है कि आपके इस destruction से किसी वक्ति को loss होगा या damage होगा in that case आप commit करते हैं mischief जो कि 425 मिल दिया है करने के आ रहे हैं आप destruction of property उस destruction of property को करते समय आपका intention है या आपको knowledge है कि इस destruction से आप किसी वक्ति को नुकसान पहुचाएंगे जैसे मान लेजिए एक important चीज मिसीव के बारे में जो आपको समझनी वो यह है कि property किसी की भी हो इससे मतलब नहीं है आप अपनी property को destroy करके भी दूसरे को नुकसान पहुचा सकते हैं जैसे इसके illustrations दिये हैं उन्हीं को मैं जड़ा brief कर दू मान लेजिए आप और में joint owner है property के मान लेजिए हम दो मैंने अभी बहुत पैसे नहीं कमाए हैं दोनों मान लीजिए मिलके कार खरिदते हैं joint owners हैं अब मैं उसकार में एक दिन आग लगा देता हूं मैं जब उसकार में आग लगा रहा हूं तो मेरे को knowledge है कि इससे आपको मुझे नुकसान होगा क्यों क्यों क्योंकि वह फोन मैंने security रखा था उसको मैं destroy कर दूंगा तो आपको इससे नुकसान हो जाएगा इससे मतलब नहीं है मिस्टीफ में कि वह property किसकी है destruction of property होना चाहिए और इससे किसी दूजरे वक्ति को नुकसान होना चाहिए तो आपने mischief commit किया है that is 425 explanation में यही बातने लिखी है जो मैंने आपको बताई और इनी से related illustration आपको दिये हुए है इसके बाद सीदे मार्क करेंज यह provision 436 यह कई बार prelims में पूछा गया है 436 mischief by fire explosive substance उसी का एक specific variant है आप commit mischief ही कर रहे है लेकिन आप fire के थू कर रहे है आग लगाके यह किसी explosive substance के थू आप कर रहे है तो दोनों cases में यह mischief है 436 इसके बाद सीदे आ जाईए criminal trespass पे यह काफी important है prelims के लिए provision provision समझना है बाकी कुछ बहुत ज़्यादा समझने लाए कि इनमें नहीं है trespass में 441 से लेके 441 से लेके 446 सक सारे section आपको याद रखने किसमें क्या है क्योंकि प्री में इधर से questions बनते है criminal trespass होता क्या है देखिए civil trespass आपने सुना होगा बिना lawful justification के किसी की property में enter होना trespass होता है जब आप किसी के property में enter हो रहे हैं जहां होने के लिए आप authorized नहीं है और आपका intention offense कमिट करने का है या उस वक्ति को annoy करने का है जिसकी possession में वो property है या किसी वक्ति को intimidate या insult करने के intention से आप किसी की property में enter हो रहे हैं तो यह कैसा trespass हो जाएगा यह trespass बन जाएगा committing an offense or with the intention of annoying a person or insulting a person in that case वो criminal trespass है यह 441 में दिया है इसका ही वेरियंट है 442 जो है 442 जो है 442 बात करता है house trespass की तो यही criminal trespass जब आप किसी dwelling house में करते हैं dwelling house मतलब जहां लोग रहते हैं whoever commits criminal trespass by entering into or remaining in any building tent or vessel used as a human dwelling और any building used as a place for worship और as a place for the custody जहां property रखी जाती है वर्शिप की जाती है ऐसी जगे पे जब आप trespass करते हैं तो उसको हम सिरफ criminal trespass नहीं कहते हैं उसको कहा जाता है house trespass 41 criminal trespass यह सारे section याद करने है 43 देखिए lurking house trespass lurking house trespass क्या होता जब आप चोरी छिपे house trespass करें खिड़की से चले गए कोई देखे ना अपने को छुपा के कोई ऐसा वक्ति जो आपको देख सकता था आपको किसी ऐसे वक्ति से अपने आपको conceal करके जब trespass commit करते हैं उसको कहते हैं लरकिंग house trespass और यह है 443 में इसके बाद 444 है lurking house trespass by night चोरी छिपे आप किसी की property में enter हो रहे हैं sunset के बाद और sunrise के पहले रात के समय आप lurking house trespass commit कर रहे हैं किसी के यहां तो वो हो जाएगा lurking house trespass by night इसके बाद है house breaking तो 444 by night और 445 house breaking यह थोड़ा सा different है house breaking में basically यह होता है आप तरवाजा तोड़के गए किसी के घर में किसी ऐसे रास्ते से गए जो actually रास्ते के लिए निखरकी से खूद के चले गए दीवार फ्रांद के चले गए ताला लगा था ताला तोड़ दिया आप जादा ग्रेव है इन सब में house breaking इसलिए obviously punishment थोड़ा जादा होगा और इसी के जैसा है 446 house breaking by night इसके सारे house breaking के सारे जो लिखे हुए है न वो आपको पढ़ना है मैंने आपको उसको summarize कर दिया बट एक बार पढ़िएगा और illustration भी उसके पढ़िएगा माल लिजे आपको किसी क घर की चाबी मिली पढ़ी हुई सड़क पे आपको चाबी उठाते हैं जाते हैं उसके घर का ताला खुलते हैं और अंदर चले जाते हैं चोरी करने के intention से तो आपने किस तरीके का trespass commit किया है कुंसा offense commit किया है बताइए आपको चाबी पढ़ी मिली किसी के घर की सड़क पे आपने वो चाबी उठाई और ले जाके घर खुला और वहां चोरी के intention से आप गय थे तो कुंसा offense commit किया आपने इन में से बताइए जरा तो अगला offense बताऊं मैं आपको फेर चलिए इसके बाद सीदे आजाईए अगले chapter पे that is chapter 18 of offenses relating to document and to property mark यहां 463-464 important है दोनों provision सीदे सीदे questions पूछे जाते हैं इन में ज्यादा कुछ complexities नहीं है section number पूछा जाएगा या कई बार होते क्या है या illustration based भी पूछे जा सकता है तो 463 define करता है forgery को और 464 बताता है making of false document पहले समझ लिया making of false document क्या होता है 464 में तो making of false document में आप देखेंगे first, secondly और thirdly तीन पारग्राफ है अलग-अलग false document बनाना आप generally भी समझते है फरजी document बनाना कोई जो चीज नहीं है आप वो बना रहे है या आप authorized नहीं है जो document पे sign करने के लिए बनाने के लिए आप वो बना रहे है that is making false document simple है कोई technicality नहीं है बस यह जो अलग-अलग तीन पारग्राफ है इनमें अलग-अलग processes दी हुए है जैसे पहले बाले में आप देखेंगे तो सब कुछ making से रहे है एक नया document आप बना रहे है फरजी वो लिखा है first paragraph में जो secondly आप देखेंगे वो बिसिकली alteration से related है कि already a document बना हुआ है पहला paragraph नया document बनाने से related है दूसरा paragraph बात करता है कि एक already बना हुआ है उसमें आप alteration कर रहे हैं unauthorized जैसे माल लीजे मैंने आपको एक promissory note दिया जिसमें मैंने लिखा कि मुझे आपको पांच हजार रुपे वापस करने है मुझे आपको पांच हजार रुपे देने आपने उस पांच हजार में एक जीरो और लगा दिया आपने उसको पचास हजार कर दिया आपने false करा लिखते हैं कोई document उसका content गलत बता के जैसे आपने किसी वरद्वेक्टी को बोला कि अरे दादा यह आपके कागज है जरूरी है उसको कुछ आपने बता दिया कि क्यों जरूरी है उनके अकाउंट में कुछ problem हो गई है ऐसा आपने उनको क्यांग दिया जबकि उस इन पारग्रफ में दिया है तो इन पारग्रिफ को अगर आप डिवाइड कर लेंगे तो इसी फोर्स्ट इस मेकिंग सेकंड इस अल्टरेशन धर इस एक्जेक्यूशन पर्जी एक्जेक्यूशन बराते हैं अब देखिए यह तो हो गया making of false document false document बना के आप कर क्या रहे हैं forgery आप commit करते हैं तो forgery की definition देखिए 463 में whoever makes any false document और false electronic record और part of a document और electronic record with intent to cause damage और injury to the public or to any person or to support any claim or title or to cause any person to part with property or to enter into any express or implied contract or with intent to commit fraud or that fraud may be committed false document बनाने के पीछे आपका intention क्या है वो decide करेगा forgery है तो false document अगर आपने इस intention से बनाया है कि उससे आप किसी को damage cause करना चाहते हैं injury cause करना चाहते हैं किसी वक्ति को या public को या आप किसी वक्ति से property छीनना चाहते हैं लिना चाहते हैं किसी को part करना चाहते हैं उसको आप deprive करन चाहते हैं प्रोपर्टी से इस intention से आपने false document बनाया है या आपने कोई false claim support करने के लिए false document बनाया है ये सब कुछ forgery में आता है तो पहले 464 इसलिए पढ़ना है कि false document होता क्या है और किस intention से बनाया गया अगर इन में से किसी एक intention से false document बनाया गया तो it is forgery बस इसके बाद सीध आजाए एए 489 मार्क कर लीजिए section नंबर याद रखना है कि कांटरफीटिंग कर्णसी नोट्स और बैंक नोट बैंक नूट और कर्णसी नोट की कंटर फीटिंग पनिशेबल है 489 में गोर्मेंट स्टाम्प की कंटरफीटिंग कहां पनिशेबल है जरा बताए कंटर फिसी खतम हो रहा है आज थोड़ा ज़रा रिवाइस करिए समझ में तो आया है तो समझ में आ रहा है याद नहीं है करिए जरा महनत करिए थोड़ा याद करिए और फिर जो एप पर टेस्ट अवेलेबल है उनको दीजिये तब मजा आएगा ठीक है इसके बाद आजाईए चै चैप्टर का नंबर भी बहुत बार पूछा जाता है प्री में कि चैप्टर 20 में क्या है या फिर offences related to marriage किस चैप्टर में दिये हैं तो ये चैप्टर नंबर specifically ये वाला बहुत important है 20 और इसके बाद वाला 20 ये भी पूछा जाता है तो इनके चैप्टर के नंबर भी याद हो क्योंकि वह 497 जो है डल्ट्री जो है वह अब unconstitutional declare हो गया है ठीक तो इसके बागी क्या offences अपन पढ़ते है 393 में है cohabitation caused by a man deceitfully inducing a belief of lawful marriage ये offence basically क्या है कर इट शालीन जोसेफ शाहिन उसमें एडल तो ये unconstitutional declare हो है 493 cohabitation caused by a man deceitfully inducing a belief of lawful marriage उसको समझे एक वेक्ति एक woman को एक man एक woman को ये belief कराता है या उसको belief दिलाता है या उस woman का ये belief है deceitfully ये belief दिलाता है कि वो उसका husband है एक man एक woman को deceitfully ये belief दिलाता है कि वो उसका husband है और उसके साथ cohabitation करता है ठीक के so that offences 493 अब हमने जब रेप पड़ा था 375 उसका fourthly जो clause था मैंने कहा था offences against marriage पढ़ेंगे तो थोड़ा सा correlation मैं आपको बताऊंगा तो ज़रा एक बार recall करिये तो 375 का fourthly में क्या लिखा था अगर कोई man जिसे ये पता है कि एक woman जिसने sexual act का consent दे दिया है लेकिन उसने इस belief में consent दिया है कि वो उसकी lawfully wedded wife है या वो person वो man उसका lawfully wedded husband है इसलिए उसने consent दिया है जबकि इस आदमी को पता है कि ऐसा नहीं है वो उसका husband नहीं है वो misbelief में consent दे रही है for that sexual act और अगर वो sexual act commit करता है तो वो rape होता है 375 के तहत 375 के फोर्थली clause के तहत वैसा ही offense of 493 the only difference is कि वहाँ sexual act से यहाँ cohabitation है overall which is a broader category so यहाँ लिखा है every man who by deceit causes any woman who is not lawfully married to him to believe that she is lawfully married to him and to cohabit or have sexual intercourse cohabit करवाता है या sexual intercourse दोनों है इदर with him in that belief shall be punished with imprisonment of either description for a term which mixed into 10 years और वो specifically sexual act के लिए और अब तो क्योंकि वहाँ पे और भी यहाँ तो sexual intercourse है इसमें penetration जरूरी है वार rape में तो अब वो जरूरी नहीं है वो हमने समझा पर महाँ दूसरे भी sexual acts अब आ गये हैं तो इसी लिए वो एक सिरफ specific की बात करता है यह थोड़ा जरूरी नहीं होगी रेप में अब वो जरूरी नहीं है रेप में और भी sexual acts ने जो हो गये हैं 2013 amendment के बाद वो specifically उसके लिए है और 393 थोड़ा broader है because it also includes cohabitation not just sexual intercourse 494 by gaming की बात करता है बहुत ज्यादा important है section B और उसकी जो specific चीजे हैं वो भी जरूरा इसको देखिये 494 marrying again during lifetime of husband or wife whoever having a husband or wife living marries in any case in which such marriage is void by reason of its taking place during the life of such husband or wife shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to seven years and shall also be liable to find तो आपका spouse already जिन्दा है alive है और आप दूसरी शादी कर लेते हैं और अगर वो दूसरी शादी वोईड है आपके personal law के हिसाब से in that case you are committed by gaming क्योंकि कुछ personal laws में multiple marriage allowed है तो वहां पर बाइगयमी नहीं होगा लेकिन जहां subsequent marriage allowed नहीं है उस case में यह बाइगयमी होगा exception है this section does not extend to any person whose marriage with such husband or wife has been declared void by a court of किसी competent court ने marriage void declare कर दी है तो फिर बाइगयमी नहीं होगा वो दुबारा शादी कर सकता है second paragraph भी बहुत important है और to any person who contracts a marriage during the lifetime of a former husband or wife if such husband or wife at the time of the subsequent marriage shall have been continually absent from such person for the space of seven years यह बहुत important है कि आपने मानले जिए दूसरी शादी एक व्यक्ती है जो अल्रीडी मारेट था उसने दूसरी शादी कर ली लेकिन उसने किन सर्कम्स्चांस में करी है कि उसके spouse का कोई whereabouts नहीं है आता पता नहीं है for seven years साथ साल से उसको देखा सुना नहीं है ऐसी situation में अगर उसने दूबारा शादी करी है तो वो offense नहीं माना जाएगा यह यह लिखा है whom such marriage is contracted of the real state of fact so far as the same are within his or her knowledge तो कोई ऐसा वेक्ति जिसके spouse का अता पता नहीं है for last seven years वो subsequent marriage कर सकता है लेकिन शर्त यह है कि जिस वेक्ति से आप subsequent marriage कर रहे हैं जिस वेक्ति से आप दूसरी शादी कर रहे हैं उसको आप सारी situation clear में बताएं उसको बता के आप कर रहे हैं कि आप पुराने spouse का अता पता नहीं है in that case it won't be considered as bygamy otherwise it will be चीक तो यह है आपका bygamy 494 इसके बाद देखिए 495 same offense with concealment of former marriage from person with whom subsequent marriage is contracted यह 494 का ही एक दूसरा version है aggravated form है आप bygamy commit कर रहे हैं और साथ में आपने यह भी किया कि तो subsequent partner है जिसके से आपने दूसरी शादी करी पहला spouse जिन्दा है उसके जिन्दा रहते आप दूसरी शादी कर रहे हैं और जिस वेक्ति से दूसरी शादी कर रहे हैं उसको बिना बता आपने lawful marriage नहीं करी है लेकिन उन ceremonies से आप गो थूरू है तेक्निकली शादी तब होती है जब उसके specific requirements fulfill हो जैसले Muslim marriage में contract essential fulfill होने होने चाहिए Hindu marriage में satapadhi important है साथ फिरे important है otherwise आप ऐसी ceremony से गो थूरू हो रहे हैं और actual शादी आप नहीं कर रहे हैं और आप नहीं कर रहे हैं whoever dishonestly or with a fraudulent intention goes through the ceremony of being married knowing that he is not thereby lawfully married शाल भी बनाया किसी dishonestly fraudulent intention से आपने ऐसा किया है तो that is 496 an offense और जैसा मैंने कहा 497 अब offense है ही नहीं तो उसको पर नहीं छोड़ देते हैं अब अब unconstitutional declare हो गया है 498 बहुत जादा important नहीं है बट हैट note से समझ लेजे enticing और taking और detaining with criminal intent a married woman किसी married woman को अगर आप detain करते हैं take away करते हैं with the intention और knowledge कि उसका illicit relationship किसी दूसरे वक्ति के साथ को पाई illicit relationship के लिए अगर आप entice या take away करते हैं किसी married woman को तो that offense is 498 बहुत ज्यादा important लेकिन नहीं है बाइगे मी ज्यादा important है यहां से मैंने कहा चेप्टर नंबर भी 21 का important है तो यह भी ध्यान रखिएगा of cruelty by husband or relatives of husband this is important section के essential भी पूछे जा सकते हैं 498 ए section number भी याद रखना है वैसे तो बड़ा ही common parlance में use होने वाला section इसलिए ज्यादा समस्यानी होगा आपको यादी रहता है so whoever being the husband or the relative of the husband of a woman subject such woman to cruelty shall be punished with imprisonment for a term which may extend to 3 years and shall also be liable to fine तो अगर husband या husband का कोई relative किसी woman को cruelty करता है उसके उपर उसको subject करता है to cruelty that is an offense punishable under 498 A इसका explanation बताता है कि cruelty का मतलब क्या होगा and this is also important तो देखिए जरा explanation for the purpose of this section cruelty means any willful conduct which is of such a nature as is likely to drive the women to commit suicide or to cause grave injury or danger to life, limb or health whether mental or physical अगर आप किसी woman को abit करते हैं, insight करते हैं suicide commit करने के लिए so that is also considered as cruelty या किसी और तरीके का physical या mental injury cause करते हैं that is also cruelty इसके बाद भी लिखा है harassment of the woman where such harassment is with a view to coercing her or any person related to her to meet any unlawful debats for any property or valuable security basically dowry की demand से related अगर आप परैशान करते हैं या harass करते हैं किसी woman को that is also cruelty so cruelty mental भी हो सकती है physical भी हो सकती है ये बात जरा आप यहाँ ध्यान बखिएगा कि cruelty यहाँ physical और mental दोनों है या दोनों include करता है mental torture भी के इसका नाम भी लिख लेजिए पवन कुमार वर्सिस state of हर्याना 1998 cruelty में physical के साथ साथ mental injury भी आएगी और भी cases है इससे related रीमा अगरवाल वर्सिस अनुपम इसके नाम लिख लेजे रीमा अगरवाल वर्सिस अनुपम सतीश कुमार बत्रा वर्सिस state of हर्याना 2009 सतीश कुमार बत्रा वर्सिस state of हर्याना 2009 इस अब important है अरुन व्यास वर्सिस अनीता व्यास अरुन व्यास वर्सिस अनीता व्यास 1999 इसमें कहा गया था कि 498 यह भी एक continuing offense है हर एक incidence जहां व्यास व्यास वर्सिस अनीता व्यास 1999 इसके बाद chapter 21 defamation की बात करता है civil defamation आठने पड़ा होगा we are talking about criminal so 498 में कुछ चीज़ें important है sorry 499 में 499 defamation होता क्या है आप सब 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 यह बात बहुत अच्छे से समझते हैं मान आनी जन्वली होता है reputation को harm is defamation अब देके civil defamation थोड़ा अलग है thought जो होता है क्लियर होगा whoever by words either spoken or intended to be read or by signs or by visible representations makes or publishes any imputation concerning any person intending to harm or knowing or having reason to believe that such imputation will harm the repetition of such person is simply accepted in the cases here and after accepted to defame that person तो भाई देखिए defamation बहुत क्लिरली यही चीज़ है कि आप अपने किसी assertion से जो आप word के through या lick के कुछ कर रहे है किसी visible representation के through कर रहे है कोई भी imputation लगा रहे है किसी वक्ति पर आपको पता है कि उसकी repetition हाम होगी अगर उसकी repetition हाम होती तो that is an offense called defamation अब यहां पे जो explanation है उनमें कुछ चीज़ें expressly दी हुई है which is important so explanation 1 देखिए it may amount to defamation to impute anything to a deceased person मरे हुए वक्ति का भी defamation हो सकता है कोई ऐसा वक्ति जिसकी मृत्य हो चुकी है उसके बारे में भी अगर आप कुछ ऐसा कह रहे है कि अगर वो जिन्दा होता तो उसकी repetition को हाम होता या उसके जो relatives हैं family member हैं उनके लिए वो उनकी repetition को हाम करने वाला होगा तो मरे हुए विक्ति का भी defamation हो सकता है यह ध्याम बखिएगा explanation 1 में explanation 2 कहता है it may amount to defamation to make an imputation concerning company और association और collection of person as such collectively आप किसी class of person या community के against भी कुछ reputation को हाम करने वाला statement दे रहे हैं तो वो भी यहाँ defamation होता है यह difference है criminal और civil का thought में जो defamation है वो class of person को जब आप करते हैं defame तो civil defamation नहीं होता until and unless किसी specific व्यक्ति को उससे नुकसान न पहुंचा हो जैसे आप कहते हैं मान लीजे कि सारे वकील चोर है अब इस particular statement का criminal defamation में तो आ सकता है बड़ सिविल में नहीं आता जब तक किसी particular रुकील को इस statement की वज़े से impact loss ना हुआ हुआ है इसके अलावा explanation 3 बताता है कि कोई ऐसी चीज जो आप ironically express कर रहे हैं इसको basically कहता है इन्वेंडो जो आप विटी कमेंट्स करते हैं वो भी explanation 3 के तहट defamation हो सकता है वो भी माना जाता है सार्कैस्टिक कमेंट जो होते हैं जिसे मैं आप लोगों से कहता हूं कि आप लोगों जितने होनार वच्चे तो मैंने कभी देखे ही नहीं है तो इस तरीके के कमेंट्स भी इसको इन्वेंडो कहते हैं और यह भी हो सकते हैं रेपिटेशन को हाम करने वाले स्टेटमेंट defamation इसके बाद फूर्थ देखिए explanation no imputation is set to harm a person's reputation unless that imputation directly or indirectly in the estimation of others lowers the moral और intellectual अब कब कहेंगे कि reputation को हाम हो रहा है तो explanation 4 कहता है उसके moral या intellectual character को demean करें lower करें third person के prospect में या फिर उसके character को lower करें या उसकी caste या calling से related statement हो उसके bodily structure के बारे में कोई comment हो यह सब भी defamation में आएगा चेक तो यह भी आप ध्यान रखिएगा अब बहुत important जो इस 499 में है वो है इसके अलग से दिये हुए 10 exceptions में ज्यादा important है प्री में सारे exceptions याद रखने की जरूरत आपको बिलकुल नहीं है यह जो अलग से exceptions दिये हुए है कुछ specific है कि मैं आपको overall idea दे देता हूं कि क्या क्या exception है अगर public good के लिए आपने कोई statement दिया है किसी वक्ति की भलाई के लिए आपने जैसे एक teacher ने कोई genuine comment दिया किसी student को तो that is not considered as defamation वो यहाँ exception हो जाता है अगर आपका और दूसरे के वक्ति के बीच express contract के थूँ कोई relation create हुआ है जिसमें आप इस तरीके का statement देते हैं censuring comment basically आप देते हैं उसको सुधारने के लिए आप कोई बात कहते हैं तो that will not be considered as defamation है ना तो जैसे कोई teacher किसी student के लिए comment करता है जैसे 7th exception आप देखेंगे उसमें यह बिलकुल exception दिया हुआ है तो अगर आप यहाँ क्लास करने आये हैं और मैं आपकी घंगोर वेज्जती करता हूं तो that won't be defamation exception है 7th exception कि मेरे पास अधिकार है वो करने का ऐसा ही यहां लिखा है कि अगर आपका कोई contract के थूरू कोई relation create हुआ है तो भी आप कर सकते हैं या फिर एक-एक करके मैं थोड़ा पढ़के आपको बस ब्रीफ में बता देता हूं जैसे सबसे पहला देखिए imputation of truth which public good requires to be made or publish public good के लिए जनता की भलाई के लिए जो जरूरी है वो publish किया जाओगा second public conduct of public servant कोई public servant का public conduct आप बता रहे हैं जैसे मालीजी आप बता रहे हैं कि कोई official corrupt है तो उसके public servant के public conduct से related आपको इस statement दे रहे हैं तो that is not defamation third exception है conduct of any person touching any public question जो जनता जनारदन के भी जैसे corruption is an issue तो that won't be considered as defamation fourth exception है publication of reports of proceeding of court court proceeding के reports अगर आपने substantially true reports publish करी है तो that won't amount to defamation जैसे किसी वक्ती को convert किया गया किसी offense के लिए और आपने वो report छाप दी है substantially true है तो that won't be considered as defamation fifth exception है merits of case decided in court or conduct of witness and other concern इस बात को जरा समझीएगा fifth और sixth exception के जो illustration है वो जरा काम के हैं वो थोड़े जरा technical है basically so fifth और sixth exception को जरा समझीएगा इसके illustration जरा समझीएगा fifth exception देखिये merits of case decided in court or conduct of witness and others concerned it is not defamation to express in good faith any opinion whatever respecting the merits of any case civil or criminal which has been decided by a court of justice or respecting the conduct of any person as a party witness or agent in any such case or respecting the character of such person as far as his character appears in that conduct and no further अब ये कह रहा है कि किसी व्यक्ति के किसी proceeding में किसी witness के conduct से related उसने जो statement दिया उससे related आप कोई comment कर रहे हैं उस पे आप कोई statement दे रहे हैं तो that won't be defamation जरा illustration से समझते हैं इस बात को A illustration देखिये A says I think Z's evidence on that trial is so contradictory that he must be stupid or dishonest अगर मैं ये कहता हूँ कि यार उस case का वो जो witness था उसने इतने contradictory statement दिये हैं कि मुझे लगता है कि ये बकवास आदमी है बहिमान आदमी है क्योंकि उसने मैं क्यों ही opinion दे रहा हूँ कि वो बहिमान आदमी है क्योंकि उसने contradictory statement दिये मैंने क्या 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 क्योंकि उस witness ने contradictory statement दिये हैं इस लिए मुझे लगता है बहिमान विक्ती है this won't be defamation देखिये आगे लिखा है A is within this exception if he says this in good faith in as much as the opinion which he expresses respecting Z's character as it appears in Z's conduct as a witness and no further अगर मैंने उस witness के conduct को देखके उसकी reputation के बारे में कुछ कहा है या statement दिया है in that case वो defamation नहीं होगा देखिये conduct को देखके मैंने general character general character पे statement दिया conduct के basis पे general character का statement देना defamation नहीं होता क्योंकि उसने contradictory statement दिया था इसलिए मैंने कहा कि बहिमान विक्ती होगा आगे देखिये in as much as the opinion which he expresses respect Z's character यह होगा फिर B देखिये illustration but if A says I do not believe what Z asserted at the trial because I know him to be a man without veracity A is not within this exception and as much as the opinion which he expresses of Z's character is an opinion not founded on Z's conduct as a witness अब देखिये मैं कहता हूँ क्यार वो जो witness आया था ना उस case में उसने जो statement दिया वो जूटी होगा क्योंकि मिर को पता है चोर आदमी है एक नमबर का होगा यहां पर मैं क्या कर रहा हूँ General character बता रहा हूं उस व्यक्ती का General character से related statement दे रहा हूँ किस basis पर मैं दे रहा हूँ इस statement Sorry general character से के बारे में statement दे रहा हूँ और इसके basis पर मैं उसके conduct को challenge कर रहा हूँ as a witness यहां पे में general character से conduct की तरफ जा रहा हूं कि मुझे पता है बहुमान आदमी है इसलिए जो भी बोलेगा जूटी बोलेगा that amounts to defamation this amounts to defamation कि मैं जानता हूं वो भरोसे वाला आदमी नहीं है इसलिए उसने जो भी जूटी होगा that is defamation लेकिन जब मैं कहता हूं कि आरे इस व्यक्ति ने जो statement दिया बड़ा contradictory है इसलिए मुझे लगता बहुमान आदमी होगा that is not defamation यहां पे exception applicable होता है क्योंकि आप उस व्यक्ति का as a witness conduct देख के statement दे रहा है जंदल character के बारे में इस बाद को एक और चीज से समझ यह six exception भी ऐसा ही है उससे शायद आप थुड़ा और ज्यादा connect कर पढ़ें six exception देखिये merits of public performance it is not defamation to express in good faith any opinion respecting the merits of any performance which its author has submitted to the judgment of the public or respecting the character of the author so far as his character appears in such performance and no further अब कोई भी व्यक्ति जब अपनी performance देता है public में तो आप अपनी performance को submit करते हैं for public opinion आप अपनी performance को submit करते हैं for public opinion जब भी आप इस तरीके का public domain में कोई performance देते हैं जैसे मैं यहां YouTube पे class ले रहा हूं तो मैंने एक public domain में performance दी अब आप इस पे comment कर सकते हैं कब यह defamation होगा कब नहीं इसको समझना same illustration है जैसे मान लीजिए कोई यह video दूसरे एक व्यक्ति को recommend करता है कोई कहता है यह class देखना कैसी है इन्होंने जो पड़ाया है अब वो जो व्यक्ति है वो मेरे performance के basis पे मुझे जज नहीं कर रहा है जरा समझना इस बात को फिर से अगर कोई जप्ती मेरी उस performance के basis पे मेरे general character के बारे में statement दे रहा है मेरी उस performance के बेसिस पे मेरे general character के बारे में statement दे रहा है तो this will not be defamation और ये exception में आएगा कोई अगर इस class को पूरा देखता है और फिर कहता है कि यार अच्छा नहीं पढ़ाया है ये जो teacher है इसको आड़ता नहीं है पढ़ाना या इनका law clear नहीं है ये अगर कोई statement देता है तो this won't be defamation क्योंकि performance के basis पे general character बता रहा है लेकर अगर वाई से वरसा कोई देखता है कि अरे ये नितेश सर की class है अरे बखवास ही होगी मैं जानता हूं इनको पढ़ाना नहीं आता that is defamation क्योंकि वहाँ आप general character के basis पे मेरी performance के बारे में स्टेटमेंट दे रहे है आप क्या के रहे है कि यार ये नितेश सर है रहा है इनको नहीं आता पढ़ाना बेकार होगी class रहन दो skip कर दो वीडियो that may be defamation that is defamation ये वाला defamation है जहाँ general character के basis पे पर और performance अब इसमें आप पूरा पढ़ेंगे तो performance हर वो चीज है जब भी आप जनता के सामने जाते है तो कोई भी ऐसी चीज जैसे illustration लिखें आप किताब लिखते है माल लीजे कल को मार्केट में मेरी लिखी हो एक किताब आती है और आप केते हैं अरे इनको थो हम जैनते हैं इनको पढ़ना वड़ा नहीं आता मत कर दो किताब ये किताब बखवास होगी स्टेटमेंट दिया है अब एक बात और समझना जब भी आप कोई ऐसा काम करते हैं तो आप सारे अपने पर्फॉर्मेंस जैसे आप स्टेटस लगाते हैं वाटसेप पे आपने एक फोटो लगाई है तो आपने पब्लिक ओपीनियन के लिए अब मान लेजिए वह फोटो मै देखता हूँ और फिर कहता हूँ कि यार कितने बकवास दिख रहे हो आप आथ हूँ तो इन दाट केस्ट इस नॉट डिफिमिशन क्योंकि मैं आपकी पर्फॉर्मेंस के बीसिस पे जनरल कारेक्टर बता रहा हूँ है आपने किसी डिरेक्टर की पिचर देखी भी नहीं है पर्फॉर्मेंस के बीसिस पे नहीं आप यह बता रहें कि अच्छा इनकी मूवी है और बकवास होगी लेकिन आपने मूवी देखी और फिर बोला क्या हरकुछ मूवी है जिसने भी बनाई है डारेक्टर अच्छा नहीं है इसके बाद 503 इसके बाद 503 की तरफ 503 chapter 22 of criminal intimidation insult and annoyance criminal intimidation criminal intimidation basically होता है धम की देना देखिए 503 criminal intimidation whoever threatens another with any injury to his person आप किस्टीज का threat दे रहे हैं with any injury to his person reputation or property or to the person or reputation of anyone in whom that person is interested with the intention to cause alarm to that person or to cause that person to do any act which he is not legally bound to do उससे कोई असी चीज करवाने के लिए जो वह legally bound नहीं है या फिर उसको alarm करने के लिए क्या आप किसी वेक्तियों कह रहा है आज के बाद महले में देख मच जाना नहीं तो बताया में कंड़क के बात करेक्टर नहीं कि वेक्टनेस बैसे का जर्शन का जनल करेक्टर डिफीं से नहीं है इसको ठीए नहीं है लेकर गारे मैं जहता हूं यह रिए इसको तो एक नममर का जूटा यह इसलिए बात कर्राराइब इन दाट के सेटेस्ट इंटेमेंटेशन थेना किसी वक्ती को कि वहीं इंजर की दुना कि देना इंजरी की देना क्रिमिनल इंते शयुप इसके बाद सीधा मां कर लीजे 509 503 के बाद सीधा कर लीजे 509 509 है word, gesture and art intended to insult the modesty of a woman कल मैंने आपको 354 पढ़ाया था बहुत अच्छे से modesty के बारे में बात हुई थी Now you will tell me the difference की 509 में और उस provision में क्या difference है कोई बता सकता है आप में से यह अलग से क्यों है जब Outraging the Modesty of Women हम अल्रेडी पढ़ चुके हैं और इसमें जो 509 में दिया हुआ है इसमें किसी ने क्वेशन किया है 503 और एक्स्टॉर्शन में आप इंजरी का फियर देते हो और फियर दे के प्रपरटी डिलेवर करवाते हो यहां आप सिफ धंकी दे रहाएं कोई इसमें इसमें आप सिर्फ आप सिर्फ आप बोलेंगे इस से अस्टॉर्शन मेर वर्ट से नहीं होता है सिर्फ आप बोलेंगे इस से असॉल्ट नहीं होगा इट मस्ट भी अकंपनीड वाई कंडा लेकिन 509 थोड़ा सा ज्यादा थोड़ा सा ज्यादा ब्रॉड ओफेंस है जिसमें मेर वर्ट से भी आप अगर आउट्रेज कर रहे हैं किसी विमन की मॉडस्टी तो 509 में पनिश सिर्फ इसके बाद 510 यह सिर्फ इसलिए इंपोर्टन है क्योंकि IPC का सब से कम पनिश्मेंट 510 मिस्कंड़क्ट इन पॉब्लिक बाया द्रॉंकन पर्सन होवेवर इन स्टेट ऑफ इंटॉक्सिकेशन लेकि ओफेंस क्या है होवेवर इन स्टेट ऑफ इंटॉक्सिकेशन इसका सिग्निफिकेंस बस क्या है सिग्निफिकेंस पर इस बस इता है कि मिनिममम पनिश्मेंट है IPC का अट्स इट कि अना तो अगर आपने बहुत ज्यादा पी लिए और पॉब्लिक प्लेस में आप बवाल करते हैं तो आपको इंप्रेजनमेंट हो सकता है आपको 24 आर्स तो ठीक है क्या दिक्कत है अब पैसे खर्च किये हैं उसके मज़े लेंगे आप तो लेते ही हुँए अब तो आप क हर्च किया है तो फिर बनता ही है ना इस तुरिफ सिग्निफिकेंस इसका यह है तट इस मिनिममम पनिश्मेंट इसके बाद आईए जरा आखरी चेप्टर पे और यह है 511 अटेंट थोड़ी सी बात अटेंट की मैं करूँआ बस क्योंकि मैं आपको पहले बताया है इसमें एक दू तरीके के सवाल जो आते हैं कि जहां पे आप ने जो अटेंट किया वो सफीशन्ट ही नहीं था जहां प्रपरेशन डिफेक्टिव थी बिसिकली कि मुझे किसी वक्ती की जान लेनी थी जहर देखे बट मैं जिसे जहर समझके लाया वो तो सुगर पाउडर था और वो मैंने किसी के खाने में मिला दिया तो क्या कि में अर्जाम आटेम्ट के लिए लायbayल हूं तो अंसर इस आप लाये एंप क्यु नहीं किया है तो उसने शुकर पाउडर लाया ऑगली बार रोटेस्ट करके लाएगा अगली बार वो सप्रेस्ट नहीं करोगे तो अगली बारें कुरे इसलिए उस case में माना जाता है इस पर पूरी theories हैं काफी सारे cases है different हैं उनको मैं यहां मैंने कहा deal नहीं करूँगा थोड़ा सा लंबा lecture है वो बट आप पे लेके आप पे वो अल्रेडी है आप का लिंक आपके पास है उसमें आप जब आप डाउमलोड करते हैं वहां आप आप एक बैच में एड होते हैं जिसका नाम है free content for judiciary उस बैच में आप जाहिए उसमें एक live classes का section मिलेगा जैसे आप live classes पे click करेंगे उस बैच के नीचे scroll down करना आपको एक class मिल जाएगी स्टेजेज आपको बहुत क्लारेटी चाहिए यू के आपको help मिलेगी हाँ बिलकुल हरशा सिर्फ stages हैं दो गंटे के lecture में क्या होता है न जब आप foundation के लिए पढ़ते हैं पहली बार में जब आप judiciary के लिए तायरी कर रहे हैं तो मेरा opinion यह होता है कि जो major common laws है उनको बहुत अच्छे से पढ़ना है इनको बहुत अच्छे से पढ़ लिया तो जो चोटे वाले क्योंकि आपका एक prudence डिवलप होता है कैसे लोग को पढ़ा जाता है की समझ में आता है तो फिर वह सब आप बड़े आराम से कर सकते हैं इसलिए इन पर समय दिया रहे है टेक्निकालिटी कितनी है यह आप इसी क्लास होती है आई पीसी की कम से कम फांडेशन बैच में 45 क्लास होती है वहां टीटेल नोट्स होते हैं हर चीज के जो मैं समझा रहा हूं कि लिख पाता हूं फिर टाइम लगता उसको पढ़ाने में आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब